Hello everyone, welcome to ExamQuest. अब ज़रा जल्दी जल्दी साइंस एंड टेक्नोलॉजी को भी रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर सबसे पहले हम स्टार से चालू करते हैं। स्टार्स के कुछ कॉन्सेप्ट मैंने आपको ज्योग्राफी के अंदर भी बताए थे। मैंने आपको क्या बताया था कि जो स्टार्स है, स्टार्स के अंदर जो फ्यूल होता है हाइड्रोजन फ्यूल, जब कभी-कभी ये जो फ्यूल है ये एग्जॉस्ट होना चालू करेगा। जब ये फ्यूल एग्जॉस्ट होना चालू करेगा तो स्टार जो है वो थोड़ा सा मरने लग जाता है। अब बेसिकली स्टार में क्या होता है, स्टार के कोर के अंदर आपकी फ्यूजन रिएक्शन हो रही होती है। अब जब फ्यूल उसके कोर से ख़त्म होना चालू हो जाता है तो ये जो फ्यूजन रिएक्शन है ये कोर में ना होके इसकी जो ये आउटर वाली लेयर होती है यहाँ पे ये केमिकल रिएक्शंस या फ्यूजन रिएक्शंस ज़्यादा होने लग जाती हैं। तो जब स्टार का फ्यूल ख़त्म होने, होना स्टार्ट होता है तो क्या होता है, ये स्टार था, इस स्टार का साइज थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है और ये स्टार थोड़ा सा ब्राइट हो जाता है। क्यों? क्योंकि अब फ्यूजन रिएक्शन इसके कोर में ना होके इसके आउटर लेयर के ऊपर हो रही होती है, तो इस वजह से वो थोड़ा सा बड़ा, थोड़ा सा ब्राइट और रेड कलर का होने लगता है। तो अगर स्टार आपका छोटा है या फिर सन लाइक है, जो अर्थ का सन है उसके जैसा है, तो उस स्टार को हम क्या कहेंगे कि ये सन लाइक स्टार है। सन लाइक स्टार की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, कोई भी ऐसा स्टार जिसका मास हमारे सन के मास से 1.5 टाइम्स या फिर उससे छोटा होना चाहिए। तो अगर कोई स्टार सन लाइक है तो ये स्टार जब इसका फ्यूल खत्म होना चालू होगा तो ये रेड जायंट बन जाता है। जायंट का मतलब साइज थोड़ा इंक्रीज हो रहा है, रेड मतलब थोड़ा सा ब्राइट हो रहा है। रेड जायंट से ये प्लेनेटरी नेबुला बनता है। प्लेनेटरी नेबुला बनने के बाद इसका फ्यूल जब और ख़त्म हो जाता है तो ये वाइट ड्वार्फ बन जाता है, वाइट ड्वार्फ। और वाइट ड्वार्फ के बाद ये जो है ये आपका ब्लैक ड्वार्फ बन जाता है। ठीक है, तो ये आपके सन की पूरी की पूरी एक लाइफ, सॉरी स्टार की एक पूरी की पूरी लाइफ होती है। अगर स्टार सन लाइक है, सन लाइक स्टार का मतलब है 1.5 टाइम्स या फिर उससे कम साइज होना चाहिए स्टार का। वहीं पे अगर स्टार थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है, बड़ा कितना, जो सन का मास है, सन के मास से वो 1.5 से लेके 3 गुना ज़्यादा अगर उसका साइज होता है तो, तो उस केस में वो रेड जायंट नहीं, वो रेड सुपर जायंट बनता है। रेड सुपर जायंट जब फ्यूल और ख़त्म होता है तो रेड सुपर जायंट के अंदर एक एक्सप्लोजन होता है जिसको सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहते हैं, और आफ्टर सुपरनोवा एक्सप्लोजन ये न्यूट्रॉन स्टार बन जाता है, ये न्यूट्रॉन स्टार बन जाएगा। ठीक है, और अगर जो स्टार है वो और भी ज़्यादा मासिव है, यानी कि सन के मास से वो 3 गुना से भी ज़्यादा बड़ा है, तो उस केस में भी ये रेड सुपर जायंट बनता है। रेड सुपर जायंट बनने के बाद इसमें सुपरनोवा एक्सप्लोजन होता है, लेकिन वो न्यूट्रॉन स्टार बनने के बजाय वो ब्लैक होल बन जाता है। अब ब्लैक होल के बारे में आपको पता होना चाहिए, ब्लैक होल आपके 3 तरह के हो सकते हैं। 3 तरह के ब्लैक होल कौन से होते हैं? एक ब्लैक होल वो होता है जो कि बिग बैंग के टाइम पर ही बन गए थे। इस तरह के ब्लैक होल को हम प्रीमोर्डियल ब्लैक होल के नाम से जानते हैं, प्रीमोर्डियल ब्लैक होल। फिर कुछ ब्लैक होल आपके ऐसे हैं।
जो कि इस प्रोसेस से आपके ब्लैक होल बन रहे हैं और आफ्टर बिग बैंग हो रहे हैं, यानी कि बिग बैंग जब हो चुका है उसके बाद जो ब्लैक होल बनते हैं उन ब्लैक होल को हम स्टेलार ब्लैक होल के नाम से जानते हैं। Stellar black hole, these are created after the supernova explosion in massive stars. और कुछ ब्लैक होल्स होते हैं which are super massive black holes. ये जो सुपर मासिव ब्लैक होल्स होते हैं इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि लगभग हर एक गैलेक्सी के सेंटर में आपको एक सुपर मासिव ब्लैक होल देखने को मिलता है। तो ये तीन तरह के आपके ब्लैक होल्स होते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, वो है चंद्रशेखर लिमिट का। चंद्रशेखर लिमिट क्या होती है? चंद्रशेखर लिमिट है कि जो भी स्टार, जो भी स्टार ऐसा है जिसका मास 1.4 टाइम्स मास ऑफ सन से बड़ा होगा, ये अगर कोई भी स्टार ऐसा है जिसका साइज हमारे सन के साइज से 1.4 टाइम से ज़्यादा बड़ा होगा, वो स्टार कभी भी ब्लैक ड्वार्फ या फिर व्हाइट ड्वार्फ नहीं बन सकता। ऐसा स्टार हमेशा या तो न्यूट्रॉन स्टार बनेगा या फिर ब्लैक होल बनेगा, जैसा कि हम यहाँ पे भी देख सकते हैं। ठीक है, अगर कोई भी स्टार ऐसा है जिसका size 1.4 times mass of size से बड़ा है तो वो कभी भी व्हाइट ड्वार्फ नहीं बन सकता। और ये जो लिमिट दी गई है इस लिमिट को चंद्रशेखर लिमिट कहा जाता है। ठीक है, अब ब्लैक होल पे ही वापस आते हैं। ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल एक ऐसा ब्लैक होल एक ऐसा सेलेस्टियल बॉडी है जो कि स्टार के सुपरनोवा एक्सप्लोजन के बाद बनती है। ब्लैक होल की ग्रेविटी बहुत ही ज़्यादा, इसका ग्रेविटेशनल पुल बहुत ही ज़्यादा हाई है। क्यों पुल बहुत ज़्यादा हाई है? क्योंकि इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई है। इसकी डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है। इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई क्यों है? क्योंकि इसके अंदर ढेर सारा मास समाया हुआ है <clears throat> एक छोटे से एरिया के अंदर। छोटे से एरिया में ढेर सारा मास जो है वो कंडेंस होकर आया हुआ है, इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई है। ठीक है, तो अब यहाँ पे एक थ्योरी आती है। थ्योरी क्या है? Newton's law of escape velocity. Newton's law of escape velocity क्या कहता है? ठीक है, आपको ये टर्म्स लग रहे होंगे बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, पर इसी तरह इसी कहानी में ही आपको इसे याद रखना है। Newton's law of escape velocity ये कहती है कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को ब्लैक होल से एस्केप करना है, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट ब्लैक होल पे है, इस ऑब्जेक्ट को अगर ब्लैक होल से बाहर निकलना है तो इस ऑब्जेक्ट को इस ऑब्जेक्ट को स्पीड ऑफ लाइट से भी ज्यादा तेज स्पीड से निकलना पड़ेगा। स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा इसकी वेलोसिटी होनी चाहिए। तो हम ये कह सकते हैं कि ब्लैक होल की जो एस्केप वेलोसिटी है वो स्पीड ऑफ लाइट की एस्केप वेलोसिटी से भी ज़्यादा है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट ब्लैक होल को सिर्फ तभी एस्केप कर पाएगा जब उसकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा होगी। ठीक है, तो ये तो न्यूटन्स लॉ था। फिर यहीं पे एक और लॉ आता है, वो लॉ किसका है? वो है आपके आइंस्टाइन का लॉ। आइंस्टाइन का लॉ क्या कहता है? आइंस्टाइन का लॉ कहता है कि यहाँ पे कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट नहीं है जिसकी स्पीड लाइट से भी ज़्यादा है।
तो न्यूटन कहता है कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को ब्लैक होल की ग्रेविटेशनल पुल के इफेक्ट से बाहर जाना है तो उसे स्पीड ऑफ लाइट की वेलोसिटी से भी ज़्यादा स्पीड से जाना पड़ेगा। और आइंस्टाइन कहता है ऐसा कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है जिसकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट से ज़्यादा है। तो अगर किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड स्पीड ऑफ लाइट से ज़्यादा नहीं है तो हम कह सकते हैं कि ब्लैक होल से कोई भी चीज़ एस्केप करके नहीं जा सकती। और इसी वजह से आप देखेंगे कि जो लाइट है, लाइट भी ब्लैक होल से एस्केप नहीं करती है। अब यहीं पर ही हम अपना अगला कॉन्सेप्ट देखेंगे इवेंट होराइजन का। देखिए इवेंट होराइजन में क्या होता है, अभी रिसेंटली रिसेंटली हमने एक ब्लैक होल की इमेज ली है। अब किसी भी चीज़ की अगर आपको इमेज लेनी होती है तो क्या होता है, ये मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, आप चाहते हैं कि आप इसकी फोटो लें, तो इसके ऊपर लाइट पड़ रही होगी, ये लाइट जब इससे रिफ्लेक्ट बैक होके आपकी आंखों में आएगी, उसी के बाद आप इसको देख पाओगे, उसी के बाद इसकी इमेज ले पाओगे। लेकिन ब्लैक होल तो एक ऐसी बॉडी हो चुकी है, ब्लैक होल तो एक ऐसी बॉडी है जिससे लाइट भी रिफ्लेक्ट करके वापस नहीं आ सकती। कोई भी लाइट जो ब्लैक होल के पास पहुंचेगी वो ब्लैक होल के अंदर ही समा के रह जाएगी, ठीक है। तो इमेजिन कर लीजिए ये एक ब्लैक होल है, ये एक ब्लैक होल है। इस ब्लैक होल की ग्रेविटेशनल पुल जो है मान लेते हैं वो आपके यहाँ तक हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट, ग्रेविटेशनल पुल नहीं, ये एक बाउंड्री मैंने बनाई है, फिलहाल के लिए इसको बाउंड्री याद रखो। अगर कोई ऑब्जेक्ट इस बाउंड्री के अंदर आता है तो वो ऑब्जेक्ट ब्लैक होल की ग्रेविटी को एस्केप नहीं कर पाएगा, वो जाके ब्लैक होल के अंदर ही समा जाएगा और कभी भी ब्लैक होल को छोड़ के नहीं जा पाएगा। ये वो बाउंड्री है जहां पे अगर कोई भी चीज़ पहुंच गई, कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी लाइट, कुछ भी पहुंच गया इस बाउंड्री के अंदर, तो वो ब्लैक होल के अंदर ही समा जाएगा और वो उससे बाहर नहीं आ पाएगा, ठीक है। इस बाउंड्री के बाहर भी ब्लैक होल की ग्रेविटेश ग्रेविटी जो है, ग्रेविटेशनल पुल जो है, वो हमें फील होता है, लेकिन वो पॉइंट ऐसा है जहां से वापस आया जा सकता है, ठीक है। वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न नहीं बनता, ठीक है। एक बारी फिर से मैं आपको बताता हूं, फिर से बताने के लिए देखिए, मान लीजिए कोई एक ब्लैक होल है, ये आपका ब्लैक होल है। इस ब्लैक होल के चारों तरफ कुछ रीजन ऐसा होगा जहां पे अगर कोई भी चीज पहुंच गई तो वो चीज कभी भी ब्लैक होल से बाहर नहीं जा सकती। यहाँ पे कोई भी चीज है तो वो ब्लैक होल के अंदर ही जाके समा जाएगी, ठीक है। इस रीजन के बाहर भी कोई रीजन ऐसा होगा जहां पे ब्लैक होल की ग्रेविटी का असर तो है, लेकिन लेकिन वो असर इतना स्ट्रांग नहीं है कि वो चीज ब्लैक होल के अंदर ही समा के रह जाए, ठीक है। तो ये हम समझ चुके हैं। ये वाला जो रीजन होता है ब्लैक होल के चारों तरफ, जो ऐसा रीजन होता है जहां पे अगर कोई चीज पहुंच गई तो वो कभी भी वापस नहीं आ सकती, इस इस बाउंड्री को हम क्या कह देते हैं, इस बाउंड्री को हम इवेंट होराइजन के नाम से जानते हैं। इवेंट होराइजन ब्लैक होल के चारों तरफ ऐसा रीजन है which is also known as point of no return, point of no return, यानी कि अगर कोई भी चीज यहाँ पे पहुंच गई तो वो कभी वापस नहीं आ पाएगी, वो ब्लैक होल के अंदर ही समा जाएगी, ठीक है। तो अब क्या किया गया, हमने कुछ आ, हमने ब्लैक होल को ऑब्जर्व करने के लिए यहाँ पे टेलीस्कोप लगाया। अब टेलीस्कोप के अंदर जब यहाँ से लाइट आएगी उसी को तो हम ऑब्जर्व कर पाएंगे। तो इमेजिन करिए कोई लाइट ऐसे जा रही है और वो इस बाउंड्री पे टकरा गई। बाउंड्री के अंदर अगर कोई लाइट जाएगी तो वो कभी भी वापस नहीं आ सकती, वो लाइट ब्लैक होल के अंदर जाके समा जाएगी। यहाँ से कोई लाइट जा रही है, वो इस बाउंड्री के अंदर अगर आ गई तो वो जाके ब्लैक होल में समा जाएगी, कभी भी वापस नहीं आएगी। लेकिन मान लीजिए कोई लाइट ऐसी है जो कि इस बाउंड्री के बाहर जा रही है, कोई लाइट ऐसी है जो इस बाउंड्री के बाहर जा रही है और ऐसे रीजन में जा रही है जहाँ पे ब्लैक होल की ग्रेविटी तो है लेकिन उतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी इस वाले रीजन में थी, ठीक है। तो मान लीजिए ये लाइट है, तो इस लाइट पे कुछ ना कुछ ग्रेविटी का असर होगा, ब्लैक होल की ग्रेविटेशनल पुल का, उसकी वजह से ये जो लाइट है ये धीरे धीरे बैंड करती जाएगी और इस तरह से ये वापस हो जाएगी, इस तरह से ये वापस हो जाएगी, ठीक है। तो ये लाइट ऐसे गई और ऐसे वापस आ गई। तो हमें यहाँ पे अगर हम इसको ऑब्जर्व करेंगे तो हमें क्या दिखाई देगा, हमें यहाँ पे रोशनी दिखाई देगी, हमें यहाँ पे रोशनी दिखाई देगी, ठीक है। यानी कि हमें ब्लैक होल के यहाँ पे भी रोशनी थी जो हमें दिख रही है, यहाँ पे रोशनी जो हमें दिख रही है। ऐसी कोई और बीम ऑफ लाइट गई होगी वो ऐसे दिखाई दे रही होगी, कोई और बीम ऑफ लाइट गई होगी वो ऐसे दिख रही होगी, कोई और बीम ऑफ लाइट होगी वो ऐसे दिख रही होगी। तो हमें क्या दिखाई देता है, हमें दिखाई देता है कि अगर ये ब्लैक होल है तो हम इस वाले रीजन को तो ऑब्जर्व नहीं कर सकते, लेकिन इसके चारों तरफ जो लाइट जा रही है, इसके चारों तरफ जो लाइट जा रही है वो लाइट रिफ्लेक्ट बैक करके वापस आती है और इस लाइट को हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। और इसी फिनोमिना को यूज करते हुए क्या किया गया, हमने ब्लैक होल को ऑब्जर्व किया, हमने ब्लैक होल को ऑब्जर्व किया। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि ब्लैक होल की जो इमेज ली गई है, ब्लैक होल की जो इमेज ली गई है वो रियलिटी में ब्लैक होल की इमेज नहीं है, क्योंकि ब्लैक होल की तो इमेज ले ही नहीं सकते, वो इतना डार्क है, ठीक है, वो ब्लैक होल की इमेज नहीं है। ब्लैक होल के चारों तरफ जो ऐसी बाउंड्री थी जहां पे अगर कोई चीज पहुंच गई तो वो वापस नहीं आ सकती, उसकी भी इमेज नहीं है, लेकिन उसके चारों तरफ के रीजन की इमेज है, उसके चारों तरफ के रीजन की इमेज है, क्योंकि यहां पे जो लाइट जाती है वो लाइट वापस आती है, ठीक है। तो मैंने आपको अभी इवेंट होराइजन की डेफिनेशन बताई है, ठीक है, और किस तरह से हमने इमेज ली वो बताई है। अब मैं आपको यहाँ पे एक डिस्क्लेमर देता हूँ, छोटा सा डिस्क्लेमर है। अगर आपको ये समझ में आया हो, आप विजुअलाइज कर पा रहे हो कि किस तरह से वो लाइट ब्लैक होल के पीछे से रोटेट करती हुई वापस आ रही है, अगर आप कर पा रहे हैं वेल एंड गुड, अगर आप नहीं कर पा रहे तो आपको चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। मैं आपको कुछ डेफिनेशंस बता रहा हूँ, इन डेफिनेशंस को आपको समझना है और जो कहानी मैंने आपको सुनाई है वो कहानी आपको ध्यान में रखनी है कि अगर बाई चांस कोई कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आ जाए तो आप उस क्वेश्चन को आंसर कर पाएं, ठीक है। तो अब कौन कौन सी डेफिनेशंस आपको पता होनी चाहिए, देखिए।
सबसे पहली डेफिनेशन जो आप पता रखेंगे वो है इवेंट होराइजन की। इवेंट होराइजन क्या है? ये वो रीजन है which is around black hole, जिस रीजन के बियॉन्ड अगर कोई भी चीज़ चली गई तो वो कभी वापस नहीं आ सकती। This is the point of no return. Black hole के चारों तरफ जो ऐसा रीजन है जहां पे अगर कोई चीज़ घुस गई तो वो कभी वापस नहीं आएगी, वो ब्लैक होल में ही समा जाएगी, उसको इवेंट होराइजन कहा जाता है। और जब हम इमेज लेते हैं ब्लैक होल की तो रियलिटी में scientist are trying to take the image of event horizon. Event horizon के बारे में ही हमें पता लगाया जा सकता है, ब्लैक होल तो हम इमेज नहीं ले पाएंगे। ठीक है, तो पहली टर्म जो आपको पता होनी चाहिए वो है आपकी इवेंट होराइजन। और कौन सी डेफिनेशन देखेंगे आप? दूसरी डेफिनेशन देखिए अब आप। दूसरी डेफिनेशन क्या है? सिंगुलैरिटी। सिंगुलैरिटी का क्या मतलब होता है? सिंगुलैरिटी का मतलब है, एक सेकंड रुकिएगा, सिंगुलैरिटी का मतलब होता है कि जो ब्लैक होल का सेंटर है, जितना भी मैटर है वो इस सेंटर के अंदर कोलैप्स कर चुका है और एक छोटे से एरिया के अंदर ढेर सारा मास है। ढेर सारा मास छोटे से एरिया में होने की वजह से इसकी जो डेंसिटी है, डेंसिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है। तो इसको कहा जाता है singularity, the very centre of black hole where matter has collapsed with infinite density. ठीक है, तो ये हो गई आपकी जो सेंटर होता है ब्लैक होल का वो। अगर आप ये वाली जो, ये जो येलोइश आपको दिखाई दे रहा है, अगर आप इसको देखेंगे ये पूरा का पूरा एक डिस्क की तरह दिखाई दे रहा है। ये जो डिस्क है ये आपकी सुपर हीटेड गैस है, ये आपकी सुपर हीटेड गैस है और इसको कहा जाता है एक्रीशन डिस्क। एक्रीशन डिस्क क्या है? ये सुपर हीटेड गैस होती है जो कि ब्लैक होल के चारों तरफ चक्कर काट रही है। इसकी जो स्पीड है ये बहुत ही ज़्यादा इमेंस होती है, जिसकी वजह से ये एक्सरे प्रोड्यूस करने लगते हैं। यहीं पे ये रिवाइज कर लीजिए, आपका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पेक्ट्रम होता है वो स्पेक्ट्रम आपको कैसा देखने को मिलता है। स्पेक्ट्रम की अगर बात की जाए तो वायलेट से लेकर रेड तक आपके विजिबल लाइट में आते हैं। जल्दी से रिकॉल करिएगा कि ये कितने नैनोमीटर से कितने नैनोमीटर होता है। आपके इंफ्रा सॉरी रेड के भी बियॉन्ड अगर आप चले जाओ तो इंफ्रा रेड आता है, इंफ्रा रेड के बाद आपकी माइक्रोवेव आती है, इंफ्रारेड के बाद आपके माइक्रोवेव आ जाते हैं और फिर आ जाते हैं आपके रेडियो वेव्स। ठीक है, वायलेट के अगर आप इस तरफ आओगे तो आपकी आती है अल्ट्रा वायलेट, अल्ट्रा वायलेट के बाद एक्सरे, एक्सरे के बाद आपकी गामा रे। ठीक है, तो ये होती है आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है। अब आपको रिकॉल करना है, ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि किसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, किसकी एनर्जी ज़्यादा होती है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, जैसे जैसे आप गामा रेस की तरफ बढ़ते जाते हैं तो आपकी जो एनर्जी है, आपकी एनर्जी इंक्रीज होती जाती है। ठीक है, और जैसे जैसे आप रेडियो वेव की तरफ बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे आपकी वेवलेंथ इंक्रीज होती जाती है। यहीं से आप याद रखेंगे that wavelength is inversely proportional to energy, wavelength is inversely proportional to energy. ठीक है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, अच्छा हाँ, हमने एक्रीशन डिस्क देख लिया, इवेंट होराइजन की डेफिनेशन हम देख चुके हैं, उसके बाद हमने सिंगुलैरिटी की देखिए, आप फोटोन स्फीयर देखिए। फोटोन स्फीयर क्या है? ये जो लाल से आपको रीजन दिखाई दे रहा है ना, ये हल्की सी जो लेयर दिख रही है लाल लाल, ये वाली जो आपकी लेयर है, ये क्या लेयर है? आपके ब्लैक होल के अंदर ढेर सारी हीट प्रोड्यूस हुई, उस हीट की वजह से ये जो आपका हॉट प्लाज्मा होता है, इस हॉट प्लाज्मा की वजह से आपके फोटॉन्स एमिट होते हैं। ये जो फोटॉन्स एमिट हो रहे हैं ये एक ब्राइट रिंग की शेप ले लेते हैं और इसको कहा जाता है फोटोन स्फेयर, इसको फोटोन स्फेयर कहते हैं, ठीक है। अब ये वाली आपको क्या लाइट दिखाई दे रही है, कितनी सुंदर सी लाइट दिख रही है ये। ये बेसिकली क्या है, जब भी कोई ब्लैक होल के अंदर स्टार आके स्टार आके ब्लैक होल में मिल जाता है, जब भी ब्लैक होल किसी स्टार को एब्जॉर्ब कर लेता है तो एक beam of radiation, beam of particle जिसको हम कहते हैं जेट्स, ये जो जेट्स हैं ये जेट्स बाहर की तरफ निकलते हैं और इसको कहा जाता है रिलेटिविस्टिक जेट्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सारी डेफिनेशंस और इन डेफिनेशंस को आप याद रखेंगे। समझ में आ जाए वेल एंड गुड, समझ में नहीं आता तो ये सारी की सारी डेफिनेशंस याद कर लो क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाएगा। इवेंट होराइजन वो एरिया जिसके बाद कोई भी चीज रिटर्न नहीं कर सकती, ब्लैक होल के अंदर समा जाएगी। इवेंट होराइजन। सिंगुलैरिटी, सिंगुलैरिटी मतलब बहुत ही छोटी सी चीज, ठीक है, यूनिट को कहा जाता है सिंगुलैरिटी। तो ढेर सारा मास जो है वो सारा का सारा एक जगह कंसंट्रेट हो गया, डेंसिटी इंक्रीज हो गई, मास इंक्रीज हो गया, सिंगुलैरिटी कहलाई जाएगी। फिर आपकी एक्रीशन डिस्क, फिर आपकी photon sphere, photosphere because of hot plasma, accretion disc because of super heated gas and dust. याद रखने का एक तरीका दूसरा भी हो सकता है, वो क्या है, देखिए बहुत ज़्यादा हीट है, हीट की वजह से पहले फोटोन निकलेंगे जो लाल कलर के हैं, और फिर हीट की वजह से जो आपकी गैस हीट हो चुकी है उसकी वजह से आपकी एक्रीशन डिस्क बनेगी, ठीक। रिलेटिविस्ट, रिलेटिविस्टिक जेट, जब भी कोई सन, सॉरी जब भी कोई स्टार ब्लैक होल के अंदर समा जाता है, ब्लैक होल उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, तो फिर आपकी ये रिलेटिविस्टिक जेट बाहर की तरफ निकलती है। अब अगला जो फैक्ट आप याद रखेंगे, वैसे तो पुरानी न्यूज़ हो चुकी है लेकिन फिर भी हम इसको याद रखते हैं कि जो हमने ये ब्लैक होल को ऑब्जर्व किया है, ये ब्लैक होल हमें कहाँ पे पाया गया था, ये आपको पता होना चाहिए। देखिए ब्लैक होल की जो पहली इमेज ली है वो इमेज ली है इवेंट होराइजन टेलीस्कोप प्रोजेक्ट के अंदर, इवेंट होराइजन टेलीस्कोप प्रोजेक्ट के अंदर। इस टेलीस्कोप प्रोजेक्ट के अंदर हमने आठ रेडियो टेलीस्कोप्स को इस्तेमाल किया था, आठ रेडियो टेलीस्कोप्स को इसके अंदर इस्तेमाल किया गया था। और ये जो ब्लैक होल ऑब्जर्व किया गया है, ये ऑब्जर्व किया गया है गैलेक्सी मेसियर 87 के, गैलेक्सी मेसियर 87 के कॉन्स्टेलेशन विर्गो में। गैलेक्सी कौन सी है? मेसियर 87 और कॉन्स्टेलेशन है आपकी विर्गो, ठीक है, कॉन्स्टेलेशन आपकी विर्गो है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अभी हमने ऊपर एक कॉन्सेप्ट देखा जिसके अंदर हमने न्यूट्रॉन स्टार्स देखे। तो कभी-कभी जो न्यूट्रॉन स्टार्स होते हैं, ये कभी-कभी जो ये न्यूट्रॉन स्टार्स होते हैं, these neutron stars they are spinning at a high speed. तो स्पिनिंग uh, होते हैं, कभी कभी हर कोई न्यूट्रॉन स्टार स्पिनिंग नहीं होता, ठीक है। अगर न्यूट्रॉन स्टार स्पिनिंग है और न्यूट्रॉन स्टार मैग्नेटाइज्ड है, ठीक है, तो जो भी मैग्नेटाइज्ड स्पिनिंग न्यूट्रॉन स्टार होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम पल्सार के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ पल्सार। पल्सार क्या हो गया, पल्सार हो गया स्पिनिंग मैग्नेटाइज्ड न्यूट्रॉन स्टार, ठीक है। ये जो आपके मैग्नेटाइज्ड स्पिनिंग न्यूट्रॉन स्टार्स होते हैं जिनको हम पल्सार के नाम से जानते हैं, इनमें से जेट निकलती है, जेट ऑफ पार्टिकल्स निकलते हैं, जेट ऑफ पार्टिकल्स। और ये जो न्यूट्रॉन स्टार्स हैं they move at almost at a speed of light, they move almost at a speed of light, ठीक है। या फिर इसकी एक इमेज मैं आपको बनाने की कोशिश करता हूं तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। मान लीजिए एक न्यूट्रॉन स्टार है जो कि स्पिन कर रहा है, मैग्नेटाइज्ड है। ये न्यूट्रॉन स्टार जब स्पिन करता है, मैग्नेटाइज करता है, तो इसमें से एक jet of jet of particles बाहर की तरफ से निकलता है, और ये जेट ऑफ पार्टिकल्स जो बाहर की तरफ से निकलता है ये पोल्स पे से निकलता है, और इसकी जो स्पीड होती है वो होती है स्पीड ऑफ लाइट के बराबर, लगभग स्पीड ऑफ लाइट के बराबर, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है। ये आपको याद रखना है, न्यूट्रॉन स्टार, न्यूट्रॉन स्टार से ही आप पल्सार याद रखेंगे। पल्सार और पल्सार के जैसे ही आपका एक होता है क्वासर। देखिए pulsar is associated with neutron star, और जो क्वासर है, quasar is associated with black hole. इसको नीचे भी मैं लिख देता हूँ, आप भी इसी तरह से नोट्स में लिख लीजिए, साथ साथ थोड़ा थोड़ा सा लिखते चलिए, ठीक है। Pulsar is associated with what? Pulsar is associated with neutron star. Pulsar में से एक जेट निकलती है जिसकी स्पीड जो है वो ऑलमोस्ट स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है, और ये जो जेट निकलती है ये इस पल्सार के पोल से निकलती है, ठीक है। जिस तरह पल्सार न्यूट्रॉन स्टार्स के साथ एसोसिएटेड है, उसी तरह क्वासर, क्वासर ब्लैक होल्स के साथ एसोसिएटेड होता है, ठीक है। क्वासर सिर्फ और सिर्फ उन्हीं गैलेक्सीज में पाया जाता है जहां पे एक सुपर मासिव ब्लैक होल होगा, तो हम कह सकते हैं quasar super massive black holes के साथ एसोसिएटेड होता है, ठीक है। जो क्वासर होती है इनकी ल्यूमिनोसिटी बहुत ही ज़्यादा हाई होती है, यानी कि ये बहुत ज़्यादा जोर से चमक रहे होते हैं, ये बहुत ज़्यादा जोर से चमक रहे होते हैं, इसीलिए इनको ऑब्जर्व करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। तो अगर हमें कोई गैलेक्सी ऑब्जर्व करनी होती है तो उस गैलेक्सी के अंदर हम किस चीज़ को ढूंढते हैं, हम उस गैलेक्सी के ब्राइट ऑब्जेक्ट्स को ढूंढते हैं, तो हम क्वासर को ढूंढते हैं, ठीक है, हम क्वासर को ढूंढते हैं। चलिए ठीक है, आगे देखिए, quasar super massive black hole के साथ एसोसिएटेड होते हैं, हाई ल्यूमिनोसिटी होती है इनकी। These are found at the centres of, at the centres of galaxies, ठीक है, पर ये हर गैलेक्सी में नहीं पाए जाते, सिर्फ कुछ कुछ गैलेक्सीज के अंदर ये पाए जाएंगे, ठीक है।
अब ये जो क्वासर होते हैं, क्वासर के अंदर कुछ गैस स्पाइरल कर रही होती है, गैस स्पाइरल कर रही होती है, और ये जो गैस स्पाइरल कर रही होती है ये ब्लैक होल में जा रही होती है। तो यहाँ पे आपका क्वासर है which is very bright very luminous, और यहाँ से जो गैस है वो स्पाइरल करती करती किसके अंदर घुस जाती है, वो सुपर मासिव ब्लैक होल के अंदर घुस जाती है, सुपर मासिव ब्लैक होल के अंदर वो लाइट घुस जाती है, ठीक है। अब ये जो क्वासर है, क्वासर रोटेट नहीं करता, यहाँ पे आपके डिफरेंसेस चालू होते हैं विद पल्सर। पल्सर रोटेट कर रहा है, ठीक है, पल्सर स्पिन करता है प्लस ये मैग्नेटाइज होता है, लेकिन जो आपके क्वासर है, क्वासर रोटेट नहीं कर रहे होते, क्वासर मैग्नेटाइज नहीं होते, क्वासर की कोई भी पल्स नहीं होती, क्वासर की कोई भी पल्स नहीं होती, ठीक है। They are always associated with black holes. अब देखिए जो भी बॉडीज हैं, ये सेलेस्टियल बॉडीज, ये कोई ना कोई माइक्रोवेव, कोई ना कोई रेडियो वेव, कुछ ना कुछ ये एमिट कर रही होती है, ठीक है। तो जो ये क्वासर होते हैं, हम क्वासर को ऑब्जर्व करके दूर दराज की जो गैलेक्सीज होती हैं उन गैलेक्सीज को आइडेंटिफाई करने का कोशिश करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ल्यूमिनस होते हैं। तो ये जो वेव एमिट कर रहे होते हैं, ठीक है, मैंने आपको ऑलरेडी बताई थी कि वायलेट रेड, अगर कोई सेलेस्टियल बॉडी, अगर कोई सेलेस्टियल बॉडी अर्थ के बहुत ज़्यादा दूर है, अर्थ के बहुत ज़्यादा दूर है, तो वो जो वेव एमिट करती है वो रेड के पास होती है, वो रेड के पास होती है। और इस फिनोमिना को रेड शिफ्ट कहा जाता है कि जो बॉडी जितनी ज़्यादा दूर है अर्थ से उतना ही वो रेड की तरफ वेव्स को एमिट करेगी, और जो बॉडी अर्थ के पास होती है वो ब्लू वेव्स एमिट कर रही होती है। बेसिकली हम जब उन्हें ऑब्जर्व करते हैं तो हमें ब्लू वेव दिखती है, और जो दूर होते हैं उन्हें ऑब्जर्व करते हैं तो हमें रेड वेव दिखती है। तो रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट, रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट जो है ये जो है हमें आइडेंटिफाई करने में मदद कर रहे हैं कि कौन सी चीज़ पास है, कौन सी गलत दूर है, ठीक है। ज्योग्राफी के अंदर मैंने बताया था कि ये क्या है, these are the evidence of expansion of universe, तो ये आपको याद रखना है। अब ये सब न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि जो आपके क्वासर्स हैं, European Southern Observatories very large telescope, ठीक है, यूरोपियन सदर्न ऑब्जर्वेटरी के वेरी लार्ज टेलीस्कोप ने, किसने? यूरोपियन सदर्न ऑब्जर्वेटरी के वेरी लार्ज टेलीस्कोप ने एक radio loud radio loud quasar को ऑब्जर्व किया है, ठीक है। इसका नाम क्या है? नाम बस एक बार याद हो जाए तो ठीक है, वरना टेंशन नहीं लेनी है। P one seventy two plus eighteen इस क्वासर को इन्होंने देखा है, ठीक है। तो इस वजह से ये न्यूज़ के अंदर था। European Southern Observatory very large telescope radio loud quasar observe किया गया है, ठीक है। इसके अलावा ऑरोरास के बारे में मैं आपको ज्योग्राफी के लेक्चर के अंदर बता चुका हूं, तो उसको दोबारा से रिपीट करना तो टाइम वेस्ट होगा, तो ऑरोरास मैं दोबारा से रिपीट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है।
बस इतना बता देता हूँ कि ऑरोराज आपके पोल पे इसलिए बनते हैं क्योंकि अर्थ की जो मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड हमें प्रोटेक्ट करती है, हमें प्रोटेक्ट करती है ये जो आपकी सोलर विंड आ रही होती है, और सोलर विंड को ये डिफ्लेक्ट कर देती है टू द पोल्स, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड कुछ इस तरह से अलाइंड होती है। अब जब ये सोलर विंड पोल्स से अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर होती है तो अर्थ के एटमॉस्फेयर और ये जो आपकी सोलर विंड्स हैं ये दोनों के दोनों आपस में इंटरैक्ट करके बहुत ही ब्यूटीफुल कलर्स की वो बनाते हैं, स्काई बनाते हैं, जिसको ऑरोराज कहते हैं। अब ये जो न्यूज़ में था वो था मार्स की वजह से। तो पहला क्वेश्चन, क्या किसी और प्लेनेट के ऊपर भी हमें ऑरोराज देखने को मिलते हैं? यस, जिस भी प्लेनेट का अपना एटमॉस्फेयर होगा, जिस भी प्लेनेट की अपनी मैग्नेटिक फील्ड होगी, वहां पे हमें ऑरोराज देखने को मिलते हैं, ठीक है। मार्स के ऊपर भी बहुत ऑरोराज हमें देखने को मिलते थे, ठीक है। और मार्स के अंदर क्या था, मार्स का जो कोर था, मार्स के कोर की वजह से मार्स की अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होती थी। मैग्नेटिक फील्ड होने की वजह से इसके भी जो ऑरोराज होते थे वो पोल्स के ऊपर बनते हुए दिखाई देते थे। लेकिन धीरे धीरे इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है, Mars lost its magnetic field, Mars ने अपनी मैग्नेटिक फील्ड को लूज कर दिया। तो जब मार्स की मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो गई तो जो सन की सोलर विंड्स आ रही हैं, इन सोलर विंड को डिफ्लेक्ट करने के लिए कोई मैग्नेटिक फील्ड है ही नहीं। ये जो सोलर विंड्स हैं ये मार्स के एटमॉस्फेयर के अंदर एंटर कर जाती हैं और हमें क्या देखने को मिलता है, हमें पूरे, लगभग पूरे मार्स के ऊपर हमें ऑरोराज देखने को मिलते हैं, ठीक है। पूरे मार्स के ऊपर हमें ऑरोराज देखने को मिलते हैं। तो अब मैं आपको तीन तरह के ऑरोराज बताऊंगा जो कि मार्स के साथ एसोसिएटेड है। सिर्फ नाम आपको याद रखने। मार्स के साथ जो पहला ऑरोरा एसोसिएटेड है उसको कहा जाता है डिफ्यूज ऑरोरा। डिफ्यूज ऑरोरा के अंदर क्या होता है, पूरा का पूरा मार्स जो है वो एनगल्फ हो जाता है ऑरोरा के अंदर। ऐसा क्यों हो पा रहा है? क्योंकि मार्स की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो अब एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो मैग्नेटिक फील्ड उन सोलर विंड्स को रोक नहीं पा रही, सोलर विंड रुक नहीं रही तो वो पूरे एटमॉस्फेयर के अंदर घुस रही है और ऑरोरा बना रही है, ठीक है। तो ये होती है आपकी डिफ्यूज्ड, डिफ्यूज ऑरोराज। फिर होते हैं आपके डिस्क्रीट ऑरोराज। डिस्क्रीट ऑरोराज क्या है? मार्स के कोर की मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो गई है, लेकिन फिर भी हमें थोड़ी थोड़ी एरियाज में मैग्नेटिक फील्ड दिखाई देने लग जाती है। जिन जिन एरिया के अंदर ये मैग्नेटिक फील्ड दिखाई देने लग जाती है वहाँ पे ऑरोरास थोड़े से फेंट हमें दिखाई देते हैं और इसको कहा जाता है discrete aurora. Discrete, discrete aurora. Discrete aurora किस वजह से होती है? Because of remnant magnetic field, remnant magnetic field of Mars, ठीक है। और तीसरे तरह का कौन सा ऑरोरा होता है? वो होता है आपका प्रोटॉन ऑरोरा। प्रोटॉन ऑरोरा। तो जब सोलर विंड के प्रोटॉन्स, जब सोलर विंड में प्रेजेंट प्रोटॉन्स मार्स के एटमॉस्फेयर में एंटर होते हैं, मार्स के एटमॉस्फेयर में एंटर होते हैं, तो एटमॉस्फेयर में एंटर होने के बाद ये जो प्रोटॉन है ये एमिट करते हैं Lyman alpha particles, Lyman अल्फा पार्टिकल्स, ठीक है। और लाइमन अल्फा पार्टिकल्स एमिट होने की वजह से मार्स के ये पूरे एज पे, मार्स के पूरे एज पे आपको एक कोरोनल ग्लो देखने को मिलता है, एक कोरोनल, कोरोनल ग्लो देखने को मिलता है। सन का कोरोना याद है जब हमने सोलर विंड पढ़ा था, सन स्पॉट पढ़े थे, सन फ्लेयर्स पढ़े थे, सोलर फ्लेयर्स पढ़े थे, ठीक है, कुछ कुछ उसी की तरह। एक बार यहाँ पे मैं फिर भी हल्का सा रिपीट कर देता हूँ because these are important things. क्या रिपीट करता हूँ? सबसे पहले रिपीट कर देते हैं सनस्पॉट। सनस्पॉट ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि ज्योग्राफी में बता चुका हूँ। सनस्पॉट क्या होता है? सन के सरफेस पे जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बहुत स्ट्रांग होती है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड, ये जो आपके आ, वो होते हैं सन की हीट होती है, इस सन की हीट को बाहर नहीं निकलने देती। तो जब ये सन की हीट को ट्रैप करके रख लेती है तो ये वाला जो रीजन है ये डार्क हो जाता है और ये वाला रीजन जो है अपने आसपास के रीजन से थोड़ा सा कूल हो जाता है। इसका टेम्परेचर अभी भी 6000 केल्विन से ज़्यादा है, लेकिन इस आसपास के रीजन के मुकाबले ये थोड़ा सा कूल होता है। तो अगर कभी कोई ऐसी चीज़ होती है कि यहाँ पे अर्थ है, तो जिस रीजन के ऊपर ये सनस्पॉट होता है उस रीजन के ऊपर हमें थोड़ा सा कोल्ड टेम्परेचर देखने को मिलता है, वहाँ पे टेम्परेचर जो है वो थोड़ा सा डिक्लाइन कर जाता है, ठीक है। तो ये आपके सनस्पॉट्स होते हैं which are darker in colour and which are cooler than the surrounding body and these are formed because of strong magnetic field present, ठीक है। ये जो डार्क स्पॉट है ये आपके फोटोस्फीयर पे होते हैं, ठीक है। अब कभी-कभी ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड आपस में चेंज होती रहती है, तो मान लीजिए यहाँ की जो मैग्नेटिक फील्ड थी, इस मैग्नेटिक फील्ड के साथ किसी दूसरी मैग्नेटिक फील्ड का इंटरेक्शन हो गया, जिसकी वजह से इस मैग्नेटिक फील्ड में कुछ रप्चर हुआ और ये सारी की सारी एनर्जी जो हीट इसके अंदर स्टोर्ड थी वो सारी की सारी स्टोर्ड हीट एकदम से फूट पड़ती है, एकदम से फूट पड़ती है। और जब ये एकदम से फूटती है तो इसको कहा जाता है सोलर फ्लेयर। इसको हम सोलर फ्लेयर के नाम से जानते हैं। सोलर फ्लेयर कब होगा? जब मैग्नेटिक लाइंस आपस में क्रॉस करती हैं। ये जो सोलर फ्लेयर है इसके क्या क्या इफेक्ट होते हैं वो हम ज्योग्राफी में देख चुके हैं। आपके रेडियो ट्रांसमिशन, सैटेलाइट ट्रांसमिशन, आपके पावर ग्रिड, इन सभी को ये अफेक्ट करती है, ठीक है। पावर ग्रिड इन सबको अफेक्ट करती है। कभी कभी क्या होता है, जो आपके सोलर फ्लेयर्स होते हैं, ठीक है, जो आपके सोलर फ्लेयर होते हैं, इन सोलर फ्लेयर के साथ ढेर सारी रेडिएशन, सोलर फ्लेयर के साथ ढेर सारी रेडिएशन और ढेर सारे पार्टिकल्स भी एमिट हो जाते हैं। तो ये जो रेडिएशन और पार्टिकल्स एमिट होते हैं सोलर फ्लेयर के साथ, जब ये एमिट होते हैं तो उस टाइम पर अर्थ के ऊपर बहुत ही इंटेंस ऑरोरा बनते हैं। ऑरोरा बनेगा अभी भी पोल्स पर ही अर्थ पे, लेकिन बहुत ही इंटेंस ऑरोराज बनते हैं, इंटेंस ऑरोराज। और ये जो रेडिएशन और पार्टिकल एमिट हो रहे होते हैं इसको कहा जाता है कोरोनल मास इजेक्शन।
ठीक है, तो एक बार फिर से देख लीजिए, सनस्पॉट, सोलर फ्लेयर और आपका coronal mass ejection. Intense auroras बनते हैं because of coronal, uh, coronal mass ejections. These are often accompanied by solar flares. ठीक है, ये हो गया। अच्छा, एक और चीज इसी से जुड़ी हुई देख लेते हैं फिर हम। ये अर्थ है, अर्थ की अपनी मैग्नेटिक फील्ड है which is running like this, running like this. Earth की मैग्नेटिक फील्ड हमें प्रोटेक्ट कर रही है by diverting, diverting, uh, the solar flares to the poles. Solar flares जो है वो पोल्स की तरफ जा रहे हैं। अब इस डाइवर्जन की वजह से हम अपने बचे हुए हैं। कई बार क्या होता है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के अंदर भी कुछ डिस्टर्बेंस आ जाती है, कुछ डिस्टर्बेंस आ जाती है। तो जब भी अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड में डिस्टर्बेंस आ जाती है तो इसको क्या कहा जाता है, अर्थ को कहते हैं हम जियो, अर्थ को कहते हैं हम जियो, और उसकी मैग्नेटिक फील्ड में डिस्टर्बेंस आ रही है तो इसको कहा जाता है जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म, जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म। ठीक है, और ये कब होता है, जब बहुत ही एफिशिएंटली सोलर विंड्स हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर घुस रही होती हैं, उस टाइम पर हमें इस तरह के स्टॉर्म्स देखने को मिलते हैं। नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, बस आप डेफिनेशन याद रख लीजिए। Geomagnetic storms are major disturbance, these are major disturbance of Earth's magnetosphere. Magnetosphere वो रीजन होता है जहां पे अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड का असर हमें देखने को मिलता है। When there is, when there is efficient exchange of energy from solar wind into the space environment surrounding the earth. ठीक है, ये डेफिनेशन आप याद रखेंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो। बाकी जो समझने वाली चीज़ थी वो इसके अंदर मैंने आपको बता दी है। ठीक है, दो डेफिनेशन और देखते हैं। एक डेफिनेशन क्या है, देखिए हमने ढेर सारी एनर्जीज को आइडेंटिफाई किया हुआ है, पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, अलग-अलग तरह की एनर्जीज को हमने आइडेंटिफाई किया हुआ है। लेकिन उसके बावजूद भी हमें ये महसूस हुआ कि स्पेस के अंदर, स्पेस के अंदर कुछ ऐसी एनर्जी है जो कि अभी तक अननोन है, जिसको अभी तक हम एक्सप्लोर नहीं कर पाए हैं, जिसके बारे में हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो ऐसी एनर्जी को डार्क एनर्जी कहा जाता है। तो अब सवाल ये आता है कि अगर, अगर ये एनर्जी को अभी तक हम ऑब्जर्व नहीं कर पाए हैं, इस एनर्जी का कोई प्रूफ हमें नहीं मिला है, तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि डार्क एनर्जी प्रेजेंट है? तो डार्क एनर्जी का क्या एविडेंस है? तो देखिए, इसके लिए एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझिए। जब बिग बैंग थ्योरी हुई, बिग बैंग थ्योरी के बाद एकदम से पूरा का पूरा यूनिवर्स जो है वो एक्सपेंड करने लगा, इतना बड़ा बना, फिर इतना बड़ा बना, फिर इतना बड़ा बना, और ये जो एक्सपेंशन है ये आज भी कंटिन्यू कर रही है। तो यहाँ पे जो थ्योरी दी जाती है, थ्योरी ये है कि जब एक्सप्लोजन हुआ उसके बाद यूनिवर्स में मैटर का एक्सपेंशन हो रहा है, ये हमें समझ में आता है। लेकिन जब ये मैटर इस तरह की बॉडीज के अंदर बन रहा है, गैलेक्सीज बन रही हैं, प्लैनेट्स बन रहे हैं, तो जब इस तरह का मास बनता जा रहा है तो हर एक मास, हर एक मास दूसरी बॉडी को अपने पास खींचेगा। ठीक है, ये इसको अपने पास खींचेगा, ये इसको अपने पास खींचेगा, ये इसको अपने पास, ये इसके पास, ये इसके पास, ये सारी की सारी बॉडीज़ एक दूसरे को अपने पास खींचेंगी। तो जब बॉडीज़ एक दूसरे को अपने पास खींचेंगी तो ये जो एक्सपेंशन है, इस एक्सपेंशन में स्लो डाउन आना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो ये बॉडीज़ हैं, ये बॉडीज़ एक दूसरे को अपने पास बुला रही हैं। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया, हमने ऑब्जर्व किया कि ये स्लो डाउन ना होके ये जो एक्सपेंशन है, ये एक्सपेंशन इनफैक्ट और भी ज़्यादा फास्ट होता जा रहा है। तो इससे पता चला कि कोई ना कोई ऐसी एनर्जी है विच इज़ पुशिंग, कोई ना कोई ऐसी एनर्जी है which is pushing the universe, which is pushing the galaxies apart. ठीक है, तो डार्क एनर्जी कौन सी है? ये वो एनर्जी है which is believed to be pushing, believed to be pushing. अभी तक हमें कोई प्रूफ नहीं मिला इस एनर्जी का, इसीलिए हम बिलीव कर रहे हैं सिर्फ। Dark energy is believed to be pushing the galaxies apart and because of this push the universe is expanding. जो एक्सपेंशन ऑफ यूनिवर्स हो रहा है वो इस पुश की वजह से हो रहा है, ये डार्क एनर्जी हो गई। फिर अगली जो एक डेफिनेशन देख रहे हैं वो है हमारी डार्क मैटर की, कि डार्क मैटर क्या होता है। तो इसके लिए देखिए, जो भी गैलेक्सीज हैं, गैलेक्सीज रोटेट करती हैं, और जो रोटेशन होती है गैलेक्सी की, the rotation of galaxy depends on the mass of galaxy, depends on the mass of galaxy. तो जब हमने हमारी अर्थ की मिल्की वे गैलेक्सी को लिया और इस मिल्की वे गैलेक्सी का मास निकाला, ठीक है, तो हम मास निकालने के बाद ये अंदाज़ा लगा सकते थे कि हमारी मिल्की वे गैलेक्सी की रोटेशन की स्पीड क्या होनी चाहिए थी, रोटेशन की स्पीड क्या होनी चाहिए थी। तो जो स्पीड निकल के आई, हमने उसको कंपेयर किया with the actual speed of rotation. ये हमारी कैलकुलेटेड स्पीड आ गई, ठीक है, और फिर हमने एक्चुअल स्पीड निकाली। हमने देखा जो एक्चुअल स्पीड है, actual speed is far greater than the calculated speed. जो हमने कैलकुलेट किया था, हमें जितना मास पता था, हमने सारे के सारे मास के अकॉर्डिंग कैलकुलेट किया कि क्या रोटेशन की, सॉरी, क्या रोटेशन की स्पीड होनी चाहिए। उस कैलकुलेशन के बाद हमने उसको कंपेयर किया एक्चुअल स्पीड ऑफ रोटेशन से। एक्चुअल स्पीड ऑफ रोटेशन बहुत ज़्यादा थी, तो इससे हमें पता चला कि हमने जितना मास माना हुआ है कि हमारी जो गैलेक्सी है उस गैलेक्सी का कितना मास है, ये मास, ये मास सिर्फ वो मास है जो हम ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। हमारी गैलेक्सी में हो ना हो कुछ ऐसा भी मास है जिसको हम अभी तक ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे, और क्योंकि हमने इसको ऑब्जर्व नहीं किया तो इसको हमने अपनी कैलकुलेशन में शामिल नहीं किया, कैलकुलेशन में शामिल नहीं किया तो इसीलिए हमारी जो रोटेशन की स्पीड है वो कम आ रही है as compare to the actual speed of rotation of the galaxy. तो ये जो मास है जो अभी तक हम ऑब्जर्व नहीं कर पाए, इसको डार्क मैटर कहा जाता है। और डार्क मैटर का एविडेंस कहाँ से दिया? रोटेशन ऑफ गैलेक्सी से दिया कि जो मिल्की वे गैलेक्सी है it is moving at a much faster pace than it would have rotated if the mass of galaxy was this. ठीक है, जो हमने कैलकुलेट किया अगर मास उतना होता तो रोटेशन की स्पीड कम होनी चाहिए थी। तो हमने ज़रूर कोई ना कोई मास ऐसा है जो अभी तक हम कैलकुलेट नहीं कर पा रहे क्योंकि हम उसको ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे। इसको कहा जाता है आपका डार्क मैटर। ठीक है, डार्क मैटर देख लिया हमने और हमने डार्क एनर्जी देख ली। अब अगले कॉन्सेप्ट्स की तरफ चलते हैं।
अब थोड़ा सा हम कुइपियर बेल्ट की बात कर लेते हैं। कुइपियर बेल्ट के बारे में भी ज्योग्राफी के अंदर हमने थोड़ा सा देखा था। तो जब हम कुइपियर बेल्ट की बात करते हैं तो कुइपियर बेल्ट आपको कहाँ देखने को मिलती है? ये आपका सन है, ठीक है, सन के चारों तरफ आपके प्लैनेट्स हैं। मान लीजिए ये आपका नेपट्यून है, ये आपका नेपट्यून है। नेपट्यून के आगे जो आपको बेल्ट देखने को मिलती है, नेपट्यून के आगे जो आपको बेल्ट देखने को मिलती है उसको कुइपियर बेल्ट कहा जाता है। कुइपियर बेल्ट के बाद आपका इंटरस्टेलर स्पेस आता है। इंटरस्टेलर स्पेस के बाद आपका ऊट क्लाउड आता है। ऊट क्लाउड, ज़्यादातर जो आपके कॉमेट्स होते हैं वो आपके ऊट क्लाउड से ही आते हैं, ठीक है, ऊट क्लाउड से आते हैं, फिर कुइपियर बेल्ट में आएंगे और फिर आपको यहाँ पे आते हुए दिखाई देंगे। ये जो आपके कॉमेट्स होते हैं, कॉमेट्स इतनी दूर से आ रहे हैं तो कॉमेट्स क्या होते हैं? ये आईसी, आईसी गैसेस होती हैं, ठीक है, आईसी गैसेस। देखिए यहाँ से जा रही है सोलर विंड इस डायरेक्शन में, और जो कॉमेट्स हैं, कॉमेट्स जा रहे हैं, मान लीजिए कॉमेट की डायरेक्शन है ये वाली, ठीक है, यहाँ पे कॉमेट जा रहा है, तो ये सन है, सन से सोलर विंड्स ऐसे जा रही हैं। ये जो सोलर विंड है वो क्या करती हैं, इन गैसेस को थोड़ा सा पीछे की तरफ ढकेलती हैं, जिसकी वजह से ये जो कॉमेट है इस कॉमेट की टेल बन जाती है। और टेल कहाँ पे बनती है? Directly opposite the sun. Sun के अपोजिट ही बनेगी हमेशा टेल। क्यों? क्योंकि सोलर विंड की वजह से वो टेल बन रही होती है। तो अब दो क्वेश्चन, कॉमेट्स आते कहाँ से हैं? कॉमेट्स आपके, ज़्यादातर कॉमेट्स आपके ऊट क्लाउड से आते हैं, कुछ कॉमेट्स आपके कुइपियर बेल्ट से आते हैं, ठीक है। कॉमेट्स कहाँ पाए जाते हैं? यहाँ पे पाए जाते हैं। ये आईसी गैसेस होती हैं, कभी-कभी आईसी पार्टिकल्स भी इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। वहीं पे एस्टेरॉइड कहाँ पे होते हैं जल्दी से बता दीजिए। Mercury, Venus, Earth, Mars, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. तो मार्स और जुपिटर के बीच में आपके, मार्स और जुपिटर के बीच में आपके ये एस्टेरॉइड्स होते हैं। एस्टेरॉइड्स, ठीक है, कहाँ से ज़्यादातर एस्टेरॉइड कहाँ से मिलेंगे? मार्स और जुपिटर के बीच से। कॉमेट्स कहाँ से मिलेंगे? यहाँ से मिलेंगे। दोनों के बीच का डिफरेंस हमने ज्योग्राफी में भी देखा था, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। जो कुइपियर बेल्ट है, कुइपियर बेल्ट को स्टडी करने के लिए, कुइपियर बेल्ट को स्टडी करने के लिए नासा का, नासा का न्यू होराइजन मिशन स्टार्ट किया गया था। नासा का न्यू होराइजन मिशन स्टार्ट किया गया था। इस न्यू होराइजन मिशन का जो बेसिक पर्पस था, पर्पस था was to study the environment around Pluto. ये प्लूटो को स्टडी करना चाहता था। प्लूटो आपका कुइपियर बेल्ट का ही ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो न्यू होराइजन किसका मिशन है? नासा का मिशन है। किसको स्टडी करने के लिए गया था? प्लूटो को, यानी कि कुइपियर बेल्ट के रीजन को वो स्टडी करने के लिए गया था, ठीक है। स्टडी करने के लिए गया कुइपियर बेल्ट के रीजन को, और ठीक है, और इसने क्या ऑब्जर्व किया? इसने ऑब्जर्व किया वहां पे उल्मा थूले को, ठीक है, इसने ऑब्जर्व किया उल्मा थूले। उल्मा थूले क्या है, यहाँ पे इसने एक ऐसी ऑब्जेक्ट देखा जो कि कुछ इस तरह का है, यानी कि दो ऑब्जेक्ट मिलके बने हुए हैं। ये आपका बड़ा ऑब्जेक्ट है जिसको नाम दिया गया उल्मा, और ये आपका छोटा ऑब्जेक्ट है जिसको नाम दिया गया थूले, ठीक है। तो उल्मा थूले को स्टडी किया आपके न्यू होराइजन मिशन ने। ये जो आपका उल्मा थूले था, ऐसा नहीं है कि उल्मा थूले को पहली बार ऑब्जर्व ही न्यू होराइजन मिशन ने किया है, उल्मा थूले को पहले ही ऑब्जर्व कर लिया गया था हबल स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा, ठीक है। एक टेलीस्कोप ने इसको ऑब्जर्व कर लिया था। मैं ज़रा इसको थोड़ा सा लिख देता हूँ ताकि आप भी साथ साथ लिख सकें, रिवीजन में आपको ये मदद बने मदद मिलेगी, ठीक है। साथ ही साथ लिखते रहना, ठीक है। देखिए क्या देख रहे थे हम, हाँ, कुइपर बेल्ट के बारे में देख लिया। कुइपर बेल्ट आपकी ट्रांस नेपटूनियन रीजन है, ठीक है। बाकी जो मैंने आपको उसमें बताया था ज्योग्राफी के अंदर वो आपको याद रखना है इसके बारे में, ठीक है। दूसरा आपको क्या याद रखना है कि कुइपर बेल्ट को स्टडी करने के लिए न्यू होराइजन मिशन जो कि नासा का था उसको भेजा गया, new horizon space probe, space probe, ठीक है। और ये जो है ये प्लूटो को स्टडी करने गया था, प्लूटो सिस्टम को स्टडी करने गया था। प्लूटो सिस्टम आपके कुइपर बेल्ट रीजन के अंदर ही आता है। तो इसने न्यू होराइजन ने क्या क्या मिला इसको, इसको मिला एक mixture of methanol, methanol plus water plus ice plus organic molecules, organic molecules, और इसको मिली है एक डिप्रेशन मिला, एक गड्ढा मिला, उस गड्ढे का नाम दिया गया मैरीलैंड क्रेटर, उस गड्ढे को मैरीलैंड क्रेटर का नाम दिया गया है। ये सारी की सारी चीजें इसको कहाँ मिली हैं, ये मिली हैं उल्मा थूले के ऊपर। तो अब उल्मा थूले के बारे में थोड़ा सा लिख लीजिए। उल्मा थूले क्या है, उल्मा थूले कुछ इस तरह का ऑब्जेक्ट है जिसमें बड़े ऑब्जेक्ट को उल्मा कहा जाता है, छोटे को थूले कहा जाता है। इसको पहली बार ऑब्जर्व किया गया था, this object was observed for the first time in around nineteen nineties, nineteen nineties by Hubble space telescope. Hubble space telescope ने इसको आ, पहली बार ऑब्जर्व किया था और फिर उसके बाद इसको न्यू होराइजन स्पेस प्रोब ने इसके ऊपर ये डिस्कवरी करके आया, ठीक है। अब कुइपर बेल्ट की अगर बात की जाए तो कुइपर बेल्ट किस प्लेनेट के पास पड़ती है? कुइपर बेल्ट आपके नेपट्यून के पास पड़ती है और नेपट्यून की ग्रेविटी की वजह से देखिए मैंने आपको बताया था कि जो मार्स और जुपिटर के बीच में एस्टेरॉयड बेल्ट है, जुपिटर की ग्रेविटी इतनी बड़ी थी कि उसने इस ये जो सारे के सारे पार्टिकल्स थे इन पार्टिकल्स को कंबाइन होके प्लेनेट नहीं बनने दिया। सिमिलरली नेपट्यून की ग्रेविटी जो है वो इतनी ज़्यादा थी कि जो आपके कुइपर बेल्ट के अंदर ऑब्जेक्ट्स थे वो कुइपर बेल्ट के ऑब्जेक्ट आपस में एक्रेडिट नहीं हो पाए और वो साथ में मिलकर कोई भी बड़ा सा ऑब्जेक्ट नहीं बना पाए, ठीक है। वो नेपट्यून की ग्रेविटी की वजह से ये दिक्कत हुई। तो इसीलिए नेपट्यून की वजह से कुइपर बेल्ट के अंदर जो ऑब्जेक्ट्स पाए जाते हैं, कुइपर बेल्ट ऑब्जेक्ट्स जिनको कहा जाता है, ये ऑब्जेक्ट आपको दो तरह के देखने को मिलेंगे। एक होते हैं आपके कोल्ड कुइपर बेल्ट ऑब्जेक्ट्स और दूसरे होते हैं आपके हॉट कुइपर belt objects. Cold Kuiper belt objects जो होते हैं ये नेपट्यून के कभी भी पास नहीं आए होते, they never came close to Neptune, they never came close to Neptune. और क्योंकि ये नेपट्यून के क्लोज नहीं आए तो इनका जो ऑर्बिट है, ऑर्बिट रिमेन्ड अनडिस्टर्ब्ड। तो ये अपने जिस भी पुराने ऑर्बिट में ट्रैवल कर रहे थे ये उसी ऑर्बिट में ट्रैवल करते रहे। फिर कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स थे कुइपर बेल्ट के अंदर जिनको हॉट कुइपर बेल्ट ऑब्जेक्ट कहा जाता है, which came close to Neptune, they came close to Neptune, जिसकी वजह से उनका जो ऑर्बिट है उनके ऑर्बिट के अंदर हमें ढेर सारे चेंजेस देखने को मिले। ऑर्बिट कहीं से लंबा हो गया, कहीं से छोटा हो गया, ठीक है, टिल्टेड हो गया, एलिप्टिकल हो गया, तो इस तरह के ऑर्बिट देखने को मिलते हैं। तो कोल्ड कुइपर बेल्ट ऑब्जेक्ट्स याद रखने और आपको हॉट कुइपर बेल्ट ऑब्जेक्ट्स याद रखने, ठीक है। कुइपर बेल्ट के बाद आपको ऊट क्लाउड के बारे में पता होना चाहिए। ऊट क्लाउड, ऊट क्लाउड जो है वो हमारे पूरे के पूरे सोलर सिस्टम को सराउंड करके बैठा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपको ढेर सारी आइसी पीसेस देखने को मिलेंगे, ढेर सारी यहाँ पे आपको स्पेस डेबरी देखने को मिलेगी, ठीक है, स्पेस डेबरी। ज़्यादातर जो कॉमेट्स हैं वो आपके यहीं से ही आते हैं, ज़्यादातर कॉमेट्स आपको इसी रीजन से आते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें आप याद रखेंगे। अब इसके अलावा आपको याद रखना है, अच्छा ठीक है, अभी हमने क्या किया, हमने उल्मा थुले, उल्मा थुले जो कि एक कुइपर बेल्ट ऑब्जेक्ट है, हमने उल्मा थुले की स्टडी करी किस तरह, किसके through, new horizon, new horizon space probe के थ्रू हमने उसकी स्टडी करी, ठीक है। कुइपर बेल्ट के ऑब्जेक्ट देख लिए, तो एस्टेरॉइड्स की भी बात कर लीजिए। एस्टेरॉइड को स्टडी करने के लिए आपको सिर्फ दो नाम याद रखने हैं। एस्टेरॉइड को पढ़ने के लिए एक तो है आपका हायाबुसा और दूसरा नाम है आपका ओसाइरिस रेक्स। ओसाइरिस रेक्स। हायाबुसा के दो प्रोजेक्ट्स लॉन्च हो चुके हैं, एक हुआ था आपके 2003 के अंदर और एक हुआ था आपके 2014 के अंदर। 2003 वाला खत्म हो गया 2010 के अंदर और 2014 वाला खत्म हो गया 2020 के अंदर। ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। जो आपका हायाबुसा फर्स्ट प्रोग्राम था, हायाबुसा फर्स्ट प्रोग्राम एक एस्टेरॉइड के ऊपर गया था और किस एस्टेरॉइड के ऊपर इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था वो था आपका इटोकावा, इटोकावा एस्टेरॉइड, ठीक है। और हायाबुसा सेकंड जो था, जो कि 2014 में स्टार्ट किया गया था, वो गया था एस्टेरॉइड रियुगु के ऊपर, रियुगु के ऊपर, ठीक है। रियुगु के ऊपर जो हायाबुसा सेकंड है उसने वाटर प्लस ऑर्गेनिक मैटर को डिस्कवर किया, वाटर और ऑर्गेनिक मैटर को यहाँ पे पाया गया है। ओसाइरिस रेक्स क्या है? अच्छा एक और चीज़, ये जो हायाबुसा है, हायाबुसा जापान की स्पेस एजेंसी ने भेजा था। जापान की स्पेस एजेंसी का क्या नाम है? उसका नाम है आपका जापानीज एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन Japanese aerospace exploration agency, जिसको शॉर्ट में हम जाक्सा बोलते हैं, जाक्सा, ठीक है। ओसाइरिस रेक्स जो है ये आपके नासा का मिशन है, यहीं पे लिख देता हूँ नासा, ये आपके नासा का मिशन है। और ये किस एस्टेरॉइड पे गया था? ये 2016 में स्टार्ट हुआ था और ये फिनिश हुआ 2023 में। और ये किस एस्टेरॉइड पे गया? ये गया था बेन्नू पे, बेन्नू जो कि एक कार्बोनेशियस टाइप की एस्टेरॉइड होती है, ठीक है। जिस मटेरियल से बनी होती है एस्टेरॉइड उसी मटेरियल का उसको नाम दे दिया जाता है। जैसे कि एस टाइप सिलिका वाली होती है, सी टाइप आपके कार्बोनेशियस होती है, एम टाइप जो आपके मेटल की होती है, पैलेडियम वगैरह उसमें होता है, ठीक है। तो ये आपकी ओसाइरिस रेक्स जो है वो बेन्नू के ऊपर गई थी 2016 में, 2023 में उसने अपनी डिस्कवरीज दे दी है, ठीक है। ऊट क्लाउड वगैरह हो गए हमारे, ठीक है। और कौन सी चीज़ की जा सकती है? अब हमने सन के बारे में देख लिया था ना, तो सन के ही कोई मिशन वगैरह देखते हैं। सन के अगर हम मिशन की बात करें तो सन को स्टडी करने के लिए, सन और अर्थ के कनेक्शन को स्टडी करने के लिए आपके दो प्रोग्राम रन हो रहे हैं। एक है म्यूज, म्यूज की फुल फॉर्म है multi slit solar exploration, multi slit solar exploration, ठीक है। तो एक प्रोजेक्ट आपका म्यूज है और दूसरा आपका हीलियोस्वार्म। स्वाम का क्या मतलब होता है? स्वाम का मतलब होता है झुंड। हीलियोस्वार्म के अंदर भी क्या किया जा रहा है, एक झुंड इस्तेमाल किया जा रहा है नाइन स्पेसक्राफ्ट का। तो इसके अंदर नाइन स्पेसक्राफ्ट को यूज़ किया जाएगा और इन दोनों का ऑब्जेक्टिव क्या है? To study sun and to study the connection between sun and earth. तो sun earth connection, sun earth connection जो है वो इसके अंदर स्टडी किया जाएगा। अगर थोड़ी सी और इसकी डिटेल देखी जाए तो जो आपका म्यूज़ है, म्यूज़ क्या स्टडी करना चाहता है? म्यूज़ जो आपके सन की कोरोना है, कोरोना की हीटिंग और इंस्टेबिलिटी को ये स्टडी करना चाहता है। बेसिकली कोरोना के ऊपर आपको सनस्पॉट, सोलर फ्लेयर्स, ये सारी की सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं which add to the instability of corona. तो उन सबको स्टडी करने के लिए ये आपका म्यूज बना हुआ है। और आपके हीलियोस्वार्म की बात की जाए तो हीलियोस्वार्म क्या पढ़ना चाहता है? वो पढ़ना चाहता है fluctuations in magnetic field, magnetic field, ठीक है। सन की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसमें क्यों फ्लक्चुएशंस आ रही हैं, प्लस जो आपके सोलर विंड है, सोलर विंड में जो कभी-कभी आपकी टर्ब्यूलेंस आ जाती है, उस टर्ब्यूलेंस को स्टडी करने का काम हीलियोस्वार्म करेगा। तो नौ स्पेसक्राफ्ट मिलके मैग्नेटिक फील्ड और सोलर विंड में टर्बुलेंस पढ़ेंगे और जो मल्टी स्लिट सोलर एक्सप्लोरेशन है वो कोरोनल हीटिंग और इंस्टेबिलिटी को पढ़ने के लिए बनाया जा रहा है, ठीक है। अब सन की ही अगर बात करें तो सन को ऑब्जर्व करने के लिए एक आदित्य एल वन प्रोग्राम भी चल रहा था, आदित्य एल वन। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि लैग्रांज पॉइंट्स क्या क्या होते हैं।
जब हम लैग्रांज पॉइंट्स की बात करते हैं तो देखिए, अगर मैं यहाँ पे किसी बॉडी को रख दूं अर्थ के ऊपर, तो जो अर्थ की ग्रेविटी है वो इस बॉडी को अपनी तरफ खींचेगी और ये जो बॉडी है ये कभी ना कभी आके अर्थ से टक्कर खा जाएगी, ठीक है। तो हम हम चाहते हैं ऐसे पॉइंट्स को ढूंढना जहां पे हमें ग्रेविटी का ज़्यादा सामना ना करना पड़े। क्यों हम ग्रेविटी का सामना नहीं करना चाहते? यह हमारी अर्थ है और इस अर्थ के चारों तरफ कोई ना कोई स्पेसक्राफ्ट इस तरह से चक्कर काट रहा होगा, ठीक है। अब अगर अर्थ की ग्रेविटी इसके ऊपर ज़्यादा लगेगी तो इसको अपने ऑर्बिट में रहने के लिए क्या करना पड़ेगा? ऑर्बिट में रहने के लिए इसको बार बार ही अपने रॉकेट को ऑन करना पड़ेगा ताकि अपने ऑर्बिट में वापस चला जाए। फिर अर्थ इसको अपने पास खींचेगी, वो रॉकेट को ऑन रखेगा ताकि अपने ऑर्बिट में चला जाए। तो अगर अगर हमें कभी सन को ऑब्जर्व करना है तो सन को ऑब्जर्व करने के लिए तो और भी ज़्यादा बड़े बड़े रॉकेट चाहिए होंगे उनको ऑब्जर्व करने के लिए। तो इसीलिए हमने क्या किया, हमने कुछ पॉइंट्स ऐसे ढूंढे, कुछ पॉइंट्स ऐसे ढूंढे बिटवीन सन एंड अर्थ, जहां पे जैसे मान लीजिए ये आपका सन है, ये आपका अर्थ है, ये आपकी मून है, ठीक है। तो इन सब की अपनी ग्रेविटेशनल पुल है। हमने ऐसे पॉइंट्स ढूंढे जहां पे इनका जो ग्रेविटेशनल इफेक्ट है वो ग्रेविटेशनल इफेक्ट जीरो हो जाता है, ठीक है। यानी कि अगर इस पॉइंट पे मैं किसी बॉडी को छोड़ दूं तो ये जो बॉडी है, ये बॉडी इस तरह सन के चारों तरफ चक्कर काटती रहेगी और इस बॉडी के ऊपर ना तो सन की ग्रेविटी का असर होगा ना ही अर्थ की ग्रेविटी का, मून की ग्रेविटी का असर होगा। क्यों? क्योंकि ये वो पॉइंट है जहां पे इन बड़ी बड़ी बॉडी की जो ग्रेविटेशनल फोर्सेस है वो आपस में इंटरेक्ट इस तरह से करती हैं कि यहाँ पे हमें बिल्कुल ग्रेविटी देखने को नहीं मिलती, ठीक है। तो हम कह सकते हैं लैग्रांज पॉइंट्स ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि स्टेबल है, जो कि स्टेबल है। अगर हम इन पॉइंट्स के ऊपर किसी और स्मॉलर बॉडी को डाल देंगे तो वो स्मॉलर बॉडी बहुत ही कम रेजिस्टेंस के यहाँ पे अपने ऑर्बिट में चक्कर काटती रहेगी। तो ऐसे इनको हम लैग्रांज पॉइंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। बेसिकली मून तो जो इसमें वो नेग्लिजिबल ही है, हम इसके अंदर दो ही बॉडी को कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि मून का तो एज सच कोई ग्रेविटी होती नहीं है। तो ऐसे पॉइंट्स जो कि सन और अर्थ की अर्थ के बीच में ऐसी ऐसी जगहों पे लाई करते हैं जहां पे सन और अर्थ की ग्रेविटी एक दूसरे को बैलेंस आउट कर देती है, एक दूसरे को कैंसिल कर देती है, जिसकी वजह से वो जो पॉइंट्स हैं वो पॉइंट्स स्टेबल ऑब्जर्वेशन पॉइंट्स बन सकते हैं। तो वैसे तो आपके कोर्स के अंदर भी मैं ये करा चुका हूँ, लेकिन फिर भी मैं एक बारी हल्का सा डायग्राम बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपका मान लेते हैं ये आपका सन है, ये मान लेते हैं आपकी अर्थ है, ठीक है। अर्थ और सन के बीच में कोई एक पॉइंट होगा जिसको हम नाम दे देंगे एल वन, ठीक है। एल वन के ऊपर सन और अर्थ की ग्रेविटी का कोई असर देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये दोनों मासिव बॉडीज जो हैं, ये दोनों मासिव बॉडीज एक दूसरे की ग्रेविटी को कैंसिल आउट कर देती हैं, ठीक है। तो एक पॉइंट यहाँ देखने को मिलता है। फिर उसके बाद एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना लीजिए इस तरह से।
और एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना लीजिए इस तरह से। ये जो इक्विलेटरल ट्रायंगल के ये वाला जो पॉइंट बन रहे हैं, इन पॉइंट के ऊपर भी आपके कुछ लैग्रांज पॉइंट्स होते हैं जहां पे ग्रेविटी का असर नहीं देखने को मिलता। इनको एल फोर और एल फाइव कहा जाता है, एल फोर और एल फाइव कहा जाता है। एल वन एक पॉइंट होता है जो कि यहाँ पे लाई करता है जिसको हम एल थ्री कहते हैं, और एक पॉइंट होता है जो कि एल टू यहाँ पे लाई करता है, ठीक है। ये अर्थ है, ये सन है। देखिए अगर मैं किसी स्पेसक्राफ्ट को अगर मैं किसी स्पेसक्राफ्ट को एल वन पे डाल दूंगा तो ये एल वन बड़े आराम से सन को ऑब्जर्व करती रहेगी। क्यों? क्योंकि ये अर्थ के एटमॉस्फेयर से भी बाहर हो गया है, इसको सन जो है वो बिना किसी डिस्टर्बेंस के दिखता रहेगा। और अगर मुझे अर्थ को ऑब्जर्व करना है तो मैं एल टू पॉइंट पे किसी सैटेलाइट को डाल दूंगा, ठीक है, क्योंकि ये जो सैटेलाइट है ये सन से, एक तो सन के शेडो में आ रही है, इसके ऊपर सन की रेज नहीं पड़ेगी और ये अर्थ को जो है, अर्थ को ऐसे ऑब्जर्व करता रहेगा, ठीक है। तो एल वन और एल टू जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बन जाते हैं। जो आपके एल फोर और एल फाइव है, एल फोर और एल फाइव इनको स्टेबल पॉइंट्स कहा जाता है, ठीक है। सिर्फ नाम के लिए स्टेबल है। स्टेबल क्यों है? क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल के, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल के ये जो पॉइंट्स होते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल के एपेक्स पे ये लाई करते हैं, तो स्टेबल कहलाए जाते हैं। लेकिन एल फोर और एल फाइव के ये जो पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स पे आपको ढेर सारे एस्ट्रॉइड्स देखने को मिलते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे आपको एस्ट्रॉइड्स देखने को मिलेंगे जिनके ग्रीक में नाम दिए हुए हैं। अगर याद हो जाए तो ठीक है, नहीं याद होते तो कोई बात नहीं। यहाँ पे एगामेमनॉन, एगामेमनॉन, अकिलीज, जिसको अकिलीज हील कहा जाता है ना, वो वाला अकिलीज, और अकिलीज का दुश्मन हेक्टर, ये एस्टेरॉइड आपको एल फोर और एल फाइव पे देखने को मिलते हैं, इसीलिए एल फोर और एल फाइव को ट्रोजन्स के नाम से भी जाना जाता है। ये आपका कोई वायरस ट्रोजन नहीं है, ये आपका एल फोर एल फाइव को ट्रोजन के नाम से भी बुलाया जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं। अच्छा, एल वन पे हम सोलर और हीलियो, हीलियोग्राफिक स्टडीज जो है वो करने के लिए हम स्पेसक्राफ्ट छोड़ेंगे। एल टू के ऊपर हम किसको छोड़ेंगे? एल टू के ऊपर हम एस्ट्रोनॉमी के, एस्ट्रोनॉमी की जो सैटेलाइट होती है, हम उन एस्ट्रोनॉमी की सैटेलाइट को यहाँ पे छोड़ते हैं, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, L one, L two, L three, L four, L five, ये वो पॉइंट्स हैं जहाँ पे अर्थ और सन की ग्रेविटी एक दूसरे को बैलेंस कर देती है, कैंसिल कर देती है। और इन पॉइंट्स पर अगर हम किसी सैटेलाइट को, किसी स्मॉल मास के ऑब्जेक्ट को डालेंगे तो वो स्मॉल मास का ऑब्जेक्ट बिना किसी रेजिस्टेंस के आराम से एक ऑर्बिट के अंदर घूमता रहेगा, स्टेबल तरीके से घूमता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से ऑब्जर्वेशन करना जो है वो थोड़ा सा आसान हो जाता है, ठीक है। अगला देख लेते हैं हम नासा का डार्ट मिशन के बारे में। डार्ट मिशन में क्या हुआ था? <clears throat> डार्ट मिशन के अंदर क्या किया जाता है, देखिए मान लीजिए कोई एक एस्टेरॉयड है, ये एस्टेरॉयड का ऑर्बिट है, ठीक है, ये एस्टेरॉयड जो है वो इस ऑर्बिट के अंदर चक्कर मार रही है। मान लीजिए ये एस्टेरॉयड अर्थ के बहुत ही ज़्यादा पास आ जाए और ये एस्टेरॉयड जो है ये एक पोटेंशियली, पोटेंशियली हैजार्डुअस एस्टेरॉयड बन जाए। तो अगर कोई एस्टेरॉयड पोटेंशियली हैजार्डुअस एस्टेरॉयड होती है तो हमें क्या करना है, हम या तो इस एस्टेरॉयड को डिस्ट्रॉय कर दें पूरी तरह, यानी कि हम इसके ऊपर कोई मिसाइल छोड़ें और ये एस्टेरॉयड फट जाए। लेकिन इसके साथ दिक्कत क्या है, इसके साथ दिक्कत यह है कि जब ये एस्टेरॉयड फटेगा तो इसके छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स जो हैं वो अर्थ की तरफ आएंगे, तो ढेर सारे मीटियोराइट्स जो हैं वो हमें देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका यह है कि हम एक बड़ी सस्ती सी स्पेसक्राफ्ट बनाएं, इस स्पेसक्राफ्ट की इस एस्टेरॉयड के साथ इस तरह से टक्कर मारें कि इसका जो ऑर्बिट है वो अर्थ से दूर हो जाए, ताकि ये अर्थ से टकराए नहीं, ठीक है। तो अभी जो मिशन है नासा का जो हम देख रहे हैं जिसका नाम है डार्ट मिशन, डार्ट मिशन के अंदर यही वाला काम किया गया। तो क्या याद रखेंगे, डार्ट किसका मिशन है, डार्ट आपके नासा का मिशन है, ठीक है। और इससे हम क्या करते हैं, इससे हम, हमने क्या किया, इससे हमने एक एस्टेरॉयड के ऑर्बिट को चेंज करने की कोशिश की है बाय इम्पैक्टिंग इट, उससे टक्कर मारने के बाद। डार्ट के अंदर एक लो कॉस्ट की स्पेसक्राफ्ट को यूटिलाइज किया जाता है इस तरह से प्लेनेट के, सॉरी एस्टेरॉयड के ऑर्बिट को चेंज करने के लिए, ठीक है। ये आपका नासा का डार्ट मिशन है। इसमें डार्ट की फुल फॉर्म क्या है, डार्ट की फुल फॉर्म है आपकी double asteroid, double asteroid redirection. देखिए अगर नाम दे देते तो आप खुद ही समझ जाते रीडायरेक्शन किया जा रहा है, किस चीज़ को रीडायरेक्ट किया जा रहा है, एस्टेरॉयड को। डबल एस्टेरॉयड रीडायरेक्शन टेस्ट, ठीक है। तो नासा ने डार्ट को, डार्ट के अंदर हमने ये काम किया है। अगला क्या याद रखना है, जो डार्ट है, डार्ट को रन करने के लिए हमने दो सोलर अरेज इसके अंदर लगाए हुए थे, दो सोलर अरेज, दो, और इसके साथ लगाया हुआ था हाइड्राजाइन प्रोपेलेंट, एक हाइड्राजाइन प्रोपेलेंट। ये जो दो सोलर अरे और हाइड्राजाइन प्रोपेलेंट है ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट है ये नेक्स्ट नाम जिसका नाम है जीनॉन। जीनॉन क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, देखिए नासा क्या चाहता है, नासा चाहता है कि फ्यूचर के अंदर डीप स्पेस रोबोटिक मिशंस भेजे जाएं। डीप स्पेस का मतलब होता है कि प्लूटो तक जा रहे हैं, होराइजन तक जा रहे हैं, डीप स्पेस के, डीप स्पेस के रोबोटिक मिशंस भेजे जाएं। और इन डीप स्पेस के रोबोटिक मिशंस को आसान करने के लिए नासा एक नए तरीके का थ्रस्टर बना रहा है, ठीक है, और उस थ्रस्टर के अंदर जीनॉन का इस्तेमाल किया जाएगा। तो अभी जो डार्ट के अंदर स्पेसक्राफ्ट था उस स्पेसक्राफ्ट में भी हमने 10 किलोग्राम जीनॉन का इस्तेमाल किया था, ये चेक करने के लिए जीनॉन किस तरह से काम करेगी स्पेस के अंदर। ये जो नए थ्रस्टर बने हैं, इस थ्रस्टर का नाम होगा नेक्स्ट सी, इसका नाम होगा नेक्स्ट सी। फुल फॉर्म क्या है, एन से है आपका नासा, ई से आपका इवोल्यूशनरी, इवोल्यूशनरी, एक्स से है आपका जीनॉन, टी से गैस कर लीजिए टी क्या होगा, टी होगा आपका थ्रस्टर और सी है आपका कमर्शियल, ठीक है। तो NASA evolutionary xenon thruster commercial जो है वो आपका नया थ्रस्टर नासा देखना चाहता है, इसीलिए जीनॉन जो है इसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। एक और क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है वो ये कि ये जो डार्ट है, डार्ट किस एस्ट्रॉइड से जाके टकराया था? डार्ट टकराया डाईमॉर्फोस से। अगर क्वेश्चन आ जाए डाईमॉर्फोस क्या है तो अब आप समझ जाएंगे कि डाईमॉर्फोस आपका एक एस्टेरॉइड है, ठीक है। अच्छा, और जो आपका ये डार्ट मिशन था, डार्ट मिशन ने एक और काम किया है। क्या काम किया? डार्ट मिशन में एक सस्ती सी स्पेसक्राफ्ट थी जो जाके टकरा गई। ये जो स्पेसक्राफ्ट है ये अपने साथ कुछ छोटे-छोटे पेलोड को भी लेके गई थी। तो एक पेलोड जो आप याद रखेंगे उसका नाम है आपका लाइट इटालियन क्यूबसैट। एक छोटी सी सैटेलाइट अपने साथ लेके गई थी, light Italian CubeSat for imaging and for imaging of asteroid, ठीक है। ये एक छोटी सी सैटेलाइट लेके गई थी जिसका नाम है लीशिया क्यूबसैट। लीशिया क्यूबसैट ये अपने साथ लेके गई थी। दूसरा जो ये पेलोड लेके गई थी उसका नाम है ड्राको। ड्राको की फुल फॉर्म है Didymos, Didymos reconnaissance and asteroid camera for optical navigation, ठीक है, ऑप्टिकल नेविगेशन। ये इसको इसलिए लेके गई थी ताकि ये रियल टाइम इमेजेस अर्थ पे भेज सके। ये एक तरह का कैमरा है जो कि रियल टाइम इमेजेस लेता है और उसको अर्थ पे भेज सके, उसके लिए इस कैमरे को साथ में लेके गए थे, ठीक है, ठीक है। और कोई फैक्ट, हाँ एक और फैक्ट आप याद रख सकते हैं। मैंने आपसे बोला था कि उल्मा थूले को पहले किसने वो किया था? उल्मा थूले को पहले हबल टेलीस्कोप ने इमेज ली थी। हबल टेलीस्कोप अब रिटायर हो चुका है और उसकी जगह कौन आ चुका है? जेम्स वेब टेलीस्कोप, ठीक है। तो अगर कोई क्वेश्चन आ जाए, मतलब रिटायर तो मैं ऐसे ही शब्द यूज़ कर रहा हूँ, अगर कोई क्वेश्चन आ जाए कि जेम्स वेब टेलीस्कोप किसका सक्सेसर है, तो वो हबल स्पेस टेलीस्कोप का सक्सेसर माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखने हैं एक्सोप्लैनेट्स जो कि मर रहे हैं, ऐसे एक्सोप्लैनेट्स को क्या कहा जाता है जिनकी डेथ हो रही है, उनको कहा जाता है डूम्ड एक्सोप्लैनेट्स। डूम्ड एक्सोप्लैनेट्स। अब ये डूम्ड एक्सोप्लैनेट्स क्या होते हैं? देखिए, हर एक प्लैनेट किसी ना किसी किसी ना किसी स्टार के, किसी ना किसी सन के अराउंड चक्कर मार रहा होगा, ठीक है, किसी ना किसी सन के अराउंड चक्कर मार रहा होगा। तो कुछ कुछ गैलेक्सीज के अंदर हमें कुछ ऐसे प्लैनेट्स देखने को मिलते हैं जो कि जल्द ही अपने सन के अंदर जाके समा जाएंगे और सन जो है वो उनको पूरी तरह से खा जाएगा। तो ऐसे प्लैनेट्स को डूम्ड एक्सोप्लैनेट कहते हैं। और इन डूम्ड एक्सोप्लैनेट्स को स्टडी करने के लिए कौन सा मिशन चल रहा है? इनको स्टडी करने के लिए नासा का टेस मिशन चल रहा है। टेस की फुल फॉर्म क्या है? Transiting exoplanet survey satellite, survey satellite, transiting exoplanet survey satellite mission. अगली डेफिनेशन जो आपको देखनी है वो है आपका गोल्डीलॉक्स जोन। गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है? ये किसी भी स्टार के अराउंड ऐसा एरिया होता है, किसी भी स्टार के अराउंड ऐसा area which is neither too hot, which is neither too hot nor too cold, ऐसा area which is neither too hot nor too cold, जहां पे पानी एग्जिस्ट कर सकता है, क्योंकि इसका टेम्परेचर इतना कंड्यूसिव है that water can exist, water can exist at the surface, at the surface of the planet. तो ऐसे planets which are earth like, ऐसे प्लैनेट्स जो कि अर्थ की तरह हैं, जहां पे पानी सरफेस पे एग्जिस्ट कर सकता है, क्योंकि वो ना तो बहुत गर्म है ना ही बहुत ठंडे हैं, ठीक है। ऐसे प्लैनेट्स को हम खोज रहे हैं और ऐसे प्लैनेट्स जहां पे पाए जाते हैं उन जोन्स को गोल्डीलॉक्स, गोल्डीलॉक्स जोन्स कहा जाता है, या फिर हैबिटेबल जोन भी इसको कहते हैं। हैबिटेबल जोन क्यों? क्योंकि अगर कोई प्लैनेट ऐसा मिल गया, कोई जोन ऐसा मिल गया which is neither too cold not too hot, where water is available on the surface, we can actually live there. तो हैबिटेबल जोन कहा जाएगा गोल्डीलॉक्स जोन को, ठीक है। अब हैबिटेबल प्लैनेट्स को फाइंड करने के लिए एक नई थ्योरी निकल के आई है। थ्योरी क्या निकल के आई है? There are so many planets, there are so many planets in the universe, ठीक है। या फिर अगर सोलर सिस्टम की बात करें, हमारे सोलर सिस्टम में भी इतने प्लैनेट्स हैं। तो मोस्टली जो प्लैनेट्स होते हैं, लगभग सभी प्लैनेट्स जो होते हैं वो हैबिटेबल नहीं होते, वो हैबिटेबल नहीं होते। यानी कि कस्टम क्या है? कस्टम यह है कि प्लैनेट्स हैबिटेबल नहीं है। लेकिन इस कस्टम में एक अनोमली निकल के आई, एक ऐसी चीज निकल के आई which is out of the box, which is not ordinary. और वो अनोमली क्या है? वो अनोमली है अर्थ। अर्थ एक ऐसी अनोमली है जहां पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। तो अब जो थ्योरी निकल के आई है वो थ्योरी ये निकल के आई है कि अगर हमें कोई हैबिटेबल जोन, अगर हमें कोई हैबिटेबल प्लैनेट ढूंढना है तो हमें इन एनोमलीज को ही ढूंढना है, इन एनोमलीज को ही ढूंढना है जिस तरह की एनोमली अर्थ है, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया गया है? इसके लिए M S M B T A I, M S M B T A I, ये आप याद रखेंगे। ये M S M B T A I क्या होता है? ये एक तरीका निकाला है, एक नया मेथड निकाला है। और ये आप क्यों याद रखेंगे? ये आप इसलिए याद रखेंगे क्योंकि ये मेथड निकाला है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स ने। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स एक नया तरीका निकालता है जिसका नाम है M S M B T A I. M S M B T A I की फुल फॉर्म क्या है? Multi stage, multi stage memetic, multi stage की तो आपको स्पेलिंग पता ही होगी, multi stage memetic binary tree, Multi stage memetic binary tree anomaly identifier, anomaly identifier, ठीक है। तो ये एक एल्गोरिदम बनाया है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स ने, और ये क्या करता है, ये एनोमली आइडेंटिफाई करता है by utilising memetic binary tree. क्या होता है, कैसे काम करता है, वो सब आपको जानने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो ये आप ये याद रख सकते हैं कि किसने बनाया है और ये क्या है। गोल्डीलॉक्स जोन आप याद रख सकते हैं और एनोमली वाली जो थ्योरी है वो आप याद रख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा अच्छा, हमने डार्ट देख लिया। डार्ट किसका मिशन है, जल्दी जल्दी याद करते जाइए। डार्ट आपका मिशन है नासा का, जो कि डाइमॉर्फोस के साथ जाके टकरा गया और उसका ऑर्बिट उसने चेंज कर दिया है, ठीक है, ये हमने देख लिया। इसके अलावा एक और मिशन होता है जिसका नाम है एटलस। एटलस क्या है? डार्ट की तरह ही है एटलस। एटलस की फुल फॉर्म है asteroid terrestrial impact last alert system, ठीक है, ATLAS, asteroid terrestrial impact last alert system. ये आपका लास्ट अलर्ट सिस्टम है एस्ट्रॉइड का टेरेस्ट्री के साथ इंपैक्ट को आइडेंटिफाई करने का, ठीक है, asteroid terrestrial impact last alert system. इस सिस्टम के अंदर पहली बार ऐसा हुआ है कि हमारा जो, पहली बार ऐसा हुआ है कि हम 24 घंटे के अंदर हमारे अर्थ के चारों तरफ का जो डार्क स्काई है, उस पूरे के पूरे डार्क स्काई को, इस पूरे के पूरे डार्क स्काई को हम 24 घंटे के अंदर सर्च कर सकते हैं, ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि कहीं कोई एस्ट्रॉइड अर्थ के ऊपर आ तो नहीं रहा। इसीलिए इसको लास्ट अलर्ट सिस्टम का है, एस्ट्रॉइड टेरेस्ट्रियल इंपैक्ट का, एस्ट्रॉइड का टेरेस्ट्री पे इंपैक्ट का, ठीक है। तो एटलस किस चीज़ के लिए बनाया गया? एटलस बनाया गया for tracking asteroid, for tracking asteroid and space debris, space debris, ठीक है। एटलस के अंदर हम पूरा का पूरा सर्वे कर रहे हैं। Survey would be done by utilising 4 telescopes, ठीक है। 2 टेलीस्कोप आपके हवाई यूएस के अंदर लगाए गए हैं और 2 टेलीस्कोप जो हैं वो आपके सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर लगाए गए हैं। तो पूरी की पूरी जो अर्थ है उस पूरी की पूरी अर्थ के ऊपर निगरानी रखी जा सकती है। 24 घंटे के अंदर हम ये देख सकते हैं कि ये आ, कहीं कोई एस्ट्रॉइड आ तो नहीं रही, और इसको कौन ऑपरेट कर रहा है वो आपसे शायद कोई नहीं पूछेगा। इसको ऑपरेट कर रहा है institute of astronomy, university of Hawaii. Hawaii university का जो इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोनॉमी है वो इसको ऑपरेट कर रहा है। तो यूएस का ही आपका ये पूरा का पूरा प्रोग्राम है, ठीक है। अब इसी के जैसा एक और देख लीजिए, orbit computation, orbit computation of resident space object, orbit computation of resident space object for situational awareness.
ठीक है, ये जो है इस प्रोजेक्ट को रन करने के लिए किसको फंड मिला है, ये एक न्यूज़ आपको याद रखनी है। Indraprastha institute of information technology, Indraprastha institute of information technology जो कि दिल्ली के अंदर स्थित है, इस इंस्टीट्यूट को ये प्रोजेक्ट रन करने के लिए फंडिंग मिली है। और फंडिंग किसने दी है? Department of science and technology एक मिशन चलाता है जिसका नाम है नेशनल सुपर कंडक्टिंग मिशन। इस नेशनल सुपर कंडक्टिंग मिशन के अंदर Indraprastha institute of technology Delhi को orbit computation of resident space object for situational awareness ये प्रोजेक्ट रन करने के लिए फंडिंग प्रोवाइड की गई है। ठीक है, ये फंडिंग प्रोवाइड की गई है। और मैं आपको पिलर्स ऑफ क्रिएशन ऑलरेडी बता चुका हूँ ज्योग्राफी की क्लास के अंदर। पिलर्स ऑफ क्रिएशन वो रीजन है जहाँ पे अभी भी स्टार्स की फॉर्मेशन हो रही है, but the, but the thing is, but the issue is कि सोलर विंड्स की वजह से ये जो पिलर ऑफ क्रिएशन हैं ये इरोड होते जा रहे हैं, ये कमज़ोर होते जा रहे हैं, पिलर्स ऑफ क्रिएशन। इसी डस्ट के अंदर आपके स्टार्स की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, एक आप याद रख सकते हैं वास्प 103, वास्प 103 एक आपका सन है जिसके अराउंड, जिसके अराउंड हमें एक प्लेनेट देखने को मिला है जिसका नाम है वास्प 103b। मतलब प्लेनेट तो हमने ही रखा है। ये जो वास्प 103b है ये एक एक्सो प्लेनेट है, a planet which is outside our solar system. ये एक एक्सो प्लेनेट है। ये इंटरेस्टिंग क्यों है? ये इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि ज़्यादातर जो प्लैनेट्स होते हैं they are spherical in shape या फिर अर्थ लाइक इन शेप, लेकिन ये जो प्लेनेट है this planet is rugby ball shaped. Rugby ball, rugby की बॉल कैसी होती है? रग्बी की बॉल कुछ इस तरह से होती है। तो ये रग्बी की बॉल की तरह शेप्ड है। तो अंदाज़ा क्या लगाया गया? अंदाज़ा ये लगाया गया कि ज़्यादातर जो प्लैनेट्स होते हैं they are far away from the sun, वो अपने सन से बहुत ज़्यादा दूर होते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो शेप है वो इंटैक्ट रहती है। लेकिन वास्प 103 जो है ये अपने सन के बहुत ज़्यादा पास है। अब क्योंकि ये अपने सन के बहुत ज़्यादा पास है तो इस सन की, इस सन का जो टाइडल स्ट्रेस था, जो टाइडल स्ट्रेस था सन की ग्रेविटी की वजह से, उसने वास्प 103 की शेप चेंज कर दी। ठीक है, अब वास्प 103 क्या है वो आप याद रखेंगे, ये कोई मक्खी नहीं है, कोई आपकी बायोडाइवर्सिटी के अंदर ये क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, ये आपके स्पेस से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। रग्बी शेप्ड प्लेनेट है जो कि वास्प 103 सन के अराउंड घूम रहा है। टाइडल स्ट्रेस की वजह से स्पेस इसकी जो शेप है वो चेंज हो गई है। और इसको किसने ऑब्जर्व किया? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के टीऑप्स ने, टीऑप्स सैटेलाइट डेटा से हमें ये देखने को मिलता है। ठीक है, पिलर्स ऑफ क्रिएशन हम ऑलरेडी देख चुके हैं। पहली बार इसकी इमेज किसने ली थी? हबल स्पेस टेलीस्कोप ने। And now James Webb telescope जो है उसने बहुत ही सुंदर सुंदर इमेजेस इसकी निकाली हैं। ठीक है, अब इमेजेस की ही बात हो रही है तो एक चीज़ हम देख लेते हैं। देखिए, हमें जब स्पेस को ऑब्जर्व करना होता है तो हमें स्काई कैसे चाहिए होती है? हमें स्काई चाहिए होती है विच इज़ वेरी डार्क, क्योंकि जब स्काई डार्क होगी तो हमें सारे के सारे जो भी स्पेस में जो भी आसमान के तारे हैं वो अच्छे से चमकते हुए दिखाई देंगे। लेकिन आज की डेट में चाहे आप कहीं पे भी चले जाओ वहाँ पे आपको लाइट पॉल्यूशन देखने को मिलता है, लाइट पॉल्यूशन देखने को मिलता है। इसीलिए अब क्या किया गया है, एक आपकी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है international dark sky association. International dark sky association क्या करती है, दुनिया भर के अंदर कुछ कुछ एरियाज को आइडेंटिफाई करती है which can be given a certificate, which can be given a certificate of dark sky. Dark sky certificate का क्या मतलब है, ये उन रीजन्स को दिया जाता है जहां पे जो आपकी लाइट पॉल्यूशन है, लाइट पॉल्यूशन नहीं होती। ऐसे रीजन जहां पे लाइट पॉल्यूशन देखने को नहीं मिलती उनको डार्क स्काई रिजर्व के नाम से जाना जाता है, डार्क स्काई रिजर्व। इंडिया के अंदर जो डार्क स्काई रिजर्व बनाया जा रहा है वो कहाँ बनाया जा रहा है, वो बनाया जा रहा है आपके Changthang, Changthang wild life sanctuary के अंदर एक एरिया है जिस एरिया का नाम है Hanle, Hanle dark sky reserve, ठीक है। तो Hanle dark dark sky reserve जो है वो इंडिया की पहली डार्क स्काई होगी जहां पे कोई भी लाइट पॉल्यूशन नहीं होगा। ये जो हानले डार्क स्काई रिजर्व है ये आपके चांगथंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर बनाई जा रही है और ये आपके लद्दाख में लाई करती है, लद्दाख रीजन के कोल्ड डेजर्ट के अंदर ये लाई करती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसको आप अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। एक और न्यूज़ जो हम देख लेते हैं वो है आपकी fast radio burst. Fast radio burst क्या होते हैं, देखो ये आपकी <clears throat> इसको थोड़ा सा समझाना मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? क्योंकि इसके अभी तक बहुत सारे आंसर्स मिले नहीं है। पहला तो अभी तक हमें ये पता नहीं है कि ये कहाँ से आती है, यानी कि इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन आइडेंटिफाइड नहीं है। दूसरी चीज़ हमें ये पता नहीं है कि ये आखिर बनती कैसी है या बनती कैसी है, ठीक है। इसका अननोन प्रोसीजर है, ये कैसे बनती है, और ये बहुत ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल, ठीक है। तो अब अगर इसको सिंपल भाषा में समझाना हो तो फास्ट रेडियो बर्स्ट क्या होती है, जैसा नाम है बिल्कुल वैसा ही काम है। एकदम से एक पल्स आती है रेडियो वेव की, एक पल्स आती है रेडियो वेव की, कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है, कैसे आ रही है नहीं पता, कब आएगी नहीं पता, ठीक है। लेकिन एकदम से एक ब-, एक पल्स आएगी, एक बर्स्ट आएगा रेडियो वेव का जो डिटेक्ट हो जाएगा। फिर थोड़ी देर के बाद हो सकता है सोलह सत्रह दिन के बाद दोबारा से एक हमें डिटेक्ट हो जाए। तो ये रेडियो वेव्स को कहा जाता है fast radio burst. Fast radio burst ये बहुत ही ब्राइट फ्लैशेस होती हैं, ब्राइट फ्लैशेस होती हैं। ये माना जाता है कि जो मैग्नेटार होता है, मैग्नेटार क्या होता है ये आप मेरे को बताएंगे, ठीक है। जो मैग्नेटार होता है वो अपनी पल्स रिलीज करता है जिसमें आपके चार्ज पार्टिकल्स बाहर की तरफ जाते हैं, ठीक है। समझ में आए तो ठीक है, नहीं समझ में आए तो इग्नोर कर देना, फिर भी मैं आपको बताता हूँ। मैग्नेटार क्या करेगा, मैग्नेटार एक फ्लेयर रिलीज करता है। ये जो फ्लेयर है ये फ्लेयर ऐसे आगे की तरफ ट्रेवल कर रही है, ठीक है। तो मान लीजिए मैग्नेटार ने एक फ्लेयर रिलीज करी है और वो अभी यहाँ पे है, ठीक है। थोड़े दिन हो चुके हैं, सोलह दिन पहले उसने ये फ्लेयर रिलीज की थी। सोलह मैं ऐसी हाइपोथेटिकल नंबर ले रहा हूँ। ये जो फ्लेयर है, this flare contains electrons and other charged particles, other charge particles, ठीक है। अब मैग्नेटार ने एक और फ्लेयर रिलीज कर दी which is moving very fast. ये फ्लेयर जब पुरानी वाली फ्लेयर के साथ टकराती है तो माना जाता है कि इस टकरान की वजह से, इस टकराने की वजह से आपके फास्ट रेडियो बर्स्ट निकलते हैं। लेकिन रियलिटी में अभी तक किसी को नहीं पता कि ये फास्ट रेडियो बर्स्ट क्यों निकल के आते हैं, ठीक है। तो आप इनको एक ब्लिप की तरह देख सकते हैं कि बस कुछ मिली सेकेंड्स के लिए आप इसको डिटेक्ट कर पाते हैं, ठीक है, मिली सेकेंड्स के लिए। अच्छा, और इसको अभी ऑब्जर्व कैसे किया गया है, अभी न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि कनाडा के अंदर एक डोमिनियन रेडियो एस्ट्रोफिजिकल ऑब्जर्वेटरी बनी हुई है। <coughs> नहीं पूछेंगे आपसे ये, ठीक है, मैं सिर्फ लिख रहा हूँ आपसे, एफ आर बी क्या मैक्सिमम पूछा जा सकता है। पर कनाडा के अंदर आपकी डोमिनियन रेडियो एस्ट्रोफिजिकल ऑब्जर्वेटरी बनी हुई है, जहाँ पे रेडियो टेलीस्कोप लगे हुए हैं जिसका नाम है चाइम। वहाँ पे कुछ रेडियो, ये जो फास्ट रेडियो बर्स्ट हैं, इनको आइडेंटिफाई किया गया था। ये जो आपके फास्ट रेडियो बर्स्ट हैं, इनमें डिस्पर्जन या स्कैटरिंग भी देखने को मिलती है, scattering at high at high radio frequency देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो इस वजह से ये न्यूज़ में था। आई डोंट थिंक कि ये आपसे कोई पूछेगा, लेकिन फिर भी एफ आर बी के बारे में आपको याद रखना है, ठीक है। जो जो चीज़ें बताता जा रहा हूँ, एक दो बारी इसको सुन लेना, रीड कर लेना और चले जाना। स्पेस में इससे ज़्यादा ना पढ़ सकते हो, ना ही पढ़ने का उतना ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। चाहे कोई भी नोट्स पढ़ लो, इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला आपको फिर। अब नैनो टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए कुछ टॉपिक्स को देखते हैं। देखिए, नैनो टेक्नोलॉजी का क्या मतलब है? ऐसी technology which is very minute, जो कि बहुत ही ज़्यादा छोटी है। अगर कंपैरिजन करना है तो आप ये देखिए, मैं एक मीटर से कंपेयर करता हूँ। एक मीटर को जब हम ten raise to power minus one से मल्टीप्लाई करते हैं, या फिर point one metre, point one metre को डेसीमीटर कहा जाता है, पॉइंट जीरो वन मीटर को centimetre, point zero zero one metre को मिलीमीटर, इसी तरह point zero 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 one metre, ये क्या हो गया? <clears throat> ये आपका नैनोमीटर कहलाया जाएगा। तो नैनो का क्या मतलब होता है? नैनो का मतलब होता है कि आप जिस भी चीज़ की बात कर रहे हैं उसको ten raise to power minus nine से मल्टीप्लाई कर दो, या फिर उसके आगे आठ जीरो लगा दो, या फिर उसके आगे आठ जीरो लगा दो डेसिमल लगा के। तो ये जो टेक्नोलॉजी होती है ये बहुत छोटी होती है। छोटी होने की वजह से क्या होता है, nano technology is small size है। स्मॉल साइज होने की वजह से इसका सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है। अब इस चीज़ को समझिए, मान लीजिए मैं एक मीटर की एक बॉल बनाता हूँ, एक मीटर की एक बॉल बनाता हूँ, तो इस एक मीटर की एक बॉल का ये जो पूरा का पूरा एरिया है ये इसका सरफेस एरिया कहलाया जाएगा, ठीक है। अगर मैं इस एक मीटर की बॉल को छोटी छोटी बॉल के अंदर कन्वर्ट कर दूं, ठीक है, और सारी की सारी ये जो बॉल है ये ten raise to power minus nine metre की साइज की है, ठीक है, मैंने छोटी छोटी बॉल में कन्वर्ट कर दिया, तो इससे क्या होगा, ये जो बॉल्स हैं इसका ये सरफेस एरिया, इसका ये सरफेस एरिया, इसका ये सरफेस एरिया, इन सब का मिला के जो सरफेस एरिया होगा ये सरफेस एरिया हमेशा बड़ा होगा इस एक मीटर की बॉल से। तो जब भी हम किसी स्मॉल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि एक तो वो बहुत छोटी है, छोटी होने की वजह से हम इसका ज़्यादा सरफेस एरिया यूटिलाइज कर सकते हैं। अब इसका एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखिए, मान लीजिए कोई प्लांट है। <clears throat> कोई प्लांट है, मैं इस प्लांट के अंदर जो नॉर्मल यूरिया होता है, मैंने नॉर्मल यूरिया डाल दिया। ये जो नॉर्मल यूरिया, इसका साइज मान लीजिए इतना बड़ा बड़ा साइज है, ठीक है, इतना बड़ा बड़ा साइज है। अब ये इतना बड़ा बड़ा साइज है तो इसका सरफेस एरिया कम होगा as compare to nano technology वाले यूरिया का। तो इसका सरफेस एरिया बड़ा होने की वजह से ये प्लांट के अंदर उतने ईजिली एब्जॉर्ब नहीं हो पाता, इसकी जो एफिशिएंसी है इसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है, ठीक है। और फिर उसके बाद जब बारिश आएगी तो ये यूरिया बारिश के पानी के साथ बह जाएगा। क्यों? क्योंकि प्लांट इसको इतनी तेज़ी से एब्जॉर्ब नहीं कर पाता। वहीं पे अगर मैं एक ऐसा यूरिया यूज़ करूँ जो कि नैनो टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, यानी कि बहुत ही माइन्यूट, बहुत ही माइन्यूट उसके पार्टिकल्स हैं, ये माइन्यूट पार्टिकल्स बहुत ईजीली एब्जॉर्ब हो जाते हैं, इनका सरफेस एरिया ज़्यादा बड़ा होता है, इसीलिए कम यूरिया को यूज़ करके, क्योंकि सरफेस एरिया कम है तो ईजीली एब्जॉर्ब हो रहे हैं और कम यूरिया को यूज़ करके हम ज़्यादा एफिशिएंसी निकाल के ला सकते हैं। तो नैनो टेक्नोलॉजी की ये एक बहुत ही खासियत है। नैनो टेक्नोलॉजी के लिए हम नैनो टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हम सेंसर्स बना सकते हैं जो कि हमारी बॉडी के अंदर ही फिट हो जाएगा और हमारा टेम्परेचर कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करता रहेगा। तो स्मॉल एरिया होने की वजह से उसका जो सरफेस एरिया है, सॉरी स्मॉल साइज होने की वजह से उसका जो सरफेस एरिया है वो सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है और सरफेस एरिया इंक्रीज होने की वजह से उसकी यूटिलाइजेशन ज़्यादा एफिशिएंट हो जाती है, ठीक है। ये आपकी नैनो टेक्नोलॉजी। अब जो नैनो टेक्नोलॉजी हम यूज़ कर रहे हैं, आप याद रखेंगे नैनो टेक्नोलॉजी का मतलब होता है कि एक नैनोमीटर से लेके एक नैनोमीटर से लेके हंड्रेड नैनोमीटर तक का हम डायमेंशन यूज़ करते हैं टेक्नोलॉजी के अंदर, ठीक है, एक से लेके हंड्रेड नैनोमीटर्स का। अब ये जो यूसेज है नैनो टेक्नोलॉजी की, ये आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलेगी? लगभग हर एक जगह पे आप इसकी यूसेज कर सकते हैं। अगर एग्रीकल्चर की बात की जाए तो एग्रीकल्चर में आपके एडिटिव्स होते हैं, ठीक है, एडिटिव्स होते हैं, एडिटिव्स के अंदर इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। फर्टिलाइजर में नैनो फर्टिलाइजर, जैसे कि अभी हम देखेंगे एक यूरिया बनाया जा रहा है नैनो टेक्नोलॉजी को यूज़ करके, तो फर्टिलाइजर के अंदर इसका इस्तेमाल होगा। तो फर्टिलाइजर में क्या बेनिफिट मिल जाएगा? सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा, जिसकी वजह से प्लांट ईजिली एब्जॉर्ब कर पाएंगे आपके जो ये नैनो टेक्नोलॉजी का यूरिया उसको, तो एब्जॉर्प्शन अच्छी हो जाएगी। इसके साथ साथ जो आपके नैनो टेक्नोलॉजी होती है, नैनो टेक्नोलॉजी स्लो रिलीज होती है। स्लो रिलीज का क्या फ़ायदा होता है इसको अभी हम देखते हैं। देखिए <clears throat> आपने कोई मेडिसिन खाई, ये आपकी मेडिसिन है, जैसी आप ये मेडिसिन खाते हैं ये आपकी बॉडी के अंदर जाती है और बॉडी में जाते ही ये पूरी तरह से रिलीज हो जाती है। आपकी बॉडी को एब्जॉर्ब करने के लिए कुछ समय चाहिए होता है। ये जो मेडिसिन है ये एक साथ पूरी की पूरी रिलीज हो गई, आपकी बॉडी इसको सही से एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। हो सकता है कि आपने किसी चीज़ की हंड्रेड यूनिट्स हंड्रेड यूनिट्स लिए, ठीक है, लेकिन आपकी बॉडी उसका केवल थर्टी यूनिट्स एब्जॉर्ब कर पाई और जो सेवेंटी यूनिट्स है वो सेवेंटी यूनिट्स आपकी बॉडी से थ्रू यूरिन, थ्रू स्वेट, इन सब चीज़ों के थ्रू वो निकल गया। तो यहाँ पे क्या है, मेडिसिन की इफेक्टिव यूटिलाइजेशन नहीं हो रही। लेकिन अगर यही मेडिसिन स्लो रिलीज होती स्लो रिलीज या फिर इसको सस्टेन्ड रिलीज कहा जाता है टेक्निकल टर्म्स में, ठीक है। अगर ये सस्टेन्ड रिलीज होती तो ये मेडिसिन कैसे काम करती, सौ यूनिट आपकी बॉडी के अंदर गई है, ये पहले एक यूनिट रिलीज करेगी, फिर थोड़ी देर के बाद एक यूनिट रिलीज करेगी, फिर थोड़ी देर के बाद एक यूनिट रिलीज करेगी, यानी कि लंबे समय तक ये धीरे धीरे रिलीज करती रहेगी और आपकी बॉडी उसको धीरे धीरे एब्जॉर्ब करती जाएगी। तो यहाँ पे जो एब्जॉर्प्शन होती है वो एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो जाएगी। नैनो टेक्नोलॉजी भी आपका सस्टेन रिलीज या फिर स्लो रिलीज में काम करता है when we talk about health benefits of nano technology. तो नैनो टेक्नोलॉजी को हम एग्रीकल्चर में यूज़ करें, एग्रीकल्चर के साथ साथ हम इसका एग्रीकल्चर के साथ साथ हम इसका हेल्थ में भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। हेल्थ में, मेडिसिन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, मेडिसिन में इस्तेमाल किया जाएगा। और एग्रीकल्चर की बात की जाए तो फर्टिलाइज़र को कई बार कोट कर दिया जाता है विद नैनो टेक्नोलॉजी। आपका फर्टिलाइज़र है उसी के ऊपर नैनो टेक्नोलॉजी के पार्टिकल्स लगा दिए to give them some beneficial characteristics, ठीक है, ये किया जा सकता है। तो एडिटिव्स एग्रीकल्चर के अंदर ही एडिटिव्स हो गए, फर्टिलाइज़र हो गए, कोटिंग हो गई, हेल्थ हो गई, ठीक है, इन सब चीज़ों में नैनो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। अब नैनो टेक्नोलॉजी के जो जो यूसेज हैं, जहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उनको हम देखते चलते हैं। देखिए, जब हम नैनो टेक्नोलॉजी की बात करें तो आपके पेस्टिसाइड्स के अंदर वो इस्तेमाल किए जा सकते हैं, ठीक है। सरफेस एरिया कम होने की वजह से ज़्यादा अच्छे से वो यूटिलाइज़ किए जा सकते हैं। पेस्टिसाइड्स यूसेज जो है वो कम हो जाती है, अभी हम देखेंगे यूसेज कैसे कम होती है। नैनो सेंसर्स के अंदर एग्रीकल्चर के अंदर ही ये चेक करने के लिए कि जो भी फील्ड है उस फील्ड की क्या बायोडाइवर्सिटी है, वहाँ पे किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, इस तरह के नैनो सेंसर्स में भी नैनो टेक्नोलॉजी यूज़ होती है। नैनो कैप्सूल्स, नैनो कैप्सूल्स क्या होते हैं, ये जैसे आपके कैप्सूल की तरह ही मैं शेप बना रहा हूँ, तो मान लीजिए इसके अंदर फर्टिलाइज़र फिल है और जहाँ पे भी हमें एक टारगेटेड तरीके से फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड वगैरह की डिलीवरी करनी है वो हम कर सकते हैं बाय यूटिलाइजिंग नैनो टेक्नोलॉजी। फिर हम आ जाते हैं अब नैनो फर्टिलाइज़र के ऊपर। नैनो फर्टिलाइज़र हम डिटेल में इसलिए देख रहे हैं क्योंकि अभी अभी इफ्को ने एक लिक्विड यूरिया बनाया, दुनिया का पहला नैनो टेक्नोलॉजी पे बेस्ड लिक्विड यूरिया है, ठीक है। लिक्विड यूरिया को अगर हम कन्वेंशनल यूरिया के सामने रखें तो कन्वेंशनल यूरिया के मुकाबले इसकी इनपुट कॉस्ट बहुत ही कम होती है, बहुत ही कम लिक्विड यूरिया यूटिलाइज होता है। अगर हम नॉर्मल यूरिया, कन्वेंशनल यूरिया जिसको कहते हैं, कन्वेंशनल यूरिया की बात करें तो जहाँ पे एक एक केजी नहीं है, एक पूरा का पूरा बैग हमें यूरिया का एक फील्ड के ऊपर डालना पड़ता है, वहीं पे अगर हम लिक्विड यूरिया का इस्तेमाल करें जो कि नैनो टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जो इफ्को ने बनाया है, तो ये वाला जो लिक्विड यूरिया है ये केवल 500 मिलीलीटर में सेम काम कर देता है, यानी कि बहुत ही कम, बहुत ही कम यूटिलाइज, बहुत ही कम इनपुट डालना पड़ता है। अब जब हमें कम क्वांटिटी में बराबर काम मिल रहा है तो हमारी इनपुट कॉस्ट बच जाएगी, यानी कि ये दस परसेंट चीपर होता है। दस परसेंट चीपर के साथ साथ जो कन्वेंशनल यूरिया होता है, आप एक पूरा का पूरा बैग फील्ड के अंदर डाल दो, केवल तीस से लेके चालीस परसेंट ही ऐसा होता है जो कि प्लांट्स यूटिलाइज कर पाते हैं, बाकी सारा का सारा जो यूरिया है वो ज़मीन पे ही पड़ा रह जाता है। फिर बारिश आती है तो बारिश उसको भगा के ले जाती है अपने साथ, तो उससे क्या देखने को मिलता है हमें, यूट्रोफिकेशन देखने को मिलता है, ठीक है। तो जो यूरिया होता है, यूरिया की एब्जॉर्प्शन या फिर utilisation is only thirty to forty percent. वहीं पे जब हम लिक्विड यूरिया की बात करते हैं, liquid urea can be utilise to up to up to eighty percent and more, ठीक है, अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा यूटिलाइजेशन इसकी हो जाती है। लिक्विड यूरिया को यूज़ करने के बाद यील्ड में भी हमें एट परसेंट का इंक्रीज देखने को मिला, जिससे फार्मर की इनकम भी इंक्रीज होगी और ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी है। लेकिन ये जो आपके लिक्विड यूरिया है इसके कुछ नेगेटिव्स भी है। नेगेटिव क्या है, बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल में आपका, बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल में आपका ये यूरिया प्लांट्स को दिया जा रहा है। वैसे तो इसकी एब्जॉर्प्शन बहुत ही अच्छी है, लेकिन अगर ये नैनो पार्टिकल वाला यूरिया हमारी वाटर बॉडी के अंदर आ गया तो इसके बहुत ही स्मॉल साइज है। फिर ये जो वाटर बॉडी के अंदर अगर आ गया तो जो हमारी एक्वेटिक एनिमल्स हैं, एक्वेटिक लाइफ है, एक्वेटिक लाइफ को ये डिस्टर्ब कर सकता है, और अगर एक्वेटिक लाइफ के अंदर एंटर कर गया तो ये हमारी बॉडी के अंदर भी आ सकता है। इसको क्या कहते हैं, Bio accumulation and bio magnification. ये हमें देखने को मिल सकती है, वो भी नैनो पार्टिकल्स की। और नैनो पार्टिकल हमारी बॉडी में ऐसी जगह पे जाके फिट हो सकते हैं क्योंकि उनका साइज इतना छोटा है कि बहुत ज़्यादा हार्म कॉज कर सकते हैं। तो ये एक दिक्कत है। दूसरा, फाइटोटॉक्सिसिटी भी हो सकती है। जब भी किसी वर्ड के आगे फाइटो लगाओ तो इसका मतलब है प्लांट, ठीक है। प्लांट्स के अंदर टॉक्सिसिटी भी हो सकती है because of utilising this liquid urea. तो ये उसके कुछ नेगेटिव्स भी हैं, पॉजिटिव है तो नेगेटिव भी हमें देखने पड़ेंगे। तो ये नैनो टेक्नोलॉजी में फर्टिलाइजर्स तक की या एग्रीकल्चर तक की बात हो गई है। अब हम आ जाते हैं हेल्थ के ऊपर। हेल्थ के ऊपर कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि जहां से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक है आपका क्वांटम डॉट्स, दूसरा बकी बॉल्स, फिर गोल्ड नैनो पार्टिकल्स, फिर आपके आते हैं carbon nano tubes, carbon nano tubes में आपके ग्राफीन, फिर आएगा आपका core shell nano cluster and carbon dots. ये इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि हमें अच्छे से याद रखनी है। इंपॉर्टेंट वाली चीज़ को मैं रेड से मार्क करूंगा, ठीक है। जो क्वांटम डॉट्स है, क्वांटम डॉट्स क्या होते हैं ये, अच्छा एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, देखो यहाँ पे ये जो टेक्नोलॉजी है, इन टेक्नोलॉजी के का क्या, सॉरी, इन टेक्नोलॉजी का क्या यूज़ है ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस मटेरियल से बने हैं। अब पेपर के अंदर वो आपको क्या करेंगे, आपसे पूछ लेंगे कि फलाना फलाना टेक्नोलॉजी किन किन चीज़ों में यूटिलाइज की जाती है, किन किन चीज़ों में यूज़ की जाती है। ज़्यादातर केसेस में आप देखेंगे कि जितने भी यूज़ दिए हुए हैं वो सारे के सारे सही होंगे ज़्यादातर केसेस में। कहाँ पे ये फंसाते हैं, ये फंसाते हैं मटीरियल में। कोई चीज़ कार्बन से बनी होती है और वो कार्बन की जगह क्या कर देंगे, सिलिकॉन कर देंगे, ठीक है। ज़्यादातर फोकस रह जाता है हमारा यूज़ के ऊपर, लेकिन उन्होंने कहाँ पे फंसाने की कोशिश कर दी कि वो किस मटेरियल से बना था। तो इसीलिए जो मटेरियल है, मटेरियल को आप अच्छे से याद रखने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम है, ये छोटी सी लिस्ट है, बस यही लिस्ट आपको याद करनी है। क्वांटम डॉट्स आपके सेमीकंडक्टर्स होते हैं, नैनो सेमीकंडक्टर्स, और ये डिजीज को फाइंड करने में बायोसेंसर की तरह काम करते हैं। क्वांटम डॉट्स, क्वांटम डॉट्स आपके बायोसेंसर डिजीज फाइंड करने में मदद करेंगे, ये नैनो सेमीकंडक्टर्स हैं, ठीक है, क्वांटम डॉट्स। दूसरे होते हैं आपके कार्बन डॉट्स, एक क्वांटम डॉट है और एक कार्बन डॉट्स है। कार्बन डॉट्स जो है ये आपके एनवायरनमेंट को सही करने के काम आएंगे। क्वांटम डॉट्स क्वांटम डॉट्स डिजीज को आइडेंटिफाई करने में काम कर रहे हैं और कार्बन डॉट्स एनवायरनमेंट को क्लीन करने में काम कर रहे हैं। कार्बन डॉट्स का साइज बहुत ही कम होता है, एक तो नैनो टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, ऊपर से नैनो टेक्नोलॉजी भी कौन सी, जो कि 10 नैनोमीटर से भी कम इनका साइज होता है। बहुत ही इनएक्सपेंसिव होते हैं और बायो कंपैटिबल होते हैं। इनके छोटे साइज की वजह से इनको हम वाटर ट्रीटमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं, फिल्टर की तरह ये काम कर सकता है। ये स्मॉल साइज होने की वजह से इनका सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है और ये एड्सॉर्प्शन ज़्यादा कर लेते हैं, पॉल्यूशन को डिटेक्ट करते हैं। क्वांटम डॉट्स डिजीज को डिटेक्ट कर रहे हैं, ये पॉल्यूशन को डिटेक्ट कर रहे हैं। इनकी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज भी होती हैं। कार्बन डॉट्स आपके कार्बन से ही बना हुआ होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और क्वांटम डॉट सेमीकंडक्टर आप बताइएगा कि ये किस चीज़ से बना हुआ है, हल्का सा गूगल कर लीजिएगा, ठीक है। नैनो कैप्सूल्स, नैनो कैप्सूल्स क्या है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नैनो कैप्सूल बेसिकली क्या है, एक पूरी की पूरी मेम्ब्रेन है, मेरे को किसी बीमारी का इलाज करवाना है तो मेरे को दवाई देनी है। अब मैंने दवाई ऐसी दी जिसके पार्टिकल्स इतने मोटे मोटे थे, मोटे पार्टिकल्स होने की वजह से इनका सरफेस एरिया कम था, सरफेस एरिया कम था तो इनकी शरीर में एब्जॉर्प्शन भी कम थी। मैंने नैनो पार्टिकल को यूटिलाइज करके कैप्सूल बना दिए जिनका सरफेस एरिया बहुत ही कम हो गया, सॉरी जिनका साइज जो है वो बहुत ही कम हो गया। साइज कम हो गया तो इनका सरफेस एरिया इंक्रीज हो गया, सरफेस एरिया इंक्रीज हुआ तो इनकी एब्जॉर्प्शन भी इंक्रीज हो गई, ठीक है। ये होते हैं आपके नैनो कैप्सूल्स। तो ड्रग को अच्छे से डिलीवर करने में आपके नैनो कैप्सूल्स मदद करते हैं। नैनो स्फेयर्स क्या होते हैं, तो आपने कई बार देखा होगा दवाइयां दो तरह की देखने को मिलती हैं, एक तो आपके कैप्सूल होते हैं और दूसरी आपकी टैबलेट्स होती हैं। जब हम कैप्सूल की फॉर्म में नैनो टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं तो नैनो कैप्सूल, और जब टैबलेट की फॉर्म में कर रहे हैं जहाँ पे ड्रग पूरी टैबलेट ही ड्रग्स उस ड्रग से बनी होती है, डिस्पर्स ड्रग जिसको कहा जाता है, तो वो नैनो स्फेयर कहलाया जाता है। बकी बॉल क्या होता है, तो इमेजिन करिए एक ऐसी बॉल है, इस बॉल के अंदर अलग अलग दवाइयाँ अलग अलग दवाइयाँ जो हैं इस एक ही बॉल के अंदर रख दी हैं। आप सिर्फ इस बॉल को यूटिलाइज करेंगे, इस बॉल को आप अपने शरीर में डालेंगे और जितनी भी आपको दवाइयाँ खानी होती है अपनी बीमारी से निपटने के लिए, वो सारी की सारी दवाइयों की जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो इस बॉल के अंदर है और ये हमारे शरीर के अंदर उनको रिलीज करते रहेंगे फ्रॉम टाइम टू टाइम, ठीक है। तो ये आपके बकी बॉल होते हैं। बकी बॉल मल्टीपल ड्रग्स को मल्टीपल ड्रग्स को एक ही टाइम पर आप ले सकते हैं, ठीक है। Quantum dots and bucky ball, quantum dots disease को फाइंड कर रहा है, बकी बॉल जो है वो मल्टीपल ड्रग्स डिलीवर कर रहा है। कार्बन डॉट पॉल्यूशन को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है, कार्बन डॉट पॉल्यूशन को आइडेंटिफाई कर रहा है। फिर उसके बाद आते हैं आपके nano carriers. Nano carriers basically आपकी जो सर्जरी होती है उन सर्जरीज में मदद करते हैं डॉक्टर की। तो कैसे मदद करेंगे, आपकी आई सर्जरी हो रही है उसके अंदर कुछ ना कुछ नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, कीमोथेरेपी के अंदर नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, नैनो फ्लेयर्स आपके कैंसर को डिटेक्ट करते हैं। तो अभी तक हमने डिजीज़ को डिटेक्ट कर लिया यूटिलाइजिंग क्वांटम डॉट्स, हमने पॉल्यूशन को डिटेक्ट कर लिया यूटिलाइजिंग कार्बन डॉट्स, और हमने नैनो फ्लेयर्स यूटिलाइज कर लिए कैंसर को डिटेक्ट करने के लिए। बेसिकली कैंसर क्या होता है, आपके बॉडी के अंदर कोई फ्लेयर अप्ड एरिया हो जाता है, ठीक है, ये एक्स्ट्रा ग्रोथ है आपके सेल्स की, और ये जो एक्स्ट्रा ग्रोथ होती है सेल्स की, इसी को ही आ, मतलब ये थोड़ा सा ज़्यादा इन्फ्लेम्ड एरिया होता है, इनफ्लेम्ड एरिया होता है। इस इनफ्लेम्ड से आप फ्लेयर याद कर लीजिए, this is the flared up area of your body. तो एक कैंसर को डिटेक्ट करने में हम नैनो फ्लेयर्स का इस्तेमाल करते हैं। फिर आ जाते हैं हम गोल्ड नैनो पार्टिकल्स के ऊपर। गोल्ड नैनो पार्टिकल्स बेसिकली क्या है? आपके गोल्ड को मान लीजिए आपका गोल्ड का एक पार्टिकल है, अगर मैं इस गोल्ड के पार्टिकल के ऊपर कोई केमिकल कॉम्पोजिशन इस्तेमाल कर लूं, या फिर मैं कोई बैक्टीरिया, एल्गी या फंगी का इस्तेमाल कर लूं, या फिर मैं कोई इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस करूं, इन तीनों प्रोसेस को करके मैंने गोल्ड के पार्टिकल को क्या कर दिया, गोल्ड के पार्टिकल को मैंने छोटे छोटे नैनो पार्टिकल्स के अंदर कन्वर्ट कर दिया। तो ये एक छोटा सा पार्टिकल था, इससे मैंने छोटे छोटे गोल्ड के नैनो पार्टिकल्स बना लिए। अब सवाल आता है कि आखिर मैं गोल्ड के ये नैनो पार्टिकल्स बनाना क्यों चाहता हूँ? गोल्ड के नैनो पार्टिकल्स मैं इसलिए बनाना चाहता हूँ क्योंकि ये जो गोल्ड के नैनो पार्टिकल्स होते हैं ये हमारे कैंसर ट्रीटमेंट में मदद करते हैं। कैंसर ट्रीटमेंट में कैसे मदद करेंगे, फिर से मैं आपको, या फिर मैं एक दूसरा एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे आ, ये, या चलिए मैं आपको एक दूसरी टेक्निक बताता हूँ। एब्लेशन अभी रिसेंटली मेरे को इससे पाला पड़ा है, इसीलिए मेरे को टेक्निक पता है, मैं आपको बता देता हूँ, आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये जैसे मान लीजिए आपका थायराइड है, थायराइड पे आपके यहाँ पे कोई नोड्यूल हो गया, नोड्यूल मतलब कि कोई भी जो आपका सेल्स हैं, सेल की ओवर ग्रोथ हो गई, ठीक है। ये जो ओवर ग्रोथ है दिस कैन बी बिनाइन, अगर बिनाइन है तो this this is not cancerous, और ये कैंसरस भी हो सकता है, ठीक है। अब हम क्या चाहते हैं, हम इस ओवर ग्रोथ को खत्म करना चाहते हैं। ओवर ग्रोथ दवाइयों से खत्म नहीं हो रही, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया जाता है, ये मान लीजिए ओवर ग्रोथ है तो इसके अंदर एक नीडल इंसर्ट की जाती है। नीडल की टिप पे, नीडल की टिप पे एक कंडक्टर लगा होता है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है, और इस रॉड से इलेक्ट्रिसिटी जो है वो यहाँ तक टिप तक पहुंचती है, और ये जो टिप है ये धीरे धीरे इस पूरे एरिया को जलाना चालू कर देती है, इस एरिया को बर्न करना चालू कर देती है, और ये जो ओवर ग्रोथ है ये पूरी की पूरी ओवर ग्रोथ बर्न हो जाती है। बर्न होने के बाद हमारा शरीर इसको हमारे धीरे धीरे मारता रहता है, हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी है, ठीक है। तो इस तरह से आपकी आज की डेट में ये जितने भी ओवर ग्रोथ होती हैं, कैंसर वगैरह चाहे बिनाइन हो, उसके अंदर ये एब्लेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। कैंसर के अंदर आपके ये गोल्ड नैनो पार्टिकल्स क्या काम करेंगे, वो सेम काम करेंगे। ये ओवर ग्रोथ है, यहाँ पे गोल्ड के नैनो पार्टिकल्स को डाल दिया जाएगा। ये गोल्ड के छोटे छोटे नैनो पार्टिकल्स बहुत तेजी से वाइब्रेट करेंगे, बहुत तेजी से वाइब्रेट करने की वजह से ये हीट जनरेट करेंगे, और हीट जनरेट करके ये जो ओवर ग्रोथ है इस ओवर ग्रोथ को ये बर्न कर देंगे। अभी क्या करते हैं, अभी एक नीडल घुसाई जाती है और वो नीडल उसको बर्न करती है, ठीक है, नीडल उसको बर्न करती है। लेकिन बाद में क्या करने लगेंगे, गोल्ड के नैनो पार्टिकल्स को इंसर्ट करेंगे और गोल्ड के नैनो पार्टिकल्स उसको धीरे धीरे बर्न करके खत्म कर देंगे। तो इस तरह से गोल्ड नैनो पार्टिकल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है कैंसर की ट्रीटमेंट के अंदर। गोल्ड नैनो पार्टिकल्स आपके एंटीवायरल प्रॉपर्टीज और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी दिखाते हैं। लेकिन गोल्ड नैनो पार्टिकल्स के साथ एक और अच्छी चीज़ क्या है, मान लीजिए ये बैक्टीरिया है, ठीक है, बैक्टीरिया है या फिर वायरस मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, सबका अपना कोई ना कोई जेनेटिक मटेरियल होगा, डीएनए होगा, ठीक है। गोल्ड नैनो पार्टिकल्स क्या करते हैं, गोल्ड नैनो पार्टिकल्स ये जो जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए के अंदर, उस जेनेटिक मटेरियल को डैमेज कर देते हैं, उसको डैमेज कर देते हैं। और ये जो डैमेज है, ये डैमेज म्यूटेशन कॉज करता है, और जो ये म्यूटेशन होती है, यही म्यूटेशन कैंसर बनती है, ठीक है। तो अगर हमें वायरस या बैक्टीरिया से भी लड़ना है तो गोल्ड नैनो पार्टिकल को इस्तेमाल करके उस वायरस या बैक्टीरिया के जेनेटिक मटेरियल के अंदर हम डैमेज कर सकते हैं और उसको फाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक इसकी प्रॉपर्टी है गोल्ड नैनो पार्टिकल्स की, गोल्ड नैनो पार्टिकल्स, ठीक है। तो इसको जीनोटॉक्सिसिटी कहा जाता है। जीनो मतलब जीन, टॉक्सिक मतलब उसको डैमेज करने वाला। तो जेनेटिक मटेरियल को डैमेज कर सकते हैं गोल्ड नैनो पार्टिकल्स। किन किन तरीकों से बन सकते हैं? केमिकल तरीकों से, इलेक्ट्रोकेमिकल तरीके से और बायोलॉजिकल तरीके से, जिसमें हम बैक्टीरिया, एल्गी और फंगी को यूज करते हैं गोल्ड को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटने के लिए। अब आप जब डायमंड खरीदते हैं, जब आप डायमंड खरीदते हैं तो डायमंड की प्योरिटी चेक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसमें से लाइट पास करेंगे। मान लीजिए लाइट की वेवलेंथ यहाँ पे थी एक्स, और जब वो इससे पास हुई इसकी वेवलेंथ आई एक्स, तो इसका मतलब यह है कि ये जो डायमंड था ये डायमंड प्योर है। लेकिन मान लीजिए ये हमने यहाँ से वेवलेंथ वेवलेंथ भेजी एक्स, यहाँ पे अंदर कुछ इंप्योरिटी थी, इंप्योरिटी की वजह से ये जो वेवलेंथ है ये वेवलेंथ स्कैटर कर गई, ये वेवलेंथ स्कैटर कर गई। यहाँ पे वेवलेंथ थी एक्स, यहाँ पे वेवलेंथ या तो एक्स से कम आई या फिर वेवलेंथ एक्स से ज्यादा आई, कुछ कुछ पार्टिकल्स की वेवलेंथ एक्स के बराबर आई। यहाँ पे हमें वेवलेंथ में स्कैटरिंग देखने को मिल रही है, तो हमें यह पता चल गया कि इस डायमंड के अंदर जरूर कोई ना कोई इंप्योरिटी रही होगी जिसकी वजह से ये स्कैटरिंग हो रही है। तो हम डायमंड की प्योरिटी को भी चेक कर सकते हैं by utilising gold nano particles, ठीक है। और ये जो स्कैटरिंग हो रही है इसको रमन इफेक्ट कहा जाता है। I don't think कि आपको जानने की जरूरत है, ठीक है। तो रमन इफेक्ट को यूटिलाइज करके हम डायमंड की प्योरिटी को इस्तेमाल कर लेते हैं। कार्बन नैनो ट्यूब्स क्या होते हैं? देखिए कार्बन नैनो ट्यूब्स ग्राफीन के बने होते हैं। ग्राफीन क्या है? आपका कार्बन का एक एक एटम लिया जाता है, सिंगल एटम, ठीक है। कार्बन का एटम लिया, ठीक है, और इन सिंगल कार्बन के एटम की अगर हम एक लेयर बना दें, ठीक है, सिर्फ एक एक एटम है, एक एक एटम, एटम का साइज देखिए कितना सा होता है, बहुत ही छोटे साइज का होता है ना एटम, और हमने सिर्फ एक एटम के एक एटम को यूटिलाइज करके एक कार्बन की लेयर बना दी, कार्बन की लेयर, बार बार कार्बन बोल रहा हूं, सिलिका, सिलिकॉन, ये सब मत याद रखना इसमें। कार्बन के एक सिंगल एटम से हमने लेयर बना दी। अब क्योंकि ये जो लेयर है ये सिंगल एटम से बनी हुई है, तो ये लेयर बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाती है। ये इतनी टफ हो जाती है कि स्टील भी इसके सामने कुछ नहीं दिखाई देता, स्टील से ज़्यादा टफ हो जाती है ये। और क्योंकि ये एक सिंगल एटम से बनी हुई है, मतलब सिंगल एटम की लेयर से बनी हुई है, तो इसीलिए इसकी जो है वेट होता है, इसका वेट बहुत ही कम होता है, ये एल्यूमिनियम से भी हल्का होता है। तो ये स्टील से भी टाइट, एल्यूमिनियम से भी हल्का, ये इतना हार्ड होता है कि डायमंड भी इससे कम हार्ड लगता है। और अगर हम इसकी इलास्टिसिटी देखें तो ये रबड़ से भी ज़्यादा इलास्टिक होता है। तो ऐसे मटेरियल को हम ग्राफीन कहते हैं। ग्राफीन जो है इतनी अपनी जो इसकी स्ट्रेंथ है, इस स्ट्रेंथ की वजह से ग्राफिन को अलग अलग जगहों पे यूटिलाइज किया जा सकता है। ग्राफीन के फाइबर्स बनाए जा सकते हैं, कपड़े बनाए जा सकते हैं। जो ग्राफीन है उसकी इलास्टिसिटी हाई होती है, उसकी थर्मल कंडक्टिविटी हाई होती है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हाई होती है। तो इसको हम इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के अंदर यूज़ कर सकते हैं, हम इसको टेम्परेचर एक जगह से दूसरी जगह कंडक्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ग्राफीन के ढेर सारे इस्तेमाल हैं और स्ट्रेंथ हाई है, स्ट्रेंथ हाई होने की वजह से हम इससे ढेर सारे मटीरियल भी बना सकते हैं, ठीक है। अब जब हम इन ग्राफीन के जो ये शीट होती है, अगर मैं ग्राफीन की इन शीट्स को रोल अप कर दूं तो उसके बाद हमारे सिलेंडर्स बनते हैं और उन सिलेंडर्स को हम कार्बन नैनो ट्यूब्स कहते हैं। सिलेंडर यानी कि ट्यूब हो गए। तो कार्बन नैनो ट्यूब्स आपके ग्राफीन के बने होते हैं। ग्राफीन क्या है? ग्राफीन आपके कार्बन एटम की एक सिंगल लेयर होती है। जो आपके कार्बन नैनो ट्यूब्स होते हैं ये हॉलो होते हैं। हमने क्या किया, हमने कार्बन के सिंगल एटम की एक शीट बना ली। ये बहुत ही टफ शीट थी, ये शीट बन गई है और इस शीट को हमने सिलेंडर की शेप में कर दिया। तो जब हम इसको सिलेंडर की शेप में कर देते हैं तो ये कुछ ऐसी दिखाई देती है, अंदर से हॉलो होती है और बाहर से ये सिलेंडर की तरह दिखाई दे रही है, ठीक है। आपके कार्बन नैनो ट्यूब्स के बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि उससे आप फाइबर बना सकते हो। अब ग्राफीन अपने आप में इतना स्ट्रांग है तो उससे बनी हुई कार्बन नैनो ट्यूब कितनी स्ट्रांग होगी, वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। तो आप साइकिल बना सकते हो, साइकिल पे आपने रॉड देखी है ना, तो अगर आप कार्बन नैनो ट्यूब की साइकिल्स बनाओगे तो कितनी हल्की बनेगी, एल्यूमिनियम से भी लाइट साइकिल्स बनने लगेंगी, जो कि डायमंड से भी हार्ड है, स्टील से भी ज़्यादा टफ है, ठीक है। इनको आप इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के अंदर भी यूज़ कर सकते हो। अब ग्राफीन के इतने अच्छे इस्तेमाल होने की वजह से इंडिया के अंदर पहली ग्राफीन इनोवेशन सेंटर बनाया गया, जो कि केरला के अंदर बनाया जा रहा है, ठीक है। ज़्यादा सेंटर के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। जो आपके कार्बन नैनोट्यूब्स हैं वो सिंगल वॉल के भी हो सकते हैं और मल्टीपल वॉल के भी हो सकते हैं। सिंगल वॉल का होगा तो इसका डायमीटर वन नैनोमीटर से भी कम का हो जाता है, क्योंकि एक सिंगल कार्बन एटम की लेयर बनाई गई है, ठीक है। ये सिंगल कार्बन एटम्स को यूटिलाइज करके लेयर बनाई गई है, वरना ज़्यादातर मटेरियल कैसे होते हैं, ये ढेर सारे ढेर सारे एटम्स होते हैं। किसी भी मटेरियल की आप कोई भी लेयर उठा के देख लो, उसमें ढेर सारे एटम दिखेंगे, एक दो तीन। यहाँ पे एक सिंगल सिंगल वो देखने को मिल रहा है आपको एटम की लेयर, ठीक है। मल्टी वॉल्ड और मल्टी वॉल्ड का जो डायमीटर है वो 100 नैनोमीटर से ज़्यादा का हो जाता है। एक दिक्कत क्या है कार्बन नैनोट्यूब्स के साथ कि कार्बन नैनोट्यूब्स शायद बायोडिग्रेडेबल नहीं होंगे, तो इसको अब बायोडिग्रेड कैसे किया जाए उसके तरीके निकाल रहे हैं। डर यह है कि कहीं पॉलीथीन की तरह ये ना हो जाए कि हमने ढेर सारी ढेर सारे कार्बन नैनोट्यूब्स बना दिए, उनका इस्तेमाल करना चालू कर दिया, बाद में पता चले कि वो एनवायरनमेंट के अंदर एक्यूमुलेट होते जा रहे हैं, खत्म ही नहीं हो रहे। फिर आता है आपका core shell nano cluster alloys. ये बेसिकली ऐसे मेटल्स के अलॉयज हैं जो कि आपस में जुड़ सकते हैं। ये अलॉय कैसे बनेगा, इसका कोर अलग मेटल का होगा और इसका जो ऊपर वाला मेटल है वो दूसरा होगा। तो अभी क्या किया जा रहा है, मशीन लर्निंग को यूज करके।
हम मशीन लर्निंग को यूज़ करके ये पता लगाना चाह रहे हैं कि ऐसे कौन कौन से मेटल्स हैं जिनसे हम core shell nano cluster alloys बना सकें, तो इनके अपने कुछ ना कुछ यूटिलाइजेशन होगी। जानूस पार्टिकल, जानूस पार्टिकल, यानुस पार्टिकल कैसे भी प्रोनाउंस करें, जानूस का मतलब होता है टू फेस्ड, दो चेहरे हैं जिसके। तो यहाँ पे आपकी मान लीजिए एक वॉल बनाई जा रही है जिसमें दो लेयर है, इसकी पीछे वाली जो लेयर है, इस लेयर के फीचर्स, इस लेयर की जो प्रॉपर्टीज हैं वो अलग हैं फ्रॉम दिस लेयर। जैसे कि मान लीजिए ये वाली जो लेयर है, ये लेयर अगर आप इस पर पानी डालोगे सीलन आ जाएगी, ये वाली जो लेयर है ये पानी को सीलन से बचाती है। कुछ अलग अलग प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है। तो जानूस पार्टिकल क्या है? टू फेस्ड। सिर्फ जानूस का अगर आप ये भी याद रख लेंगे टू फेस्ड, तो वो टू फेस्ड ही कहलाया जाएगा, ठीक है। जानूस पार्टिकल टू फेस्ड, जिसके टू डिस्टिंक्ट साइड होती हैं, टू डिस्टिंक्ट उसके फीचर्स, स्ट्रक्चर्स और कॉम्पोजिशन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके नैनो टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए चीज़ें हैं। एक ही शीट पे लिख लीजिए, जैसे मैंने आपको ये अभी बताया है ना, एक ही शीट पे लिख लीजिए, उसी को दो तीन बार रीड कर लीजिएगा। सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि कार्बन नैनो ट्यूब्स कार्बन से ही बने होंगे, ठीक है। उसमें आपको वो सिलिकॉन दे देगा, तो सिलिकॉन से आपको नहीं डरना है, ठीक है। और कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल हो सकते हैं, ज़्यादातर हर जगह पे ये इस्तेमाल हो रहे हैं, लेकिन फिर भी मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया है इसके अंदर। बाकी तो आपको प्रेजेंस ऑफ माइंड एग्जाम में लगानी ही पड़ेगी, ठीक है। चलिए अब अगले टॉपिक करेंगे हम, सुपर कंप्यूटर्स और क्वांटम कंप्यूटिंग के बारे में थोड़ा सा देखते हैं हम। देखिए 2015 के अंदर इंडिया के अंदर एक मिशन स्टार्ट किया गया था जिसका नाम था नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन। इसके अंदर हम इंडिया के अंदर 70 हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग फैसिलिटीज बनाने की बात कर रहे थे। और ये जो प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम रन किया जाएगा with the help of CDAC. CDAC क्या है? Centre for development of advanced computing Pune. ये आपको याद रखना है, सीडैक आपके पुणे के अंदर है। और एक है आपका इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो कि बेंगलुरु के अंदर है। इन दोनों की मदद से हम national super conducting super computing mission run कर रहे हैं। ये जो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन है ये मेटी के अंदर आता है, जिसको department of science and technology monitor कर रहा है, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है, आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया के अंदर कौन कौन से सुपर कंप्यूटर्स हैं और वो कहाँ पे लोकेटेड है। तो मेजरली आप इसके अंदर याद रखेंगे परम प्रवेगा, परम, परम प्रवेगा, ये आपके Indian institute of science Bengaluru के अंदर है, बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था। तो एक तो ये नाम याद रखेंगे, दूसरा आप याद रखेंगे आईआईटी रुड़की का परम गंगा। दूसरी चीज़ जो आप याद रखेंगे कि इनकी स्पीड जो है, स्पीड का बस एक रेंज याद रखिए। रेंज कैसे याद रख सकते हैं? अच्छा, एक ये वाला परम सिद्धि भी न्यूज़ में था, परम सिद्धि जो कि आपके सीडैक पुणे के अंदर ही हमें देखने को मिलता है। National AI facility CDAC Pune के अंदर आपको परम सिद्धि भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चार तो आप याद रखेंगे। दूसरा देखिए 1.66 पेटाफ्लॉप, 3.3, 5.26, ठीक है, ये सारे के सारे आपके पेटाफ्लॉप्स के अंदर हैं। फिर आपका 1.66 पेटाफ्लॉप्स है, यानी कि अगर देखा जाए तो इंडिया के अंदर अभी तक, इंडिया के अंदर अभी तक 5.26 पेटाफ्लॉप से ज़्यादा बड़ा कंप्यूटर आपको देखने को नहीं मिलता, और वो भी किसका है? वो आपके परम सिद्धि का कंप्यूटर है, ठीक है।
ये आपके सुपर कंप्यूटर्स हो गए। अब सुपर कंप्यूटर जो है ये आपकी कन्वेंशनल टेक्नोलॉजी के ऊपर ही काम करता है। कन्वेंशनल टेक्नोलॉजी का क्या मतलब है? कन्वेंशनल कंप्यूटिंग। कन्वेंशनल कंप्यूटिंग के अंदर हम यूज़ करते हैं ट्रांजिस्टर्स का। कोई भी डेटा हमें स्टोर करना हो, कोई भी डेटा की प्रोसेसिंग करनी हो, कुछ भी करना हो हमें, हम ट्रांजिस्टर्स का इसके अंदर इस्तेमाल करते हैं। और हर एक काम जो ट्रांजिस्टर करता है वो बिट्स की फॉर्म में करता है। बिट्स क्या होते हैं? बिट्स या तो आपका वन होगा या फिर आपका जीरो होगा। वन का मतलब कैसे माना जाता है? वन को माना जाता है कि करंट पास हो सकता है, यानी कि स्विच या फिर सर्किट जो है वो ऑन है। जीरो का मतलब होता है कि करंट पास नहीं हो सकता, यानी कि जो आपका स्विच है वो स्विच ऑफ है। ऑन और ऑफ की फॉर्म में ही आपके ट्रांजिस्टर्स काम करते हैं, ठीक है। इसके अलावा ट्रांजिस्टर्स कोई और स्टेट नहीं देख सकते। तो जो आपके कन्वेंशनल कंप्यूटिंग है, कन्वेंशनल कंप्यूटिंग सिर्फ और सिर्फ टू स्टेट्स के अंदर हो सकती है। टू स्टेट्स क्या है? या तो वन या फिर जीरो। इसको दूसरे तरीके से देखिए, अगर मैं किसी कॉइन को टॉस करता हूं तो कॉइन जब जमीन पे गिरेगा तो वो या तो हेड होगा या फिर टेल होगा। अगर हेड है तो उसको हम वन दिखा देंगे, टेल है तो उसको हम जीरो दिखा देंगे, ठीक है। ट्रांजिस्टर्स का ये काम होता है। तो आ, मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है, जैसे कॉइन जमीन पे गिरने के बाद हेड या टेल ही हो सकता है और कुछ नहीं होगा। ऐसे ही बिट्स आपकी वन और जीरो ही हो सकती हैं। ट्रांजिस्टर सारी की सारा काम जो है डेटा ट्रांसमिशन, प्रोसेसिंग, स्टोरेज, हर एक चीज़ ही वन और जीरो की फॉर्म में ही करता है, ठीक है। अब क्या होने लगा, ये हमारी नॉर्मल फिजिक्स पे ही काम करते थे आपके सुपर कंप्यूटर्स वगैरह जो है। फिर उसके बाद जो हमारी नॉर्मल फिजिक्स है, कन्वेंशनल फिजिक्स जो है, हमने उस फिजिक्स को हमने उस फिजिक्स को सब एटॉमिक लेवल पे लगाने की कोशिश करी। तो जब हमने फिजिक्स के रूल्स को सब एटॉमिक लेवल पे इंप्लीमेंट किया तो हमें एक चीज़ पता चली। क्या पता चली कि जब हम फिजिक्स के रूल्स को सब एटॉमिक लेवल पर इंप्लीमेंट करते हैं तो हमें ये दिखाई देता है कि फिजिक्स के रूल्स वहाँ पे वहाँ पे उस तरह से काम नहीं कर रहे जैसे कि नॉर्मली करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपकी कार है, आप खुद हो, आपके ऊपर सारे के सारे जो भी न्यूटन के लॉज हैं वो सारे के सारे इंप्लीमेंट हो रहे होंगे। हमने देखा कि क्या ये same laws sub atomic level पे भी इंप्लीमेंट होते हैं या नहीं। सब एटॉमिक लेवल क्या है? एटम के भी अंदर घुस जाओ, इलेक्ट्रॉन्स, फोटॉन्स, क्या इनके ऊपर भी ये सेम रूल्स लगते हैं? नहीं, इनके ऊपर ये सेम रूल्स नहीं लगते। तो इससे ये पता चला कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। सब एटॉमिक लेवल पर अगर हम जाएंगे तो हम नॉर्मल फिजिक्स से तो सब एटॉमिक लेवल में पढ़ाई नहीं कर सकते। तो अगर हमें सब एटॉमिक लेवल की पढ़ाई करनी है तो हमने एक नई ब्रांच का जन्म दिया जिसका नाम था क्वांटम, क्वांटम, ठीक है। क्वांटम, ये सारी सारी आपकी क्वांटम थ्योरी है, ठीक है। तो जो भी आपके सब एटॉमिक लेवल पे फिजिक्स लगती है उसको हम क्वांटम थ्योरी के नाम से जानते हैं। क्वांटम थ्योरी के अंदर क्या कहा जाता है क्वांटम थ्योरी कहता है कि नॉर्मल कन्वेंशन जो है वो वन या फिर जीरो पे काम करता है। नॉर्मल फिजिक्स जो है, कन्वेंशनल फिजिक्स जो है, वो सिर्फ दो स्टेट्स को कंसीडर करता है। लेकिन जब हम सब एटॉमिक लेवल पे जाते हैं तो ये सिर्फ दो स्टेट्स नहीं है, ये मल्टीपल स्टेट्स है, वन और जीरो है, लेकिन इन वन और जीरो के बीच में भी मल्टीपल स्टेट्स होती हैं, मल्टीपल स्टेट्स होती हैं, ठीक है। अब इसके लिए एक मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, ये आपको रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए क्या हुआ, एक डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट किया गया, एक डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट किया गया। इस डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के अंदर ढेर सारी फोटॉन्स को पास किया गया। तो जब फोटॉन्स को इस डबल स्लिट से पास किया गया तो हमने फोटॉन्स की प्रॉपर्टी को स्टडी करने की कोशिश करी। तो हमें पहली चीज़ ये पता चली कि जो फोटॉन्स हैं, फोटॉन्स एक सिंगल टाइम में, सिर्फ एक सिंगल टाइम में मल्टीपल स्टेट्स के अंदर पाए जाते हैं। At one time they are present in multiple states, they are present in multiple states. हमारी कन्वेंशनल फिजिक्स कहती है सिर्फ दो ही स्टेट है, लेकिन जब हमने फोटॉन्स को फोटॉन्स को स्टडी किया तो हमने देखा कि फोटॉन्स के पार्टिकल्स मल्टीपल स्टेट्स के अंदर हैं। अब इस चीज़ को कैसे समझिए, इस चीज़ को ऐसे समझिए कि टू स्टेट्स का तो मतलब हो गया कि कॉइन का सिक्का ज़मीन पे गिर चुका है, वो या तो हेड होगा या फिर टेल होगा, ठीक है। लेकिन जब कॉइन जो है, कॉइन हवा में गोल घूम रहा है, उस टाइम पर जब कॉइन इस पोजीशन में है, यहाँ पे हेड है, यहाँ पे टेल है, तो यहाँ पे हेड ज़्यादा है टेल कम है, तो हम कह देंगे कि ये जो कॉइन है ये हेड की स्टेट में भी है, टेल की स्टेट में भी है। टेल की स्टेट में ये थर्टी परसेंट है, हेड की स्टेट में ये सेवेंटी परसेंट है। जब ये कॉइन ऐसा होगा हवा में तो हेड ज़्यादा है टेल कम है, तो हम क्या कहेंगे कि ये जो कॉइन है ये नाइन्टी फाइव परसेंट हेड की स्टेट में है और फाइव परसेंट टेल की स्टेट में है। तो यानी कि जो कॉइन है, कॉइन जब हवा में होता है तो वो हेड भी है वो टेल भी है, ठीक है। सिर्फ वो हेड या टेल में बात नहीं करेंगे, वो हेड भी है और टेल भी है। सिमिलरली जो फोटोन है, फोटोन भी मल्टीपल स्टेट्स के अंदर पाया जाएगा। फोटॉन्स जो है वो मल्टीपल स्टेट्स के अंदर पाए जाते हैं। ये हमने पहली कैरेक्टरिस्टिक देख ली। फिर दूसरी कैरेक्टरिस्टिक क्या देखी हमने, दूसरी कैरेक्टरिस्टिक्स देखी कि ये जो फोटोन है, ये जो पार्टिकल्स हैं, these particles are correlated with each other, these particles are correlated with each other. क्या मतलब है कोरिलेटेड का? इसका मतलब यह है कि ये पार्टिकल एक दूसरे के साथ एंटेंगल्ड है, ये पार्टिकल्स एक दूसरे के साथ एंटेंगल्ड है। एंटेंगल्ड का क्या मतलब है? मैंने एक फोटोन को लिया यहाँ पे, ये फोटोन मल्टीपल स्टेट्स में रह रहा है, किसी भी टाइम पे हम देखेंगे इस फोटोन में मल्टीपल स्टेट्स हैं। इसके ऊपर अप स्पिन भी है, इसके ऊपर डाउन स्पिन भी है। ये फोटोन एंटेंगल्ड है एक दूसरे फोटोन के साथ, ये फोटोन एंटेंगल्ड है दूसरे फोटोन के साथ, ठीक है, और दोनों मल्टीपल स्टेट्स में है। अगर मैं किसी एक स्टेट पे इस फोटोन को पकड़ लूं और मैं देखूं कि ये फोटोन किस स्टेट में है, तो मान लीजिए उस टाइम पर ये सिर्फ अप, अप स्टेट में था, तो अगर ये वाला फोटोन अप स्टेट में है तो इसका जो दूसरा फोटोन है, दूसरा फोटोन डाउन स्टेट में आ जाएगा, ठीक है।
और अगर ये वाला फोटोन डाउन स्टेट में होता तो दूसरा वाला फोटोन अप स्पिन में हो जाता। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि क्वांटम फिजिक्स कहती है कि जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, ये सब एटॉमिक पार्टिकल्स ये आपस में एंटेंगल्ड हैं, जुड़े हुए हैं। अगर आप एक फोटोन के अंदर, एक पार्टिकल के अंदर कोई चेंज करोगे तो उसी के जैसा चेंज आपको दूसरे पार्टिकल के अंदर भी देखने को मिलेगा। इसको एंटेंगलमेंट कहा जाता है, ठीक है। जो इसकी पहली वाली थ्योरी है that photon photon the ability of photon to be present in multiple states at one time, इस चीज को कहा जाता है सुपरपोजिशन। याद रख लीजिए क्वांटम थ्योरी में पहली चीज आपको क्या याद रखनी है, सुपरपोजिशन। दूसरी चीज आप क्या याद रखेंगे, दूसरी चीज आप याद रखेंगे एंटेंगलमेंट। अब क्योंकि ये जो एंटेंगलमेंट है, ये एंटेंगलमेंट आपके सब एटॉमिक लेवल पर है। सब एटॉमिक लेवल का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉन के लेवल पे, फोटोन के लेवल पे, इस लेवल पे आपको ये एंटेंगलमेंट देखने को मिल रही है। एक फोटोन में चेंज होगा तो उसी टाइम दूसरे फोटोन में भी चेंज हो जाएगा without the wastage of any time, यानी कि ये बहुत ही फास्ट चेंज होता है। तो हमने क्या किया, हमें जब ये क्वांटम थ्योरी पता चली, सुपरपोजिशन एंटेंगलमेंट के बारे में पता चला, तो हमने इन दोनों टेक्निक्स को यूज करके कुछ प्रोडक्ट्स बनाने चालू कर दिए। कुछ प्रोडक्ट्स बनाने चालू कर दिए, जैसे कि हमने कुछ सेमी सेमीकंडक्टर्स बनाए, ठीक है, और कौन कौन से प्रोडक्ट्स बनाए हमने, कुछ क्रिप्टोग्राफी के लिए हमने कुछ कुछ काम करना चालू कर दिया, ठीक है। तो शुरुआत में, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स बने, और मैं कुछ और एग्जांपल सोचने की बात कर रहा हूँ, सोचने की कोशिश कर रहा हूँ। आपके लेजर्स बनी, सुपर सेमीकंडक्टर्स बने, लेजर्स बनी, ठीक है, आपके बोस आइंस्टाइन कॉन्डेंसेट बना, ठीक है, क्वांटम डॉट्स, क्वांटम डॉट्स जो हैं, क्वांटम डॉट्स भी किसका प्रोडक्ट थे, वो क्वांटम थ्योरी को ही यूटिलाइज करके हमने नए प्रोडक्ट बनाए थे। जब हमने ये नए प्रोडक्ट बनाने चालू किए तो इसको कहा गया था फर्स्ट फेज। फर्स्ट फेज जब हम पहली बार super conduct sorry quantum technology के साथ काम कर रहे थे। आज की डेट में हम सेकंड फेज में आ चुके हैं, और सेकंड फेज में हम क्या करना चाहते हैं, हम सुपरपोजिशन और एंटेंगलमेंट इन दोनों को यूटिलाइज करके नई टेक्नोलॉजीज डेवलप करना चाहते हैं। पहले तो जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट थे हमने उन्हीं प्रोडक्ट के अंदर चेंजेस करने की कोशिश करी utilising quantum technology. Now we are creating new technology. तो नई टेक्नोलॉजी के अंदर हम क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं, हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्वांटम कंप्यूटर्स। क्वांटम कंप्यूटर्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं। क्रिप्टोग्राफी के ऊपर काम किया जा रहा है, ठीक है। कोई भी डेटा कंप्यूटिंग होगी, प्रोसेसिंग होगी, वो सारे के सारे काम जो हैं वो किए जा सकते हैं यूटिलाइजिंग क्वांटम टेक्नोलॉजीज, ठीक है। अब <clears throat> अब अगर मैं बात करूं क्वांटम कंप्यूटर्स की, तो क्वांटम कंप्यूटर्स जो नॉर्मल कंप्यूटर्स होते हैं, कन्वेंशनल कंप्यूटर्स।
जो आपके कन्वेंशनल कंप्यूटर्स होते हैं, conventional computers work on bits, वो बिट्स पे काम करते हैं, यानी कि वहाँ पे जो भी काम हो रहा होगा वो या तो वन में हो रहा होगा या जीरो में हो रहा होगा। लेकिन जो आपके क्वांटम कंप्यूटर्स हैं, क्वांटम कंप्यूटर्स आपके क्यूबिट्स के अंदर काम करते हैं। क्यूबिट्स का क्या मतलब है? Many states are present at one time, ठीक है, ढेर सारी स्टेट्स जो हैं वो एक टाइम पर प्रेजेंट है। जो क्वांटम कंप्यूटर्स हैं वो एक्सट्रीमली फास्ट होते हैं, इतने फास्ट होते हैं कि गूगल ने एक क्वांटम कंप्यूटर बनाया 2019 के अंदर, उसका उसने नाम दिया Sycamore, Sycamore quantum computer. Sycamore quantum computer ने क्या किया, एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन सॉल्व करी, एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन सॉल्व करी और ये कैलकुलेशन उसने सॉल्व कर दी विद इन 200 सेकेंड्स। फिर हमने सेम कैलकुलेशन जो हमारे कन्वेंशनल सुपर कंप्यूटर्स हैं, यानी कि जो बहुत ही फास्ट कंप्यूटर हैं, सुपर कंप्यूटर से जब हमने सेम कैलकुलेशन को सॉल्व करवाया तो उस कैलकुलेशन को सॉल्व होने में दस हज़ार साल लगेंगे, दस हज़ार साल लगेंगे। क्वांटम कंप्यूटर इतना ज़्यादा फास्ट निकला। इस चीज़ को कहा जाता है क्वांटम सुप्रीमेसी। इस चीज़ को हम क्वांटम सुप्रीमेसी के नाम से जानते हैं कि जो हमारे क्वांटम कंप्यूटर्स हैं, quantum computers conventional super computer से बहुत ज़्यादा फास्ट हैं, फास्ट हैं। They can, they can do processes जो हमारे आज की डेट के जो कंप्यूटर्स हैं वो कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि क्वांटम सुप्रीमेसी क्या होती है, सुपरपोजिशन क्या होता है, एंटेंगलमेंट क्या होती है, क्यूबिट्स क्या होते हैं। देखिए एक डिस्क्लेमर छोटा सा, अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं आपको पूरा का पूरा क्वांटम कंप्यूटिंग सिखा दूंगा तो ऐसा नहीं होने वाला। अगर मैं किसी तरह आपको सारी चीज़ें सही से बता भी दूं तो भी आपको समझ में आ जाएंगी, उसकी भी गारंटी नहीं है। मैं सिर्फ वो चीज़ें बताता चल रहा हूं जहां से आपके क्वेश्चन आ सकते हैं जिन, और आप उन क्वेश्चंस को कैसे आंसर कर सकते हैं। तो सुपरपोजिशन याद रख लीजिए, एंटेंगलमेंट याद कर लीजिए, क्यूबिट्स याद कर लीजिए, ठीक है, क्यूबिट्स याद कर लीजिए, ठीक है। यहीं से अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप आंसर कर पाएंगे, ठीक है। अब जो अगली चीज़ हम देख रहे हैं, अगली चीज़ है आपकी क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन। क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है ये देखिए। देखो जब भी कोई डेटा हम भेजते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो कैसे भेजा जाता है? डेटा ए से बी की तरफ अगर भेजा जा रहा है तो हम क्या करेंगे, कोई वायर्स को यूज करेंगे या तो, ठीक है, या फिर हम कोई ना कोई रेडियो वेव या स्पेक्ट्रम को यूटिलाइज कर रहे होंगे। किसी ना किसी तरह से हम ए से बी के पास डेटा भेज रहे हैं। जब डेटा ए से बी के पास भेजा जाता है तो इस डेटा को एनक्रिप्ट कर दिया जाता है, इसको कोड कर दिया जाता है ताकि इस डेटा को रास्ते में कोई लीक ना कर पाए, ठीक है। बी जो है, बी के पास ये एनक्रिप्टेड डेटा पहुंचता है, बी के पास एनक्रिप्टेड डेटा पहुंचता है, प्लस बी को एक की दी जाती है ताकि वो इस एनक्रिप्टेड डेटा को डिक्रिप्ट कर सके, उसको सॉल्व कर सके। इसका एक एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए हमें डेटा भेजना था टाइगर।
हमें डेटा भेजना था टाइगर, लेकिन हमने क्या किया, हमने इस, हम नहीं चाहते कि कोई भी हमारे डेटा को पढ़े, तो हम टाइगर भेजना चाहते थे, हमने इसमें एनक्रिप्शन कर दी। हमने क्या किया, हमने इस आई को टी की जगह रख दिया, जी को वहीं पे रहने दिया, आर को ई की जगह रख दिया। हमने I T G R E, I T G R E जो है वो बी के पास भेजा। बी के पास कौन सा डेटा पहुंचा, बी के पास पहुंचा I T G R E. अब हम बी को क्या दे देंगे, बी को एक की दे देंगे। की के की में क्या लिखा होगा, की में लिखा होगा कि अगर बी इस डेटा को पढ़ना चाहता है, अगर बी इस डेटा को पढ़ना चाहता है तो टी को आई की जगह कर दे, ई को आर की जगह कर दे, तो ये बन जाएगा T I G E R, tiger. तो बी इस डेटा को सिर्फ तब पढ़ पाएगा जब उसके पास की होगी। तो अब हम क्या कर रहे हैं, क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हम डेटा जो कन्वेंशनल तरीके से भेजा जाता था, हम डेटा को कन्वेंशनल तरीके से ही भेजेंगे। डेटा एक जगह से दूसरी जगह कन्वेंशनल तरीके से ही जाएगा, ठीक है। लेकिन जो की है, की की डिस्ट्रीब्यूशन होगी थ्रू क्वांटम टेक्नोलॉजी, की की डिस्ट्रीब्यूशन होगी क्वांटम टेक्नोलॉजी के, के द्वारा, ठीक है। और इसी चीज को कहा जाता है quantum key distribution, quantum key distribution, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अच्छा, कुछ और चीजें भी आप याद रखेंगे, मैं आपको ये यहाँ पे लिख के दे रहा हूँ कौन कौन सी चीजें क्वांटम कंप्यूटर्स में याद रख लीजिए। आई थिंक इसका एग्जाम्पल की तो आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, एग्जाम्पल को मैं रब कर रहा हूँ। आपको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो भी आपके super computers, sorry quantum computers news में रहते हैं उनके बारे में, what are different kinds of quantum computers. तो जब क्वांटम कंप्यूटर्स की बात की जाती है तो एक नाम आईबीएम का याद रखेंगे आप, जिसका नाम है ईगल, ठीक है। ईगल का जो ये क्वांटम कंप्यूटर है ये 127 क्यूबिट्स यूटिलाइज करता है, 127 क्यूबिट्स। फिर दूसरा आता है आपका गूगल का साइकामोर। अच्छा, ये भी मैं लिख देता हूँ, ये गूगल का है साइकामोर और ईगल आपके आईबीएम का है। गूगल का साइकामोर जो है ये 2019 में ही क्वांटम सुप्रीमेसी डेमोन्स्ट्रेट कर चुका है, ठीक है। ये 53 क्यूबिट्स का है। तीसरा याद रखेंगे आप वो यूएन, ये आपके चाइना का है। ये चाइना का फर्स्ट, चाइना का क्या दुनिया का ही फर्स्ट कमर्शियल क्वांटम कंप्यूटर है। कमर्शियल मतलब जिसको आप और मेरे जैसे लोग भी जाके खरीद सकते हैं। चौथा आपको याद रखना है ऑस्प्रे, ऑस्प्रे आपके आईबीएम का है। ऑस्प्रे 433 क्यूबिट्स का क्वांटम कंप्यूटर है, ठीक है। आईबीएम जो है आज की डेट में कोशिश कर रहा है लगभग 4000 क्यूबिट्स का क्वांटम कंप्यूटर 2025 तक बना ले, ठीक है। 2025 तक वो 4000 क्यूबिट्स का बनाना चाहता है, ठीक है। एक और डेटा यहाँ पे आप याद रख सकते हैं कि अगर हम 10,000 अगर हम दस हज़ार क्यूबिट्स का क्वांटम कंप्यूटर बना लेते हैं तो दस हज़ार का, दस हज़ार क्यूबिट का क्वांटम कंप्यूटर आज की डेट में जितने भी कन्वेंशनल कंप्यूटर हैं, ये कन्वेंशनल कंप्यूटर जितनी भी एनक्रिप्शन कर सकते हैं उन सभी एनक्रिप्शन को ब्रेक कर देगा। तो चाहे आपकी जो डिजिटल ट्रांजैक्शन होती हैं सारी एनक्रिप्टेड होती हैं, अगर हमने दस हज़ार क्यूबिट का क्वांटम कंप्यूटर बना लिया तो हम किसी भी एनक्रिप्शन को ब्रेक कर सकते हैं। अभी बना नहीं है, ये माना जा रहा है कि चार हज़ार क्यूबिट्स का चार हज़ार क्यूबिट्स का क्वांटम कंप्यूटर आईबीएम 2025 तक बना लेगा, ठीक है, लेकिन अभी तक बना नहीं है। तो हमें क्या करना है, हमें अपने फ्यूचर को सिक्योर करना है, ठीक है। क्वांटम कंप्यूटर आने वाले समय में किसी भी एनक्रिप्शन को ब्रेक कर देगा। तो हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि पोस्ट क्वांटम क्रिप्टोग्राफी आज की डेट में आए। तो अगली टर्म जो हम देख रहे हैं वो है आपकी post quantum post quantum cryptography. Post quantum cryptography के अंदर क्या होगा, इसके अंदर हम ऐसी एनक्रिप्शन करना चाहते हैं जो कि रेजिलिएंट हो क्वांटम एनक्रिप्शन के भी, कि जो आने वाले समय में क्वांटम कंप्यूटिंग एनक्रिप्शन को ब्रेक कर सकती है उससे भी ये रेजिलिएंट होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है पोस्ट क्वांटम क्रिप्टोग्राफी क्या होती है। क्वांटम के आने के बाद भी हमारी एनक्रिप्शन सेव रहनी चाहिए, ठीक है। अब कुछ फैक्ट इसके अंदर जो आपको याद रखने हैं, पहला फैक्ट जो आप याद रखेंगे, first quantum key distribution in India. India के द्वारा पहली क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पे हुई थी? ये 2021 में इसरो ने डेमोन्स्ट्रेट की थी। इसरो ने डेमोन्स्ट्रेट की थी, 300 मीटर का एक कम्युनिकेशन लिंक बनाया था और वहां पे उसने की को डिस्ट्रीब्यूट किया था, ठीक है। तो ये पहली बार हुआ था। फिर उसके बाद quantum key distribution over a distance of 100 kilometre, 100 kilometre की दूरी पर हमने क्वांटम की को डिस्ट्रीब्यूट किया था। और ये किसने किया था? ये किया था आपके आईआईटी दिल्ली, आईआईटी दिल्ली और डीआरडीओ ने, ठीक है। और कहां से लेके कहां तक? ये आपके प्रयागराज से लेके विंध्याचल तक, प्रयागराज से विंध्याचल तक का जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस में हमने डिस्ट्रीब्यूशन किया था, प्रयागराज टू विंध्याचल, ठीक है, ये किया था। फिर उसके बाद इसरो ने क्या किया, इसरो ने स्पेस बेस्ड क्वांटम कम्युनिकेशन का काम करना चालू किया, लेकिन उसमें कोई डेटा याद रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन इतना याद रख सकते हैं कि सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन जो है वो भी क्यूक्यूडी के थ्रू की जा रही है, ठीक है। सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन भी की जा सकती है। इसके अंदर हम सिर्फ की को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, डेटा जैसे ट्रांसमिट हो रहा है वो वैसा ही होता रहता है। अगर चाइना की बात की जाए तो उसमें आप एक नाम याद रखेंगे, सैटेलाइट मिशियस।
मिशियस सैटेलाइट, ठीक है। 2021 के अंदर एक ground to satellite communication link establish किया था क्यू की डी को यूज करके, और जिस सैटेलाइट से हमने कम्युनिकेशन किया था, ये आपका ग्राउंड है, ग्राउंड से हम कम्युनिकेट कर रहे हैं एक सैटेलाइट के साथ, सैटेलाइट का नाम है मिशियस, और ये जो कम्युनिकेशन हो रही है ये कम्युनिकेशन हो रही है by utilising quantum key distribution, by utilising quantum key distribution, ठीक है। और लेट मी चेक अगर कोई और भी न्यूज़ इसके अंदर इंपॉर्टेंट रहेगी तो। क्वांटम टेलीपोर्टेशन का क्या मतलब होता है? क्वांटम टेलीपोर्टेशन का मतलब होता है इंस्टेंटली जो क्वांटम डेटा है वो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देना, ठीक है। तो एक और टर्म आप याद रखेंगे, क्वांटम टेलीपोर्टेशन। इसके अंदर क्या किया जाता है, जो भी आपके क्यूबिट्स हैं एंटेंगलमेंट के प्रिंसिपल को यूज करके इंस्टेंटेन, इंस्टेंटेनियसली एक जगह से दूसरी जगह डेटा को ट्रांसफर कर दिया जाता है, ठीक है। और पांचवा यहाँ पे आप नासा का लिख लीजिए। नासा ने क्या किया है, नासा डेमोन्स्ट्रेटेड क्वांटम टेलीपोर्टेशन, यहीं पे लिख लीजिए नासा डेमोन्स्ट्रेटेड दिस, ठीक है। लगभग 44 किलोमीटर की दूरी पे इन्होंने क्या किया, यहाँ पे एक फोटोन रखा और 44 किलोमीटर दूर एक फोटोन रखा। यहाँ पे उन्होंने फोटोन की जो आ, वो थी अलाइनमेंट वो चेक करी और उसी इंस्टेंट पे 44 किलोमीटर दूर इसी से एंटेंगल्ड फोटोन की अलाइनमेंट देखी, तो दोनों के बीच में हमें रिलेशन देखने को मिला। तो बेसिकली ये दोनों क्या कर रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं और वो भी इंस्टेंटेनियसली हो रहा है, बहुत ही फास्ट तरीके से हो रहा है। तो डेटा का ट्रांसमिशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट हमें देखने को मिला इसके अंदर, ठीक है। ये आई थिंक सारा का सारा आपका क्वांटम कंप्यूटर का आई थिंक फिनिश हो गया। लेट मी चेक वंस, एक बार इस मैगजीन से भी चेक कर लेते हैं, अगर कोई चीज़ रह गई होगी तो हम इसको यहीं पे कवर करते चलेंगे, ठीक है। तो देखिए, या फिर लाल से मैं ये मार्क कर दूंगा ताकि आपको ये पूरी ना पढ़नी पड़े, ठीक है। क्वांटम फिजिक्स क्या है? क्वांटम फिजिक्स वो है जो कि एटॉमिक वर्ल्ड के साथ डील करती है। एटॉमिक वर्ल्ड पे आपकी क्लासिकल फिजिक्स जो है वो फेल हो जाती है कि एटॉमिक वर्ल्ड किस तरह काम कर रहा है। क्लासिकल फिजिक्स जो है एटॉमिक लेवल पे समझाना समझा नहीं पाती है, ठीक है। और ये जो फेलियर है ये हमें डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में देखने को मिला, वो सब आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। अगली चीज़ जो आप देखेंगे जो आपको याद रखनी है वो ये, ठीक है। इसके बाद सुपरपोजिशन के प्रिंसिपल पे आ जाएंगे। सुपरपोजिशन क्या है? सुपरपोजिशन का मतलब है it is the ability of photons and other sub atomic particles to be to be in composite state. Composite state का क्या मतलब है कि many states at a single time, किसी भी एक टाइम पर वो अलग अलग स्टेट में हो सकते हैं और उसकी अलग अलग प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि वो किस स्टेट में प्रेजेंट हैं, ठीक है। सुपरपोजिशन इसको कहा जाता है, ये आपको याद रखना है, सुपरपोजिशन ये होता है। दूसरा जो आपको वर्ड याद रखना है वो है आपका एंटेंगलमेंट। एंटेंगलमेंट का क्या मतलब है? एंटेंगलमेंट का मतलब है ability of photons to be correlated to each other. हर किसी के साथ फोटॉन्स जो हैं वो कोरिलेटेड हैं और इसको कहा जाता है एंटेंगलमेंट, ठीक है। ये आपकी एंटेंगलमेंट हो जाती है, ठीक है, ये एंटेंगलमेंट है। हाइजेनबर्ग के प्रिंसिपल को आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्वांटम टेक्नोलॉजीज कौन सी हो गई? क्वांटम टेक्नोलॉजीज वो हैं जो कि इस क्वांटम थ्योरी के ऊपर बेस्ड है, which is based on the principle of superposition and entanglement, ठीक है। जो हमने क्वांटम वन यानी कि पहली बार क्वांटम टेक्नोलॉजी से जब काम करना चालू किया तो हमने नए नए प्रोडक्ट बनाए थे, सेमीकंडक्टर बनाए, ट्रांजिस्टर, लेजर, सुपर कंडक्टर्स, ये सारी चीज़ें बनाई। क्वांटम डॉट्स भी इसी के अंदर आ जाता है, ठीक है। फिर जब हम आज की डेट में हम क्वांटम 2.0 में हैं, जहां पे हम नई नई टेक्नोलॉजीज बिल्ड कर रहे हैं, ठीक है, जहां पे हम अपने फिजिकल सिस्टम को ही मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं by utilising these two these two properties, ठीक है। तो इसके अंदर हमारे क्वांटम कंप्यूटर बनेंगे, क्रिप्टोग्राफी होगी, कम्युनिकेशन नेटवर्क बनेंगे, सेंसिंग और मीट्रोलॉजी के काम किए जाएंगे। सुपरपोजिशन और क्वांटम कंप्यूटिंग मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तो इसमें ज़्यादा घबराना नहीं है। क्लासिकल वर्सेस क्वांटम कंप्यूटिंग के अंदर आप क्या देखेंगे, क्लासिकल कंप्यूटिंग के अंदर सिर्फ और सिर्फ बिट्स की बात की जाती है, ठीक है। जो हमारे कंप्यूटर हैं, आप और मैं जो यूज़ कर रहे हैं, उसमें बिट्स में काम किया जाता है। बिट्स जो है वो टू स्टेट सिस्टम है, यानी कि एक टाइम पर वो या तो वन होगा या फिर जीरो होगा, यानी कि या तो वो ऑन होगा या फिर वो ऑफ होगा, ठीक है। चाहे ट्रांजिस्टर कितने भी क्विकली वन से जीरो पे जाए, लेकिन फिर भी उनको कुछ ना कुछ टाइम लगेगा, चाहे उन्हें एक बिलियंथ ऑफ सेकेंड भी क्यों ना लगे, बिलियंथ ऑफ अ सेकेंड भी टाइम लग सकता है, ठीक है। तो कितने भी फास्ट हो जाए ट्रांजिस्टर, वन से जीरो जाने में उन्हें टाइम लगता है। लेकिन क्वांटम कंप्यूटिंग क्या कहती है कि वन और जीरो स्टेट तो है, लेकिन इसके साथ इनके बीच में भी मल्टीपल स्टेट्स हैं, ठीक है। और हम इन हर एक स्टेट के ऊपर प्रोसेसिंग और डेटा को स्टोर किया जा सकता है। तो वन से जीरो जाने में टाइम लग सकता है, लेकिन वन से यहाँ पे आने में टाइम लगेगा, ऐसे टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो जब यहाँ से यहाँ तक आने में टाइम नहीं लग रहा तो यहाँ पे ही प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी और उससे जो हमारी कंप्यूटेशनल पावर है वो कंप्यूटेशनल पावर स्ट्रांग हो जाएगी और हम क्या अचीव कर लेंगे, we will achieve quantum supremacy, जो कि आपको बताई थी क्वांटम सुप्रीमेसी क्या होती है। तो क्वांटम कंप्यूटर्स क्या है, they are they are not a two state system, ठीक है। ये फोटोन, इलेक्ट्रॉन्स वगैरह को यूज़ करते हैं और सुपरपोजिशन के प्रिंसिपल को यूज़ करते हैं, ठीक है। बाकी कुछ नहीं पढ़ना है। फिर उसके बाद अगर हम ये देखें large factor in quantum cryptography, इसमें भी आपको रीड करने की जरूरत नहीं है। इसमें बेसिकली बात ये की गई है कि पोस्ट क्वांटम पोस्ट क्वांटम हमें एक एनक्रिप्शन की ज़रूरत है कि जब क्वांटम टेक्नोलॉजी आ जाएगी उसके बाद हमारी जो एनक्रिप्शन है उस एनक्रिप्शन को कोई भी ब्रेक कर लिया करेगा। तो हमें ऐसी एनक्रिप्शन चाहिए जिससे हमारा डेटा सेफ रहे और ये जो क्वांटम कंप्यूटर्स हैं वो भी उस एनक्रिप्शन को ब्रेक ना कर पाएँ। कितने हज़ार क्यूबिट के कंप्यूटर्स एनक्रिप्शन को ब्रेक कर देंगे, दस हज़ार क्यूबिट्स के कंप्यूटर जो हैं वो बड़े आसानी से हमारी किसी भी एनक्रिप्शन को ब्रेक कर सकते हैं। बाकी ये सिर्फ एक बारी रीड करना हो कर लेना, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, वैसे रीड नहीं करोगे तो भी चल जाएगा। देखिए, हमें कोई भी चीज़ मार्केट में, कोई भी चीज़ हमें एक्चुअली में बनानी होती है जब, तो बनाने से पहले हम क्या करते हैं, सारी चीज़ों को कंप्यूटर के अंदर फीड करते हैं, कंप्यूटर के अंदर एक प्रोग्राम बनाते हैं और ये प्रोग्राम क्या करता है, इन सारे डेटा को यूज़ करके एक सिमुलेशन चला देता है, ठीक है। और ये बताता है कि जैसा आप करना चाह रहे हो, अगर आप ये सारी की सारी चीज़ें इतनी इतनी रेशियो में डालोगे तो उसके बाद जो आप करना चाह रहे हो वो हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं कुछ केमिकल्स मैं कुछ केमिकल्स और कुछ थ्रेड मिला के एक फैब्रिक बनाना चाहता हूँ, तो मैं जिस जिस कंपोजिशन में इन सारी चीज़ों को मिला रहा हूँ और जैसे मिला रहा हूँ उसको लेके मैं एक प्रोग्राम लिख दूंगा, प्रोग्राम के अंदर ये डेटा डालूंगा, इस डेटा के बेसिस पर ये जो प्रोग्राम है एक सिमुलेशन चलाएगा, कंप्यूटर सिमुलेशन, और इस सिमुलेशन से पता चल जाएगा कि क्या जो फैब्रिक मैं बनाना चाहता था वो फैब्रिक बना या नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये जो सिमुलेशन है इसमें टाइम लगता है, क्यों? क्योंकि हम कन्वेंशनल कंप्यूटर यूज कर रहे हैं। क्वांटम कंप्यूटर के अंदर सेम सिमुलेशन बहुत ही फास्ट तरीके से हो सकती है, ठीक है। तो सिमुलेशन के अंदर भी ये हमारी मदद करेगा, ट्रैफिक ऑप्टिमाइजेशन में मदद करेगा, जो नेटवर्क नेटवर्क कंजेशन होती है उस नेटवर्क को ऑप्टिमाइज करने में मदद करेगा कि ढेर सारे लोग जब इंटरनेट यूज़ करते हैं तो कई बारी हम उस इंटरनेट में लैग देखने को मिलता है, ठीक है। और फिर आती है आपकी ड्रग डिस्कवरी, नई नई ड्रग्स को डिस्कवर करने में भी मदद कर सकता है। ये सारे के सारे मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, ठीक है। ईगल याद रखना है, साइकामोर याद रखना है, वाया यू युआन याद रखना है, ठीक है, ऑस्प्रे याद रखना है। क्वांटम सुप्रीमेसी क्या है कि जो क्वांटम कंप्यूटर्स हैं वो हमारे कन्वेंशनल कंप्यूटर से ज़्यादा फास्ट है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन को ज़्यादा तेज़ी से परफॉर्म कर सकते हैं वो लोग, ठीक है। जैसे कि साइकामोर 2019 में ही डेमोन्स्ट्रेट कर चुका है, एक 53 क्यू, ये 53 बिट नहीं क्यूबिट है ये, ठीक है, 53 क्यूबिट का क्वांटम कंप्यूटर जो कि 200 सेकंड में एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर लेता है, सेम कैलकुलेशन हमारा सुपर कंप्यूटर 10,000 सालों में करेगा, ठीक है। एंटेंगलमेंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, इसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ट्रांसमिशन ये भी आपको रीड करने की जरूरत नहीं है unless until you have a lot of time. Quantum key distribution already बता दिया मैंने। क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, कोई भी डेटा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो रहा है तो जहां पे भी ये डेटा ट्रांसमिट होता है सबको की दी जाती है, सबको की दी जाती है ताकि ये जो लोग हैं ये उस डेटा को पढ़ सकें। तो इसी को अगर हम ये जो की डिस्ट्रीब्यूशन है ये हम क्वांटम टेक्नोलॉजी को यूज़ करके करें तो इसको क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन कह देते हैं, ठीक है। इंडिया ने जो जो काम किए वो सारे के सारे यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो आप वो देख सकते हैं।
ठीक है, नासा ने क्वांटम टेलीपोर्टेशन डेमोन्स्ट्रेशन किया था जिसके अंदर 44 किलोमीटर दूर उसने क्यूबिट्स को ट्रांसपोर्ट किया इंस्टेंटेनियसली, इंस्टेंटेनियसली। अब ये कुछ टर्म्स हैं जिस टर्म्स के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। क्वांटम इंटरनेट क्या है? Internet which is based on quantum technology, वो क्वांटम इंटरनेट हो गया। खुद बता दीजिए क्वांटम इंटरनेट फास्ट होगा या कन्वेंशनल इंटरनेट फास्ट होगा, ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। स्क्वीज स्टेट रीड करना हो तो कर लेना, otherwise leave it. Medical imaging और डायग्नोस्टिक के अंदर आपके क्वांटम टेक्नोलॉजी का यूज है, ग्रेविटी सेंसर में है, नेविगेशन के अंदर है, ग्रेविटेशनल वेव जो आपके लीगो और वर्गो ऑब्जर्वेटरीज हैं, ये लीगो और वर्गो ऑब्जर्वेटरी जो कि ग्रेविटेशनल वेव्स को ऑब्जर्व करती हैं, उनको भी अब क्वांटम सेंसर्स वहां पे भी अब लगाए जाएंगे ताकि जो डेटा ट्रांसमिशन है वो फास्ट होता जाए। नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ वही मोर देन इनफ है। इसके अंदर सिर्फ मेरे को एक चीज़ बतानी थी जिसके लिए मैं आपको ये पूरी पीडीएफ दिखा रहा हूँ, और वो है आपका ग्राफेन। देखिए एक क्वेश्चन आ सकता है कि क्या कार्बन नैनो ट्यूब्स प्लांट से भी बन सकते हैं, तो बिल्कुल plant based carbon nano tubes भी बनाए जा सकते हैं। हाँ, ग्राफीन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका था, एक है ग्राफीन। अगर इसी ग्राफीन के अंदर मैं हाइड्रोजन इंजेक्ट कर दूं, इसी ग्राफीन के अंदर अगर मैं हाइड्रोजन इंजेक्ट कर दूं तो मुझे क्या मिलता है, मुझे ग्राफेन मिलता है। बस एक ई और एन का अंतर है, ये ग्राफीन है, ग्राफीन में हाइड्रोजन डाल दी तो ग्राफेन मिल जाता है हमें, ठीक है। ग्राफेन क्या हो गया, if we inject hydrogen into graphene it becomes insulator called graphene. और इस इंसुलेटर की कई सारी प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, ठीक है। तो इन प्रॉपर्टीज को आप एक बारी रीड करेंगे। क्वांटम डॉट्स मैं आपको बता चुका हूं। अगली जो चीज आप याद रखनी है वो है क्वांटम डॉट्स कहां कहां इस्तेमाल हो सकता है। रटना नहीं है बैठ के, सिर्फ देख लो कहां कहां इस्तेमाल होगा। देखिए क्वांटम डॉट क्या है, क्वांटम डॉट के अंदर इलेक्ट्रॉन्स को ट्रैप कर लिया जाता है। इलेक्ट्रॉन्स में क्या है, इलेक्ट्रॉन्स एक ऐसी चीज है जो कि ढेर सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। इस इलेक्ट्रॉन को आप ढेर सारी एनर्जी दे सकते हो, ये उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करता रहेगा और फिर उसके बाद लाइट एमिट करेगा। अब इलेक्ट्रॉन लाइट एमिट कर सकता है। अगर इलेक्ट्रॉन लाइट एमिट कर रहा है, हमने इलेक्ट्रॉन को ऐसे ट्रैप कर रखा है कि वो लाइट एमिट कर रहा है, तो क्या हम इससे अपने स्क्रीन्स नहीं बना सकते? क्या हम इससे अपनी स्क्रीन्स नहीं बना सकते? इससे अपनी स्क्रीन्स भी बनाई जा सकती हैं। तो इसीलिए क्वांटम डॉट्स की एप्लीकेशन कहाँ जाएगी? एक तो मैंने आपको बता दिया था कैंसर की ट्रीटमेंट में, ठीक है। दूसरा क्या याद रखेंगे, इससे हम क्यू एल ई डी टीवी बना सकते हैं। जो Q L E D TV है ये हर एक कलर को एमिट कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा ब्राइट होते हैं, हाई डेफिनेशन के होते हैं और बहुत ज़्यादा कलर को डिस्प्ले करते हैं। ये भी आपके क्वांटम डॉट्स का इस्तेमाल करते हैं। क्वांटम डॉट्स क्या है? ये इस तरह की डॉट्स बनी हुई हैं, इनके अंदर इलेक्ट्रॉन को कैद कर रखा है, इलेक्ट्रॉन को जेल में डाल रखा है और ये इलेक्ट्रॉन एनर्जी स्टोर करके लाइट एमिट करते हैं, एनर्जी स्टोर करके लाइट एमिट करते हैं, ठीक है। तो लाइट एमिट कर रहे हैं तो इससे हम कंप्यूटर की टीवी की स्क्रीन भी बना सकते हैं। फिर सोलर सेल्स के अंदर आपके क्यू डॉट्स का इस्तेमाल होता है, बायो सेंसर्स में होगा, बायोमेडिकल इमेजिंग में होगा, फोटोनिक्स के अंदर भी होगा, ठीक है, सब जगह पे आपका क्यू डॉट इस्तेमाल हो सकता है इन सभी जगहों पे, ठीक है। अगला है नैनो टेक्नोलॉजी की क्या क्या एप्लीकेशंस हैं, ज़्यादातर मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, जिसमें हमने लिक्विड यूरिया को भी कवर किया था। उसके अलावा आपके बायोमेडिकल सेंसर्स, अच्छा ये देख लो, यहाँ पे आपको ये रीड नहीं करना है, सिर्फ ये ये रीड कर लो। ऑप्टिकल ट्वीजर्स के अंदर इस्तेमाल होगा, ठीक है, नैनो कॉस्मेटिक बनाने में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है, टेक्सटाइल बनाने में इस्तेमाल होगा। सिल्वर नैनो पार्टिकल, सिल्वर क्यों? क्योंकि जो सिल्वर होता है, सिल्वर की एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं, तो अपनी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज की वजह से ये बीमारियों से फाइट कर सकता है, ठीक है। बायोसेंसर्स बनेंगे, ड्रग डिलीवरी, केमिकल सेंसर्स, इन सब के अंदर इसका इस्तेमाल हो सकता है। कैंसर थेरेपी के अंदर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। ये टिश्यू इंजीनियरिंग, टाइम मिल जाए तो रीड कर लेना, otherwise it is not important, ठीक है। एक ये आप याद रख सकते हैं, वाटर प्योरिफिकेशन के अंदर भी नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है। क्यों? छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं और उससे हम वाटर टेक्नोलॉजी का, वाटर को प्योरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। नैनो कोटेड एलईडी, ओएलईडी, जो आपके एलईडी स्क्रीन्स होती हैं, ओएलईडी स्क्रीन्स होती हैं, उनके ऊपर हम नैनो टेक्नोलॉजी को कोट कर सकते हैं, नैनो मटेरियल को कोट कर सकते हैं। जैसे कि हम क्या करते हैं, सी डी एस ई और जिंक सल्फाइड, जिंक सल्फाइड, इन दोनों के नैनो पार्टिकल्स बना लेते हैं और ये जो नैनो पार्टिकल्स है इनको एलईडी के ऊपर या फिर ओएलईडी के ऊपर चिपका दिया जाता है। तो उससे क्या होता है, उससे ये जो आपके सी डी एस ई है, C D S E green light, green light और रेड लाइट को एमिट करने लग जाता है, और ये जो आपका जेड एन एस ई है ये ब्राइट ब्राइट वाइट लाइट देता है, ठीक है। तो उससे हमारे जो कलर हैं वो और भी ज़्यादा सुंदर होने लग जाते हैं। तो एलईडी ओएलईडी के ऊपर ये इस्तेमाल किया जा रहा है। सिंगल वॉल्ड और मल्टी वॉल्ड मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये सब आपको ज़्यादा रीड करने की ज़रूरत फिर नहीं है, ठीक है। तो हमारे क्वांटम और नैनो टेक्नोलॉजी, इसके ऊपर ढेर सारी चीज़ें हैं, ढेर सारे काम हो रहे हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें देखी हमने, और सुपर कंप्यूटर का हमने थोड़ा सा बेसिक देखा है। जितना बताया उतना ही रीड करके आप जाएंगे, ठीक है, उससे ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। अगला टॉपिक हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का करने वाले हैं। देखिए, जब हम नॉर्मल कंप्यूटर की बात करते हैं, आज की डेट में जो भी कंप्यूटर होते हैं, ये सारे के सारे कंप्यूटर काम करते हैं सिर्फ उन कोड्स के ऊपर जो कोड्स ऑलरेडी इनकी मेमोरी के अंदर हम स्टोर कर चुके हैं। यानी कि कंप्यूटर जो भी काम कर रहा है उस काम को करने के पीछे कुछ ना कुछ कोडिंग कर रखी है, कुछ ना कुछ प्रोग्रामिंग कर रखी है। और ये जो प्रोग्रामिंग है, जिसको मैं सिंप्लीफाई करके प्रोग्राम कह देता हूँ, देखो हमें कंप्यूटर से जो भी काम कराने हैं उन कामों के हमने पहले से ही प्रोग्राम बना रखे हैं। इन प्रोग्राम को हम मेमोरी के अंदर स्टोर करके रखते हैं। अब हम कंप्यूटर को जब भी कोई इंस्ट्रक्शन देते हैं, कोई काम करने के लिए उसको बोलते हैं, तो कंप्यूटर क्या करता है, कंप्यूटर पहले अपनी मेमोरी में से रेलेवेंट प्रोग्राम को फेच करता है कि ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जिससे हम इस इंस्ट्रक्शन को फुलफिल कर सकते हैं। उस मेमोरी से इसको फेच करेगा, फेच करने के बाद जो भी प्रोग्राम है उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर देगा, उसको रन कर देगा, ठीक है। और पहले इंस्ट्रक्शन आएगी, इंस्ट्रक्शन के बाद वो फेच करेगा, फिर उसको वो रन कर देगा और हमें जो भी आउटपुट चाहिए होता है वो आउटपुट हमें मिल जाता है। तो जो हमारे कन्वेंशनल कंप्यूटर्स हैं वो कंप्यूटर कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकते जिसका पहले से प्रोग्राम उनकी मेमोरी में ना हो। तो कंप्यूटर की साइकिल क्या होती है, इंस्ट्रक्शन फैच एग्जीक्यूट साइकिल इसको कहा जाता है। बिना किसी पहले से लोडेड प्रोग्राम के जो हमारे कंप्यूटर्स हैं वो कोई भी काम नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपने अपने कंप्यूटर के अंदर या जो भी लैपटॉप वगैरह आप यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर आपने कोई भी वीडियो प्लेयर नहीं डाला। अगर आपने कोई भी वीडियो प्लेयर नहीं डाला तो जब आप किसी मूवी को रन करना चाहेंगे वो मूवी रन ही नहीं होगी। क्यों नहीं रन होगी? क्योंकि हमने इंस्ट्रक्शन तो क्या दे रहे हैं हम उसको, हम जब भी इस मूवी के आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं हम कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं that we want to play this movie. Computer क्या करेगा, कंप्यूटर अपनी मेमोरी में ढूंढेगा कि मूवी प्ले करने का कौन सा प्रोग्राम है, मूवी प्ले करने का कौन सा प्रोग्राम है। उसको कंप्यूटर के अंदर कोई भी ऐसा प्रोग्राम दिख नहीं रहा तो क्या वो उसको रन कर पाएगा? वो उसको रन नहीं कर पाएगा। कंप्यूटर जो है वो बिना प्रोग्रामिंग के कोई भी काम नहीं कर सकता और सारी की सारी प्रोग्रामिंग हम कंप्यूटर की मेमोरी में स्टोर रखते हैं। तो इससे अगर मैं छोटा छोटा बताऊं तो conventional computers are not intelligent, they can not think for themselves. Conventional computers intelligent नहीं होते, वो सिर्फ वही काम कर सकते हैं जिनका प्रोग्राम उनकी मेमोरी के अंदर ऑलरेडी स्टोर्ड है, जिनका प्रोग्राम उनकी मेमोरी के अंदर ऑलरेडी स्टोर्ड है। अब हम आ जाते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर हम इस तरह के कंप्यूटर्स बनाना चाहते हैं जो कि जो कि ह्यूमन लाइक इंटेलिजेंस रखते हों, ठीक है, जो इंसानों की तरह सोच सकते हो। इंसानों की तरह सोचने का क्या मतलब है, इंसानों की तरह सोचने का मतलब क्या है, मैं आपको एक इंसानों का ही एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए एक इंसान दौड़ दौड़ के रोड क्रॉस कर रहा था। जब वो दौड़ते दौड़ते रोड क्रॉस कर रहा था वो रोड पे ही गिर गया और यहाँ से गाड़ी आ रही थी और बहुत ही माइन्यूट डिस्टेंस से उसका एक्सीडेंट होते होते बचा, ठीक है। तो ये जो इंसान है उसका अभी तो एक्सीडेंट बच गया, वो रोड भी क्रॉस कर गया, लेकिन अब इस इंसान ने क्या कर लिया, इसने ये देख लिया कि मैंने पहले कुछ एरर किया था। एरर क्या था कि मैं रोड क्रॉस कर रहा था भागते भागते, और जब मैं भागते भागते रोड क्रॉस करता हूँ मैं गिर सकता हूँ, मेरे एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो मेरे को अच्छे से दोनों तरफ देख के पैदल चल के रोड को क्रॉस करना है, भागना नहीं है। तो यहाँ पे उसको एक एरर आया था, उस एरर की वजह से इंसान ने क्या कर लिया, उसने अपने एक्सपीरियंस से नई चीज़ को याद कर लिया। अब वो कभी भी रोड पे भाग के रोड क्रॉस नहीं करेगा क्योंकि उसको पता चल गया कि भाग के रोड क्रॉस करता हूं तो मैं गिर जाऊंगा। अब सिमिलरली जो कंप्यूटर्स होते हैं, अगर कंप्यूटर भी इंसानों की तरह सोचने लग गए, कंप्यूटर इंसानों की तरह सोचने लगे तो वो क्या देखेंगे, वो नई नई चीज़ों को खुद लर्न करेंगे। ये जो लर्निंग है, देखो जो कन्वेंशनल कंप्यूटर है वो कोई भी काम तब तक नहीं कर सकता जब तक कि उसका प्रोग्राम उसकी मेमोरी में हमने बना के स्टोर ना कर दिया हो। लेकिन जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले कंप्यूटर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो खुद अपने एक्सपीरियंस से चीज़ों को याद करते हैं।
ठीक है, वो खुद अपने आप को सेल्फ करेक्ट करते हैं। जहाँ पे भी उन्हें लगता है कि कुछ गलती हो रही है, कुछ एरर हो रहा है, वो अपने आप को सेल्फ करेक्ट करते रहते हैं, ठीक है। तो वो नए इनपुट्स आएंगे, नए इनपुट्स के हिसाब से वो अपने आप को अडेप्ट करते जाते हैं। तो इसको कहा जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब इसका सबसे बड़ा खतरा क्या लगता है? सबसे बड़ा खतरा ये लगता है कि कहीं आने वाले समय में ऐसा ना हो जाए कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमंस को डोमिनेट करने लगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतनी सुपीरियर हो जाए कि ह्यूमंस को डोमिनेट करने लगे। और इस मतलब ये एक हाइपोथेटिकल डर है कि फ्यूचर में ऐसा हो सकता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमंस को डोमिनेट करेगी, और इस डर को सिंगुलैरिटी कहते हैं। एक और जगह पे हमने सिंगुलैरिटी पढ़ा था, याद है, इवेंट होराइजन के बारे में जब हम पढ़ रहे थे, वो सिंगुलैरिटी अलग है और ये आपके एआई के टर्म्स में सिंगुलैरिटी है। This is the hypo hypothetical point in time when AI would begin to dominate humans. AI जो है वो इतनी इंटेलिजेंट हो जाएगी कि ह्यूमंस को भी डोमिनेट करने लग जाएगी, ठीक है। तो एआई के बारे में आई होप आप समझ गए होंगे। इंसानों की तरह ह्यूमन लाइक टास्क परफॉर्म कर सके, अपने आप को सेल्फ करेक्ट कर सके, इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है, ठीक है। कन्वेंशनल कंप्यूटर आपके इंस्ट्रक्ट, फैच और एग्जीक्यूट साइकिल पे काम करता है, वो भी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। अब जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड है बहुत सारी दूसरी टेक्नोलॉजीज के ऊपर, जैसे कि ये आपके बिग डेटा टेक्नोलॉजी के ऊपर। जितना ज़्यादा डेटा आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली टेक्नोलॉजी को दोगे, उतना ज़्यादा वो अपने आप को सीख पाएगा, अपने आप को और ज़्यादा इंप्रूव कर पाएगा, ठीक है। तो बिग डेटा हो गया, बिग डेटा के साथ साथ आपके और न्यूरल नेटवर्क्स हो गए। न्यूरल नेटवर्क्स क्या होते हैं? न्यूरो न्यूरल का मतलब क्या होता है? आपके ब्रेन के अंदर न्यूरॉन्स हैं, तो ब्रेन से जुड़ी हुई चीज़ों को न्यूरल कह देते हैं। तो आपके ब्रेन की तरह एक्ट करने वाले जो नेटवर्क्स होते हैं उनको न्यूरल नेटवर्क कहते हैं, ठीक है। और pattern recognition, pattern recognition, pattern recognition जो है वो ह्यूमंस और कंप्यूटर्स बहुत करते हैं। आपको पैटर्न पता चल गया कि आप शेर के पास जाओगे, शेर आपको खा जाएगा, ये पैटर्न है। जितनी बार आप शेर के पास गए हो, शेर ने आपको खा लिया, अगली बार से आप शेर के पास जाओगे, नहीं जाओगे, आपने उस पैटर्न को रिकॉग्नाइज कर लिया, ठीक है। बच्चा जब भी रोता है, आपको पता है कि उसको भूख लग रही होगी, आप उसको खाना दे देते हो, पैटर्न रिकॉग्नाइज कर लिया है, ठीक है। तो पैटर्न रिकॉग्निशन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है अपने नई नई चीज़ों को याद करने की, उसको समझने की, ठीक है, पैटर्न रिकॉग्निशन। एंड uh, फिर आता है इसके अंदर मशीन लर्निंग। मशीन लर्निंग को भी इस्तेमाल किया जाता है एआई के अंदर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर। अब ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये दो तरह की हो सकती है। एक होती है आपकी जनरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जब हम जनरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो इसका मतलब है ऐसे कंप्यूटर्स बनाना जो कि पूरी तरह से ह्यूमन लाइक है, जो कि पूरी तरह से ह्यूमन लाइक है, पूरी तरह से इंसानों की तरह सोच सकते हैं और आगे काम कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा होता है आपका narrow artificial intelligence. Narrow artificial intelligence का मतलब है कि ये जो भी मशीन है जो नैरो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज कर रही होगी, ये किसी एक टास्क को कर रही होगी और इस एक टास्क को करने के लिए भी इसके सामने हमने ढेर सारे कंस्ट्रेंट और ढेर सारी रिस्ट्रिक्शन रखी होगी।
ठीक है, कंस्ट्रेंट और ढेर सारी रिस्ट्रिक्शंस रखी होंगी, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैंने कोई एआई बनाया जो कि फेशियल रिकॉग्निशन करता है, तो ये जो एआई है, ये जो मशीन है, ये सिर्फ फेशियल रिकॉग्निशन करती रहेगी और इसके ऊपर भी मैं रिस्ट्रिक्शन डाल दूंगा कि फेशियल रिकॉग्निशन करते टाइम तो किसी की प्राइवेसी को हार्म नहीं कर सकती, ठीक है, प्राइवेसी हार्म नहीं होनी चाहिए किसी की। तो यहाँ पे मैंने एक कंस्ट्रेंट भी डाल दिया, तो इसको कहा जाता है नैरो एआई। जनरल एआई तो आपका जैसे जनरल होता है वैसे ही चलता है। तो आर्टिफिशियल नैरो एआई क्या हो जाएगा, इसको आप वीक एआई भी कहते हैं, ठीक है। ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये इंसानों को आउट परफॉर्म कर सकती है, ठीक है। फेशियल रिकॉग्निशन में हो सकता है ये जो एआई है ये इंसानों से भी ज़्यादा सुपीरियर हो जाए, लेकिन लेकिन इसके जो टास्क होते हैं, इसके टास्क को हम बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर कर देते हैं और बहुत ज़्यादा नैरो कर देते हैं कि तू सिर्फ और सिर्फ फेस ही रिकॉग्नाइज कर सकता है और कोई काम नहीं करेगा। हम इसके ऊपर ढेर सारे कंस्ट्रेंट और रिस्ट्रिक्शन भी डाल देते हैं, ठीक है। These narrow AI technology is design to perform only a single function, single function करेगा, या तो सिर्फ और सिर्फ इंटरनेट सर्च कर रहा है, या सिर्फ और सिर्फ फेस रिकॉग्निशन कर रहा है, या स्पीच डिटेक्शन कर रहा है, सिर्फ एक ही काम करता रहेगा, ठीक है। अच्छा, अब इसके अंदर क्या होता है, जो नैरो एआई है, नैरो एआई के अंदर एक बात याद रखेंगे, नैरो एआई के अंदर जो भी मशीन है ये मशीन खुद से सोचती नहीं है, ये मशीन खुद से सोचती नहीं है, ये सिर्फ इंसानों के बिहेवियर को, इंसानों के बिहेवियर को सिमुलेट करने लग जाती है, मिमिक करने लग जाती है। यानी कि इसके सामने जब कोई सिचुएशन आती है तो ये मशीन सोचती है कि इंसान इस टाइम पर कैसे बिहेव करता, और जैसे इंसान बिहेव करता वैसे ही ये काम करने लग जाती है। लेकिन जो आपकी जनरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती है उसकी अपनी खुद का दिमाग है, वो खुद से सोचता है, वो ये नहीं देखता कि इंसान कैसे बिहेव करेगा इस टाइम पे, वो खुद से देखता है कि क्या ऑप्टिमम सॉल्यूशन होना चाहिए था इस प्रॉब्लम का, ठीक है। तो उसको जनरल एआई कहा जाता है, जिसको स्ट्रॉन्ग एआई कहा जाता है। ये जो एआई है इसकी अपनी थिंकिंग कैपेबिलिटी है और ये इंसानों की तरह एक्ट करता है, ठीक है, उसी की तरह इंसानों की तरह सोचेगा, रीजन करेगा, इंसानों की तरह ये प्लान भी कर सकता है, ठीक है। ट्यूरिंग टेस्ट आप याद रखेंगे, ट्यूरिंग टेस्ट क्या होता है, ये एक टेस्ट डेवलप किया था ये देखने के लिए कि, कि जो भी मशीन है उस मशीन ने कितनी ज़्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अटेन कर ली है, क्या वो इंसानों के लेवल पे पहुंचा या नहीं पहुंचा। ट्यूरिंग टेस्ट को पहले इमिटेशन गेम के नाम से भी जाना जाता था। सिर्फ नाम याद रखना है, बहुत कुछ इसके अंदर नहीं देखना। तो अभी तक हमने क्या देखा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समझा है हमने, फिर हमने नैरो एआई और जनरल एआई के बारे में देखा, ट्यूरिंग टेस्ट के बारे में देखा। सिंगुलैरिटी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। सिंगुलैरिटी का क्या मतलब है कि एक ऐसा हाइपोथेटिकल फ्यूचर पॉइंट जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाएगी, more intelligent than humans, and it will begin to dominate humans, humans को डोमिनेट करने लगेगी।
एक्सप्लेनेबल एआई। एक्सप्लेनेबल एआई समझने के लिए आप देखिए black black box problem. Black box problem का क्या मतलब होता है? ब्लैक बॉक्स प्रॉब्लम का मतलब होता है कि कोई एक काला डब्बा है, इस काले डब्बे के अंदर क्या हो रहा है हमें कुछ नहीं पता। इस काले डब्बे ने कहीं से, मतलब मान लीजिए ये जो ब्लैक बॉक्स है, कोई ऐसा हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्रिएट कर दिया जो कहीं से भी इनपुट ले लेता है, कहाँ से इनपुट ले रहा है हमें नहीं पता। फिर इस इनपुट के ऊपर वो कोई भी प्रोसेसिंग कर देता है, क्या प्रोसेसिंग कर रहा है हमें नहीं पता, और फिर उसके बाद ये कोई आउटपुट दे देता है। तो मान लीजिए हमने कोई ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मशीन बना भी ली, कोई टेक्नोलॉजी डेवलप कर भी ली जिस, और ये हमें आउटपुट भी दे रहा है, क्या आप इस आउटपुट पे भरोसा कर पाओगे? आप इस आउटपुट पे भरोसा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपको लगेगा कि मुझे नहीं पता कि इसने क्या-क्या इनपुट्स यूज़ किया इस आउटपुट को निकालने के लिए, इसने किस तरह की प्रोसेसिंग की है इसके ऊपर मुझे तो नहीं पता। तो ये जो ब्लैक बॉक्स बना हुआ है, इस ब्लैक बॉक्स की वजह से जो, जो भी है एआई टेक्नोलॉजी होगी, इस ब्लैक बॉक्स की वजह से हमें उस पर भरोसा नहीं होगा। तो इसीलिए हम जाते हैं एक्सप्लेनेबल एआई के पास। एक्सप्लेनेबल एआई के अंदर क्या किया जाता है, इसके अंदर हमें पता होता है कि इनपुट कहाँ से ले रहा है, जो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी है वो कहाँ से इनपुट ले रही है, उसके ऊपर क्या-क्या प्रोसेसिंग कर रही है, क्या-क्या रीजनिंग लगा रही है, और फिर हमें आउटपुट मिलता है। तो हमें पता है कि क्या इनपुट लिया, क्या प्रोसेस किया, और उसके बाद हमें इस आउटपुट के ऊपर ज़्यादा भरोसा हो जाता है। ठीक है, तो इसको कहा जाता है एक्सप्लेनेबल एआई। इसको हम एक्सप्लेनेबल एआई के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो एक्सप्लेनेबल एआई को हम एक्स एआई भी लिखा होता है, तो अगर कहीं पे लिखा जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, तो ब्लैक बॉक्स प्रॉब्लम क्या हो गई? ब्लैक बॉक्स एआई का मतलब है ऐसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम, ऐसा एआई सिस्टम जिसका इनपुट और ऑपरेशन विजिबल नहीं होता। ठीक है, इनपुट और ऑपरेशन विजिबल नहीं होता, तो जब वो विजिबल नहीं है तो इसके ऊपर हमें ज़्यादा भरोसा नहीं हो पाता। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, हम एक्सप्लेनेबल एआई की तरफ जाते हैं। एक्सप्लेनेबल एआई क्या है? ये अलाउ करता है ह्यूमन यूजर्स को to comprehend and trust the result. ठीक है, जब हमें पता होगा इनपुट क्या यूज हो रहा है, प्रोसेसिंग क्या हो रही है, तो इंसान खुद समझ सकता है कि किस प्रोसेस से एआई ने आउटपुट निकाला है और हमें उसके ऊपर ज़्यादा भरोसा रहेगा। ठीक है, ऐसा माना जाता है। ठीक है, तो ये आपका एक्सप्लेनेबल एआई होता है। फिर उसके बाद एप्लीकेशन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। सिंपल भाषा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हर जगह काम करता है, चाहे आपकी एजुकेशन हो, स्मार्ट सिटी हो, चाहे आपके बेसिक साइंस या फिर स्पेस रिसर्च हो, चाहे आपका हेल्थ केयर हो। ठीक है, हर एक जगह पे हेल्थ केयर हो, एग्रीकल्चर हो, पेशेंट की मॉनिटरिंग करनी हो, रोबोट्स बनाने हो, ठीक है, और नेशनल सिक्योरिटी में भी हमारी मदद करेगा। एग्रीकल्चर के अंदर कहाँ कहाँ मदद करता है, क्रॉप की यील्ड को प्रेडिक्ट करने में, कितना इंसेक्टिसाइड या हर्बिसाइड या फिर फर्टिलाइजर स्प्रे करना चाहिए। ठीक है, प्रिडिक्टिव इंसाइट देता है कि किस टाइम पर सो करना चाहिए कि सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एग्रीकल्चर रोबोट्स बनाने में, सॉइल की मॉनिटरिंग, क्रॉप की मॉनिटरिंग, डिजीज डायग्नोसिस, हर एक चीज़ के अंदर एआई की आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। ये जो पेज है इसको सिर्फ बहुत ही कैजुअली रीड करना है, बहुत ही कैजुअली रीड, ठीक है, रटने की कोशिश मत करना, क्योंकि एआई हर एक जगह जो आप सोच सकते हो वहां पे काम करेगी। ठीक है, आने वाले समय में।
फिर इसके बाद ये वाला जो डायग्राम है, इस डायग्राम को इग्नोर कर दीजिए आप, ठीक है। फिर उसके बाद इवोल्यूशन ऑफ एआई दे रखा है, इसके ऊपर भी हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ आप इतना दो तीन नाम याद रख सकते हैं। कौन कौन से नाम आप याद रखेंगे, देखिए आईबीएम का डीप ब्लू, ये नाम याद रखना है। आईबीएम का डीप ब्लू क्या है? डीप ब्लू एक ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कंप्यूटर था जिसने पहली बार इंसानों को चेस में हराया था। आज की डेट में आ, मतलब एक ज़माना था आ, जब ज़माना था कैस्पेरोव का। कैस्पेरोव कौन है? कैस्पेरोव वर्ल्ड चेस चैंपियन थे, और कैस्पेरोव को किसने हराया था? कैस्पेरोव को मैग्नस कार्लसन ने हराया था, मैग्नस कार्लसन, ठीक है। और कैस्पेरोव किसको हरा के वर्ल्ड चेस चैंपियन बने थे? विश्वनाथन आनंद, ठीक है, जो इंडिया के थे। तो आनंद जी को हरा के कैस्परोव जो है वो वर्ल्ड चैंपियन बने थे। कैस्परोव के टाइम पर क्या हुआ था? कैस्परोव के टाइम पर नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर कंप्यूटर के अंदर इतनी डेवलपमेंट होने लगी थी कि पहली बार डीप ब्लू ने कैस्परोव को चेस में हरा दिया था, ठीक है। वरना कैस्परोव जो है वो कंप्यूटर की बिल्कुल धज्जियां उड़ा देते थे, कंप्यूटर जो है वो इंसान से जीत ही नहीं पाते थे। और आज की डेट में बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग कंप्यूटर्स बन चुके हैं। किस्मेट नाम याद रखना है इसके अंदर, ठीक है। फिर इसके बाद गूगल का जो सीरी है ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड है, ठीक है। डीप लर्निंग और न्यूरल नेटवर्क, डीप लर्निंग और न्यूरल नेटवर्क को यूज करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अपने आप को खुद से ट्रेन करती रहती है। अल्फागो, ये नाम आपको याद रखना है, डीप ब्लू, सीरी और अल्फागो। अल्फागो क्या है? अल्फागो एक ऐसा एआई बेस्ड सिस्टम है जिसने पहले इंसानों के साथ एक गेम खेली जिसका नाम है गो। गो नाम की गेम खेली। गो नाम की गेम खेल के इंसानों से उसने सारे के सारे रूल्स सीख लिए। फिर उसके बाद उसने उसने खुद के साथ खुद के साथ उसने मिलियन टाइम्स गेम खेली, मिलियन टाइम्स, दस लाख से ज़्यादा बार वो उसने गेम खेली और खुद के साथ गेम खेल खेल के वो गो के अंदर एक्सपर्ट बन गया। और गो जो है वो आज की डेट में बहुत ही क्रिएटिव और इनोवेटिव गेम बन पाई है बिकॉज ऑफ दिस. हम अल्जाइमर को प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं बिकॉज ऑफ एआई, तो डिजीज़ की प्रिडिक्शन भी हो रही है, ये याद रख सकते हैं आप, ठीक है। लामड़ा क्या है? लामड़ा है आपका language model for dialogue application, ठीक है, language model for dialogue application. ये जो है ये गूगल की मशीन लैंग्वेज है, मशीन लर्निंग है, ठीक है। गूगल की मशीन लर्निंग जो है वो आपके लामडा के नाम से जानी जाती है। इसको यूटिलाइज करके एआई जो है वो अपने आप को ट्रेन करता है, ठीक है। गूगल एमएल, ये कहा जाता है कि लामडा अपने आप में एक सेंशिएंट बीइंग है, ठीक है। लामडा खुद ही अपने आप में एक सेंशिएंट बीइंग बन चुका है, इतना ज्यादा एडवांस्ड है। अगला नाम याद रखेंगे आप, अल्फा फोल्ड। अल्फा फोल्ड क्या है? जो प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स के स्ट्रक्चर को अल्फा फोल्ड ने पूरी तरह से डिसाइफर किया और उसका एक थ्री डी मॉडल हमारे सामने पेश किया। अल्फा फोल्ड डीप माइंड का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। गूगल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कौन सा है, जल्दी से रिकॉल कर लीजिए। गूगल का है आपका एक तो सीरी आपको देखने को मिलता है गूगल का, दूसरा गूगल का आपको लैम्डा मशीन लर्निंग देखने को मिलती है, अल्फा फोल्ड आपके डीप माइंड है, ठीक है। आईबीएम की कौन सी, आईबीएम की आपकी डीप ब्लू है। डीप माइंड का एआई अल्फा फोल्ड, आईबीएम का AI deep blue. Chat GPT ये आपके ओपन एआई का, ओपन एआई का एक जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल है। चैट जीपीटी क्या करता है? चैट जीपीटी इंसानों की तरह ह्यूमन लाइक प्रॉब्लम सॉल्विंग करता है और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन टेक्स्ट की फॉर्म में हमें दे देता है। For example, you want to write an essay, you want to write an essay on anything, world war one, ठीक है, आपको वर्ल्ड वॉर वन पे एसे लिखना है, आप चैट जीपीटी के सामने लिख दो write an essay for me on world war one, वो आपके लिए पूरा का पूरा एसे लिख देगा और ऐसा एसे लिखेगा जैसा एक इंसान लिखता है, कंप्यूटर की तरह, ऐसा नहीं कि सिर्फ फैक्ट फैक्ट उसने दे दिए, ठीक है। तो चैट जीपीटी जो है ये ओपन एआई का, ओपन एआई कंपनी का एआई मॉडल है, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? फुल फॉर्म वैसे पूछेंगे नहीं, फिर भी जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर, ठीक है। ये कन्वर्सेशनल एआई सिस्टम है। अच्छा, जब आप चैट जीपीटी खोलते हैं तो चैट जीपीटी में मान लीजिए आपने उससे एक क्वेश्चन पूछा, आपने उससे क्वेश्चन पूछा let's say what do you know about exam quest, तो वो examquest के बारे में उसको जो भी पता होगा उसको टेक्स्ट की फॉर्म में बता देगा। फिर उसके बाद आपने पूछा, आप उससे पूछते हैं let's say how should a YouTube channel become successful, ठीक है। तो अब जो चैट जीपीटी आंसर देगा वो क्या देगा, वो कहेगा कि ये examquest यूट्यूब चैनल की बात कर रहा था और इसका अगला क्वेश्चन है कि एक यूट्यूब चैनल किस तरह से सक्सेसफुल हो। तो ये जो आपको सॉल्यूशन बताएगा वो सॉल्यूशन ऐसे बताएगा which is related to your previous question, यानी कि वो examquest कैसे सक्सेसफुल हो उसके सॉल्यूशन बताने लग जाएगा। क्या किया चैट जीपीटी ने? चैट जीपीटी ने खुद ही इंट्यूशन लगा ली कि पहला क्वेश्चन examquest के बारे में था, अगला क्वेश्चन यूट्यूब चैनल को सक्सेसफुल बनाने के बारे में था। तो नॉर्मली ये इंसान मुझसे ये सवाल इसलिए पूछ रहा है ताकि examquest यूट्यूब चैनल को वो सक्सेसफुल बनाए। तो इसने क्या किया, इसने खुद ही इंट्यूशन और खुद ही लर्निंग से मेरे को जो रेलेवेंट आंसर चाहिए था वो रेलेवेंट आंसर देना, देने की कोशिश करी, ठीक है। तो ये ह्यूमन लाइक टेक्स्ट जनरेट करता है, ठीक है। जनरेटिव एआई क्या होता है? जनरेटिव एआई होता है जो कि, जो कि आप मान लीजिए आप किसी को टेक्स्ट दे रहे हैं, आप किसी को कुछ ऑडियो फाइल दे रहे हैं या फिर आप किसी को इमेज दे रहे हैं, ठीक है, ये इनपुट है, इससे वो आपके लिए कुछ ना कुछ आउटपुट जनरेट करता है, ये आपका जनरेटिव एआई होता है। गूगल बार्ड, गूगल बार्ड क्या है? गूगल जैसे आपका चैट जीपीटी है, चैट जीपीटी क्या है? ये आपका कन्वर्सेशनल एआई है, कन्वर्सेशनल एआई सिस्टम है, ठीक है। आप इससे बातें कर सकते हैं, आप इससे सॉल्यूशन मांग सकते हैं अपनी प्रॉब्लम्स के। तो जैसा कन्वर्सेशनल एआई चैट जीपीटी है, ये किस कंपनी का? ये ओपन एआई कंपनी का है। उसी तरह गूगल का जो कन्वर्सेशनल एआई सर्विस है वो आपकी गूगल बार्ड है। ये जो गूगल बार्ड है ये किसके ऊपर बेस्ड है? ये लामडा के ऊपर बेस्ड है।
लामडा जिसकी फुल फॉर्म है language model for dialogue application, ठीक है। लामडा क्या है? It is a large language model built on transformer. Transformers को यूज करके एक लैंग्वेज मॉडल बनाया हुआ है। ये एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर है। This is developed by Google. याद रखना है, लामडा गूगल ने डेवलप किया है, बार्ड जो है ये भी गूगल ने डेवलप किया है। ये चैट जीपीटी की तरह ही काम करता है गूगल का बार्ड, ठीक है। फिर अच्छा, ये भी वही सेम चीज़ है कि बार्ड ने भी अपने आप को ट्रेन किया है डाइवर्स टॉपिक्स के ऊपर। डाल ई, डाल ई क्या है? ये भी ओपन एआई ने ही डेवलप किया है। ओपन एआई का एक क्या था? चैट जीपीटी, और ओपन एआई का ही आपका डाल ई है। डाल ई क्या है? ये एक लर्निंग मॉडल है, डीप लर्निंग मॉडल। ये क्या करता है? ये आप इसको कोई चीज़ की डिस्क्रिप्शन दे दो कि मैंने एक लड़की देखी, वो इस तरह से दिखाई देती थी, उसकी ऐसी आंखें थी, वो थी, और ये उसकी एक डिजिटल इमेज क्रिएट कर देता है, उसकी डिजिटल इमेज क्रिएट कर देगा, ठीक है। तो ये आपका डायल ई है। स्टेबल डिफ्यूजन क्या होता है? स्टेबल डिफ्यूजन आपके स्टेबिलिटी, स्टेबल से ही याद रखेंगे, स्टेबिलिटी एआई ने इसको डेवलप किया है और ये क्या करता है? ये भी आपकी डिजिटल इमेजेस ही क्रिएट करता है। डाल ई की तरह आपका स्टेबल फ्यूजन है, ठीक है, डाल ई की तरह, लेकिन ये बनाया ओपन एआई ने और ये स्टेबिलिटी एआई ने। डीप फेक्स क्या होते हैं? देखिए अब क्या होने लगा है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये क्या करती है, ये किसी इंसान को, मान लीजिए मुझे Robert Downey Junior, Robert Downey Junior की ये जो एआई है ये मिलियन वीडियोस देखेगा और ये देखेगा कि रॉबर्ट डाउनी जूनियर किस तरह से लिप्स हिलाता है, ठीक है, किस तरह से उसके फेशियल एक्सप्रेशंस होते हैं, ठीक है, और पूरी तरह से उसके स्ट्रक्चर को स्टडी कर लेगा कि जब वो कौन सा सेंटेंस बोल रहा है तो उसके होंठ किस तरह से हिलते हैं। फिर उसके बाद वो पूरी की पूरी एक वीडियो क्रिएट कर सकता है जिसके अंदर जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वीडियो है उस ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वीडियो में वो इस तरह की एडिटिंग कर देगा कि आपको लगेगा कि वो वीडियो ओरिजिनल है, लेकिन रियलिटी में वो एक फेक वीडियो होगी, रियलिटी में फेक वीडियो होगी। और इसके पीछे जो चाहे वो आप उससे बुलवा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए किसी इंटरव्यू के अंदर रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने कहा कि मैंने कल पास्ता खाया, मैंने कल पास्ता खाया, ठीक है। एआई क्या करेगा, उसके सेम लिप्स को थोड़ा सा मॉडिफाई करेगा, उसके फेशियल स्ट्रक्चर को थोड़ा सा मॉडिफाई करेगा, उस वीडियो को एडिट करेगा और पीछे लिख देगा कि मैंने कल पुतिन को मारा, ठीक है, पूरा का पूरा मतलब ही बदल डाला। तो ये जो डीप फेक है, डीप फेक में ये रिकॉग्नाइज करना ही मुश्किल हो जाता है कि कौन सी वीडियो, वीडियो रियल है और कौन सी वीडियो फेक है। तो डीप फेक जो है बहुत ही कंट्रोवर्शियल होते जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा जगहों पे हमें डीप फेक्स का इस्तेमाल देखने को मिल रहा है, स्पेशली पॉलिटिक्स के अंदर ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। डीप फेक जो है ये भी मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करती हैं to manipulate and generate visual and audio content, यानी कि वीडियो बनाते हैं और ऑडियो बनाते हैं with high potential to deceive, धोखा देने के लिए, इसीलिए डीप फेक कहा जाता है। डीप फेक में ये पोटेंशियल टू डिसीव हमेशा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो इसके अंदर जो मेन मशीन लर्निंग मेथड है जो कि डीप फेक्स यूज़ करते हैं वो आपके डीप लर्निंग पे बेस्ड है, ठीक है, जैसे कि आपके जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क्स, ठीक है, सिर्फ नाम इसके अंदर आप देख सकते हैं जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क है जो कि इन डीप फेक्स को या चीज़ें समझने में मदद करते हैं, ठीक है। प्रोपोगंडा फैलाया जाता है डीप फेक्स को यूज़ करके। अब ये दो नाम है, ये दो नाम आपको अच्छे से रटने हैं, ये रटने हैं, ऊपर के सारे आपको सिर्फ समझना है, ये नीचे के रटने हैं। आर्यभट्ट क्या है? Indian Institute of Science Bengaluru, बहुत बारी नाम आ चुका है। उसने क्या किया है? उसने एक चिपसेट बनाया है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टास्क करेगा, ठीक है। ये जो चिपसेट है ये अभी के जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के अंदर चिपसेट यूज होते हैं उन सभी से ज़्यादा पावरफुल होगा, ज़्यादा फास्ट होगा और कम पावर, कम बिजली ये खींचेगा। भाषिनी क्या है? भाषा, भाषा, ठीक है, लैंग्वेज की बात है। तो भाषिनी इंडिया का लैंग्वेज ट्रांसलेशन के लिए, लैंग्वेज ट्रांसलेशन के लिए हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम बना रहे हैं, ठीक है। भाषिनी क्या है? लैंग्वेज ट्रांसलेशन के लिए artificial intelligence system. Full form क्या है? नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन, ठीक है, Bhashini national language translation mission, ठीक है। इसके अंदर क्या किया जा रहा है? लोगों से भाषा दान करने के लिए कहा जा रहा है। भाषा दान का क्या मतलब है? देखिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चीजें सीखता है बाय यूटिलाइजिंग डेटा। तो जब ढेर सारे लोग भाषिनी के अंदर डेटा प्रोवाइड करेंगे कि उनके रीजन के अंदर, उनकी लैंग्वेज के अंदर कौन से शब्द का क्या मतलब होता है, किस तरह से बोला जाता है, तो जब ये ढेर सारा डेटा एआई के पास आएगा उसी के बाद वो ट्रांसलेशन को एक्यूरेटली कर पाएगा। अगर डेटा कम होगा तो ट्रांसलेशन के अंदर एरर आएंगे, लेकिन अगर डेटा बहुत अच्छे से मिल गया एआई को तो उसके बाद ट्रांसलेशन जो है वो बिल्कुल एरर फ्री आया करेगी। तो इसीलिए भाषा दान करने के लिए इसमें कहा जा रहा है, ठीक है। इसको एक बार रीड करेंगे, लेकिन याद क्या रखना है? याद रखना है भाषा दान और भाषिनी क्या है। Bhashini is a project of MeitY, MeitY का प्रोजेक्ट है। इसके अंदर हम एक रिपोजिटरी ऑफ डेटा बनाएंगे ताकि एआई, एआई अपने आप को अच्छे से एनरिच कर सके, लैंग्वेज अच्छे से सीख सके, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े हुए टॉपिक्स थे। अब हम आ जाते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स के ऊपर। इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है? देखिए <clears throat> इंटरनेट ऑफ थिंग्स में ये इंटरनेट, जब हम इंटरनेट को किसी फिजिकल डिवाइस के साथ जोड़ देते हैं, जब हम इंटरनेट को फिजिकल डिवाइस के साथ कनेक्ट कर देते हैं तो इसको कहा जाता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स। थिंग्स में याद रख लीजिए फिजिकल थिंग्स, इंटरनेट तो आपको पता ही है इंटरनेट क्या होता है। तो अब इसका एग्जाम्पल क्या है? इसका एग्जाम्पल ये है कि आप आराम से घर पे बैठे हुए हैं, ठीक है, आप आराम से घर पे बैठे हुए हैं, आपने अपने फ़ोन पे बोला, या फिर मान लीजिए ये आपका घर है, ठीक है, आप इस रूम में बैठे हैं, आपने अपने फ़ोन पे बोला कि रूम नंबर तीन में लाइटें ऑन कर दो और मेरे बाथरूम में गीज़र ऑन कर दो। आपने वहाँ पे अपने फ़ोन में बोला है और ऑटोमेटिकली आपके घर के अंदर जो ये लाइट है, रूम नंबर थ्री की जो लाइट है वो लाइट ऑन हो जाएगी और आपके बाथरूम का जो गीज़र है गीज़र ऑन हो जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब आपने ये इंस्ट्रक्शन दी तो वो इंस्ट्रक्शन थ्रू इंटरनेट आपके लाइट तक पहुंची, आपके बल्ब तक पहुंची। ये जो बल्ब है, इस बल्ब को, इस बल्ब के अंदर हमने एक डिवाइस लगा रखा है which is connected to internet. आपके बाथरूम में जो गीज़र है, गीज़र को हमने कनेक्ट कर रखा है विद इंटरनेट। हमने फिजिकल थिंग को इंटरनेट से कनेक्ट कर दिया। जब आप इंस्ट्रक्शन देंगे तो इंस्ट्रक्शन इंटरनेट के थ्रू इसके पास पहुंचेगी और ये इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर देगा। सिमिलरली इंस्ट्रक्शन यहाँ पहुंची और इंस्ट्रक्शन इसको एग्जीक्यूट कर देगा, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हो रही हैं इसको कहा जाता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इसको कहा जाता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक है। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या है? सीमलेस कनेक्टेड नेटवर्क सिस्टम्स, जिसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, जिसके अंदर हम इंटरनेट को कनेक्ट कर रहे हैं फिजिकल डिवाइसेस के साथ, एवरीडे ऑब्जेक्ट्स के साथ। हमारे जो हर दिन काम करने वाले ऑब्जेक्ट्स हैं वो सारे के सारे इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएंगे। और जैसे जैसे मान लीजिए मैं सुबह उठा, मैं सुबह उठा, मैंने अपने घर के अंदर जो भी डिवाइसेस हैं उन सबको इंटरनेट से कनेक्ट कर रखा है, उनके अंदर प्रोग्रामिंग कर रखी है। जैसे ही मैं सुबह उठता हूँ, सुबह उठ के जैसे ही मैं अपने कमरे का बल्ब जलाता हूँ, वैसे ही इंस्ट्रक्शन पहुंच जाती है मेरे बाथरूम के अंदर और बाथरूम में क्या होने लग जाता है, गीज़र ऑन हो जाता है, ठीक है। इंस्ट्रक्शन पहुंच जाती है मेरे किचन के अंदर और किचन के अंदर ऑटोमेटिकली जो मेरा अवन है, अवन हीट होने लग जाता है ताकि मैं आऊँ, या फिर मेरा जो कॉफ़ी मेकर है, मेरा कॉफ़ी मेकर कॉफ़ी बनाने लग जाता है, ठीक है। तो ये सारी की सारी इंस्ट्रक्शन अपने आप पहुंच जाती है, मेरे को इसके अंदर कुछ इंटरवीन भी नहीं करना पड़ रहा। तो इसको कहा जाता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। बिना इंसान के इंटरवेंशन के जो फिजिकल थिंग्स हैं वो फिजिकल थिंग्स काम करने लग जाती हैं। इसके अंदर जो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं उनको एम्बेड कर दिया जाता है इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ और सेंसर के साथ। सेंसर कैसे काम करेगा, आप कमरे में घुसे तो आपके बल्ब के अंदर सेंसर लगा हुआ है कि जैसे ही आप कमरे में घुसोगे लाइट जल जाएगी। तो ये भी क्या है, ये भी आपका इंटरनेट ऑफ थिंग्स के अंदर ही आता है, ठीक है। सेंसर्स के साथ इनको कनेक्ट कर दिया जाता है। अब इस्तेमाल कहाँ कहाँ हो सकता है आपके इंटरनेट ऑफ थिंग्स का? हर एक जगह जहां पे सोच सकते हो वहां पे इंटरनेट ऑफ थिंग्स रख सकती है। Smart city, agriculture, energy utilisation, ठीक है, हर जगह पे आपको इंटरनेट ऑफ थिंग्स देखने को मिलेगी, ठीक है। हेल्थ केयर के अंदर भी इसका इस्तेमाल है। हेल्थ केयर के अंदर क्या इस्तेमाल है? इंसानों की, मतलब मान लीजिए कोई बीमार आदमी है, उसकी हेल्थ की मॉनिटरिंग करनी है, तो मॉनिटरिंग के लिए हम क्या कर सकते हैं, जो भी फिजिकल डिवाइसेस हैं, फिजिकल डिवाइसेस को इंटरनेट से कनेक्ट करके रखेंगे और फिजिकल डिवाइसेस जो है उसकी हेल्थ को मॉनिटर करता रहेगा। जैसे आज की डेट में अगर आप देखें, आप सबके सब क्या पहन के बैठे हैं, वॉच पहन के बैठे हैं। ये जो वॉच है ये आपके हार्ट की रीडिंग लेती रहती है। जैसे आपके हार्ट की रीडिंग लेट से 190 बीट्स पर मिनट पहुंची, आपका ये जो वॉच है ये आपको सिग्नल देने लगेगा। हो सकता है कि ये नियर बाय हॉस्पिटल में एंबुलेंस के लिए भी कॉल कर दे कि यहाँ पे इस इंसान को हार्ट अटैक आ सकता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे काम हो सकते हैं। वैसे ये जो कॉल वगैरह करना होता है यूजुअली ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का होता है, लेकिन फिर भी आप एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इसका काम है, एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग में काम आएगा, सप्लाई चेन में आएगा, ठीक है। डिसेबल्ड पॉपुलेशन, सिक, एल्डरली, उनको मॉनिटर करने के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा काम आता है। फिर आता है आपका narrow band internet of things. Narrow band से आप सिर्फ इतना याद रख लीजिए, नैरो बैंड का मतलब है low power. This is not very important, आपसे जो पूछा जाएगा वो इंटरनेट ऑफ थिंग्स पूछा जाएगा। नैरो बैंड अगर आ जाए तो आप इसको low power wide area technology इतना याद रखेंगे, ठीक है। ये जो आपके narrow band internet of things होते हैं ये लो पावर कंजप्शन करते हैं। इनकी जो रेंज है, कवरेज रेंज है, वो थोड़ी सी लंबी होती है और ये इंडोर और अंडरग्राउंड दोनों जगह पेनिट्रेट कर जाते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम नियर फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पे। क्या नाम है इसका? Near field communication. Near field communication का क्या मतलब है? आपने कई बार देखा होगा रेस्टोरेंट्स के अंदर कि ये कार्ड मशीन होती है, ठीक है, और आपके पास क्रेडिट कार्ड होता है। रेस्टोरेंट में आप जब खाने जाते हैं तो वेटर आपका कार्ड लेता है और इस मशीन से टैप करता है। जैसे ही वो टैप करता है तो क्रेडिट कार्ड और इस मशीन के बीच में एक कनेक्शन स्टैब्लिश हो जाता है, एक कनेक्शन स्टैब्लिश हो जाता है, ठीक है। मशीन जो है वो रिकॉग्नाइज कर लेती है कि ये किसका कार्ड है, किस बैंक का कार्ड है, ठीक है, और फिर उसके बाद जो भी अमाउंट पे करनी होती है वो अमाउंट पे कर दी जाती है। तो ये जो कनेक्शन किया गया है, ये कनेक्शन किया गया है थ्रू टैप, ठीक है, टैप या फिर उसको बहुत ही क्लोज लाके, नियर लाके। तो ये जो कम्युनिकेशन होती है जिसके अंदर कनेक्शन या फिर कनेक्शन को मैं क्या कह सकता हूँ, credit card is communicating with the machine, यही तो कहा जाएगा इसको कि क्रेडिट कार्ड इस मशीन के साथ कम्युनिकेट कर रही है। तो इस कम्युनिकेशन को नियर फील्ड कम्युनिकेशन कहा जाता है। नियर फील्ड कम्युनिकेशन सिर्फ और सिर्फ तब हो सकता है जब इस डिवाइस के पास भी नियर फील्ड कम्युनिकेशन हो और इस डिवाइस के पास भी हो, दोनों के पास नियर फील्ड कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नियर फील्ड कम्युनिकेशन जो है ये आपका वायरलेस कनेक्शन स्टैब्लिश कर देती है, लेकिन ये जो वायरलेस कनेक्शन है ये बहुत ही शॉर्ट रेंज पर काम करता है। वायरलेस नेटवर्किंग प्रोवाइड करती है शॉर्ट रेंज पे, ठीक है। अच्छा, जैसे ही सिंगल टच हो जाएगा वैसे ही एक डिवाइस दूसरे डिवाइस के साथ इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करने लगेगा। मशीनें आपस में क्या ही बातें करेंगी, कम्युनिकेशन का क्या मतलब होता है, इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज। तो आप अपने बिल्स पे करने के लिए, क्रेडिट कार्ड को पे करने के लिए, कूपन डाउनलोड करने के लिए, कोई डॉक्यूमेंट शेयर करने के लिए एनएफसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एनएफसी में आपसे क्या पूछा जा सकता है, पहला, एनएफसी जो है ये बहुत ही शॉर्ट रेंज पे काम करती है। आप अगर दूर ले गए डिवाइसेस को काम करना बंद कर देगी, पहली चीज़। दूसरा एनएफसी का आपको याद रखना है that it works on electromagnetic radio waves. Electromagnetic radio waves के ऊपर ये काम करता है और दोनों डिवाइसेस के अंदर आपकी एनएफसी टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, ठीक है। Waves, it uses electromagnetic radio waves to communicate.
और स्मॉल डिस्टेंस के लिए ही होता है। दोनों devices, both the devices must be equipped with NFC technology. Physically contact में होने चाहिए या फिर फ्यू सेंटीमीटर्स दूर ही होने चाहिए, सिर्फ फ्यू सेंटीमीटर, ठीक है। आगे देख लीजिए एप्लीकेशन का क्या मतलब होगा, बैंकिंग ट्रांजैक्शंस, ठीक है, जहाँ पे भी टिकट जनरेट हो रही हैं या फिर आपकी बैंकिंग ट्रांजैक्शन हो रही है। आपके सिक्योरिटी चेक्स के अंदर भी ये काम हो सकता है, इन्वेंट्री और सेल्स की monitoring, auto theft detection, library के अंदर बुक्स वगैरह। तो ये बेसिकली आपकी इन्वेंट्री मैनेजमेंट में इसका काम हो रहा है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, पेमेंट में इसका काम देखने को मिलता है, ठीक है, पेमेंट में काम। और अच्छा मान लीजिए हॉस्पिटल में ये एक इंसान है, ये इंसान लेटा हुआ है, अब आ, ये जो पेशेंट है, इस पेशेंट की सारी की सारी इंफॉर्मेशन हमने एक चिप पे स्टोर कर दी और वो चिप जो है हमने इसके हाथ पे बांध दी। अब एक डॉक्टर आया, डॉक्टर को ये देखना है कि इस इंसान की क्या क्या हिस्ट्री रही है, तो वो एक डिवाइस लेगा, डिवाइस को इस वॉच के ऊपर टैप करेगा, ठीक है, इसके ऊपर टैप करेगा और उस डिवाइस के अंदर इस पेशेंट की सारी की सारी हिस्ट्री आ जाएगी, ठीक है। पेशेंट को याद रखने की जरूरत ही नहीं है, सारी की सारी हिस्ट्री उसके हाथ पे हमने बांध दी है। तो एनएफसी टेक्नोलॉजी का आपका उसके अंदर भी इस्तेमाल है। तो इसीलिए ये कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि हर जगह इस्तेमाल होती है, तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत ही नहीं है कि ये कहाँ पे इस्तेमाल होगी और कहाँ पे इस्तेमाल इसका नहीं होगा, ठीक है। Technology is for internet of things, ठीक है, इसको एक बार आप रीड कर लेंगे, ठीक है, ज़्यादा इसके अंदर आपको कुछ देखना नहीं है। ये नैरो बैंड के बारे में बात की गई है, narrow band internet of things, जो कि आपकी लो पावर कंज्यूम करता है। यहाँ पे था, ये था ना narrow band internet of things, जिसे मैंने कहा था low power wide area technology है ये, ठीक है। Low power wide area technology को ही हम लोरा या लोरा वान भी कहते हैं, ठीक है। इसको एक बार रीड करना है, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, बट फिर भी रीड करके तो जाएंगे आप, ठीक है। लाईफाई क्या होता है? लाईफाई होता है लाइट फिडेलिटी। जैसे वाईफाई होता है, वाईफाई का मतलब होता है वायरलेस फिडेलिटी, लाईफाई का मतलब होता है लाइट फिडेलिटी। तो जब हम डेटा को ट्रांसमिट करते हैं बाय यूटिलाइजिंग लाइट, ठीक है, एलईडी बल्ब्स को इस्तेमाल करके अगर हम डेटा को ट्रांसमिट करेंगे तो उसको लाइट फिडेलिटी कहा जाता है। ये भी एक वायरलेस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है जिसमें डेटा को ट्रांसमिट किया जाता है by utilising light fidelity, by utilising light from light emitting diodes, ठीक है, लाइट एमिटिंग डायोड्स। जो आपके वाईफाई सिस्टम होते हैं वायरलेस फिडेलिटी, वो रेडियो फ्रीक्वेंसी पे काम करते हैं, लेकिन आपके लाईफाई के अंदर हम लाइट एमिटिंग डायोड की लाइट रोशनी को इस्तेमाल करते हैं। रोशनी को इस्तेमाल करने का सबसे अच्छा फायदा यह है कि इसमें हम 100 गीगा बिट्स तक की इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं पर सेकंड। नियर फील्ड कम्युनिकेशन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कितना डिस्टेंस तक काम करता है, 4 सेंटीमीटर तक काम करता है। अच्छा, अगर आपको एग्जाम्पल में या सॉरी क्वेश्चन के अंदर दे दिया कि 1 फीट तक नियर फील्ड कम्युनिकेशन काम करती है, गलत, सिर्फ 4 सेंटीमीटर या उससे कम, 4 सेंटीमीटर या फिर उससे कम, ठीक है। फिर जिगबी और सिगफॉक्स, इसको सिर्फ आप रीड करेंगे, ठीक है, रटना नहीं है, रीड करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सेमीकंडक्टर्स की बात करते हैं अब हम।
सेमीकंडक्टर के अंदर पहली चीज़ तो आपको ये देखनी है कि कोई भी सब्सटेंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा या नहीं करेगा, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं या नहीं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स को जब एनर्जी मिलती है तो ये क्या करते हैं, ये मान लीजिए आपके एटम का एक स्ट्रक्चर बना रहा हूँ जिसमें ये आपका न्यूक्लियस हो गया और ये उसके शेल हो गए, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलती है तो वो क्या करता है, वो अपने आउटर शेल के, मतलब एक और शेल जो इसके बाहर का जो शेल होता है उस शेल के अंदर ट्रेवल कर जाता है, ठीक है। और जब उसकी एनर्जी लूज होती है तो वो दोबारा से अपने प्रीवियस शेल के अंदर आ जाता है। ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं यही इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, लेकिन आपको इसमें ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ इतना जानना है कि कुछ होते हैं आपके कंडक्टर्स। कंडक्टर्स का मतलब है कि ये ऐसे सब्सटेंसेस हैं विच कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। और कुछ होते हैं आपके इंसुलेटर्स। इंसुलेटर्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते और इनके बीच में आते हैं आपके सेमीकंडक्टर्स। <clears throat> सेमीकंडक्टर्स ज़्यादातर जो आपके सेमीकंडक्टर होते हैं ये आपके सिलिकॉन और जर्मेनियम के बने होते हैं, सिलिकॉन और जर्मेनियम के, ठीक है। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे जब ये ठंडे होते हैं, रूम टेम्परेचर पे पड़े हैं या फिर लो टेम्परेचर पे हैं, रूम टेम्परेचर भी नहीं, लो टेम्परेचर रख लीजिए, लो टेम्परेचर पे ये जो सेमीकंडक्टर हैं ये कुछ भी कंडक्ट नहीं करते, ये इंसुलेटर की तरह बिहेव करते हैं एट लो टेम्परेचर। लेकिन जैसे जैसे आप इनका टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं ये कंडक्ट करने चालू कर देते हैं। अब देखिए कंडक्टर्स के साथ क्या दिक्कत थी, कंडक्टर्स के साथ दिक्कत ये कि ये हमेशा ही कंडक्ट कर रहे हैं, ठीक है। इंसुलेटर के साथ दिक्कत ये है कि ये हमेशा ही कंडक्ट नहीं कर रहे। सेमीकंडक्टर्स हमें एक ऐसा डिवाइस मिल गया जो कि जब हमें ज़रूरत है तब इलेक्ट्रिसिटी को हम कंडक्ट करा सकते हैं और जब हमें ज़रूरत नहीं है तो हम इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्शन को बंद कर सकते हैं, ठीक है। तो जब लो टेम्परेचर होगा तो वो कोई कंडक्शन नहीं करते, हाई टेम्परेचर होगा तो वो कंडक्शन करते हैं। इससे ज़्यादा सेमीकंडक्टर के बारे में नहीं जानेंगे हम। सेमीकंडक्टर दो तरह के होते हैं, एक होते हैं आपके इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का मतलब है ये पूरी तरह से प्योर सेमीकंडक्टर है। प्योर सेमीकंडक्टर लो टेम्परेचर पे जीरो कंडक्टिविटी करते हैं और हाई टेम्परेचर पे उनकी कंडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है। जो एक्सट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स होते हैं इनके अंदर कुछ ना कुछ इंप्योरिटी डाल दी जाती है जिसको हम डोपिंग कहते हैं, इंप्योरिटी जिसको हम डोपिंग के नाम से जानते हैं। ये लो टेम्परेचर पे थोड़ी बहुत कंडक्टिविटी करते रहते हैं, बहुत ही थोड़ी सी कंडक्टिविटी, और जब टेम्परेचर को इंक्रीज किया जाता है तो उस टाइम पर इनकी जो कंडक्टिविटी है वो एकदम से मैनीफोल्ड्स इंक्रीज हो जाती है, कंडक्टिविटी इंक्रीजेस मैनीफोल्ड, ठीक है। तो दो तरह के आपके सेमीकंडक्टर होते हैं। फिर आपके कुछ वाइड गैप सेमीकंडक्टर्स होते हैं। वाइड गैप सेमीकंडक्टर्स का क्या काम होता है, जब हमें ज़्यादा वोल्टेज या फिर फ्रीक्वेंसी पे काम करना होता है तो हमारे ये जो नॉर्मल सेमीकंडक्टर्स हैं जो कि किसके बने हुए होते हैं, होते हैं ज़्यादातर आपके जर्मेनियम और सिलिकॉन के बने होते हैं, ये हाई वोल्टेज पे या हाई फ्रीक्वेंसी पे ज़्यादा काम नहीं कर पाते। अच्छा मैं आपको है ना कुछ नाम और दिखा दूँ।
हाँ, जो आपके सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो मोस्टली सिलिकॉन और जर्मेनियम के बने होते हैं। इसके अलावा आपके C D S, gallium A S और C D S E I N P इनसे भी मिलके बने होते हैं। इनके जो अभी इंपॉर्टेंट है उसको अभी हम नीचे भी देखेंगे, ठीक है। सिलिकॉन जर्मेनियम के आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अच्छा, wide wide band gap semiconductor की अगर हम बात करें, देखिए जर्मेनियम सिलिकॉन के जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं उनकी जो रेंज होती है, जिस फ्रीक्वेंसी में वो काम करते हैं, ये रेंज वन से लेके 1.5 ईवी की होती है, ठीक है। जो वाइड रेंज होते हैं उनकी ये लगभग दो ईवीज तक हमें इलेक्ट्रिक वोल्टेज तक हमें वो रेंज देखने को मिलती है। जो आपके वाइड बैंड गैप हैं वो आपके सिलिकॉन कार्बाइड के देखने को मिलेंगे, आपके गैलियम नाइट्राइड के देखने को मिलते हैं, जिंक ऑक्साइड, टिन ऑक्साइड, इनके आपको ये सारे के सारे वाइड बैंड सेमीकंडक्टर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। सिर्फ एग्जांपल से याद करेंगे। और इसका बेनिफिट क्या है? बेनिफिट ये है कि हम हायर वोल्टेज और हायर फ्रीक्वेंसी पे काम कर सकते हैं by utilising wide band gap semiconductor. और वाइड बैंड गैप सेमीकंडक्टर आपके diamond, zinc, gallium nitride which is very important, zinc oxide, tin oxide, boron nitride, इसके अंदर आपका सिलिकॉन कार्बाइड भी होता है। अच्छा ये रखा सिलिकॉन कार्बाइड, सिलिकॉन कार्बाइड, ये सारे के सारे इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। ये हायर टेम्परेचर पे काम कर सकते हैं लगभग 300 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है, जिसकी वजह से ये ऐसी जगहों पे भी काम कर सकते हैं जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ही हाई होगा। कहाँ कहाँ यूज़ होता है ये? ग्रीन और ब्लू एलईडी बनाने में, लेज़र बनाने में, मिलिट्री रडार्स बनाने में इनकी इस्तेमाल किया जाता है। गैलियम नाइट्राइड की बात की जाए तो गैलियम नाइट्राइड को वाइड गैप सेमीकंडक्टर बनाने में बहुत यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है और ये ब्लू लाइट एमिट करता है, ठीक है। ब्लू लाइट एमिटिंग डायोड के अंदर इसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ये वाली इंफॉर्मेशन आई डोंट थिंक कि आपसे कोई पूछेगा। इसकी ज़्यादा ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ इसकी बहुत ज़्यादा होती है। इसकी जो स्विचिंग स्पीड है, स्विचिंग स्पीड बहुत ही ज़्यादा फास्ट होती है। थर्मल कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा हाई होती है। स्विचिंग स्पीड का मतलब है कि जब वो कंडक्ट नहीं कर रहा से लेके जब वो कंडक्ट कर रहा है, इसके बीच में बहुत तेज़ी से वो स्विच कर सकता है, ठीक है। जब कंडक्ट करवानी है और जब नहीं करवानी, बहुत तेज़ी से ये काम करवाया जा सकता है, ठीक है। कॉस्ट इसकी कम होती है, बहुत ही कम पावर चाहिए होती है इसको ड्राइव करने के लिए, ठीक है। अब हम आ जाते हैं R I S C V micro processors. जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं उनका आपके माइक्रो प्रोसेसर्स के अंदर जो भी आपकी ये चिप्स होती है उन चिप्स के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो इंडिया के अंदर जो मेती है, ministry of electronics and information technology, उसने एक प्रोग्राम रन किया है जिसका नाम है R I S C, R I S C V micro processor, ठीक है। जो प्रोग्राम है, प्रोग्राम का एक्चुअल नाम है digital India R I S C V micro processor, ठीक है, D I R V programme.
इस प्रोग्राम के अंदर इंडिया क्या करना चाहता है, इंडिया माइक्रो प्रोसेसर्स बनाना चाहता है। इंडिया अपने खुद के माइक्रो प्रोसेसर्स बनाना चाहता है, ठीक है, ताकि जो माइक्रो प्रोसेसर आज की डेट में आप देखेंगे, आपके जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, वेस्टर्न वर्ल्ड डोमिनेट कर रहा है माइक्रो प्रोसेसर के अंदर। जो आपकी सेमीकंडक्टर चिप्स हैं, सेमीकंडक्टर चिप्स आपकी चाइना के अंदर बन रही हैं। इंडिया का अपना कोई माइक्रो प्रोसेसर नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारा खुद का माइक्रो प्रोसेसर बने। अभी हम आगे पढ़ेंगे, ये नाम आप याद रखेंगे, ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शक्ति प्रोसेसर, ठीक है, शक्ति प्रोसेसर। शक्ति प्रोसेसर किसने बनाया? ये आपके आईआईटी मद्रास ने बनाया, आईआईटी मद्रास। और एक याद रखेंगे वेगा प्रोसेसर। वेगा प्रोसेसर किसने बनाया? वो बनाया आपका सीडैक, जो कि कहाँ पे था? पुणे में था सीडैक, ठीक है। तो ये दो प्रोसेसर के नाम आप याद रखेंगे। चलिए R I S C V micro processor की बात करें तो मेटी का है, फुल फॉर्म, पूरा नाम क्या है? Digital India R I S C V micro processor programme. इसके अंदर इंडिया माइक्रो प्रोसेसर क्रिएट करना चाहता है for the future in India, ठीक है। और आर I S C V क्या है? ये एक open standard instruction set architecture है, ठीक है। ये आपको याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं याद होता तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको एक सिंप्लीफाइड तरीके से मैं बताने की कोशिश करता हूँ। आपका कंप्यूटर कैसे रन करेगा, आपके कंप्यूटर के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स किस तरह से काम करेंगे, रजिस्टर्स का किस तरह से काम होगा, मेमोरी किस तरह से इस्तेमाल होगी, ये सारी की सारी चीज़ों को डिफाइन करने के लिए आपके इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर बनाया जाता है। इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर को कंप्यूटर आर्किटेक्चर भी कहा जाता है। तो सिंपल भाषा में देखा जाए तो जो आपके इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर होते हैं ये कंट्रोल करते हैं, ये डिटरमाइन करते हैं how CPU how CPU would be run by a software. कोई सॉफ्टवेयर सीपीयू को किस तरह से रन करेगा, ये किस पे डिपेंड करेगा, ये आईएसए पे डिपेंड करता है। तो हम इंडिया के अंदर अपने माइक्रो प्रोसेसर बनाना चाह रहे हैं। माइक्रो प्रोसेसर का क्या काम होता है? माइक्रो प्रोसेसर का काम होता है कंप्यूटर को रन करना। तो इसके लिए क्या किया गया है, इंडिया ने अपने इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर बनाया है। और ये जो इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर है इसको कोई भी यूज कर सकता है विदाउट एनी फीस। इस इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर को इस्तेमाल करके, बेसिकली इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर क्या कह रहा है, ये एक तरह की, आ, ये एक तरह की वो है इंस्ट्रक्शंस कह लीजिए कि जो सीपीयू है, सीपीयू किस तरह से फंक्शन करेगा। अब लोग इस, इस इंस्ट्रक्शन को यूज करके अपनी अपनी डिजाइन बना सकते हैं, अपने अपने माइक्रो प्रोसेसर बना सकते हैं। और इंडिया के अंदर हम चाहते हैं कि ऐसी नई नई डिजाइन निकल के आए जो कि हम इंडस्ट्री के अंदर इस्तेमाल कर सकें, ऐसे माइक्रो प्रोसेसर निकल के आए जिनको इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जा सके। तो ये आईएसए होती है। तो आर आई एस सी वी ये आपके digital India R I S C V micro processor programme का हिस्सा है। इसके अंदर आपके स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर बना दिया गया है। इस आर्किटेक्चर को कोई भी इंसान यूज कर सकता है without payment of any fees, और उसके बाद वो माइक्रो प्रोसेसर बना सकता है। हम चाहते हैं कि हमारे अच्छे अच्छे माइक्रो प्रोसेसर निकल के आए, ठीक है।
और जो आपके आर I S C V के अंदर जो इंस्ट्रक्शन सेट है ये क्या है, देखिए अलग अलग कंप्यूटर के लिए एक पर्टिकुलर आर I S C V या फिर इंस्ट्रक्शन सेट बनाया जाएगा। हर एक पर्टिकुलर कंप्यूटर के लिए अलग अलग इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर बनाया जाएगा जिसको यूटिलाइज करके काम किया जा सकता है। तो दो इंस्ट्रक्शन सेट हैं, सिर्फ नाम याद रख लीजिए, A R M X eighty six याद हो जाए बहुत ही अच्छा है, नहीं याद होता कोई दिक्कत नहीं है, आपको याद रखने हैं ये दोनों नाम। Shakti series of microprocessors by I I T Madras and Vega microprocessor by C DAC Pune, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब हम आ जाते हैं वेब 3.0 पे। देखिए अभी तक जो हम इंटरनेट यूज करते हैं उस इंटरनेट के अंदर हमने क्या देखा, देखिए जो पहले वाला इंटरनेट होता था, पहले वाला इंटरनेट तो बहुत ही आपका सिंपल सा होता था। उसके अंदर क्या होते थे, सारा का सारा जो डेटा होता था वो बड़े-बड़े सर्वर्स के अंदर स्टोर किया जाता था, ठीक है। जो आपका वेब 1.0 था उसमें डेटा बड़े-बड़े सर्वर्स के अंदर स्टोर किया जाता था, ठीक है। फिर आने लगा आपका वेब 2.0, उसके अंदर डेटा कहाँ पे स्टोर किया जाने लगा, डेटा वहाँ पे डेटा स्टोर किया जाने लगा आपके क्लाउड्स के अंदर। प्लस यहाँ पे क्या आने लगा, वेब 2.0 के अंदर आपकी बड़े-बड़े जायंट्स आने लगे, इंटरनेट जायंट्स आने लगे, लाइक फेसबुक, फेसबुक, ट्विटर। जो भी डेटा है इस डेटा को कौन कंट्रोल कर रहा है, फेसबुक और ट्विटर कंट्रोल कर रहा है। फेसबुक चाहे तो अपने यूजर के डेटा को इस्तेमाल करके किसी भी देश के इलेक्शन के अंदर मैनिपुलेशन कर सकता है। ट्विटर चाहे तो किसी के ट्वीट को, किसी के ट्वीट को चाहे वो कितना भी हेटफुल ट्वीट है उसको अपनी स्क्रीन पे दिखा सकता है और कुछ कुछ ट्वीट को वो अपनी मर्जी से रिमूव कर देता है, ठीक है। यानी कि वेब 2.0 के अंदर ये जो इंटरमीडिएरीज हैं, ये जो आपके इंटरनेट जायंट्स हैं, इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने इंटरनेट को एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस नहीं रहने दिया। तो इसीलिए अब जो फ्यूचर है, फ्यूचर होगा वेब 3.0। ये जो वेब 3.0 होगा इसके अंदर डेटा आपके सर्वर्स, क्लाउड्स या फिर इन जायंट्स के कंट्रोल में नहीं होगा, डेटा का कंट्रोल यूजर्स के पास ही होगा। आप डिटरमाइन करेंगे कि आपके डेटा को कौन यूज कर सकता है, कैसे यूज कर सकता है। और ऐसा कैसे हो पाएगा, ऐसा हो पाएगा जब, जब ये जो हम पूरा का पूरा प्रोसेस करने वाले हैं, ये प्रोसेस बेस्ड होगा ऑन ब्लॉकचेन, ठीक है। तो आपसे जो सवाल पूछा जा सकता है वो सवाल क्या है, सिंपल सा सवाल, वेब 3.0 किस टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड होगा? ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड होगा, जिसके अंदर यूजर्स कंट्रोल करेंगे कि उनका डेटा किस तरह से इस्तेमाल हो, कोई भी इंटरमीडिएरी उनके डेटा को बेवजह सेंसर नहीं कर पाएगा, ठीक है। और कोई भी इंटरमीडिएरी, जैसे फेसबुक क्या करता है, डेटा को बहुत मिसयूज करता है, लोगों को मैनिपुलेट करता है, ठीक है, तो वो मैनिपुलेशन नहीं हो पाएगी। तो वेब 3.0 में फिलहाल आप सिर्फ इतनी ही चीज़ अगर समझ के जाएंगे तो आपका काम चल जाएगा, क्योंकि अभी तक बना नहीं है, ठीक है। तो वेब 3.0 क्या है, ये आपका नेक्स्ट वर्जन होगा इंटरनेट का, जहां पे सर्विसेज ब्लॉकचेन के ऊपर रन की जाएंगी। ये जो ब्लॉकचेन है, ब्लॉकचेन क्या होता है, ब्लॉकचेन होता है पब्लिक लेजर, यानी कि इसके अंदर जो भी एक्टिविटी हो रही है वो ओपन है टू ऑल द यूजर्स, हर एक यूजर इसको देख सकता है। तो अगर आपका डेटा कहीं पे मैनिपुलेट करने के लिए यूज किया जाएगा, आप उसको देख सकेंगे, देख सकेंगे तो आपको पता है कि आपके डेटा की मिसयूज हो रही है, ठीक है। तो ब्लॉकचेन आपके पब्लिक लेजर होते हैं।
ब्लॉकचेन को यूज किया जाता है आपकी क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस के अंदर भी। ये जो आपका वेब 3.0 है ये परमिशनलेस होगा, ये आपसे पूछा जा सकता है, ये याद रख लेना कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हो सकती हैं वेब 3.0 की। Web 3.0 would be permissionless, it would be democratic. Permissionless क्यों है? क्योंकि आपको ट्विटर की परमिशन नहीं चाहिए, आप जो चाहें वो पोस्ट कर सकते हैं। डेमोक्रेटिक है क्योंकि आपका डेटा आप खुद ही यूज करेंगे। For example, Twitter will not be able to censor post, Facebook will not be able to maintain a database which can influence elections, ठीक है। इसके अंदर जो जनता है, जनता खुद अपने डेटा को कंट्रोल करेगी और वो खुद देखेगी कि कैसे उनका डेटा सोशल मीडिया, ईमेल या फिर किसी भी शॉपिंग की कंपनी को जा रहा है, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन लोगों के पास रहेगी because of public record of blockchain. जो आपके टिम बर्नर्स ली हैं, उन्होंने वर्ल्ड वाइड वेब को इन्वेंट किया था, ये आप याद रख सकते हैं। इन्वेंटर ऑफ डब्ल्यू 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 कौन थे? वो टिम बर्नर्स ली थे। जो डेटा है, डेटा वो कनेक्टेड होगा। वेब 3.0 के कुछ और फीचर्स आप याद रख सकते हैं। फीचर्स क्या है? पहला, ये जो डेटा है ये डेटा डिसेंट्रलाइज्ड होगा। ये जो डेटा है ये परमिशनलेस आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, परमिशनलेस है, डेमोक्रेटिक है, ठीक है। इसके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आपके सिमेंटिक वेब, थ्री डी ग्राफिक्स, ये सारी की सारी चीज़ों को इस्तेमाल किया जाएगा। जो वेब 3.0 का सबसे रीसेंट एग्जाम्पल है वो है आपके non fungible tokens, non fungible tokens, ठीक है, एनएफटीज। एनएफटीज बेसिकली क्या होते हैं, एनएफटीज को भी यहीं पे देख लेते हैं हम। मान लो कोई इंसान है जिसको चीज़ें कलेक्ट करने का बड़ा शौक होता है, ठीक है, तो किसी आर्टिस्ट ने कोई पेंटिंग बनाई, बड़ी सुंदर सी उसने पेंटिंग बना दी है, ठीक है, और इस पेंटिंग को ये ए इंसान खरीदना चाहता है, ठीक है, तो ए ने इस पेंटिंग को खरीद लिया। अब इस, इस पेंटिंग के ऊपर ओनरशिप किसकी है? ओनरशिप है ए की। ए जो है वो इस पेंटिंग को ओन करता है। इस ओनरशिप को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या कर दिया जाता है, एक टोकन बना दिया जाता है। ये जो टोकन है, ये टोकन अपने आप में यूनिक होता है। यूनिक क्यों है? क्योंकि ये टोकन क्या दिखाता है, टोकन रिप्रेजेंट करता है ओनरशिप ऑफ दिस पेंटिंग, ठीक है। तो जो टोकन की वैल्यू है, टोकन की वैल्यू भी अपने आप में यूनिक होगी, क्योंकि अगर पेंटिंग महँगी है तो टोकन की वैल्यू ज्यादा, पेंटिंग अगर सस्ती है तो टोकन की वैल्यू कम, ठीक है। तो ओनरशिप दिखाने के लिए एक टोकन बना दिया जाता है। ये जो टोकन है, ये टोकन नॉन फंजिबल होता है। What is the meaning of non fungible? अगर मैं आपसे बोलूं कि मेरे पास आज की डेट में एक रुपए का, मेरे पास आज की डेट में एक रुपए का सिक्का है, ठीक है, तुम्हारे पास भी आज की डेट में एक रुपए का सिक्का है, तुम मेरे सिक्के को ले लो, मैं तुम्हारे सिक्के को ले लेता हूं, तो यहां पे क्या हो गया, मैं अपनी करेंसी को तुम्हारी करेंसी से इंटरचेंज कर सकता हूं। क्यों? क्योंकि एक रुपए की जो वैल्यू है वो दोनों के लिए बराबर है, ठीक है। इस चीज को कहा जाता है फंजिबल करेंसी। फंजिबल करेंसी का मतलब होता है वो currency which can be exchanged, which can be exchange, जिसके दोनों के दोनों पीसेस, ये वाला पीस और ये वाला पीस, इन दोनों की वैल्यू बराबर है, ठीक है। लेकिन जो आपके नॉन फंजिबल आइटम्स होते हैं, अगर मैं इसी की बात करूं, non fungible token, non fungible का मतलब है कि आप इनको एक्सचेंज नहीं कर सकते, आप इनको एक्सचेंज नहीं कर सकते। एक और एग्जांपल ले लेता हूं।
मान लीजिए मेरे पास एक बिटकॉइन है, मैं एक और बिटकॉइन खरीद लेता हूँ, तो अब मेरे पास दो बिटकॉइन हो गए। जो वैल्यू इस एक बिटकॉइन बिटकॉइन के, मान लीजिए एक बिटकॉइन आपके दस हज़ार रुपये का है, तो दूसरा बिटकॉइन भी आपके दस हज़ार रुपये का ही होगा। तो क्योंकि इन दोनों की वैल्यू बराबर है तो मैं इनको आपस में एक्सचेंज कर सकता हूँ, इंटरचेंज कर सकता हूँ। लेकिन जो मैंने यहाँ पे ये नॉन फंजिबल टोकन बनाया है, अपनी ये जो पेंटिंग थी, इस पेंटिंग को की ओनरशिप को रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने जो टोकन बनाया है, इस टोकन की अपनी यूनिक वैल्यू होगी। क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू डिपेंड कर रही है इस पेंटिंग के ऊपर, ठीक है। अब मेरे पास एक एनएफटी है, इसकी वैल्यू है लेट से दस हज़ार रुपये, और मेरे पास एक दूसरा एनएफटी है जिसकी वैल्यू है लेट से दो हज़ार रुपये। क्या ये दोनों के दोनों एनएफटी में आपस में चेंज कर सकता हूँ? नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि दोनों के दोनों एनएफटी अपने आप में यूनिक है, दोनों की अपने आप में वैल्यू है। तो इसीलिए ये जो ओनरशिप रिप्रेजेंट करने के लिए टोकन्स बनाए जाते हैं, इसको कहा जाता है नॉन फंजिबल टोकन्स। अब नॉन फंजिबल टोकन्स का इस्तेमाल क्या है, नॉन फंजिबल टोकन्स आखिर बनाए क्यों जा रहे हैं? पहला तो यही होगा कि आप जो हैं अपनी ओनरशिप स्टैब्लिश कर सकते हैं। दूसरी चीज, नॉन फंजिबल टोकन्स ब्लॉकचेन पे काम करते हैं। नॉन फंजिबल टोकन्स आपके ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं, यानी कि जो भी जो भी पेंटिंग का ही अगर हम एग्जांपल कंटिन्यू करें, इस पेंटिंग के लिए मैंने एक एनएफटी बना लिया, ठीक है, मैंने एक एनएफटी बना लिया जो कि कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ये मेरा एनएफटी है। इसके अंदर मैं अपना कोई डेटा अगर स्टोर करना चाहूँ तो मैंने इस एनएफटी के अंदर अपना डेटा भी स्टोर कर रखा है, ठीक है। और इस एनएफटी के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन एक ब्लॉकचेन पे स्टोर्ड है, ठीक है। ब्लॉकचेन ये बताता है कि ये एनएफटी किस पेंटिंग से डील करता है, इस एनएफटी की ओनरशिप किसके पास है, ठीक है, जिसके पास भी एनएफटी की ओनरशिप है उसी के पास इस पेंटिंग की ओनरशिप है। तो अब अगर कोई भी इंसान इस पेंटिंग को किसी और को बेचने की कोशिश करेगा तो ब्लॉकचेन के ऊपर ये क्लियरली दिख जाएगा कि ये पेंटिंग तो किसी और को बिलोंग करती है, तो यहाँ पे फ्रॉड प्रिवेंट हो जाएगा। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करके बताता हूँ। मान लीजिए एक पेंटिंग है जो कि आज की डेट में ए के पास है, इस पेंटिंग को कोई इंसान चुरा के ले गया और वो सी को बेचने लगा। जब वो सी को बेचने लगेगा तो सी कहेगा कि बी चुरा के लेके गया था और बी सी को बेच रहा है। सी कहेगा मैं तो बी से खरीद रहा हूँ, लेकिन ब्लॉकचेन में दिखा रहा है कि ये पेंटिंग तो ए से बिलोंग करती है, इसका एनएफटी तो ए के पास है, तो यहाँ पे फ्रॉड रुक सकता है, इस तरह की चीटिंग रुक सकती है। प्लस इसमें कोई इंटरमीडिएरी नहीं है, तो जिन लोगों के पास ढेर सारी क्रिप्टो करेंसी आ गई थी उन्होंने क्या करना चालू कर दिया, उन्होंने ढेर सारी एनएफटीज खरीदनी चालू कर दी, ये सोच के कि एनएफटी की वैल्यू फ्यूचर में बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी, ठीक है। लेकिन आज की डेट में एनएफटीज जो है सबको पता है क्रिप्टो करेंसी के साथ क्या हुआ, तो एनएफटी जो है, एनएफटी भी आज की डेट में हमें ज़्यादा यूज़ में देखने को नहीं मिल रहे, ठीक है। नॉन फंजिबल टोकन्स होते हैं ये, सिर्फ ओनरशिप दिखाते हैं। बाकी अगर हमारे नोट्स में कहीं आगे आएगा तो इसको दोबारा से हम कवर कर लेंगे। फिलहाल के लिए मेरे को इतना ही याद आ रहा है इनके बारे में, ठीक है। <clears throat> ये अलग अलग स्टेजेस हैं इंटरनेट कंजम्पशन की, वेब वन, वेब टू और वेब थ्री पॉइंट ओ जो 2021 से स्टार्ट हो चुका है पर पूरी तरह डेवलप नहीं हुआ। It would be based on blockchain.
वेब वन सर्वर्स पे बेस्ड होता था, वेब टू आपके क्लाउड्स पे या फिर प्रीमाइसिस पर होता था। यहाँ पे स्टैटिक वेब पेजेस आते थे, ठीक है। वेब पेजेस हैं, सिर्फ लिखी हुई चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं, वीडियोस वगैरह ये सब नहीं चलता था, मतलब बहुत अच्छे से नहीं होता था। वेब टू के अंदर क्या होने लगा, वेब टू के अंदर सोशल मीडिया आ गया। अब वेब टू के अंदर कंटेंट कौन क्रिएट कर रहा है? जब सोशल मीडिया आ गया तो सोशल मीडिया में कंटेंट क्रिएटर्स तो आप और मेरे जैसे यूजर बन चुके हैं। जो भी डेटा आज की डेट में इंटरनेट पे जा रहा है वो आप और हम क्रिएट कर रहे हैं। ई कॉमर्स वेबसाइट आ गई। वेब 3.0 में आपकी क्रिप्टो करेंसी और एनएफटीज आने लगे जो ब्लैक ब्लॉकचेन पे बेस्ड हैं। यहाँ पे जो कंपनीज रन करती थी वेब पेज को, वही सारा का सारा डेटा ऑन कर, ओन करती थी। वेब 2.0 के अंदर जो आपकी होस्ट एप्लीकेशन है, फॉर एग्जांपल फेसबुक की ऐप, ट्विटर की ऐप, इंस्टाग्राम की ऐप, ये आप जो भी आपके क्लाउड सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं आपको, वो डेटा ओन कर रही हैं। वेब 3.0 में डेटा कोई भी ओन नहीं करता, डेटा यूजर के साथ रहता है। वेब वन के अंदर कोई भी ट्रांजैक्शन पॉसिबल नहीं थी। फिर पेमेंट गेटवेज आपके वेब 2.0 में आने लगे और वेब 3 के अंदर ट्रांजैक्शन आपकी क्रिप्टो टोकन्स के अंदर होने लगी, ठीक है, जैसे कि एनएफटीज, ठीक है। और इससे ज़्यादा आई डोंट थिंक कि आपको ये सब रीड करने की ज़रूरत है। मेटावर्स आपको पता होना चाहिए, मेटावर्स क्या होता है। अच्छा, वेब 3.0 में क्या हो जाएगा, सारा का सारा डेटा जो है वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड होगा। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है, एक पब्लिक लेजर है। तो मान लीजिए ए ने कुछ डेटा तैयार किया था, ए ने कुछ डेटा तैयार किया था, इस डेटा को कॉपी पेस्ट मार के बी ने अपनी वेबसाइट बना डाली। तो बी ने क्या किया, बी ने प्लेजियरिज्म किया है और ब्लॉकचेन के ऊपर एकदम क्लियर क्लियरली हमें दिखाई दे जाएगा कि ये जो डेटा था, इस डेटा की ओनरशिप तो ए के पास थी, तो ये जो प्ले प्लेजियरिज्म है ये आसानी से पकड़ में आ जाएगी, ठीक है। तो ब्लॉकचेन के बहुत सारे यूसेज होते हैं। ब्लॉकचेन जो है बेसिकली डेटा स्टोर करने के लिए बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है। इसीलिए आप देखेंगे कि हम जो लैंड मैपिंग कर रहे हैं, लैंड मैपिंग के अंदर भी हम ब्लॉकचेन का इस्तेमाल कर रहे हैं, इवन इन इंडिया, ठीक है। मेटावर्स क्या होता है ये देखिए, मेटावर्स एक तरह का डिजिटल दुनिया है, डिजिटल दुनिया है जिसके अंदर हर एक इंसान का अपना एक डिजिटल अवतार बन जाएगा, ठीक है। जैसे कि सबसे सिंपल तरीका इसका समझने का क्या है, जब आप गेम खेलते हैं, जब आप गेम खेलते हैं तो ये आपकी गेम चल रही है, ठीक है, आप यहाँ पे बैठे हैं, ठीक है, और आप जो हैं मान लीजिए रेस लगा रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक प्लेयर, आप एक प्लेयर चूज करते हैं, ये जो प्लेयर है ये आपका एवटार बन जाता है, ठीक है। आप जो भी काम करेंगे वो ये प्लेयर करेगा, ठीक है। आप रेस लगाते हैं, ठीक है, और आपके बदले में ये जो एवटार है ये एवटार रेस लगा रहा होता है। इमेजिन करिए कि अब आपने अपनी आंखों के ऊपर, आपने अपनी आंखों के ऊपर एक वर्चुअल रियलिटी या फिर ऑगमेंटेड रियलिटी वाला कैमरा पहन रखा है। आपको ऐसा लग रहा है कि आप सीधा यहीं पे बैठ गए। ये जो एवतार है, ये एवतार आप खुद हैं, आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है। और फिर उसके बाद आप जो भी रेस में काम करना चाह रहे हैं वो कर रहे हैं। इसको मेटावर्स कहा जाता है। मेटावर्स एक डिजिटल दुनिया है जिसके अंदर आप अपना एक एवटार क्रिएट करते हैं, आप अपना एवटार क्रिएट करते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे आप इस वर्चुअल दुनिया के अंदर ही घुस गए हैं, ठीक है। तो आने वाले टाइम के अंदर क्या होगा, पूरी की पूरी क्लासरूम्स ऐसे लगा करेंगी कि टीचर का एवेटार यहाँ पे खड़ा है और वो बच्चों को पढ़ा रहा है, और आप अपने घर पे, अपने घर पे आपने अपनी आंखों के ऊपर वर्चुअल रियलिटी वाला चश्मा पहन रखा है और आपका एवेटार यहाँ पे बैठा हुआ है और आपको ऐसा लग रहा है कि आप खुद क्लास में प्रेजेंट हैं और आप चीज़ों को समझ रहे हैं, ठीक है। इस तरह की चीज़ें आपको आने वाले समय में देखने को मिलेगी। इसको मेटावर्स कहते हैं। मेटावर्स बेसिकली आपकी एक डिजिटल दुनिया क्रिएट हो जाएगी जिसमें आपका एवेटार क्रिएट किया जाएगा, ठीक है। Metaverse is about creating digital avatars and interacting with others in virtual spaces. Virtual spaces में ही ये होगा, ठीक है। अच्छा, और ज़रूरी नहीं है कि मेटावर्स आपका ब्लॉकचेन पे ही हो, मेटावर्स आपका बिना ब्लॉकचेन के भी काम कर सकता है, ठीक है। इंडिया के अंदर टिकटॉक का एक राइवल बनाया गया जिसका नाम है चिंगारी, ठीक है। तो चिंगारी ने भी क्या कहा है, चिंगारी के जो क्रिएटर्स हैं वो भी अब वेब 3.0 के ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं और वो अपना एक टोकन बना रहे हैं जिसका नाम है डॉलर गारी। चिंगारी का डॉलर गारी कर दिया, ठीक है। आई थिंक ये सी होना चाहिए था, डॉलर गारी है, ठीक है। <clears throat> ठीक है, ये फिर कुछ और स्टार्टअप्स के नाम दिए हुए हैं, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। डार्क वेब का अब हम अगली वीडियो के अंदर कर लेते हैं, ठीक है। डार्क वेब वैसे पुराना हो चुका है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर हुए हैं, ठीक है। अगली वीडियो के अंदर बाकी रिमेनिंग टॉपिक्स कर लेते हैं। डार्क वेब की बात करते हैं। देखिए, जब हम इंटरनेट यूज़ करते हैं, आप और मैं, जो भी हम इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, जो हम गूगल क्रोम यूज़ करके, क्रोम फायरफॉक्स जो भी यूज़ कर रहे हैं, जो हम इंटरनेट यूज़ करते हैं उस इंटरनेट को कहा जाता है सरफेस वेब। सरफेस वेब क्यों? क्योंकि इसके अंदर लोगों ने अपनी वेबसाइट्स बनाई हुई है। वेबसाइट्स को मैं क्या कह सकता हूँ, लोगों ने अपने पेजेस बनाए हुए हैं और उन्होंने अपने इन पेजेस को डिस्कवरेबल किया हुआ है। डिस्कवरेबल का क्या मतलब है, आप गूगल के अंदर सर्च करते हैं, ठीक है, आप गूगल के अंदर मान लीजिए आपने सर्च किया व्हाट इज क्रिप्टो करेंसी, ठीक है, तो जितनी भी वेबसाइट या पेजेस हैं जहां पे व्हाट इज क्रिप्टो करेंसी का आंसर होगा, वो सारे के सारे पेजेस आपके सर्च रिजल्ट के अंदर आ जाएंगे। आप उसको सर्च करके ढूंढ सकते हैं। ये सर्चिंग क्यों पॉसिबल हो रही है? क्योंकि जब भी कोई वेबसाइट बनाता है तो वो अपने पेज को इंडेक्स कर देता है, इंडेक्स कर देता है। इंडेक्स करने का मतलब ये है कि इसके अंदर वो ऐसे कीवर्ड्स डालेगा कि अगर कोई उन कीवर्ड्स को सर्च करेगा तो उनका पेज खुल जाएगा। इसको इंडेक्स कर देता है, वो इंटरनेट के साथ लिंक कर देता है और इंडेक्सिंग के बाद उसका जो ये पेज है ये डिस्कवरेबल बन जाता है और आप गूगल पे कोई भी चीज़ सर्च करेंगे तो उसका पेज आपको दिखाई देने लगेगा, ठीक है। ये होता है सरफेस वेब। सरफेस वेब को अगर मैं सिंपल भाषा में बताऊं तो सरफेस वेब में आपको क्या देखने को मिल रहा है कि जो भी वेबसाइट्स, जो भी पेजेस हैं वो इंडेक्स्ड हैं। इंडेक्स्ड होने की वजह से ये जो पेजेस हैं ये डिस्कवरेबल है। डिस्कवरेबल का क्या मतलब है, you can search them, you can search them, ठीक है। तो एक तो ये आपकी चीज हो गई। दूसरी चीज देखिए, आप सभी ने कभी ना कभी इंटरनेट बैंकिंग यूज की होगी। इंटरनेट बैंकिंग में क्या होता है, आप जब इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करने जाते हैं तो लॉगिन करने के लिए एक पेज खुल जाता है, ठीक है, एक पेज खुल जाता है। इसके अंदर आपको अपना यूज़र नेम डालना होता है, इसके अंदर आपको अपना पासवर्ड डालना होता है। यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के बाद जो पेज खुलता है, जो ये वाला पेज खुला, ये वाला पेज इंडेक्स्ड नहीं होता, ये वाला पेज डिस्कवरेबल नहीं होता। क्या मैं कभी भी एग्जांपल ले लेता हूँ, सुमित, सुमित का, सुमित ने इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी ले रखी है, ठीक है। क्या मैं कभी भी गूगल पे सर्च कर सकता हूँ कि सुमित का, सुमित के अकाउंट को दिखा दो मुझे? गूगल उसको नहीं दिखा पाएगा। क्यों? क्योंकि जो सुमित का ये अकाउंट है ये प्रोटेक्टेड है, प्रोटेक्टेड है पासवर्ड के अंदर। इस चीज को कहा जाता है deep web. Deep web, deep web का क्या मतलब है? यहाँ पे जो पेजेस हैं वो इंडेक्स नहीं है, ये जो पेजेस हैं ये डिस्कवरेबल नहीं है। जिस भी इंसान का ये पेज होगा वो इंसान जब इसके अंदर अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालता है तभी इसको ये खोल पाता है, ठीक है। ये वाले पेजेस डिस्कवरेबल नहीं है, लेकिन आप फिर भी अपने ऑर्डिनरी वेब ब्राउजर, आप ऑर्डिनरी वेब ब्राउजर को यूज करके इन पेजेस को एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। आपको अपनी ईमेल के अंदर लॉगिन करना है, ईमेल लॉगिन करने के लिए भी आपको पासवर्ड डालना होता है, लेकिन ब्राउजर कौन सा यूज कर रहे हो, जो आप नॉर्मली यूज करते रहते हो वही है। आपके ईमेल को कोई और सर्च नहीं कर सकता, सिर्फ आप ही उसको खोल सकते हैं अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल के। तो अब सबसे पहली चीज़ क्या होगी? सबसे पहली चीज़ वो है जिसको आसानी से सर्च किया जा सकता है, कोई भी गूगल सर्च में उसको ढूंढ लेगा और उसको एक्सेस कर सकता है। दूसरा हो गया जो कि आपके पासवर्ड से प्रोटेक्टेड है, जिनको आप गूगल में सर्च नहीं कर सकते। हर एक इंसान के लिए अपना पेज खुलता है और इसमें वो यूजर नेम और लॉगिन पासवर्ड डाल के लॉगिन कर पाएगा, ठीक है। लेकिन ये दोनों की दोनों चीज़ें, जो पहला केस था, जो सेकंड केस था, इन दोनों ही चीज़ों के अंदर आपको किसी स्पेशल ब्राउजर की जरूरत नहीं है, आप अपने नॉर्मल ब्राउजर को यूज करके ये सारे काम कर पा रहे हो। तीसरा केस क्या होता है? तीसरा होता है आपका हिडन वेब। हिडन वेब का क्या मतलब है? इंटरनेट पे कुछ ऐसी साइट हैं जिनको आप अपने नॉर्मल ब्राउजर से नहीं खोल सकते। इनके लिए आपको स्पेशल ब्राउजर चाहिए होते हैं और ये जो स्पेशल ब्राउजर है, ये स्पेशल ब्राउजर अनोनिमिटी मेंटेन करके रखते हैं। ये स्पेशल ब्राउजर ये पता नहीं लगने देते कि कौन इन वेबसाइट को खोल रहा है, इन वेबसाइट के ऊपर क्या काम हो रहा है। गूगल पे आप चाहे कितना भी सर्च करते रहें, आप कभी भी इन साइट के ऊपर नहीं आ पाएंगे। इनको खोलने के लिए आपको इस वेबसाइट का स्पेसिफिक आईपी एड्रेस चाहिए होता है। जब तक आपको इन वेबसाइट का आईपी एड्रेस नहीं पता होगा तब तक ये नहीं खुलेंगी। प्लस इन्हें खोलने के लिए आपको स्पेशल, स्पेशल ब्राउजर्स चाहिए होते हैं, स्पेशल ब्राउजर। और उसके अंदर एक जो एग्जांपल है, एक जो नाम है वो है the onion, the onion router, the onion router या फिर रूटर, <clears throat> ठीक है। तो द अनियन राउटर, जिसको टी ओ आर के नाम से भी जानते हैं, जैसे अनियन की अलग-अलग लेयर होती है, ऐसे ही अनियन राउटर की भी अलग-अलग लेयर्स होती हैं, ताकि अगर कोई लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, कोई लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी इनको पकड़ने की भी कोशिश करे तो उनको ढेर सारी लेयर्स को बाईपास करना पड़े, उनको क्रॉस करना पड़े, उसी के बाद ये पता चल पाएगा कि इस राउटर को, इस ब्राउजर को कौन यूज कर रहा है। ये जो आपका हिडन वेब होता है, इस वेब को कहा जाता है डार्क वेब।
डार्क वेब, क्योंकि ये हमें पता नहीं है कहाँ पे है, इसको आसानी से एक्सेस नहीं कर सकते, इसलिए इसको डार्क वेब कह देते हैं। अब डार्क वेब का कुछ फायदा भी है और कुछ नुकसान भी है। फायदा क्या है डार्क वेब का? देखिए, किसी देश के अंदर डिक्टेटोरियल रिजाइम है, वहाँ के लोगों को बहुत ही दबा के रखा जाता है और वहाँ के लोग जो हैं दुनिया तक अपनी बात पहुँचाना चाहते हैं, तो वो डार्क वेब का इस्तेमाल करके अपनी बात दुनिया तक पहुँचा सकते हैं, ठीक है। दूसरा, जो आपके रेफ्यूजीज हैं, रेफ्यूजीज को कोई भी बात करनी है, कोई पॉलिटिकल विक्टिम है, उसको अपनी कोई बात किसी इंसान तक पहुंचानी है, उसको पता है कि अगर मैंने पब्लिक में ये लिख दिया तो मुझे मार दिया जाएगा, तो ये जो डार्क वेब है, ये डार्क वेब जर्नलिस्ट की मदद करते हैं, जर्नलिस्टों की भी बहुत मदद करते हैं डार्क वेब। लेकिन इसके साथ दिक्कत क्या है, क्योंकि डार्क वेब छुपा हुआ है, यहाँ पे अनोनिम अनोनिमिटी को बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है कि कौन यूज़ कर रहा है ये पता ना चले, तो उस वजह से यहाँ पे ढेर सारी इलीगल काम भी होते हैं, जैसे कि आर्म्स ट्रैफिकिंग। आर्म्स ट्रैफिकिंग की सारी डील जो है वो आपके डार्क वेब पे होती है। आपकी ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गई, ड्रग स्मगलिंग हो गया, ये सारे के सारे काम आपके डार्क वेब के ऊपर हो रहे हैं, क्योंकि इनको ढूंढ पाना, इनको कैच कर पाना मुश्किल हो जाता है। तो ये आपका डार्क वेब होता है। इसके अलावा इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है डार्क वेब के बारे में, ठीक है। डार्क वेब क्या है? कंप्यूटर का वो नेटवर्क है which is not accessible through normal search engine. यहाँ पे हमें स्पेशल सर्च इंजन चाहिए होते हैं, जैसे कि द अनियन राउटर, ये अनोनिमिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। We need special software to get into the network of computer. तो हम कह सकते हैं कि डार्क वेब वो वेब है जो कि इंटेंशनली हाइड किया गया है ताकि अनोनिमिटी बनी रहे। तीन तरह के आपको सर्विसेज देख ली, surface web, deep web, dark web. Surface web में तो आपके नॉर्मल चीज़ें जो हम गूगल करते रहते हैं। डीप वेब के अंदर क्या आ जाएगा, आपका medical record, subscription information, government resources, scientific reports, ये सारी की सारी आपके डीप वेब में होती है। ये छुपी हुई हैं, आपको इसके लिए पासवर्ड चाहिए होगा, लेकिन आप नॉर्मल ब्राउजर से इनको एक्सेस कर सकते हैं। डार्क वेब वो है जिसके लिए आपको स्पेशल ब्राउजर्स चाहिए होते हैं, जैसे कि द अनियन राउटर, इसीलिए इनको अनियन साइट्स भी कहते हैं, ठीक है। ड्रग ट्रैफिकिंग हो रही है, पॉलिटिकल प्रोटेस्ट यहाँ पे ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं। सरफेस वेब केवल टेन टू फिफ्टीन परसेंट है, ये सारे के सारे वेब पेजेस इंडेक्स्ड होते हैं by search engine. Deep web जो है ये इंडेक्स्ड नहीं होते, यानी कि आप इनको सर्च नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नॉर्मल आप सर्च करके इनको ढूंढ नहीं सकते। इसके लिए आपको क्या करना होगा, about 75 to 80 percent of the web content is deep web. इसके लिए आपको मतलब एग्जांपल क्या, आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स, आपको यूजर नेम और पासवर्ड चाहिए, ईमेल, यूजर नेम और पासवर्ड चाहिए, दीज आर पासवर्ड प्रोटेक्टेड, ये लिखा हुआ, ठीक है। और डार्क वेब क्या होते हैं, विच इज इंटेंशनली हिडन, ठीक है। द अनियन राउटर आप याद रखेंगे, ब्राउजर अनोनिमिटी नेटवर्क आप याद रखेंगे। फीचर्स क्या क्या होते हैं डार्क वेब के? डार्क वेब के फीचर्स, सबसे पहला फीचर, डार्क वेब को आप तभी एक्सेस कर पाओगे जब आपके पास एग्जैक्ट आईपी एड्रेस है उस वेबसाइट का, ठीक है। ये जो डार्क वेब है, dark web does not provide any protection against malware virus attack. अगर आप अपने कंप्यूटर पे किसी तरह डार्क वेब को एक्सेस भी कर लेते हैं तो हो सकता है कि आपको ढेर सारे वायरस या मालवेयर का सामना करना पड़ जाए, ठीक है। <clears throat> तो इसीलिए इसको देख के यूज़ करना होता है, ठीक है। और यहाँ पे आपकी कुछ लेजिटिमेट एक्टिविटीज़ भी हो रही हैं डार्क वेब के ऊपर, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। डिक्टेटोरियल रिजाइम के अगेंस्ट बातें बाहर पहुँचाना, जर्नलिस्ट की मदद करना, विसल ब्लोअर जैसे कि एडवर्ड स्नोडन, इसने सारे डॉक्यूमेंट्स लीक कहाँ किए थे, अपनी एनोनिमिटी मेंटेन करके डार्क वेब पे ही लीक करने की कोशिश की थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इलेजिटिमेट एक्टिविटी भी हो रही है, जैसे कि सारा का सारा वो इलीगल काम, drug trafficking, cyber terrorism, hacking, organised crime, सारे के सारे आपके यहीं से ही हो रहे हैं, ठीक है। थ्रेट्स आप देख सकते हैं, threats is not very important. Content delivery network क्या होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ी सी डेफिनेशन देखेंगे इसकी हम बस। इंटरनेट पे आपको ढेर सारा कंटेंट देखने को मिलता है, ठीक है। अब जो कंटेंट है, मान लीजिए कोई एक ऐसी वेबसाइट है जो यूएस के लिए भी कंटेंट बना रही है, इंडिया के लिए भी कंटेंट बना रही है, बांग्लादेश के लिए भी कंटेंट बना रही है, ठीक है। अब कोई भी वेबसाइट होगी, उस वेबसाइट के अंदर आपके ढेर सारे इंफॉर्मेशन होती है, जैसे कि आपके एच टी एम एल पेजेस होंगे, ठीक है। ये सब आपको नहीं समझ में आ रहा कि एच टी एम एल पेजेस क्या होते हैं, आपको समझना भी नहीं है, बस इतना समझ लीजिए कि हर वेबसाइट के ऊपर ढेर सारी चीज़ें होती हैं, ढेर सारी इमेजेस होती हैं, ठीक है। कुछ वेबसाइट पे आपकी वीडियोस भी होती हैं। अब आ, कुछ वीडियोस ऐसी हैं, मान लीजिए एक वेबसाइट है जो कि यूएस के लिए भी कंटेंट बना रही है, इंडिया के लिए भी और बांग्लादेश के लिए भी, और इसकी वेबसाइट पे आपको ये तीनों की तीनों वीडियोस देखने को मिल रही हैं, लेकिन आपको पता है कि इंडिया के अंदर एक पर्टिकुलर टाइप की वीडियोस, एक पर्टिकुलर टाइप की इमेजेस देखने को मिलेंगी, बांग्लादेश में दूसरे टाइप की देखने को मिलेंगी। तो ये वेबसाइट क्या करती है, जो भी ज्योग्राफिकल लोकेशन होती है उस ज्योग्राफिकल लोकेशन के पास ही ये जो कंटेंट है जो कि इस देश के अंदर ज़्यादा देखा जा रहा है, इस कंटेंट की कुछ चीज़ों को स्टोर करके रख लेती है। जैसे कि कुछ इमेजेस, मेरे वेबसाइट के ऊपर एक इमेज है, जब भी मेरी वेबसाइट खुलती है तो ये वाली इमेज जो है ये लोड होती है, ठीक है। तो इस इमेज को क्या किया जाएगा, इस इमेज को एक कैश मेमोरी के अंदर, ठीक है, मेरी ज्योग्राफिकल लोकेशन के पास स्टोर करके रख दिया जाएगा। कई कई बारी ये मेरे खुद के कंप्यूटर के अंदर भी स्टोर हो जाती है, ठीक है। लेकिन अभी हम खुद के कंप्यूटर की बात नहीं कर रहे, हम ज्योग्राफिकल लोकेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरी वेबसाइट पे एक पेज है जिसकी कुछ इमेजेस हैं जो हर बार लोड होती है। तो मैं क्या करूंगा, मैं अपनी वेबसाइट को इंडिया के लिए जो रेलेवेंट इमेजेस हैं उन रेलेवेंट इमेजेस को एक कैश मेमोरी में इंडिया के पास की किसी ज्योग्राफिकल लोकेशन में स्टोर करके रखूंगा। तो अब इंडिया से मेरी वेबसाइट को अगर कोई खोलेगा तो ये वाली इमेज जो है ये बड़ी जल्दी से लोड हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो होता है ना, इसको कहा जाता है content delivery network. Content delivery network के अंदर क्या करते हैं, आपके ज्योग्राफिकली डिस्ट्रीब्यूटेड ग्रुप्स बना देते हैं, ठीक है। अलग अलग ज्योग्राफी के लिए कुछ ग्रुप्स बना देते हैं और उन ग्रुप्स के लिए कुछ सर्वर्स बना दिए जाते हैं, ठीक है। ज्योग्राफिकली डिस्ट्रीब्यूटेड सर्वर्स कह लीजिए आप इनको। ये जो सर्वर है, ये सर्वर मान लीजिए इंडिया के लिए जितने भी रेलेवेंट कंटेंट था उस रेलेवेंट कंटेंट की कुछ इमेजेस यहाँ पे डाल के रख दी हैं ताकि ये जल्दी से ओपन हो जाए। तो ये जो सर्वर है ये इंडिया रेलेवेंट इमेजेस इसके अंदर कंटेंट होंगी और ये इंडिया को, इंडिया के अंदर उस पेजेस को आसानी से खुलने में मदद करता रहेगा, ठीक है।
तो ऐसी बांग्लादेश के पास में कुछ ग्रुप ऑफ सर्वर्स बना दिए जाएंगे और ये सर्वर्स क्या करेंगे, बांग्लादेश रेलेवेंट इमेजेस को स्टोर करके रखेंगे। तो भले ही वेबसाइट आपकी यूएस के अंदर है, लेकिन उसकी कुछ इमेजेस जो हैं वो इंडिया के पास के सर्वर में है, कुछ इमेजेस जो हैं वो बांग्लादेश के पास के सर्वर में है, ठीक है। और इसको कहा जाता है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। ये बेसिकली एक तरीका है जिससे जल्दी आप इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं, वरना क्या होगा, बार बार इंफॉर्मेशन यूएस से इंडिया बांग्लादेश तक पहुंचेगी, जिसमें हो सकता है टाइम लग जाए। तो कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क सिर्फ आपके पास लेके आ रहा है कुछ इमेजेस को, ठीक है। जैसे आपके कंप्यूटर में कैश मेमोरी होती है ना, अगर कोई टेक्निकल बैकग्राउंड से है तो वो कैश मेमोरी से समझ जाएगा। ये एक तरह से वही कैश मेमोरी की तरह है but on a geographical location, ठीक है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को देख लेते हैं। बहुत बार ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में बात की हुई है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बेसिकली आपके रिकॉर्ड्स मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ये एक तरह का लेजर होता है। जो लेजर का काम होता है, लेजर क्या देखता है, जितनी भी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, जितनी भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उन सभी एक्टिविटीज़ को ये रिकॉर्ड करता रहता है। सबसे अच्छी बात यह है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का ये जो लेजर है, ये लेजर डिसेंट्रलाइज्ड है। डिसेंट्रलाइज्ड का क्या मतलब है, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लीजिए आज की डेट में ए बी के साथ कोई बैंकिंग ट्रांजैक्शन कर रहा है। ए जब बी के साथ कोई बैंकिंग ट्रांजैक्शन करता है तो ए की जो ट्रांजैक्शन है वो किसी बैंक के पास जाएगी, बैंक उसको वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद उसको फिर वो बी के खाते में डाल देगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे एक इंटरमीडिएरी की जरूरत पड़ रही है। अब मान लीजिए सैटरडे या संडे है, सैटरडे या संडे है, या फिर जो भी एम्प्लॉय है जिसको वेरीफाई करना है वो अपने लंच ब्रेक पे है, ट्रांजैक्शन वेरीफाई नहीं कर पा रही, इसमें डिले हो गया, इसमें डिले हो गया, ठीक है। कई बार होता है डिले हो जाते हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है, बैंक का सर्वर डाउन है, बैंक का सर्वर डाउन है which led to delay. Plus इसके अंदर एक इंटरमीडियरी आ रहा है, तो ये इंटरमीडियरी भी कुछ ना कुछ तो पैसे ले रहा होगा, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा पे भी करना पड़ सकता है, कमीशन हो या कोई भी चीज़ हो, फीस हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होते हैं। तो जब भी ए बी के साथ ट्रांजैक्शन कर रहा है थ्रू अ बैंक, तो उसके अंदर डिलेज भी इन्वॉल्व होते हैं, उसके अंदर कुछ कॉस्ट भी इन्वॉल्व होती है। नाउ इमेजिन अ सिस्टम जिसके अंदर, जिसके अंदर एक पब्लिक लेजर है, जिसके अंदर एक पब्लिक लेजर है, पब्लिक लेजर। अब इस लेजर के अंदर ए की सारी की सारी इंफॉर्मेशन लिखी है कि ए के पास कितना पैसा है, ठीक है। ए जब बी को कोई पैसा देता है, मान लीजिए बी यहाँ पे है, बी के पास जितना पैसा है वो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखी हुई है। मैं सिर्फ एक सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, एक्चुअली में आपके पास कितना पैसा है ये लोगों को पता नहीं चलता है, सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ कि जो इन्फॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन इज पब्लिकली अवेलेबल, ठीक। तो इसके अंदर ए जो है।
ए के पास, ए ने क्या किया, ए ने सौ रुपये ट्रांसफर करे बी के पास, तो हमें इसके लेजर में दिखाई देने लग जाएगा कि ए ने फलाना फलाना डेट को सौ रुपये उसके खाते से निकले हैं और हमें बी के खाते में फलाना फलाना डेट पे सौ रुपये आते हुए दिख जाएंगे। अब ये पब्लिकली अवेलेबल है, तो क्या इसके अंदर वेरिफिकेशन करने के लिए जो ट्रांजैक्शन हुई है कि सौ रुपये ए ने बी को दिए, ये वेरिफिकेशन करने के लिए क्या हमें किसी इंटरमीडिएरी की जरूरत है? हमें इंटरमीडिएरी की इसके अंदर कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इंटरमीडिएरी की अगर हमें ज़रूरत नहीं है तो ए से जो बी के पास पैसा जा रहा है, क्या उसके अंदर कोई डिले होगा? उसके अंदर डिले ना के बराबर हो जाएगा, थोड़ा बहुत हो सकता है, ना के बराबर रहेगा। जब इंटरमीडिएरी इन्वॉल्व नहीं है तो क्या इसमें कॉस्ट इन्वॉल्व होगी? इसमें कॉस्ट भी इन्वॉल्व नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे ए से पैसा था वो बी के अंदर चला गया, लेकिन अब सवाल आता है कि क्या इसके अंदर कोई वेरिफिकेशन नहीं होगी? बेसिकली ये जो लेजर है, जितने भी लोग ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इस, उसको यूज़ कर रहे होंगे, वो सारे के सारे इस इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं कि ए से पैसा गया है और बी के पास आया है। तो यहाँ पे कुछ लोग होते हैं, ये जो लोग होते हैं ये लोग खुद ही वेरीफाई कर देते हैं। तो यहाँ पे कोई एक इंटरमीडिएरी वेरीफाई नहीं कर रहा, लोग खुद ही वेरीफाई कर देंगे। और वेरीफाई करने के लिए इन लोगों को कुछ ना कुछ इंसेंटिव दिया जाता है। वेरीफाई करने के लिए इन लोगों को कुछ ना कुछ इंसेंटिव मिलता जाता है। पहले वेरीफाई करने वाले लोगों को क्या कहा जाता था? माइनर्स कहा जाता था, ठीक है। तो इस तरह से आपका पूरा का पूरा ब्लॉकचेन काम करता है। अब ये तो हो गया समझाने की कोशिश। एग्जाम पास में हो सकता है कि आपको चीज़ें समझ में ना आई हो, तो अगर चीज़ें समझ में नहीं आई हैं तो फिर मैं आपको ये बता देता हूँ कि क्वेश्चन कहाँ से आएगा और आपको क्या-क्या इसमें याद रखना है। देखिए ब्लॉकचेन क्या है, पहली चीज़ आप याद रखेंगे, ब्लॉकचेन एक ऐसा लेजर है जिसके अंदर आपके सारे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड जो हैं वो पब्लिकली अवेलेबल रहती है। ये डिसेंट्रलाइज्ड है, ये डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है, ये एक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है जिसके अंदर ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड रहेगा। इसके अंदर इंटरमीडिएरी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, जिसकी वजह से जो ट्रांजैक्शन है उसमें डिले कम होता है। इसके अंदर जो कॉस्ट इन्वॉल्व होती है, कॉस्ट इन्वॉल्व बहुत ही कम होती है, ठीक है। बैंकिंग की रिक्वायरमेंट इसके अंदर नहीं है, बैंक्स की रिक्वायरमेंट इसके अंदर नहीं पड़ती क्योंकि इंटरमीडिएरी की रिक्वायरमेंट नहीं है। और बेनिफिट्स इसके क्या हैं? बेनिफिट्स इसके <clears throat> पहला तो जो बैंक्स हैं, बैंक्स की हैकिंग हो सकती है, but it is almost near to impossible to hack a blockchain technology. क्यों? क्योंकि इसके अंदर हर एक चीज़ जो है वो पब्लिकली अवेलेबल है। कहीं पे कोई दिक्कत होगी, कोई गड़बड़ होगी तो दूसरी जगह से वो रेज कर दिया जाएगा। बेसिकली क्या होता है, जितने भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंदर लोग इन्वॉल्व हैं, मान लीजिए ये सारे के सारे लोग इन्वॉल्व हैं इस ब्लॉक, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंदर, ठीक है, इन सारे लोगों को क्या कहेंगे, इनको नोड्स कहा जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, ए ने, ए ने कहा कि बी मुझे कुछ पैसे दे, ए ने रिक्वेस्ट करी कि बी मुझे कुछ पैसे दे। ए जो ये रिक्वेस्ट करेगा इसकी इंफॉर्मेशन हर एक इंसान के पास पहुंच जाएगी, हर एक नोड पे इसकी इंफॉर्मेशन पहुंच जाएगी कि ए जो है बी से पैसे मांग रहा है। फिर उसके बाद जब बी ए को पैसे दे देगा उसकी इंफॉर्मेशन हर एक नोड पे पहुंच जाएगी। अब इन सभी लोगों के पास इंफॉर्मेशन पहुंच चुकी है और इन्हीं में से कोई लोग जो हैं वो इस ट्रांजैक्शन को वेरीफाई भी कर देंगे खुद ही।
ठीक है, जो भी फ्री है वो वेरीफाई कर देगा। वेरीफाई करने के लिए ये माइनर्स कहलाए जाते थे। वेरीफाई करने के लिए पहले इनको ब्लॉकचेन दी, वो सॉरी, इनको बिटकॉइंस में पैसे दिए जाते थे, फिर उसके बाद कुछ और इनको जो है इंसेंटिव दिया जाता है काम करने के लिए, लेकिन वो बहुत ही कम होता है, पर ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो है वो काफ़ी कम हो जाती है। तो इस तरह से ये वेरिफिकेशन होती रहती है और ट्रांजैक्शन जो है वो हमेशा सिक्योर तरीके से, सिक्योर तरीके से ट्रांजैक्शंस होती रहेंगी इसके अंदर, ठीक है। अब इसका बेनिफिट एक तो यही हो गया कि हैकिंग फ्री है, डिले नहीं हो रहे, कॉस्ट नहीं हो रहे, बैंकिंग्स जो हैं बैंकिंग्स नहीं है। हम कह सकते हैं कि ब्लॉकचेन के अंदर there is no centralised authority, centralised authority नहीं है ब्लॉकचेन के अंदर, मतलब रिक्वायरमेंट नहीं है। आप करना चाहो तो कर सकते हो लेकिन रिक्वायरमेंट नहीं है। ये ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है, क्यों? क्योंकि पब्लिकली अवेलेबल है। यहाँ पे चीटिंग या फिर फ्रॉड के जो चांसेस हैं, चीटिंग और फ्रॉड के जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएंगे। और ये फास्टर भी है, ठीक है। आई थिंक इतने पॉइंट्स मोर देन इनफ रहने चाहिए। एक बार नोट्स से देख लेते हैं ये नोट्स क्या कह रहे हैं। नोट्स कह रहे हैं ब्लॉकचेन क्या है, एक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है जो कि डिसेंट्रलाइज्ड है, जिसमें ट्रांजैक्शनल डेटा को शेयर किया जाता है across a large network of untrusted entities, ठीक है। ब्लॉकचेन जो है वो किसी भी सेंट्रल अथॉरिटी में काम नहीं कर रही है। It is not owned by any single authority, कोई एक सिंगल अथॉरिटी इसको ओन भी नहीं कर रही है। शुरुआत में क्रिप्टो करेंसी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब आप देखेंगे लगभग हर एक जगह पे इसका इस्तेमाल हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। नॉन क्रिप्टो करेंसी के अंदर भी इसका इस्तेमाल हमें देखने को मिलता है। तो आज की डेट में देखिए ये सारे के सारे ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड रख सकता है। तो एक ट्रांजैक्शन है जो कि बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल हो जाती है, वो है लैंड रिकॉर्ड्स। तो लैंड रिकॉर्ड्स को भी अब ब्लॉकचेन के थ्रू ही मेंटेन करने की कोशिश हो रही है, प्रॉपर्टी रिकॉर्ड्स को। Death death sorry digital certificate, चाहे वो डेथ का हो, एजुकेशन का हो, बर्थ का हो, वो सारे के सारे भी यहाँ पे स्टोर किए जा सकते हैं। सप्लाई चेन को मैनेज करने के भी काम आएगा ये, ठीक है। ई नोटरी सर्विसेज भी प्रोवाइड की जा सकती हैं यहाँ पे, ठीक है। बहुत सारे इनके काम है, लगभग हर एक जगह पे आपको ब्लॉकचेन का काम, जहां पे भी थोड़ा बहुत भी रिकॉर्ड मेंटेन करना है वहां पे ब्लॉकचेन का काम आ ही जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कि हेल्थ में भी इसका काम है, एग्रीकल्चर में भी इसका काम है। हेल्थ के भी तो रिकॉर्ड होते हैं, एग्रीकल्चर की सप्लाई चेन होती है, तो जहां पे भी सप्लाई चेन या रिकॉर्ड होगा वहां पे इसका काम आ जाता है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं कि इनको आखिर पैसे किस तरह से दिए जा रहे हैं। तो उसके लिए आपको दो कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, एक है आपका प्रूफ ऑफ स्टेक और दूसरा है आपका प्रूफ ऑफ वर्क। थोड़ा सिंप्लीफाई करके समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, जगह की अब रिक्वायरमेंट होगी।
देखिए कोई भी आपकी जो ट्रांजैक्शन होती है, ठीक है, उस ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड मेंटेन रखना चाहिए, ठीक है। कोई भी ट्रांजैक्शन हो रही है उसका अगर रिकॉर्ड नहीं है तो फिर उसके अंदर फ्रॉड के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। आज की डेट में जब आप ट्रांजैक्शन करते हैं, ए से कोई पैसा बी के पास जाता है तो बीच में एक बैंक इन्वॉल्व होता है। ये जो बैंक है ये पूरा का पूरा रिकॉर्ड मेंटेन करके रखेगा। अब बैंक क्या है? बैंक एक ट्रस्टेड अथॉरिटी है। बैंक के ऊपर हमें ट्रस्ट होता है कि बैंक कोई फ्रॉड नहीं कर रहा, ठीक है, और यूजुअली बैंक करते भी नहीं है, ठीक है। लेकिन ब्लॉकचेन के अंदर क्या होता है? ब्लॉकचेन के अंदर आपके बैंक्स इन्वॉल्व नहीं होते, ब्लॉकचेन के अंदर आपके अनट्रस्टेड लोग इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। जितने भी आपके लोग जो कि एक ब्लॉकचेन के अंदर इन्वॉल्व हैं, इन लोगों को क्या कहा जाता है? इन लोगों को नोड्स कहा जाता है। क्या कहेंगे इनको हम? इन्हें हम नोड्स कह देते हैं, इन्हें हम नोड्स कह देते हैं। मान लीजिए ए है, ए और बी के बीच में कोई ट्रांजैक्शन हो रही है, ए ने रिक्वेस्ट करी बी से कि फलाना फलाना ट्रांजैक्शन कर दे। जब ए रिक्वेस्ट रेज करता है तो सभी के सभी जो नोड्स हैं, सभी नोड्स के पास नोटिफिकेशन चली जाती है कि ए ने कुछ रिक्वेस्ट किया है। फिर उसके बाद बी ने ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर दी। फिर जैसे ही बी ट्रांजैक्शन कंप्लीट करेगा वैसे ही सारे नोड्स के पास एक रिक्वेस्ट वो चली जाती है नोटिफिकेशन कि बी ने कोई ट्रांजैक्शन की है, बी ने कोई ट्रांजैक्शन की है। बेसिकली बी ने क्या किया, मान लीजिए बी ने सौ रुपये ए को दे दिए, तो बी ने क्या किया, बी ने अपने सौ रुपये की जो ओनरशिप है, बी ने अपने सौ रुपये की ओनरशिप लूज कर दी और ए के पास वो सौ रुपये की ओनरशिप आ गई, ए के पास सौ रुपए की ओनरशिप आ गई, ठीक है। अब ये जो ट्रांजैक्शन हुई है, ये जो ओनरशिप में शिफ्ट हुआ है, ये शिफ्ट, ये शिफ्ट एक लेजर में रिफ्लेक्ट होना चाहिए, ठीक है। अगर बैंक इन्वॉल्व होती तो बैंक बी के खाते में और ए के खाते के अंदर इसको रिफ्लेक्ट कर देती, लेकिन अब कोई बैंक इन्वॉल्व नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंदर भी लेजर को मेंटेन किया जाता है, एक लेजर बनता है, उस लेजर के अंदर सारे नोड्स वालों की इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। जितनी ट्रांजैक्शन हो रही है वो ट्रांजैक्शन इन लेजर में रिकॉर्ड होती रहती है। और ये जो लेजर है ये सेम लेजर इसके पास भी होगा, इसके पास भी होगा, इसके पास भी होगा, इसके पास भी, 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 सबके पास सेम लेजर है। सबके पास सेम लेजर है तो सबके पास सेम इंफॉर्मेशन है। अब क्या हुआ है, अब लेजर के अंदर एक नया चेंज आया है। लेजर के अंदर नया चेंज क्या है, सौ रुपए की ओनरशिप बी में से माइनस हो गई है और सौ रुपए की ओनरशिप ए में प्लस हो गई है, ठीक है। अब इन ट्रांजैक्शंस को वैलिडेट करना है, इन ट्रांजैक्शंस को वैलिडेट करना है, और ट्रांजैक्शंस तब वैलिडेट होती हैं जब majority of these nodes agree, जब ये जो नोड्स हैं इन नोड्स की जब मेजॉरिटी एग्री कर जाती है कि जो ट्रांजैक्शन हुई है वो ट्रांजैक्शन एक्चुअली में हुई है, ठीक है, और क्या ट्रांजैक्शन हुई है, ट्रांजैक्शन की क्या डिटेल्स हैं, इनके ऊपर ये सारे के सारे नोड्स की मेजॉरिटी जो है वो एग्री जब कर जाएगी, जैसे ही ये इन नोड्स की मेजॉरिटी एग्री कर जाएगी वैसे ही सबके लेजर के अंदर वो चेंज रिफ्लेक्ट होने लग जाएगा। जो भी चेंज हुआ था वो हर किसी के लेजर में रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब।
ये जो वैलिडेट करने का काम है, ये वैलिडेट करने का काम किस तरह से होता है वो देख लीजिए। ये समझ गए कि लेजर में रिफ्लेक्ट कब होगा? लेजर में तब रिफ्लेक्ट होगा जब majority of these nodes would agree that a transaction has taken place and they would agree to the details of the transaction. ठीक है, उसी के बाद उसी के बाद लेजर के अंदर ये चेंजेस रिफ्लेक्ट होंगे और हर किसी के लेजर में वो चेंज रिफ्लेक्ट होंगे। तो अब इसके अंदर क्या होता है, जैसे ही कोई ट्रांजैक्शन होती है, हर एक ट्रांजैक्शन को ब्लॉकचेन के अंदर क्या कहते हैं, जब भी कोई ट्रांजैक्शन होती है तो कहा जाता है कि ब्लॉकचेन के अंदर एक नया ब्लॉक ऐड हो रहा है, एक नया ब्लॉक ऐड हो रहा है, बेसिकली नई इंफॉर्मेशन ऐड हो रही है। अब इस नए ब्लॉक को वैलिडेट करने की जरूरत है। जैसे ही कोई नया ब्लॉक ऐड होने वाला होगा, वैसे ही ये जो नोड्स वाले लोग हैं, ये नोड्स वाले लोग वॉलंटियर करेंगे, ये वॉलंटियर करेंगे कि हम वैलिडेट कर देते हैं। ये वॉलंटियर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अगर, अगर इन्हें वैलिडेट करने का मौका मिलेगा तो इन्हें रिवॉर्ड दिया जाता है, इन्हें कुछ क्रिप्टो करेंसी, बिटकॉइंस, ये सब रिवॉर्ड किए जाते थे। ठीक है, इनको कुछ ना कुछ पैसा मिलेगा। तो ये लोग वॉलंटियर करेंगे, अरे मुझसे वैलिडेट करा लो, मुझसे वैलिडेट करा लो। तो पहले क्या होता था, पहले प्रूफ ऑफ वर्क माना जाता था। देखिए, मैं अगर किसी इंसान से बोल रहा हूं कि तू चेक कर ले ट्रांजैक्शन हुई है या नहीं, तो मैं चाहूंगा कि ये जो इंसान है ये इंसान क्रेडिबल होना चाहिए, मेरे को इसके ऊपर कोई ना कोई भरोसा होना चाहिए। ये क्रेडिबिलिटी कैसे स्टैब्लिश होगी? तो पहले क्रेडिबिलिटी को स्टैब्लिश करने के लिए हम कहते थे कि तू कुछ काम कर, जब तू कुछ काम कर लेगा और उसका प्रूफ हमें दे देगा तो हम मान जाएंगे कि भाई तूने कुछ वाकई में काम किया, तू क्रेडिबल इंसान है, अब तू वैलिडेट कर सकता है। और जब तू वैलिडेट कर देगा, जब तू वैलिडेट कर देगा तेरे को हम कुछ रिवॉर्ड दे देंगे। तो पहले ये प्रूफ ऑफ वर्क का कॉन्सेप्ट यूज होता था इस क्रेडिबिलिटी को स्टैब्लिश करने के लिए। प्रूफ ऑफ वर्क में क्या होता था? प्रूफ ऑफ वर्क में जो भी इंसान वॉलंटियर करेगा कि मुझे वैलिडेट करने का मौका दो, उस इंसान को एक कॉम्प्लेक्स पजल दे दी जाती थी, एक कॉम्प्लेक्स पजल दे दी जाती थी कि ये पजल सॉल्व कर या फिर कोई मैथमेटिकल इक्वेशन सॉल्व कर, मैथमेटिकल इक्वेशन सॉल्व कर। अगर कोई इंसान वाकई में ही ट्रस्ट करने लायक होगा तो वो ये मेहनत करने में कतराएगा नहीं, इसीलिए इसको प्रूफ ऑफ वर्क कहा जाता था। तो इन पजल्स को सॉल्व करने के लिए क्या चाहिए होता था? इन पजल्स को सॉल्व करने के लिए हमें बड़े-बड़े कंप्यूटर्स चाहिए होते थे, बड़े-बड़े कंप्यूटर्स। ये बड़े-बड़े कंप्यूटर्स बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करते थे, एनर्जी कंज्यूम करते थे, बहुत बिल आता था। दूसरा, ये जो कंप्यूटर्स हैं they use to generate a lot of heat, जिसकी वजह से ये कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ कोल्ड रीजन्स के अंदर ही स्टैब्लिश होते थे। ठीक है, तो पहले अगर कोई इंसान वॉलंटियर करता था कि मुझे वैलिडेट करना है तो उसको मेहनत करनी पड़ती थी, और मेहनत क्या थी, ये पजल सॉल्व करे यूजिंग दीज बिग कंप्यूटर्स। अगर पजल सॉल्व कर ली तो वैलिडेट करने का मौका मिल सकता है और तुम्हें फिर रिवॉर्ड मिल जाएगा। लेकिन इसके साथ दिक्कत ये थी कि कंप्यूटर बहुत एनर्जी खाता है, बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करता है। तो अब क्या किया गया, अब कहा गया है कि अब हम प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक के ऊपर जाएंगे। प्रूफ ऑफ स्टेक, हमें तुम्हारे काम का प्रूफ नहीं चाहिए, हमें तुमसे पजल सॉल्व नहीं करानी, लेकिन हम चाहते हैं कि तुम क्रेडिबल रहो।
तो उसके लिए क्या कहा जाता है कि अगर कोई वैलिडेट करने के लिए वॉलंटियर कर रहा है, अगर कोई वैलिडेट करने के लिए वॉलंटियर कर रहा है तो उसको पहले स्टेक पे कोई चीज रखनी पड़ेगी, कोई बोली लगानी पड़ेगी, बेट लगानी पड़ेगी। जैसे कि मान लीजिए तीन लोग हैं, ए सी, तीन लोग हैं पी क्यू और आर, ये तीनों की तीनों वैलिडेट करना चाहते हैं। तो पी क्या कहेगा, पी कहेगा मैं अपना एक बिटकॉइन, मैं अपना एक बिटकॉइन स्टेक पे लगा रहा हूँ, ठीक है, एक बिटकॉइन मैं स्टेक पे लगा रहा हूँ। क्यू कहेगा मैं भी अपना एक बिटकॉइन लगा रहा हूँ। आर कहेगा कि मैं अपने दो बिटकॉइन लगा रहा हूँ। तो इसमें आर के जीतने के चांसेस ज्यादा हैं, ठीक है, हो सकता है तीनों को मिल जाए, लेकिन इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने बोली लगाई है। ये क्या करेंगे, ये अपने ये जो बिटकॉइन इन्होंने बोली लगाई है, ये सारे के सारे बिटकॉइन एक जगह पे डिपॉजिट करा देंगे। डिपॉजिट कराने के बाद इनको मौका मिलेगा कि ये वैलिडेट कर सकते हैं। अब ठीक है, समझ गए, स्टेक करने के बाद वैलिडेट करने का मौका मिल रहा है। अब सवाल आता है कि आखिर ये स्टेक पे क्यों रखा था? स्टेक पे इसलिए रखा था ताकि हमें ये पता चल जाए कोई इंसान फ्रॉड नहीं करेगा। और ये कैसे पता चलेगा, मान लीजिए इन तीनों ने, इसने एक बिटकॉइन, इसने एक बिटकॉइन और इसने दो बिटकॉइन जो है वो डिपॉजिट करा दिए, स्टेक पे लगा दिए, बोली लगा दी। अब आर ने कोई ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड बनाया, आर ने कोई ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड बनाया, क्यू ने भी रिकॉर्ड बनाया, पी ने भी रिकॉर्ड बनाया, दो तीनों ने अपने अपने रिकॉर्ड बनाए। आर का जो रिकॉर्ड है, आर का रिकॉर्ड पी और क्यू के रिकॉर्ड से अलग आया, तो हो सकता है कि आर कुछ ना कुछ फ्रॉड कर रहा है। अगर आर का रिकॉर्ड बाकियों के रिकॉर्ड से अलग आएगा तो चांसेस ऑफ फ्रॉड इंक्रीज हो जाएंगे कि आर कोई फ्रॉड कर रहा है और इसने जो ये दो बिटकॉइन जमा कराए थे, इन दो बिटकॉइन का कुछ हिस्सा जो है वो हम इसको वापस नहीं करते। ठीक है, अगर रिकॉर्ड तुमने सही बनाया, सबके रिकॉर्ड मैच कर गए, तो सबने ये जो स्टेक पे लगाया था ये उन्हें वापस मिल जाता है। लेकिन अगर किसी का रिकॉर्ड मैच नहीं किया, इसका मतलब ये है कि हो सकता है वो फ्रॉड करने की चांस कोशिश कर रहा हो, तो हम उससे पेनल्टी काट लेते हैं और उसके पूरे के पूरे बिटकॉइन वापस नहीं करते। This is known as proof of stake, कि तुम पहले स्टेक पे कुछ चीज रखो, ठीक है, स्टेक पे चीज रख दो, ताकि अब अगर तुमने कुछ फ्रॉड किया तो जो तुमने दाव पे लगाया था हम उसको अपने पास रख लेंगे। तो ये एक तरीका है आज की डेट में किसी भी ब्लॉक को वैलिडेट करने का। ठीक है, बेसिकली दोनों ही तरीके फॉलो होते हैं। पहला जो ये प्रूफ ऑफ वर्क था, इसके अंदर ये जो कॉम्प्लेक्स पजल सॉल्व करते थे इसको कहा जाता था माइनिंग। कॉम्प्लेक्स पजल सॉल्व करने को माइनिंग कहा जाता था। जो भी माइनर्स होते थे, माइनर्स को रिवॉर्ड के तौर पे बिटकॉइन दे दिए जाते थे। ठीक है, अब प्रूफ ऑफ स्टेक के अंदर इंसेंटिव या फिर रिवॉर्ड दिया जाता है और वो कुछ भी हो सकता है, आपका बिटकॉइन भी दे सकते हो। तो समझ गए, proof of stake and proof of work समझ में आ जाए तो बहुत अच्छा है, नहीं समझ में आए तो डरना नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये जो प्रूफ ऑफ स्टेक और प्रूफ ऑफ वर्क है, इन सिर्फ टर्म्स को आप याद रखेंगे कि these terms are related to validation of validation of blockchain records. ठीक है, proof of stake and proof of work, इस चीज से ये डील करता है। वैसे उम्मीद करता हूं कि कुछ कुछ क्लैरिटी हुई होगी, ये कॉम्प्लेक्स टॉपिक है तो लास्ट मोमेंट पे बहुत ज़्यादा टाइम इसके ऊपर नहीं लगाएंगे, ठीक है, बट I hope कुछ ना कुछ क्लैरिटी आपको ज़रूर मिली होगी।
चलिए अब अपने अगले टॉपिक्स के ऊपर चलते हैं। अगला टॉपिक, अच्छा ये प्रूफ ऑफ स्टेक है तो देख लीजिए। प्रूफ ऑफ स्टेक के अंदर जो लोग इन्वॉल्व होते हैं उनको वैलिडेटर्स कहते हैं, प्रूफ ऑफ वर्क में जो इन्वॉल्व होते थे उनको माइनर्स कहते हैं, क्योंकि वो माइनिंग करते थे, कॉम्प्लेक्स पजल सॉल्व करते थे, ठीक है। यहाँ पे जो पार्टिसिपेंट है उनके पास अपना कोई कॉइन या टोकन होना चाहिए, मतलब जो भी वॉलंटियर कर रहा है वैलिडेट करने के लिए उसके पास खुद कुछ टोकन होना चाहिए ताकि वो स्टेक पे कुछ लगा सके। दाव पे तो तभी लगाएगा ना जब उसके पास कुछ होगा। यहाँ पे जो पार्टिसिपेंट होते थे उनके पास इक्विपमेंट होनी चाहिए थी, एनर्जी होनी चाहिए थी, यानी कि बड़े बड़े कंप्यूटर और बिल देने की क्षमता। एनर्जी एफिशिएंट है ये, क्योंकि कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ दाव पे अपने टोकन लगा दो और फिर वैलिडेट करने का मौका मिल सकता है। But this is not energy efficient. यहाँ पे सिक्योरिटी कम्युनिटी कंट्रोल के थ्रू है, ठीक है, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, याद रख लो, कम्युनिटी कंट्रोल है। और यहाँ पे सिक्योरिटी क्यों थी, क्योंकि बहुत ही एक्सपेंसिव इक्विपमेंट चाहिए थे, तो कुछ ही लोग वो इक्विपमेंट खरीद पाते थे। जो वैलिडेटर्स थे उनको ट्रांजैक्शन फीस मिलती है एज रिवॉर्ड, यहाँ पे माइनर जो है उनको ब्लॉक रिवॉर्ड्स मिलते थे, ठीक है। आई होप ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब इमर्सिव टेक्नोलॉजी के ऊपर चल, चलते हैं। इमर्सिव टेक्नोलॉजी क्या है, देखिए अभी जब आप वीडियो गेम खेलते हैं तो आपके सामने स्क्रीन होती है, आपके सामने स्क्रीन होती है और आप यहाँ पे बैठ के खेल रहे होते हैं। इमेजिन करिए कि आपने अपनी आंखों पे ऐसे चश्मे लगा रखे हैं कि आपको ऐसा लग रहा है कि आप टीवी स्क्रीन के अंदर घुस चुके हैं। जो आपका एवेटार है, जो आपका गेम के अंदर जो आपका प्लेयर है, वो प्लेयर आप खुद हो। आप अपने चारों तरफ जब चीज़ों को देख रहे हो तो आपको वही गेम का रीजन दिखाई दे रहा है। तो इसको कहा जाता है इमर्सिव टेक्नोलॉजी, ठीक है, इमर्सिव टेक्नोलॉजी। इमर्सिव टेक्नोलॉजी सिर्फ गेम्स में इस्तेमाल नहीं होती, इमर्सिव टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग में भी इस्तेमाल होती है। मान लीजिए कोई पायलट है, अब पायलट को पायलट को हम बड़े बड़े महंगे प्लेन दे के ये नहीं बोल सकते कि तू जा और प्लेन पे उड़ाना सीख। उसको क्या किया जाता है, उसको इसी तरह की एक इमर्सिव टेक्नोलॉजी के अंदर बिठा दिया जाता है जिसमें उसको ऐसा फील होता है कि वो प्लेन के अंदर है, और फिर उसके बाद अलग अलग सिचुएशंस दी जाती हैं उसको, और वो अलग अलग सिचुएशन में क्या क्या काम करेगा वो सारी की सारी चीज़ें चल रही होती है। बेसिकली ये कंप्यूटर सिमुलेशन होता है, और जो पायलट्स होते हैं वो इस कंप्यूटर सिमुलेशन का, कंप्यूटर के अंदर ये जो सारी की सारी एक्टिविटी हो रही है वो उसका हिस्सा बन जाता है। उसको ऐसा लगता है कि वो रियलिटी में प्लेन उगा उड़ा उड़ा रहा है, ठीक है। कॉम्बैट ट्रेनिंग, आप किसी से लड़ाई करते हैं, आपको कोई टेक्निक सिखानी है फाइट की, ठीक है, तो वो भी आपको इस इमर्सिव टेक्नोलॉजी के थ्रू सिखाई जा सकती है, ठीक है। तो जो स्टार्टअप्स हैं वो वर्चुअल रियलिटी को यूज़ करते हैं और वर्चुअल रियलिटी से वो एक सिंथेटिक ट्रेनिंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर देते हैं, ठीक है, एक ऐसा नकली ट्रेनिंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर देते हैं जो बिल्कुल असली के जैसा लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको सिर्फ दो टर्म समझनी है, एक है वर्चुअल रियलिटी और एक होती है ऑगमेंटेड रियलिटी, कि वर्चुअल रियलिटी और ऑगमेंटेड रियलिटी में आखिर डिफरेंस क्या क्या है। आप सबने एक गेम के बारे में सुना होगा, पोकीमॉन। पोकीमॉन के अंदर क्या होता था, लोग अपना मोबाइल फ़ोन लेके जाते थे और मान लीजिए ये पार्क है, ठीक है, इस पार्क के अंदर ये आपका फिजिकल एनवायरनमेंट है, ठीक है, ये पार्क आपका फिजिकल एनवायरनमेंट है, आप हमेशा से इसको देखते आए हैं, ठीक है। आप पार्क के अंदर गए, आप अपने मोबाइल फ़ोन का कैमरा ऑन करके इस मोबाइल फ़ोन के थ्रू इस जब पार्क को देखेंगे तो आपको इसी पार्क के अंदर एक पोकीमॉन बैठा हुआ दिखाई देगा और आपको ये पोकीमॉन कैच करना है, ठीक है। असली में क्या पार्क के अंदर पोकीमॉन है? नहीं, असली में पार्क में पोकीमॉन नहीं है। पोकीमॉन जो है वो सिर्फ एक आपकी ऑगमेंटेड रियलिटी है, जो आपका फिजिकल एनवायरनमेंट है उस फिजिकल एनवायरनमेंट के अंदर एक एडिशन कर दी है थ्रू डिजिटल मींस। ये एडिशन एक्चुअल में नहीं हो रही, ये सिर्फ आपकी गेम के अंदर हो रही है थ्रू अ ऐप, ठीक है। तो ऑगमेंटेड रियलिटी के अंदर क्या करते हैं, जो आपका फिजिकल एनवायरनमेंट होता है उसी फिजिकल एनवायरनमेंट को, उसी फिजिकल एनवायरनमेंट के अंदर कोई नई चीज ऐड कर दी जाती है। जैसे कि जैसे कि इमेजिन करिए, आप सबने कुछ ना कुछ ऐसी ऐप्स देखी होंगी कि ऐप्स क्या है, आपके सामने आपके सामने यहाँ पे कोई स्टोर बना हुआ है, यहाँ पे एक लड़का खड़ा हुआ है, यहाँ पे आपकी मम्मी खड़ी हुई है, ठीक है। जब आप कैमरे से देखेंगे तो ऐसा दिखाई देगा कि ये स्टोर एज इट इज है, मतलब कैमरा तो वो स्टोर दिखाएगा ही दिखाएगा, लड़का दिखाएगा, मम्मी दिखाएगा, और यहाँ पे वो शेर बना देगा, यहाँ पे वो शेर बना देगा, ठीक है। ये जो शेर है ये आपके फिजिक ऐसा दिखाई देगा जैसे कि ये रियलिटी में उस एनवायरनमेंट के अंदर घुस चुका है, ठीक है। तो इसको ऑगमेंटेड रियलिटी कहते हैं। ऑगमेंटेड रियलिटी इज 25% वर्चुअल, ठीक है। ये जो शेयर है ये 25% वर्चुअल है एंड 75% it is it is real. आपका जो रियल वर्ल्ड है उसी रियल वर्ल्ड को ही दिखाता है, लेकिन 25% इसमें कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन डाल देता है just to give you a better simulation, a better simulation, just to make your game play more interesting, just to make your game play more interesting. For example, आप चाहते हैं कि आप एक, ये आपकी टेबल है, ठीक है, ये मैंने टेबल बनाई है, ठीक है ना, और आप चाहते हैं कि इस टेबल के ऊपर आप कोई लैपटॉप रखें, ठीक है, और आप ये देखना चाहते हैं कि आपकी टेबल कैसी दिखेगी। आप मोबाइल फ़ोन के अंदर कैमरा खोलेंगे, इस टेबल के ऊपर जूम करेंगे और देखेंगे कि आपके टेबल के ऊपर ये लैपटॉप कैसा दिखाई देगा, आपके टेबल के ऊपर ये लैपटॉप कैसा दिखाई देगा, ठीक है। और अच्छा, इससे भी अच्छा एक एग्जाम्पल मेरे को मिल गया। क्या एग्जाम्पल है, याद करिए लेंस कार्ट। लेंस कार्ट के अंदर, लेंस कार्ट के अंदर आ, क्या फीचर दे रखा है उन्होंने, आप लेंस कार्ट की ऐप डाउनलोड करिए। जब आप उसकी ऐप डाउनलोड कर लेते हैं, आप लेंस अपना जो भी चश्मा आप चूज करना चाहते हैं, अपने ग्लासेस को चूज करिए, ग्लासेस को चूज करके अपनी कैमरा ऐप खोलिए। कैमरा ऐप जो कैमरा है वो आपको आपका फेस तो दिखाएगा ही दिखाएगा, क्यों? क्योंकि वो तो आपका फेस है, आपका फेस वो दिखाई देगा। उसके ऊपर वो इस ग्लासेस को फिट करके दिखा देता है, उसके ऊपर फिट करके दिखा दिया। आपके रियल वर्ल्ड के अंदर उसने कुछ ग्लास एक्चुअली में आपके चेहरे पे थोड़ी आ गया है, लेकिन आपको उसके अंदर कैसा दिखाई देगा कि आपने ग्लासेस पहन रखे हैं। This is known as augmented reality. In augmented reality your physical world becomes slightly augmented. तुम्हारे फिजिकल वर्ल्ड के अंदर कुछ डिजिटल चीजें डाल दी जाती हैं, ठीक है, ताकि तुम्हारा एक्सपीरियंस अच्छा हो जाए। वर्चुअल रियलिटी क्या करता है, ये पूरा का पूरा एनवायरनमेंट ही नया क्रिएट कर देगा। ये 75% वर्चुअल होता है और 25% ये रियल होता है, 25% रियल। इसमें कैसा, इसमें ऐसा लगता है जैसे कि आप एक नई दुनिया के अंदर ही घुस चुके हैं और आप उस दुनिया का हिस्सा हैं, ठीक है। तो ये आपकी वर्चुअल रियलिटी है और ये दुनिया के अंदर घुस चुके हैं, इसी को ही और भी ज़्यादा आगे ले जाता है आपका मेटावर्स। तो समझ गए आपका virtual reality and augmented reality क्या क्या चीज़ें होती हैं। उनको सोल्जर्स को ट्रेनिंग करने में ये वर्चुअल रियलिटी ऑगमेंटेड रियलिटी बहुत अच्छा काम कर रही है। यूएस बेस्ड एक स्टार्टअप है जिसका नाम है गॉवरेड। गॉवरेड गॉवरेड में वीआर जो है virtual reality based training solution provide कर रहे हैं मिलिट्री को। Not very important fact but training provide की जाती है, ये आपको याद रखना है। अब आ जाते हैं हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो है evolution of mobile network. Basically इसके अंदर हमें 5G पढ़ना है, इसके अंदर हमें 5G पढ़ना है। 5G क्या होता है, देखिए जैसे जैसे हमारी वायरलेस कम्युनिकेशन, जैसे जैसे हमारी सेलुलर कम्युनिकेशन इंक्रीज होने लगी, वैसे वैसे जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी को हम नाम देने लगे। जो सबसे पहले आपके मोबाइल सिस्टम आने लगे थे, वो मोबाइल सिस्टम को हमने फर्स्ट जनरेशन का, ये मोबाइल सिस्टम आपके एनालॉगस होते थे, डिजिटल नहीं होते थे, एनालॉगस हुआ करते थे ये। फिर उसके बाद हम टू जी पे आए। टू जी में हमें क्या देखने को मिला, टू जी के अंदर हमें M M S, M M S, M M S के अंदर क्या होता था, आप छोटी छोटी वीडियोस, छोटी छोटी इमेजेस ये भी से, सेंड कर सकते थे। वन जी के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ बात कर सकते हैं, वॉइस सेंड कर सकते हैं। टू जी के अंदर आप थोड़ा बहुत डेटा भी सेंड करने लगे। डेटा क्या है, वीडियोस या फिर वीडियोस पिक्चर्स, जो एम एम एस आपने बहुत सुने होंगे, एम एम एस वगैरह जो है वो आपके टू जी के अंदर आया। थ्री जी के अंदर क्या आने लगा, थ्री जी के अंदर आपकी स्पीड और इंक्रीज हो गई, डेटा वॉइस आप एक साथ भेजने लग गए। फिर फोर जी आया और अब फाइव जी का जमाना है, ठीक है, ठीक है। Initially only voice was carried, और सेकंड जनरेशन ने क्या कर दिया, उसने डिजिटल ट्रांसमिशन करनी चालू कर दी थी, ठीक है, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ, ये ये वाली टेबल इंपॉर्टेंट होगी, ये टेबल आपको याद रखनी है। देखिए जब हम फर्स्ट जनरेशन की बात करते हैं तो फर्स्ट जनरेशन आपके नाइनटीन एटीज़ में स्टार्ट होती है और इस टाइम पे हम सिर्फ और सिर्फ वॉइस कम्युनिकेशन कर सकते थे, डेटा नहीं भेज सकते थे, ठीक है। जो आ, मतलब आप इंटरनेट वगैरह यूज़ नहीं कर पा रहे, अगर इंटरनेट यूज़ करोगे भी तो स्पीड क्या आती थी, 2.4 kbps की। तो ये जो मोबाइल नेटवर्क होते थे आपके मोबाइल के अंदर सिर्फ और सिर्फ वॉइस कॉल होती थी, मोबाइल से आप इंटरनेट यूज़ नहीं कर पाते थे, ठीक है। टू जी नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर आपका टू जी सेकंड जनरेशन आ जाती है और अब हम रेडियो सिग्नल्स यूज़ करने लगेंगे, रेडियो सिग्नल्स यूज़ करने लगेंगे, एनालोगस सिग्नल यूज़ नहीं करते।
ये लिखा हुआ एनालॉग टेक्नोलॉजी थी और अब हम रेडियो सिग्नल्स पे आ चुके हैं। अब क्या होने लगा, टू जी फोन जो हैं वो डेटा भी भेज सकते थे और वॉइस भी सेंड कर सकते थे। तो जब डेटा सेंड करने की टेक्निक हमारे पास आ गई तो MMS, picture messages, text encryption, ये वाली टेक्नोलॉजी हम यूज करने लगे। टू जी के अंदर जीपीआरएस यूज किया जाता था डेटा सेंड करने के लिए। जीपीआरएस क्या होता है? जनरल पैकेट रेडियो सर्विस। अ, मुझे याद है जब हम, अ, इंटरनेट का पैक खरीदने जाते थे, हमें पहले इंटरनेट का पैक अलग से खरीदना होता था, तो उसके अंदर हम ये देखते थे कि कितने, अ, कितना हमें डेटा मिल रहा है, ठीक है। तो वो जीपीआरएस पैक्स के अंदर होता था कि इतने का जीपीआरएस पैक है, इतने का जीपीआरएस पैक है, बीस रुपए का है, पच्चीस रुपए का है, ऐसे ये चलते थे, ठीक है। मैक्सिमम स्पीड इसके अंदर फिफ्टी किलोबिट्स पर सेकेंड हुआ करती थी, ठीक है। तो आपके टू जी के अंदर ही जब टू जी और इवॉल्व हुआ तो टू जी के अंदर एज आने लगा। एज ने क्या करना चालू कर दिया, ये जो 50 किलोबिट्स पर सेकंड था ये 1 एमबीपीएस तक की स्पीड आने लगी। एज की फुल फॉर्म क्या है? Enhanced data rates for GSM evolution. हमारे फोन के ऊपर छोटा छोटा एज लिखा हुआ आता था पहले, ठीक है। तो one G analogue, two G radio signals आने लगे, जिसके अंदर एमएमएस, पिक्चर मैसेजेस जाने लगे। स्पीड जो है वो 50 किलोबिट्स पर सेकंड होती थी। With the advent of EDGE, EDGE भी आपके सेकंड जनरेशन का ही था, एज के आते ही वो आपकी दोबारा से इंक्रीज, स्पीड जो है वो थोड़ी सी और इंक्रीज हो गई। फिर अच्छा, ये जीपीआरएस के बारे में लिखा हुआ है, जीपीआरएस 2000 के अंदर लॉन्च किया था, ठीक है। जीपीआरएस के 2G और 3G के बीच में ये टेक्नोलॉजी के अंदर कुछ चेंजेस आ रहे थे, तो 2000 के अंदर जो चेंजेस आए उससे इंटरनेट को यूज करना थोड़ा सा और ईजी हो गया, ठीक है। इसके अंदर मैक्सिमम स्पीड जो है वो 384 किलोबिट्स की आने लगी। फिर आता है हमारा थ्री जी। थ्री जी हमारे नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर आता है, जिससे डेटा ट्रांसमिशन और भी ज़्यादा फास्ट हो गया, ठीक है। अब थ्री जी के टाइम पर आपकी दो टेक्निक्स निकल के आती हैं, दो टेक्नोलॉजी, एक होती है आपकी जीएसएम और दूसरी निकल के आती है आपकी सीडीएमए। जीएसएम और सीडीएमए टेक्निक्स निकल के आती हैं, ठीक है, नॉट मच रेलेवेंट। फोर जी के अंदर, फोर जी के अंदर आता है आपका long term evolution. Long term evolution क्यों अच्छा है? लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन इसलिए अच्छा है क्योंकि जब हम थ्री जी टेक्निक के ऊपर थे तो जब हम वॉइस कॉल यूज कर रहे होते थे तो सिर्फ और सिर्फ वॉइस कॉल यूज होती थी और आप इंटरनेट यूज नहीं कर सकते थे। और जब आप इंटरनेट यूज करते थे तो उस टाइम पर वॉइस कॉल जो है वो कहीं ना कहीं पे सफर करती थी। तो थ्री जी के टाइम पर वॉइस और इंटरनेट एक साथ यूज नहीं कर पाते थे। जब फोर जी आता है तो फोर जी अपने साथ लेके आता है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा सिंपल सा पूछ लिया जाएगा, लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन किससे जुड़ा है? ये आपके वायरलेस कम्युनिकेशन, सेलुलर कम्युनिकेशन, इन चीजों के साथ जुड़ा हुआ है। लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन के अंदर आप voice call as well as your internet दोनों को आप साइमल्टेनियसली एक साथ यूज कर सकते हैं, ठीक है।
4G uses long term evolution which allows us to communicate with voice and data simultaneously over the same network, same network के ऊपर। वरना 3G के अंदर क्या होता था, अलग अलग नेटवर्क पे आपकी वॉइस होती थी, अलग नेटवर्क पे आपकी इंटरनेट होती थी। स्पीड जो है वो इंक्रीज होकर अब कितनी हो गई, 100 Mbps, 1 Gbps तक की स्पीड हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। ये वाली चीज आप एक बारी रीड करेंगे, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, यहां से क्वेश्चंस कई बारी आ जाते हैं। अच्छा, एक टर्म आप देख लीजिए, लेटेंसी का क्या मतलब होता है। देखो, जब भी हम इंटरनेट यूज करते हैं, मान लीजिए मैं घर पे बैठा हूं, मैंने ब्राउजर खोला और मैं ब्राउजर पे गूगल सर्च कर रहा हूं। तो जब मैं गूगल सर्च करता हूं तो गूगल के सर्वर से मेरा एक कनेक्शन बनता है। जैसे ही मैं गूगल पे क्लिक करूंगा, सबसे पहली पहले क्या जाता है, पहले सिर्फ आपका एक डेटा का पैकेट जाता है, छोटा सा डेटा का पैकेट। ये जो छोटा सा डेटा का पैकेट है ये क्यों जा रहा है, ये जा रहा है to establish connection between my computer and Google server. अब जो भी मैंने सर्व किया, पहले ये डेटा उस कनेक्शन को स्टैब्लिश करेगा और फिर उसके बाद सर्च रिजल्ट आ जाएंगे। ये जो ये जो करने में टाइम लगता है, कनेक्शन सेट करने में जो टाइम लगता है, इसको लेटेंसी कहते हैं, ठीक है। जितनी ज्यादा लेटेंसी होगी उतना स्लो इंटरनेट चलेगा। क्यों? क्योंकि कनेक्शन स्टैब्लिश करने में टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा। जितनी कम लेटेंसी होगी कनेक्शन उतना ही जल्दी होगा और बहुत तेजी से इंफॉर्मेशन की एक्सचेंज होने चालू हो जाएगी। तो लेटेंसी जो है वो लो होनी चाहिए। अब आप खुद बताइए, हाईएस्ट लेटेंसी आपको, मतलब लेटेंसी जो है वो इस तरह से कम होती हुई दिखाई देगी आपको, ऑब्वियस सी बात है। तो इसके अंदर तो आपको कुछ रटने की जरूरत नहीं है। अब हम आ जाते हैं 5G के ऊपर, जहां से क्वेश्चन की आप उम्मीद कर सकते हैं। 5G आपका नेक्स्ट जनरेशन का सेलुलर टेक्नोलॉजी है जो कि बहुत ही फास्ट और रिलायबल कम्युनिकेशन प्रोवाइड करेगा। इसकी लेटेंसी अल्ट्रा लो होगी, यानी कि गैप टाइम और transmission time for a packet of data जो है वो बहुत ही कम होने वाला है, ठीक है। अब इसके फीचर्स क्या क्या होंगे? फीचर्स ये हैं कि बहुत ही हाई डेटा रेट्स हम यूज कर सकते हैं। जो स्पीड आएगी वो 50 Mbps की स्पीड हमें देखने को मिलती है अगर हम वाइड एरिया की बात करें। छोटे एरिया की अगर हम बात करेंगे तो वहां पे 1 Gbps तक की स्पीड हमें देखने को मिल सकती है। मासिव कनेक्टिविटी है, ढेर सारे लोगों को एक साथ कनेक्ट किया जा सकता है। लेटेंसी बहुत ही कम हो जाएगी 1 मिली सेकेंड की। रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि कनेक्शन जो है वो बहुत ही स्ट्रांग रहेगा। अभी क्या होता है, कई बार आप इंटरनेट यूज़ करते हैं, बीच बीच में इंटरनेट गायब होता रहता है, लेकिन यहाँ पे रिलायबिलिटी बहुत हाई रहेगी। आप अगर किसी, आपने कई बार नोटिस किया होगा, जब आप ट्रेन के अंदर बैठे होते हैं, ट्रेन बहुत तेज़ी से चल रही होती है तो आपका कनेक्शन सही से स्टैब्लिश नहीं हो पाता, कभी इंटरनेट आता है कभी नहीं आता। 5G के अंदर even when you are moving at a very high speed your connection will be stable. High speed पे भी मोबिलिटी, हाई मोबिलिटी पे भी आपको कनेक्शन मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है।
इसके एप्लीकेशन क्या है, एप्लीकेशन आप एक बार रीड करेंगे, लगभग हर एक जगह पे जहाँ पे भी आप इंटरनेट सोच सकते हैं वहाँ पे 5G की एप्लीकेशन है, ऑब्वियस सी बात होनी चाहिए आपके लिए, ठीक है। फिर आ जाता है आपका 5G millimetre wave band. 5G millimetre wave band क्या कहता है, इंटरनेट की जब हम बात करें या फिर सेलुलर कम्युनिकेशन की जब हम बात करें तो एक चीज़ उसके अंदर आपको ध्यान रखनी होती है कि <clears throat> देखिए जो भी आपका कम्युनिकेशन हो रहा है वो किसी न किसी स्पेक्ट्रम बैंड पर हो रहा होगा, किसी न किसी स्पेक्ट्रम बैंड पर हो रहा होगा। ये जो स्पेक्ट्रम बैंड है, बैंड का मतलब है फ्रीक्वेंसी की रेंज, ठीक है, फ्रीक्वेंसी की range. Frequency is directly proportional to speed, यानी कि जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी किसी बैंड की तो उस पर उतनी ही ज़्यादा स्पीड आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। स्पीड मतलब कि उतनी तेज़ी से डेटा ट्रांसमिट हो जाएगा। लेकिन इसके साथ एक ड्रॉबैक भी है। ड्रॉबैक क्या है कि frequency is directly related to speed, यानी कि जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी उतनी ज़्यादा स्पीड, लेकिन frequency is inversely proportional to range, यानी कि जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी उतनी कम रेंज। <clears throat> यानी कि अगर हम ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का कोई बैंड यूज़ करते हैं, मान लीजिए हम फाइव ट्वेंटी फाइव गीगा हर्ट्ज़ का बैंड यूज़ कर रहे हैं, तो इसकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी हाई है, काफ़ी हाई होने की वजह से इसकी स्पीड जो है, स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन इसका जो ट्रांसमिशन है, इसका ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा रेंज को कवर नहीं कर पाएगा, ठीक है, रेंज जो है वो कम रहेगी इसकी। तो इसीलिए क्या करना पड़ेगा, इसीलिए आपको जो भी ज़मीन है इस लैंड पे थोड़ी थोड़ी दूरी के बाद आपको टावर्स लगाने पड़ेंगे ताकि आप अपनी ये जो डेटा है, डेटा को उसी स्पीड में ट्रांसमिट कर सकें, ठीक है। आपके जो नंबर ऑफ टावर्स हैं वो नंबर ऑफ टावर्स इंक्रीज हो जाते हैं। जो मिलीमीटर बैंड है ये आखिर क्या है, इसको देखिए अब हम। देखो आपका जो 5G बैंड स्टार्ट होता है सिक्स गीगाहर्ट्ज़, ये फ्रीक्वेंसी है सिक्स गीगाहर्ट्ज़, सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी जो है वो कौन यूज़ कर रहा था, वो आपका फोर जी यूज़ कर रहा था। सिक्स गीगाहर्ट्ज़ से लेके लगभग हंड्रेड गीगाहर्ट्ज़ का जो फ्रीक्वेंसी होती है, ये फ्रीक्वेंसी यूज़ की जाएगी फाइव जी के द्वारा, ठीक है। सिक्स गीगाहर्ट्ज़ से लेके हंड्रेड गीगाहर्ट्ज़, सिक्स गीगाहर्ट्ज़ से कम में आपकी फोर जी थी, यानी कि एक चीज़ तो क्लियर हो गई, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है तो फाइव जी की स्पीड इंक्रीज ज़्यादा होगी। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि two G, three G, four G, five G सबसे ज़्यादा स्पीड किस में देखने को मिलेगी, फाइव जी में देखने को मिलेगी। ये तो बहुत ही क्लियरली है। स्पीड किससे जुड़ा हुआ है, स्पीड फ्रीक्वेंसी से जुड़ा हुआ है। अगर घुमा के क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क्या पूछा जाएगा, इन बैंड में से सबसे कम फ्रीक्वेंसी पे कौन सा, इन जनरेशन में से सबसे कम फ्रीक्वेंसी पे कौन सी जनरेशन काम करती है, तो टू जी सबसे कम फ्रीक्वेंसी पे काम करेगी, इसीलिए टू जी की स्पीड कम होती है, लेकिन टू जी की जो रेंज होती है, टू जी की रेंज बहुत ज़्यादा होती है। तभी आप कभी रूरल एरिया में जाएंगे तो आप देखेंगे रूरल एरिया में आपका थ्री जी फोर जी नहीं चल रहा होता, लेकिन टू जी चल रहा होता है। क्यों? क्योंकि उसकी रेंज बहुत ज़्यादा है, ठीक है। भले ही वहाँ पे इंटरनेट स्लो है लेकिन वहाँ पे रेंज आ रही होगी। तो रेंज सबसे ज़्यादा किसकी हो जाएगी, टू जी की। क्यों? क्योंकि टू जी की फ्रीक्वेंसी कम है, फ्रीक्वेंसी कम होती है तो रेंज ज़्यादा हो जाती है, फ्रीक्वेंसी कम होती है तो स्पीड भी कम हो जाएगी। सबसे ज़्यादा स्पीड फाइव जी की, लेकिन सबसे कम रेंज वो भी आपकी फाइव जी की होगी।
फाइव जी आपका सिक्स गीगा हर्ट्ज से लेके हंड्रेड गीगा हर्ट्ज तक चलता है। अब इसी के अंदर एक और बैंड बना हुआ है जिस बैंड का नाम है <clears throat> millimetre band, millimetre wave band. ये जो मिलीमीटर वेव बैंड है ये आपका स्टार्ट होता है 24 गीगा हर्ट्ज से लेके 100 गीगा हर्ट्ज तक ये आपका चलता है। तो आपका जो ये मिलीमीटर वेव बैंड है, इससे जो भी आपकी फ्रीक्वेंसी वाली चीज़ें हैं उनसे आप आंसर निकाल सकते हैं। हम ये पता लगा सकते हैं कि जो मिलीमीटर वेव बैंड, वेव बैंड है इसकी फ्रीक्वेंसी हाई है, फ्रीक्वेंसी हाई है तो इसकी स्पीड ज़्यादा होगी, बट इसकी जो रेंज है इसकी रेंज कम। एक और इसी के अंदर चीज़ आप याद रख सकते हैं, या फिर मैं एक काम करता हूँ सारे फॉर्मूलों को एक साथ आपका लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि कोई भी क्वेश्चन आए तो आप निकाल सकें आंसर। <clears throat> फ्रीक्वेंसी का क्या क्या रिलेशन है अलग अलग चीज़ों के साथ वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। Frequency is directly proportional to speed, यानी कि फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगी तो स्पीड इंक्रीज होगी, फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होगी तो स्पीड डिक्रीज होगी। Frequency is inversely proportional to range, frequency ज़्यादा रेंज कम। Frequency is inversely proportional to wavelength, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं कि मिलीमीटर वेव बैंड जो है इसकी रेंज कम है। मैं ये भी कह सकता हूं कि मिलीमीटर वेव, वेव बैंड की वेवलेंथ कम है। वेवलेंथ को हम लैम्डा से दिखाते हैं, लैम्डा ये होता है, तो वेवलेंथ भी इसकी कम होगी। तो ये आपको याद रखना है। तो अब कोई भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं कि नोट्स के अंदर क्या लिखा हुआ है। फाइव जी क्या है, ये आपका लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन पे काम करेगा, मोबाइल ब्रॉडबैंड नेटवर्क है, मोस्ट रिसेंट अपडेट है, बहुत ही क्विक डेटा ट्रांसफर होगा, लोअर लेटेंसी है इसके अंदर, बेटर स्पेक्ट्रम यूटिलाइजेशन है, ठीक है, देन अर्लियर मोबाइल सर्विसेज। फिर ठीक है, ये फाइव जी स्पेक्ट्रम के सिर्फ बैंड बता रखे हैं कि आपके कुछ लो बैंड स्पेक्ट्रम है। लो बैंड स्पेक्ट्रम की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे रेंज आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, लेकिन स्पीड कम देखने को मिलेगी। यहाँ पे रेंज ज़्यादा है as compare to other bands, range ज़्यादा है, स्पीड यहाँ पे थोड़ी सी कम होगी, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये जो कवरेज है, ये कवरेज बहुत बड़ी देता है, तो इसको हम रूरल एरिया के अंदर यूटिलाइज कर सकते हैं। यहाँ पे जो मैक्सिमम स्पीड मिलेगी वो हंड्रेड एम बी पी एस के आसपास तक की मिल सकती है। अब क्योंकि इनकी स्पीड कम है लो बैंड स्पेक्ट्रम की, तो इसीलिए ये ज़्यादा सूटेबल नहीं हो सकते बिजनेस के लिए। बिजनेस में हो सकता है कि हमें थोड़ी सी हायर स्पीड की ज़रूरत हो, तो कमर्शियल सेल फोन के अंदर आपके लो बैंड स्पेक्ट्रम को यूटिलाइज नहीं किया जाएगा। लो बैंड का मतलब है लो फ्रीक्वेंसी वाले स्पेक्ट्रम, ठीक है। मिड बैंड की अगर बात की जाए तो मिड बैंड इसके मुकाबले ज़्यादा फास्ट होगा, ये फास्टर है लो बैंड के मुकाबले। क्यों? क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी। फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी ज़्यादा होने की वजह से इसकी जो स्पीड है, इसकी स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन इसका जो कवरेज है, कवरेज एरिया थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होती है तो रेंज रिड्यूस हो जाती है, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। हाई बैंड की अगर बात की जाए तो ये तो फास्टेस्ट है, लेकिन इसकी रेंज सबसे कम हो जाएगी। यहाँ पे हमें वन जी बी पी एस तक की स्पीड देखने को मिल सकती है। मिलीमीटर बैंड की अगर बात की जाए तो मिलीमीटर, मिलीमीटर वेव बैंड आपका चौबीस से लेकर हंड्रेड गीगा हर्ट्ज वाला होता है, और इसके बारे में सारी की सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, ठीक है।
ये कहा जा रहा है कि जो मिलीमीटर बैंड है, अच्छा मिलीमीटर बैंड मैंने आपको बता दिया 24 से लेके 100 गीगाहर्ट्ज़ का है। अभी पिछले साल जब ऑक्शन हो रही थी 5G की, तो 5G की ऑक्शन में हम 24 से लेके लगभग 27 तक का जो बैंड है, 28 तक का बैंड था, हम सिर्फ इसकी ऑक्शन कर रहे थे। तो मिलीमीटर बैंड में भी जो सबसे लोअर वाला स्पेक्ट्रम है हम उसको ऑक्शन कर रहे थे, ठीक है, ताकि हम स्पीड और रेंज इन दोनों के बीच में बैलेंस मेंटेन कर सकें, ठीक है। लेकिन इसके पीछे कंट्रोवर्सी हो गई थी। कंट्रोवर्सी क्या हुई थी, जो आपकी सैटकॉम्स है, सैटकॉम्स होती हैं सैटेलाइट कंपनीज, सैटेलाइट कंपनीज का, सैटेलाइट कंपनीज के पास लगभग 27 गीगाहर्ट्ज़ वाला रेंज है, 27, ठीक है, 17 से लेकर 27 वाला। तो सैटेलाइट कंपनी कहने लगी कि 27 वाला हमारे पास है और 27 और यहाँ पे 24 से लेकर 28 तक का आप ये टेलीकॉम कंपनीज को दे रहे हो। तो ये वाला जो बैंड है, इस बैंड में सैटेलाइट कंपनीज भी काम कर रही हैं, टेलीकॉम वाली भी काम कर रही हैं, तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो सकती है, ठीक है। तो इसीलिए सैटेलाइट कंपनीज कह रही थी कि तुम जो टेलीकॉम कंपनीज है, टेलीकॉम कंपनीज को ये 27 से कम वाला प्रोवाइड करो, ठीक है। तो इसीलिए ये जो लोअर फ्रीक्वेंसी बैंड लिखा हुआ है ना, ये इस वाले की बात की जा रही है कि लगभग 24 से लेके 28 गीगाहर्ट्ज़ वाला ही ऑप्शन किया जा रहा था, ठीक है, ताकि बैलेंस मेंटेन किया जा सके टू टू लॉन्गर डिस्टेंस और उसके साथ साथ हाई स्पीड मिल सके, ठीक है। इंडिजीनस 5G की अगर बात की जाए तो इंडिया के अंदर 5G टेक्नोलॉजी को लेके क्या क्या काम हो रहे हैं, तो इंडिया के अंदर <clears throat> ज़्यादा काम नहीं हो रहा है। <clears throat> इसके अंदर आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि एल एम एल सी टेक्नोलॉजी क्या होती है। एल एम एल सी की फुल फॉर्म है आपकी low mobility large cell. Low mobility large cell क्या होता है? लो मोबिलिटी लार्ज सेल ये एक मेथड है। इस मेथड के अंदर क्या करते हैं, <clears throat> low low mobility large cell method के अंदर हम जो डेटा ट्रांसमिट करते हैं वो सेल बेस्ड वेव फॉर्म में करते हैं। सिर्फ ये रट लीजिए, इसमें समझने के लिए, समझने की ज़्यादा कोशिश मत कीजिए, ठीक है। सेल बेस्ड वेव फॉर्म के अंदर हम डेटा को ट्रांसफ़र करते हैं। ये जो आपका लो मोबिलिटी लार्ज सेल है, ये low mobility large cell lower frequency पे काम करता है, lower frequency than 5G, 5G से कम फ्रीक्वेंसी पे ये काम करता है, लोअर फ्रीक्वेंसी देन 5G, ठीक है। 5G के मुकाबले कम फ्रीक्वेंसी पे काम करता है, बट स्टिल क्योंकि हमने ये cell based wave form use किया है, उसके बाद भी ये जो स्पीड पहुंचाता है वो स्पीड थोड़ी सी हाई होती है, ठीक है, but speed is still high, speed is high. अब सबसे अच्छी चीज़ क्या है, ये जो फ्रीक्वेंसी यूज़ कर रहा है ये लोअर है 5G से, तो फ्रीक्वेंसी कम होने की वजह से इसकी जो रेंज होती है, इसकी रेंज ज़्यादा होती है, इसकी रेंज ज़्यादा होती है। तो अब इस चीज़ को लेके हम इतने खुश क्यों हैं? इस चीज़ को लेके हम इसलिए खुश हैं क्योंकि <clears throat> ढेर सारे आईआईटीज़ ने मिलके एक नया नेटवर्क बनाया जिसका नाम है 5G आई।
Five G I, this five G I is based on low mobility large cell. Low mobility large cell को यूज़ करके हम रूरल एरिया के अंदर इंटरनेट प्रोवाइड करेंगे। रूरल एरिया के जो लोग होते हैं उनकी मोबिलिटी बहुत ज़्यादा नहीं होती, ऐसा नहीं है कि गाड़ी पे वो बहुत तेज़ी से चल रहे हैं तो उन्हें बहुत अच्छा इंटरनेट चाहिए, उनकी मोबिलिटी कम होती है। तो लो मोबिलिटी के अंदर ये जो आपके सेल बेस्ड वेव फॉर्म है, ये सेल बेस्ड वेव फॉर्म अच्छे से काम कर जाती है, ठीक है। प्लस रूरल एरिया के अंदर अब रेंज ज़्यादा हो जाएगी। देखो एक चीज़ समझिए, हर एक कंपनी प्रॉफिट कमाना चाहती है, ठीक है। तो अगर कोई कंपनी सौ रुपये इन्वेस्ट कर रही है तो वो चाहती है कि सौ रुपये से वो हज़ार रुपये बना ले, उसकी कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट हो और उसका कोई ना कोई प्रॉफिट आए। रूरल एरिया के अंदर अगर कोई कंपनी सौ रुपये लगाती है तो उसको बहुत ही कम रिटर्न मिलता है, मान लीजिए डेढ़ सौ रुपये का मिल रहा है। सेम काम अगर वो अर्बन रुपये में करती तो उसको रिटर्न हो सकता है दो सौ ढाई सौ रुपये मिल जाते। तो रूरल एरिया के अंदर जो कंपनीज हैं वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहती। अब जब हम उसकी बात करते हैं, सेलुलर कम्युनिकेशन की बात करते हैं, सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट क्या है? टावर्स लगाना, टावर्स लगाना। अब जो टावर्स हैं, अगर किसी ऐसी सर्विस को हम यूज़ करेंगे जिसकी रेंज बहुत कम है तो हमें ढेर सारे टावर लगाने पड़ेंगे, टावर जो है वो पास पास लगाने पड़ेंगे। तो आज की डेट में क्या होता है, आज की डेट में रूरल एरिया में हर 1.7 किलोमीटर पे टावर लगाना पड़ता अगर वहाँ पे हम 5G रोल आउट कर देते तो, ठीक है, वहाँ पे अगर 5G यूज़ किया जाए तो। लेकिन अगर हम 5G यूज़ करने की बजाय 5G से थोड़ी सी लोअर फ्रीक्वेंसी पे हम रूरल एरिया में इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड करें और हम सेल बेस्ड वेव फॉर्म का इस्तेमाल करें, तो उस केस में 1.7 किलोमीटर की जगह हर 6 किलोमीटर पे टावर लगाने पड़ेंगे। तो थोड़े से टावर कम लगाने पड़ेंगे, क्यों? क्योंकि दोनों टावर के बीच में डिस्टेंस इंक्रीज हो गया, रेंज इंक्रीज हो गई। तो ये जो आपकी एल एम एल सी है, एल एम एल सी इसीलिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ मानी जा रही है फॉर रूरल इंडिया, कि रूरल इंडिया के अंदर भी भले ही 5G जितनी स्पीड ना आ पाए, लेकिन एक अच्छी स्पीड आएगी, रेंज इंक्रीज हो जाएगी, जो टावर लगाने की रिक्वायरमेंट है वो टावर लगाने की रिक्वायरमेंट भी थोड़ी सी कम हो जाएगी। ये आप याद रखेंगे। इंडिया के अंदर वैसे 5G को लेके बहुत ज़्यादा काम नहीं हो रहा है। बेनिफिट्स क्या हैं एल एम एल सी के? एक तो distance between two base stations, base station के बीच में डिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा टू 6 किलोमीटर, ठीक है। तो रूरल इंडिया के अंदर ये बेनिफिशियल है, ठीक है। अब बेस स्टेशन को क्या किया जा सकता है, जो ग्राम पंचायत होती है, ग्राम पंचायत पे एक बेस स्टेशन बता बना दो और फिर उस ग्राम पंचायत से इधर उधर के एरियाज में इंटरनेट प्रोवाइड कर दो एट 6 किलोमीटर डिस्टेंस, ठीक है। दूसरी जगहों पे आपके 6-6 किलोमीटर पे आप टावर लगा सकते हो। इससे कैपिटल एक्सपेंडिचर रिड्यूस हो जाएगा, जो इंटरनेट की स्पीड है रूरल एरिया में वो इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। और जो रूरल एरियाज हैं उनको वहाँ पे लगाना है जहाँ पे भारत नेट फाइबर एंड हो रहा है। तो यहाँ पे ये जो भारत नेट है ये न्यूज़ में नहीं था, बट स्टिल इसको आप एक छोटा सा गूगल करके पढ़ेंगे कि भारत नेट क्या होता है, ठीक है। <clears throat> और टी एस डी एस आई क्या है, ये आपकी नॉट फॉर प्रॉफिट एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है, ठीक है, और वो इंडिया के अंदर थ्री जी को लेके काम कर रही है।
एज कंप्यूटिंग क्या होता है? एज कंप्यूटिंग में क्या है, आज की डेट में जब भी आप कोई डेटा लेते हैं, मान लीजिए आपने एग्जाम्पल के तौर पे आप ठीक है, आपने ढेर सारा डेटा इकट्ठा किया इंस्टाग्राम से, ठीक है, और आप इंस्टाग्राम के ऊपर एडिटिंग कर रहे हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर आप एडिटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो जब आप ये एडिटिंग कर रहे होते हैं तो ये एडिटिंग आपके मोबाइल फ़ोन में नहीं हो रही, आप सिर्फ मोबाइल फ़ोन में देख रहे हैं। इस डेटा की सारी की सारी प्रोसेसिंग जो है वो किसी क्लाउड सर्वर पर हो रही होती है, किसी क्लाउड सर्वर पर सारी की सारी प्रोसेसिंग हो रही होती है, ठीक है। आपकी जो भी फोटो है, आप उस फोटो में जो भी एडिटिंग करेंगे वो इस क्लाउड सर्वर में होता रहता है। जब आप उसको डन कर देते हैं, डन होने के बाद आप उसको इंस्टाग्राम के ऊपर इंस्टाग्राम के ऊपर आप क्या क्या कहा जाता है, जो इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर देते हैं, ठीक है, आपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर दिया, उसके बाद अगर आप चाहें तो आप अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं। तो बेसिकली इस एग्जाम्पल से मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, एग्जाम्पल से मैं ये समझा रहा हूँ कि इस पूरे एग्जाम्पल के अंदर क्या हो रहा है। जो आपने फोटो ली थी, फोटो आपका डेटा है, डेटा आप कहाँ से ले रहे हैं, डेटा आप अपने मोबाइल फ़ोन से ले रहे हैं, ठीक है। और फिर इसके ऊपर आप जो प्रोसेसिंग कर रहे हैं, प्रोसेसिंग आपके मोबाइल में नहीं हो रही, प्रोसेसिंग कहीं दूर दराज किसी क्लाउड सर्वर में हो रही है। और फिर उसके बाद प्रोसेसिंग के बाद आप उसको आप उसको इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट कर देते हैं। यानी कि जहां पे डेटा कलेक्ट हो रहा है और जहां पे उस डेटा की प्रोसेसिंग हो रही है, ये दोनों के दोनों एरिया जो है बहुत ज़्यादा दूर हो गए। बहुत ज़्यादा दूर होने की वजह से ये जो प्रोसेसिंग है इन सब चीज़ों के अंदर थोड़ा सा टाइम गैप आ जाता है, इन सब के अंदर थोड़ा सा टाइम गैप आ जाता है। अब मैं एक और दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ, समझने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए एक गाड़ी है जो कि ऑटोमेटिक ड्रिवन है, ठीक है, जो कि मैनुअल कार नहीं है। <clears throat> ये रोड है, ये रोड है, यहाँ पे कार चल रही है, सेल्फ ड्रिवन कार है। ये कार रोड पे से फोटोज के थ्रू, इमेजेस के थ्रू डेटा कलेक्ट करती रहती है और डिसीजन लेती रहती है कि मुझे कहाँ पे मुड़ना है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ से एक और कार आ रही है, ठीक है, अचानक से ये कार इस तरफ जा रही है, ये कार इस तरफ जा रही है, और अचानक से इस कार, ये कार यहाँ पहुंच चुकी है और इसने देखा कि इसके ठीक सामने एक और कार आ चुकी है। तो ये जो कार है, इस कार को तुरंत ही ब्रेक अप्लाई करनी होगी और ब्रेक अप्लाई करके इसको एक्सीडेंट प्रिवेंट करना होगा, ठीक है। तो ये जो कार है, ये कार कैमरास के थ्रू डेटा ले रही है सराउंडिंग से, वो जो डेटा है वो किसी क्लाउड सर्वर पे जा रहा है, क्लाउड सर्वर पे उस डेटा की प्रोसेसिंग हो रही है और फिर प्रोसेसिंग के बाद पता चल रहा है कि इस कार को क्या करना है। इमेजिन करिए इस तरह से ये सारी की सारी प्रोसेसिंग हो रही है। तो इस केस में क्या होगा, कार यहाँ पहुंच चुकी है, उसने एकदम से डेटा कलेक्ट किया कि मेरे सामने कार आ चुकी है, वो डेटा जाएगा क्लाउड सर्वर पे, क्लाउड सर्वर में प्रोसेसिंग होगी और प्रोसेसिंग के बाद प्रोसेसिंग के बाद इस कार को इंस्ट्रक्शन मिलेगी अरे जल्दी से ब्रेक मार वरना मर जाएगा, ठीक है, और कार फिर ब्रेक मार देगी। इसके अंदर लगेगा टाइम। हो सकता है कि जितनी देर में ये प्रोसेसिंग होकर डेटा दोबारा से कार के पास पहुंच रहा है, इतनी देर में इन दोनों की आपस में टक्कर हो जाए। तो इसीलिए क्या किया जाता है, ये जो कार है, ये कार यहाँ पे डेटा कलेक्ट कर रही है। अगर मैं इसकी प्रोसेसिंग भी यहीं पे ही कर दूं, अगर मैं इसकी प्रोसेसिंग भी यहीं पे ही कर दूं, तो डेटा को यहाँ पे पहुंच के प्रोसेसिंग करने में कोई टाइम नहीं लगेगा और प्रोसेसिंग से जो आउटपुट है वो आउटपुट दोबारा से कार में पहुंचने में कोई टाइम नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि जो प्रोसेसिंग हो रही है, जहां डेटा कलेक्ट हो रहा है उस डेटा कलेक्शन के एज पर डेटा यहीं पे कलेक्ट हो रहा है और इसी एज पर प्रोसेसिंग हो रही है। तो प्रोसेसिंग होके इंस्ट्रक्शन आने में जो टाइम लगता है वो टाइम यहाँ पे ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा। तो ऐसे में क्या होगा, कार जो है, कार ने सामने से किसी कार को देखा, यहाँ पे डेटा कलेक्ट किया गया और यहीं पे ही प्रोसेसिंग हो गई और कार ने तुरंत ब्रेक मार दी। यहाँ पे एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के जो चांसेस हैं वो चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं, एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के चांसेस इंक्रीज हो चुके हैं, ठीक है। इसको कहा जाता है एज कंप्यूटिंग। एज कंप्यूटिंग के अंदर जो आपकी प्रोसेसिंग होती है वो वहीं पे ही होती है जहां पे डेटा को कलेक्ट किया जा रहा है। Edge computing enables data to be analysed, processed and transfer at the edge of a network. Network के एज पर इसको किया जाता है, ठीक है। जहां पे भी लोग इंफॉर्मेशन को कंज्यूम कर रहे हैं, जहां पे भी लोग इंफॉर्मेशन को कंज्यूम कर रहे हैं वहीं पे ही प्रोसेसिंग कर दो। तो यहाँ पे डेटा कलेक्ट हो रहा है और यहीं पे उसको प्रोसेस कर दिया, यहीं पे इंस्ट्रक्शन मिल गई, ठीक है। दूसरा सिनेरियो क्या है, यहाँ पे डेटा कलेक्ट किया, डेटा जाएगा किसी सर्वर के पास, सर्वर में प्रोसेसिंग होगी, फिर इंस्ट्रक्शन आएगी यहाँ पे, जो टाइम लगा इतने में हो जाएगी टक्कर, ठीक है। तो इसीलिए जो सेल्फ ड्रिवन कार है, सेल्फ ड्रिवन कार में एज कंप्यूटिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। इससे कंप्यूटेशन और डेटा स्टोरेज ये दोनों के दोनों डिवाइस के पास ही आ जाते हैं। जहां पे भी डेटा को गैदर किया जा रहा है वहीं पे उसकी कंप्यूटेशन हो रही है, कंप्यूटेशन मतलब कि प्रोसेसिंग हो रही है, ठीक है। तो इससे हमारी स्पीड इंक्रीज हो जाती है डिसीजन लेने की। तो एज कंप्यूटिंग कैसे काम कर रहा है एक बार ये इमेज देख लीजिएगा, बट आई थिंक आप समझ गए होंगे। यू बेनिफिट्स क्या हो जाएंगे एज कंप्यूटिंग के, रियल टाइम डेटा प्रोसेसिंग हो जाएगी, very very low to no latency, इसके अंदर लेटेंसी टाइम लैग नहीं होगा, कॉस्ट इफेक्टिव है क्योंकि लोकली आपकी सारी प्रोसेसिंग हो रही है, फास्टर रिस्पॉन्स टाइम हो जाएगा जिसकी वजह से आपकी सेल्फ ड्रिवन कार्स जो हैं वो और भी ज़्यादा एफिशिएंट हो सकती हैं, और भी जगह जगह पे इसका यूज़ है। अच्छा, interoperability between legacy and modern devices. Legacy devices कौन से होते हैं? ओल्ड डिवाइसेस। तो ओल्ड डिवाइसेस भी एज कंप्यूटिंग को यूज़ करके मॉडर्न डिवाइसेस की तरह काम कर सकते हैं। रिलायबल है, रिलायबल है क्यों? क्योंकि अगर मैं डेटा यहाँ से किसी सर्वर के पास भेज रहा हूँ तो मुझे ये कनेक्शन भी स्टैब्लिश करना है। इस कनेक्शन में अगर कोई ब्रेक आ गया तो डेटा उसके पास तक नहीं पहुंच पाएगा, डेटा उसके पास तक नहीं पहुंचा तो मेरे पास इंस्ट्रक्शन टाइम पे नहीं आ पाएगी। लेकिन जब मेरे को डेटा कहीं भेजना ही नहीं है, कंप्यूटेशन यहीं पे ही हो रही है, तो यहाँ पे रिलायबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो बैंडविड्थ के ऊपर जो प्रेशर है वो प्रेशर भी कम हो जाता है, डेटा सिक्योरिटी इंक्रीज होती है, प्राइवेसी इंक्रीज होती है, एनर्जी कंजम्पशन भी इसके अंदर कम होती है, ठीक है। It reduces the amount of data to be processed in cloud based locations, ठीक है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है वो और भी ज़्यादा अच्छे से इंप्रूव हो जाएगा, बैटरी लाइफ इंप्रूव हो जाएगी। ये सारे के सारे आपके एज उसके वो हैं, ठीक है, एज कंप्यूटिंग के बेनिफिट्स हैं।
How is edge computing different from cloud computing? तो उम्मीद करता हूँ कि लगभग आप समझ चुके होंगे कि डिफरेंस क्या है, ठीक है। लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं नोट्स में क्या लिखा हुआ है। सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि जो भी डेटा की प्रोसेसिंग हो रही है वो डेटा की प्रोसेसिंग कहाँ हो रही है। अगर किसी क्लाउड सर्वर पे हो रही है तो उसको क्लाउड कंप्यूटिंग कहा जाता है, और अगर एज ऑफ द नेटवर्क पे हो रही है तो उसको एज कंप्यूटिंग कहा जाता है, ठीक है। एज कंप्यूटिंग जो है वो मासिव अमाउंट ऑफ डेटा को वहीं पे ही, जहाँ पे भी आपके इंटरनेट ऑफ थिंग्स के डिवाइसेस है वहीं पे ही उसको प्रोसेस कर लेता है। वाईफाई 6.1, देखिए लाईफाई का क्या मतलब होता है? लाइट फिडेलिटी। वाईफाई का क्या मतलब होता है? वायरलेस फिडेलिटी। अब वाईफाई 6.0 क्या है? ये आपका नेक्स्ट जनरेशन की वाईफाई टेक्नोलॉजी है जिसको हम ए एक्स वाईफाई भी कहते हैं, ए एफ, ए एक्स वाईफाई भी कहते हैं। ये जो वाईफाई है ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स को और भी अच्छा बनाने में मदद करेगा, ठीक है। इसको एक बार आप सिर्फ रीड कर लेंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सेम आपका जो फ्री स्पेस ऑप्टिकल कम्युनिकेशन है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। या फिर चलिए मैं आपको ये वाला बता देता हूँ, फ्री से फ्री स्पेस ऑप्टिकल कम्युनिकेशन। एफएसओ एक ऑप्टिकल कम्युनिकेशन, जैसा कि नाम भी बता रहा है ऑप्टिकल कम्युनिकेशन, तो एफएसओ जो है वो एक ऑप्टिकल कम्युनिकेशन की टेक्निक है जिसके अंदर लाइट को फ्री स्पेस के अंदर, फ्री स्पेस के अंदर ट्रांसमिट किया जाता है, ठीक है। लाइट या फिर आप लेज़र मान लीजिए, लेज़र को, लेज़र को अगर मैं एयर के अंदर, एयर के अंदर, आउटर स्पेस के अंदर, लेयर, आउटर स्पेस, वैक्यूम, ठीक है, इनके अंदर अगर मैं लाइट को, लेज़र को मारूं और इस लाइट को यूटिलाइज करूं डेटा को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करने के लिए, तो इसको कहा जाता है फ्री स्पेस ऑप्टिकल कम्युनिकेशन। तो फ्री स्पेस समझ गए, फ्री स्पेस क्या है? एयर, आउटर स्पेस, वैक्यूम, ये आपका फ्री स्पेस हो गया और हम ऑप्टिक्स को यूज कर रहे हैं, लाइट को यूज कर रहे हैं कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करने के लिए, डेटा ट्रांसफर करने के लिए। लाइट इसमें यूज की जाती है। अब देखिए लाइट जो है, मान लीजिए मैं लाइट ए पॉइंट से बी पॉइंट पे भेज रहा हूँ और रास्ते में कोई दीवार आ गई, तो क्या ये लाइट ए पॉइंट से बी पॉइंट जा पाएगी? नहीं जा पाएगी। तो इसीलिए जो आपकी ये फ्री स्पेस ऑप्टिकल कम्युनिकेशन होती है, ये line of sight, line of sight technology इसको कहा जाता है, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं नोट्स का क्या, नोट्स में क्या लिखा है। एफएसओ कम्युनिकेशन सिस्टम, सिस्टम वो होते हैं जहाँ पे फ्री स्पेस को हम कम्युनिकेशन चैनल की तरह यूज़ करते हैं। फ्री स्पेस में ही हम लाइट को ट्रांसमिट कर रहे हैं, रास्ते में कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए, लाइन ऑफ साइट हमेशा क्लियर होनी चाहिए। तो इसमें एक आपका, एक इसके अंदर होता है आपका ट्रांसमीटर और एक होता है आपका रिसीवर, ठीक है। रिसीवर सिग्नल को भेजता है, ट्रांसमीटर उसको रिसीव करता है, ठीक है, बिटवीन ट्रांसीवर्स, ठीक है। लाइन ऑफ साइट इसके अंदर चाहिए होता है। एटमॉस्फेयर, स्पेस या वैक्यूम कहीं पे भी इसको भेजा जा सकता है। और ये जो टेक्नोलॉजी है, ये टेक्नोलॉजी काम करती है by transmitting light through atmospheric space communication channels, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम ऑप्टिकल कनेक्टिविटी भी कहते हैं। बहुत ज़्यादा इसके अंदर नहीं है।
ठीक है। <clears throat> अच्छा, फाइबर ऑप्टिक्स से अगर हम इसको कंपेयर करें, फाइबर ऑप्टिक्स के अंदर भी क्या करते हैं हम, ऑप्टिकल फाइबर के अंदर भी आपकी लाइट ही ट्रांसमिट कर रही है एक जगह से दूसरी जगह, और ऑप्टिकल फाइबर्स के अंदर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रही होती है। एफएसओ जो है वो और ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है और ज़्यादा हाई स्पीड पे ये काम कर सकता है। तो इन दोनों के बीच में कंपैरिजन आ जाए तो एफएसओ ज़्यादा सुपीरियर है as compare to optical fibres. लेकिन जो एफएसओ है वो एटमॉस्फेरिक इफेक्ट से जो है अफेक्ट हो जाता है, एटमॉस्फेरिक इफेक्ट जो है वो इसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, ठीक है। गीगा मैश क्या होता है, ठीक है, गीगा मैश क्या है, इसके अंदर हम मिलीमीटर वेव की मिलीमीटर वेव की एक मल्टी बीम टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं। सिर्फ रट लीजिए, मैश बना हुआ है, मैश का मतलब क्या है कि ढेर सारे ढेर सारी चीज़ें जब एक साथ आ जाती है तो उसको मैश कहते हैं। तो इसीलिए मल्टी बीम टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है मिलीमीटर वेव पे, उसको गीगा मैश कहते हैं। इसका फ़ायदा क्या होता है, मल्टी बीम्स यूज़ करने की वजह से हम रूरल एरिया में हाई स्पीड पे इंटरनेट पहुंचा सकते हैं। इंटरनेट की जो स्पीड है वो इंटरनेट की स्पीड इंक्रीज हो जाती है और जो कॉस्ट है, कॉस्ट काफ़ी कम हो जाती है। इसको गीगा मैश कहा जाता है। सिंपल सा अगर क्वेश्चन पूछा जाए गीगा मैश आपका किससे जुड़ा हुआ है, बायोटेक्नोलॉजी से है या किससे है, तो ये इंटरनेट या फिर सेलुलर कम्युनिकेशन या फिर वायरलेस कनेक्टिविटी, इन सब चीज़ों के साथ गीगा मैश डील करता है। रूरल एरिया में हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड करने का ये एक तरीका है। वाईफाई कॉलिंग, इंटरनेट के थ्रू आप जो कॉल कॉल करते हैं उसको वाईफाई कॉलिंग कहा जाता है। जो भी आपकी वेबसाइट्स होती हैं, हर वेबसाइट को एक मशीन रीडेबल आईपी एड्रेस मिला होता है, ठीक है। जैसे कि आईपी एड्रेस क्या होगा, one nine two point zero point two point four four, ठीक है। ये एक मशीन रीडेबल आईपी एड्रेस है। क्या आपको इस तरह का नंबर याद हो पाएगा? अगर मैं आपसे कह दूं कि आपकी सारी की सारी साइट्स जो भी आप ओपन करते हैं उसके लिए आपको इस तरह के नंबर्स याद करने पड़ेंगे। किसी का नंबर वन नाइन ये वाला है, किसी का नंबर हो जाएगा one zero one two point zero point one, ठीक है, पॉइंट फाइव फाइव, ये एक दूसरी वेबसाइट का नंबर हो गया। ऐसे ही ढेर सारे नंबर्स हैं। ये जो नंबर्स होते हैं ये मशीन रीडेबल आईपी एड्रेस हैं। ये एक तरह के डोमेन नेम है, ये ऐसे डोमेन नेम है जो कि सिर्फ मशीन पढ़ सकती है, आप इसको याद नहीं कर सकते। आप चाहते हैं कि आपको सिंपली बता दिया जाए कि अगर आपको ये वाला, ये वाली साइट खोलनी है तो आपको टाइप करना है Google dot com, Google dot com, Google dot com याद करना आसान है। ये वाली साइट का हो जाएगा एक्स वाई जेड डॉट कॉम, ठीक है। कोई और साइट होगी उसको नाम दे दिया गया examquest डॉट इन, ठीक है। तो इस तरह से आपको दो तरह के डोमेन नेम देखने मिलते हैं। डोमेन नेम कैसे होते हैं, एक तो वो जो कि हम समझ सकते हैं और दूसरे डोमेन नेम जो कि मशीन रीडेबल है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, इन डोमेन नेम्स को आपस में लिंक किया जाता है कि गूगल का डोमेन नेम क्या होगा, गूगल का डोमेन नेम ये हो गया, फलाना फलाना वेबसाइट का डोमेन नेम ये हो गया, ठीक है। तो इस तरह डोमेन नेम को लिंक करने का जो काम करता है वो होता है आपका डोमेन नेम सर्वर। यानी कि जब आप डब्ल्यू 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 डॉट गूगल डॉट कॉम टाइप करोगे, ठीक है, तो ये डोमेन नेम सर्वर इसको कन्वर्ट कर देगा मशीन रीडेबल आईपी एड्रेस के अंदर, और वो आईपी एड्रेस आपकी साइट, आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको सामने खुलता हुआ नजर आ जाएगा। ये डोमेन नेम सर्वर का काम होता है। अभी तक डोमेन नेम सर्वर कौन डोमिनेट करता है? आपकी वेस्टर्न कंट्रीज, यूएस डोमिनेट करती है। इंडिया अपना एक local public domain name server launch करना चाहता है ताकि सिटीजन्स का डेटा जो है वो लोकली ही स्टोर किया जा सके। नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, सिर्फ डोमेन नेम सर्वर आपको पता होना चाहिए कि एक सिस्टम है जो ट्रांसलेट करता है domain names to internet protocol और IP address that allows browsers to load websites, ठीक है। Domain name server translates human readable domain names into machine readable IP address, machine readable IP address और human readable domain names. Human readable domain name Google dot com हो गया और आईपी एड्रेस ये हो गया उसका, ठीक है। समझ गए इसका क्या नाम होता है? ओपन एपीआई। एपीआई होता है आपका एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। इसको समझने के लिए आप इमेजिन करिए आपके फ़ोन के अंदर, अ, आपके फ़ोन के अंदर एक वेदर, वेदर बताने वाला आपका वो है ऐप डली हुई है जो ये बताती रहती है कि आपके आसपास किस तरह का वेदर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये जो ऐप है, ये ऐप आपके फ़ोन के अंदर है। ये ऐप क्या करती है, ये ऐप जो भी आपका इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, आईएमडी का जो डेटा होता है, आईएमडी अपने यहाँ पे डेटा को इकट्ठा कर रही है और आईएमडी उस डेटा को अपने सॉफ्टवेयर के ऊपर अपडेट कर रही है, ठीक है। डेटा कहाँ पे कलेक्ट हो रहा है? डेटा कलेक्ट हो रहा है आईएमडी के पास। आईएमडी ने उस डेटा को कहाँ पे डाल दिया? अपने पास जो सॉफ्टवेयर है उस पर डाल दिया। आपके पास क्या है? आपके पास एक ऐप है जो कि वेदर की इंफॉर्मेशन देती है। ये ऐप वेदर की इंफॉर्मेशन कब देगी? जब ये ऐप कम्युनिकेट करेगी आईएमडी के इस सॉफ्टवेयर के साथ, आईएमडी के इस सॉफ्टवेयर के साथ। ये ऐप आईएमडी के सॉफ्टवेयर के साथ कम्युनिकेट करती है और इसके डेटा को, इसके डेटा को आपके फ़ोन के स्क्रीन पर शो करने लगती है। आपके फ़ोन में तो वो इंस्ट्रूमेंट्स नहीं लगे हुए ना जो ह्यूमिडिटी मेजर कर सकें, जो टेम्परेचर मेजर कर सकें, ठीक है। आपके फ़ोन के अंदर वो इंस्ट्रूमेंट नहीं है, आपका फ़ोन सिर्फ डेटा शो कर सकता है। डेटा कहाँ कलेक्ट हो रहा है? आईएमडी के ऑफिस में। आईएमडी उस डेटा को अपने सॉफ्टवेयर पे डालता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे दो सॉफ्टवेयर्स, सॉफ्टवेयर वन सॉफ्टवेयर टू के साथ कम्युनिकेट कर रहा है, सॉफ्टवेयर वन सॉफ्टवेयर टू के साथ कम्युनिकेट कर रहा है और कम्युनिकेट करने के साथ साथ वो क्या कर रहा है, ये जो कम्युनिकेशन है ये कम्युनिकेशन कोई ना कोई प्रोटोकॉल भी फॉलो कर रही होगी, ठीक है। ये जो कम्युनिकेशन का प्रोटोकॉल होता है इसको कहा जाता है application programming interface. Application programming interface. Interface का मतलब है दो डिस्टिंक्ट सॉफ्टवेयर आपस में बात कर रहे हैं। प्रोग्रामिंग का मतलब है कि यहाँ पे कोई ना कोई स्टैंडर्ड या फिर प्रोटोकॉल सेट किया जाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका एपीआई की, एपीआई का मीनिंग। एपीआई जो है वो आपका क्लोज हो सकता है, एपीआई जो है वो आपका ओपन हो सकता है, ठीक है। अब ये क्लोज एपीआई और ओपन एपीआई क्या होते हैं? अगर ये जो एपीआई है मतलब जो भी ये प्रोटोकॉल बनाए हुए हैं कि किस तरह एक सॉफ्टवेयर दूसरे सॉफ्टवेयर के साथ बात करेगा, ये सारे के सारे प्रोटोकॉल ओपन है, पब्लिक इसको देख सकती है, कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलपर इसको देख सकता है, ठीक है। तो इसको ओपन एपीआई कहते हैं। और अगर ये क्लोज्ड होता है तो इसका मतलब होता है कि वो क्लोज्ड एपीआई है, ठीक है। अब ओपन एपीआई के अंदर क्या होगा, जो भी सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं वो इन प्रोटोकॉल्स को, इन स्टैंडर्ड्स को देख सकते हैं। वो ये देख सकते हैं कि आपके फ़ोन की ऐप, आपके फ़ोन की ऐप क्या तरीका अपना के इस सॉफ्टवेयर के साथ कम्युनिकेट कर रही है, ठीक है। तो अगर सॉफ्टवेयर डेवलपर को ये पता चल गया कि किस तरीके से ये कम्युनिकेशन हो रही है, सॉफ्टवेयर डेवलपर उसके अंदर चेंजेस लेके आ सकता है, उसके अंदर <clears throat> मॉडिफिकेशंस लेके आ सकता है, उसके अंदर इंप्रूवमेंट लेके आ सकता है, उसके अंदर इंप्रूवमेंट लेके आ सकता है, ठीक है। तो मान लीजिए आपके यही जो ऐप है जो कम्युनिकेशन कर रही है, अब यही कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर ने इस ऐप का जो ओपन एपीआई था, ओपन एपीआई देखा और उसने एक और ऐप बना दी। ये जो ऐप है, ये ऐप क्या करती है, ये ऐप लिंक कर देती है कि अगर आपके यहाँ पे वेदर ऐसा है, अगर आपके यहाँ पे वेदर मान लीजिए बारिश होने वाला वेदर है, तो इस टाइम पर आपको पकौड़े खाने चाहिए और वो आपको पकौड़े वाले के पकौड़े वाले की रिकमेंडेशन देने लग गई। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर डेवलपर ने क्या किया, इस ऐप के एपीआई को यूज़ करके उसने एक दूसरी ऐप बना दी और उसके अंदर एक और चीज़ ऐड कर दी कि जैसा वेदर है उसके हिसाब से आपको फूड रिकमेंडेशन दे रहा है। तो ओपन एपीआई के अंदर ये जो मॉडिफिकेशन, ये जो चेंजेस हैं, ये चेंजेस करने बहुत ही आसान रहते हैं, ठीक है। अब ओपन एपीआई के अंदर एक दिक्कत कह लीजिए या अच्छी चीज़ कह लीजिए कि ओपन एपीआई में जो डेटा है, डेटा एक्सेसिबल बन जाता है, डेटा एक्सेसिबल बन जाता है। डेटा एक्सेसिबल अगर बन जाता है तो इसको लोग बेच के कुछ पैसे भी कमा सकते हैं, ठीक है। तो ओपन एपीआई समझ गए, open application programming interface. Interface का मतलब कि किस तरह से दो ऐप आपस में बात कर रही हैं और उसके पीछे क्या प्रोटोकॉल फॉलो हो रहा है, वो उसकी प्रोग्रामिंग कहलाई जाती है, ठीक है। ओपन एपीआई जो है, जिस भी इंसान ने एपीआई बनाया है वो एपीआई अगर इसको ओपन कर देता है तो इसका मतलब यह है कि आप बिना परमिशन के उसके इस एपीआई को यूज कर सकते हैं, उसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल क्या है, एंड्रॉइड। एंड्रॉइड किसने बनाया? पूरा का पूरा एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम आपके गूगल का है, लेकिन एंड्रॉइड जो है ये एक ओपन एपीआई है, ये एक ओपन एपीआई है। तो इस वजह से आप देखेंगे कि अगर आप वन प्लस का फोन लेते हैं तो वन प्लस के फोन पे आपको अलग तरीके का सिस्टम देखने को मिलता है। अगर आप गूगल का पिक्सल फोन लेते हैं तो उसके ऊपर आपको अलग तरीके का सिस्टम देखने को मिलता है। सबके सब काम किस पे कर रहे हैं? सबके सब काम कर रहे हैं एंड्रॉइड के ऊपर, लेकिन वन प्लस का एंड्रॉइड अलग दिखाई देगा, गूगल पिक्सल का एंड्रॉइड अलग दिखाई देगा, रियलमी का एंड्रॉइड अलग तरीके से दिखाई देगा। तो बेस सिस्टम इसके अंदर एंड्रॉइड ही रहेगा, लेकिन सब में वो अलग अलग फीचर्स आते जाएंगे। क्यों? क्योंकि लोग जो है वो इसको मॉडिफाई कर करके यूटिलाइज करते रहते हैं, ठीक है। जैसे fun touch OS, fun touch OS कहा जाता है वन प्लस का जो ऑपरेटिंग, वन प्लस का जो इंटरफेस है उसको फन टच कह देते हैं। काम वो एंड्रॉइड पे कर रहा है, लेकिन एंड्रॉइड को इस तरह से मॉडिफाई किया कि वो दुनिया से अलग, मतलब बाकी फ़ोनों से अलग दिखाई देने लग जाता है।
ठीक है, तो ये ओपन एपीआई एक ओपन आर्किटेक्चर प्रोवाइड करते हैं which allows business to access data and functionality without any association with the API provider. जो भी एपीआई प्रोवाइडर है उससे कुछ लेना देना नहीं है, बिजनेस जो है उस ओपन आर्किटेक्चर के डेटा को और फंक्शनैलिटी को यूज कर सकते हैं, इनफैक्ट मॉडिफाई भी कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी ओपन एपीआई पॉलिसी फॉलो करती है आधार के लिए, ई केवाईसी, ई साइन और यूपीआई के लिए। आधार जो है वो यूआईडीएआई मैनेज करता है, लेकिन बैंक्स अगर चाहें तो बैंक्स भी यूआईडीएआई के डेटा को यूज़ कर सकता है। इसीलिए आप देखेंगे बैंक में जब आप खाता खोलने जाते हैं तो आपकी बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन वो आधार से कर लेता है। ठीक है, और इसके अंदर आपके डेटा को पब्लिक भी किया जा सकता है, क्योंकि डेटा जो है वो पब्लिक है, उसको बैंक्स अगर चाहें तो मोनेटाइज कर सकते हैं, बेच के पैसा कमा सकते हैं। ठीक है, हाँ बस। अब यूनिफाइड मैसेजिंग प्लेटफॉर्म, इसको आप रीड करेंगे, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, इसको एनआईसी इंप्लीमेंट कर रही है। यूनिफाइड मैसेजिंग प्लेटफॉर्म जैसा नाम है वैसा ही काम है। क्यूआर कोड, क्यूआर कोड आपके स्कैन के लिए यूज़ किया जाता है। इसके सिर्फ फीचर्स याद कर लीजिए, सबने क्यूआर कोड तो देख ही रखा होगा, इस तरह का होता है। ये जो आपकी इमेज बनी होती है ये एनकोडेड इमेज होती है, एनकोडेड इमेज होती है। इसको स्कैन करके आप कोई भी काम कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको पेमेंट करनी है तो इस कोडिंग को हम लिंक कर देंगे किसी अकाउंट के साथ, तो आप जैसे ही इसको स्कैन करोगे आप उस अकाउंट के अंदर पैसा ट्रांसफर करने लग जाओगे। मान लीजिए किसी को पीडीएफ शेयर करनी है तो पीडीएफ शेयर करने का उसने लिंक कोड कर दिया इस क्यूआर कोड के अंदर। जैसे ही आप क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे आप उस पीडीएफ को ओपन कर लेंगे। तो इस तरह से आपके क्यूआर कोड इस्तेमाल किए जा सकते हैं अलग अलग कामों के लिए। ठीक है, इसकी हाई कैपेसिटी होती है एनकोडिंग की और 360 डिग्री रीडेबिलिटी होती है। आप किसी भी एंगल से क्यूआर कोड को रीड कर सकते हैं। ठीक है, किसी भी एंगल से, डर्ट और डैमेज भी हो जाए तो भी इसको रीड किया जा सकता है। तो इसीलिए इसको ज़्यादातर जगहों पे आजकल क्यूआर कोड ही यूज़ हो रहा है। आरएफआईडी बहुत ही पुरानी टेक्निक हो चुकी है, ये होती है आपकी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। ठीक है, <clears throat> ये एक ऐसा वायरलेस सिस्टम है जिसमें आपको एक टैग दिखाई देगा और इस टैग को रीड करने के लिए एक रीडर दिखाई देगा। इसका एक सिंपल सा मैं एक एग्जांपल अगर आपके सामने रखूं, मान लीजिए आ, क्या एग्जांपल इसमें हो सकता है, मान लीजिए ये कोई पेशेंट है, इस पेशेंट के हाथ पे मैंने एक ब्रेसलेट बांध दिया। मैं जब इसके पास आऊँगा तो मेरे पास एक मशीन होगी जिसको कहा जाएगा रीडर। ठीक है, मैं अपने रीडर से इस पेशेंट के टैग को स्कैन करूंगा। जैसे ही मैं स्कैन करूंगा मेरे पास उस पेशेंट की सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो यहाँ पे एक टैग लगा हुआ है जिसके अंदर ढेर सारी इन्फॉर्मेशन है, उसको रीड करने के लिए मेरे को एक अलग से डिवाइस की ज़रूरत है जिसको रीडर कहा जाता है। क्या क्या पूछा जा सकता है, R F I D, R F I D किस उस पे फ्रीक्वेंसी पे काम करता है, ये आपके रेडियो वेव्स पे काम करता है। इसके लिए आपको एक टैग और एक रीडर होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, रीडर के पास एंटीनाज होते हैं जो कि रेडियो वेव्स को एमिट करता है। रेडियो वेव्स को एमिट करके सिग्नल जिस भी चीज़ को हमें रीड करना होता है उससे टकराता है और टकरा के वापस आता है और फिर उसके बाद रीडर उसको रीड करने लग जाता है।
ठीक है। पैसिव आरएफआईडी के अंदर कोई बैटरी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, एक्टिव आरएफआईडी के अंदर बैटरी की रिक्वायरमेंट होती है। पुरानी हो चुकी है, लेकिन आप इसके एडवांटेजेस रीड करके जाएंगे। अब हम आते हैं उस चीज़ के ऊपर जहां से क्वेश्चन पूछे जाने के बहुत चांस है, वो है आपका भार ओएस। भार ओएस क्या है? देखिए, गूगल ने अपना एक एंड्रॉयड सिस्टम बना रखा है, ठीक है, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऐसे ही जो एप्पल फ़ोन है, एप्पल फ़ोन का आपका आईओएस होता है, उनका अपना एक एंड्रॉयड सिस्टम है, सॉरी एंड्रॉयड सिस्टम कह रहा हूँ, उनका अपना एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। इंडिया ने भी अपना एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम अब बनाया है जिसका नाम है भार ओएस। भार ओएस बनाया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा, ठीक है। इसको गवर्नमेंट ने फंड किया था और ये एक ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है। और ये जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, अगर कोई मोबाइल ऐसा बनता है जो भार ओएस सॉफ्टवेयर को यूज़ करेगा तो इसका अपना, इसके ऊपर कोई भी पहले से गूगल की ऐप्स लोड करके नहीं आएंगी। वरना अभी जब आप फ़ोन लेते हैं तो फ़ोन के अंदर आपको एक प्ले स्टोर देखने को मिलता है, ढेर सारी ऐप्स प्री इंस्टॉल्ड होती हैं, लेकिन भार ओएस के अंदर ऐसी कोई भी ऐप्स इंस्टॉल नहीं होंगी। It will come with no default apps. आपको जो ऐप्स चाहिए आप वो ऐप्स इसके ऊपर लेके आ सकते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, भार ओएस क्या है? वो इंडिया का indigenously developed mobile operating system है। न्यूरोमॉर्फिक कंप्यूटिंग, ऐसी कंप्यूटिंग जो उस प्रिंसिपल पे काम करती है जिस प्रिंसिपल पे आपका ब्रेन काम करता है, उसको न्यूरोमॉर्फिक कहा जाता है। ये मिमिक करता है हमारे बायोलॉजिकल साइनेप्सिस को, ठीक है, बायोलॉजिकल साइनेप्सिस को मिमिक करता है। ये आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क पे काम करेगा, जैसे आपके ब्रेन काम करता है उसी की तरह इसका फंक्शन होता है। माइक्रो एलईडी डिस्प्लेस क्या होते हैं? देखिए, एक होते हैं आपकी एलईडी बल्ब। मान लीजिए ये आपका एक एलईडी बल्ब है, ये लाइट एमिट कर रहा है। अगर मैं कहूं कि मैं एक एलईडी बल्ब लगाने के बजाय ऐसे छोटे-छोटे माइक्रो बल्ब्स लगाऊंगा, ऐसे छोटे-छोटे माइक्रो बल्ब्स लगाऊंगा, तो इसको कहा जाता है micro LED display technology. Micro LED display technology जो है वो और भी ज़्यादा अच्छी इमेजेस क्रिएट करती है, ठीक है। प्लस ये जो छोटी एलईडी होती हैं, these small LEDs are capable of self illumination. Self illumination, ये खुद ही अपने आप ही ब्राइट हो जाती हैं, तो उससे जो एनर्जी है, एनर्जी कम यूज होती है, यानी कि ये कम पावर कंज्यूम करेगा, ठीक है। प्लस क्योंकि ये छोटी छोटी एलईडी हैं तो इनकी जो लाइफ है, इनकी लाइफ इंक्रीज हो जाती है, इनका लाइफ स्पैन जो है वो ज़्यादा हो जाता है, तो हमें ज़्यादा ब्राइटनेस मिल रही है कम पावर यूज़ करके लंबे समय तक, तो इसको माइक्रो एलईडी डिस्प्ले कहा जाता है। Micro LEDs are self illuminating diodes that have brighter better colour reproduction than OLED display. OLED का मतलब होता है ऑर्गेनिक एलईडी। माइक्रो एलईडी के अंदर ढेर सारे न्यूमरस माइक्रोस्कोपिक एलईडीज होते हैं जो कि पर डिस्प्ले पिक्सल को खुद से एल्यूमिनेट कर देते हैं, ठीक है। ये जो माइक्रो एलईडीज हैं, these are very small and measured in micrometers. ये लिखिए इसके एडवांटेजेस, बहुत ब्राइट होती है, लाइफ स्पैन ज़्यादा है, पावर कंजम्पशन कम है, रिस्पॉन्स टाइम भी कम है, ठीक है, लिमिटलेस स्केलेबिलिटी है क्योंकि छोटे छोटे साइज हैं तो आप कितनी भी बड़ी बड़ी स्क्रीन इसके बना सकते हैं, ठीक है। इंडिया स्टैक, इंडिया स्टैक एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको हम एक बार देख लेते हैं, अगर कोई और चीज़ रह गई है ना तो पहले वो कवर करेंगे, फिर इंडिया स्टैक को कवर करते हैं। Open network for digital commerce, ये मैं आपको बहुत बार समझा चुका हूँ, पहले ये कवर करते हैं फिर इंडिया स्टैक के ऊपर आएंगे। बहुत ही छोटी, बहुत ही आसान तरीके से, मान लीजिए आप अमेजोन की ऐप खोल के बैठे हैं, आपने अमेजोन पे सर्च किया कि मुझे पेन खरीदना है, तो अमेजोन पे जितने भी बायर्स सॉरी जितने भी सेलर्स रजिस्टर्ड हैं आपको वो सारे के सारे दिखाई देने लग जाएंगे और आप वहां से पेन खरीद सकते हो। लेकिन जब आप अमेजोन से पेन खरीदते हो तो आपकी जो लोकल शॉप है, लोकल शॉप वो पेन कितने का बेच रही है, लोकल शॉप के पास कौन से पेन है, इसकी इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं आ रही। फ्लिपकार्ट के ऊपर जो सेलर्स हैं उनकी इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं आ रही। तो ओएनडीसी क्या है, सरकार चाहती है एक ऐसा ओपन सोर्स नेटवर्क बनाना जिसमें अगर आप अगर आप मान लीजिए अमेजॉन की ऐप भी खोल रहे हैं, आप अमेजॉन की ऐप भी खोल रहे हैं और अमेजॉन पे आपने पेन सर्च किया तो आपके पास वो रिजल्ट तो आएंगे ही जो अमेजॉन पे अवेलेबल हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी दिखाई देने लगेगा कि फ्लिपकार्ट पे कौन कौन से सेलर्स पेन बेच रहे हैं। आपका कोई लोकल शॉपकीपर जो है वो भी हो सकता है आपको अमेजॉन की ऐप पर ही दिखाई देने लग जाए। लेकिन इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए अमेजॉन को ओएनडीसी में रजिस्टर करना होगा, खुद को अमेजॉन को ओएनडीसी पे रजिस्टर करना होगा, फ्लिपकार्ट को भी ओएनजीसी पे रजिस्टर करना होगा, ओएनडीसी पे, और जो आपके लोकल शॉपकीपर हैं उसको भी करना होगा। तो ओएनडीसी क्या कहता है, ओएनडीसी कहता है कि जितने भी ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म वाले हैं वो अपने आप को रजिस्टर कर लें ओएनडीसी के ऊपर। फिर इसके बाद कोई भी बायर, कोई भी बायर कोई भी ऐप खोले, कोई भी ऐप खोले और उसके ऊपर कुछ भी सर्च करे तो इसके सर्च रिजल्ट में उस ऐप के सारे के सारे सेलर्स तो आएंगे, लेकिन उसके साथ साथ ओएनडीसी पे जो बाकी सेलर्स ने अपने आप को रजिस्टर कराया हुआ है उनकी इंफॉर्मेशन भी उस ऐप पे आने लगेगी। तो भले ही आप अमेजॉन को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन अमेजॉन ऐप के ऊपर ही आपके पास फ्लिपकार्ट के भी रिजल्ट आएंगे, आपके लोकल शॉपकीपर के भी आएंगे, एक्स वाई जेड के भी आने लगेंगे। तो इससे कंज्यूमर को यह पता चल जाएगा कि कौन अच्छे प्राइसेस दे रहा है। हो सकता है कि आपका जो लोकल शॉपकीपर है वो कम प्राइसेस में आपको बेच रहा हो, तो आप उस लोकल शॉपकीपर से भी सामान खरीद सकते हैं। तो ओएनडीसी की वजह से जो ये छोटे छोटे शॉपकीपर्स वाले होते हैं जो अपनी खुद की ऐप नहीं बना सकते, जिनको अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे बेचना नहीं आता, वो भी ओएनडीसी पे आने के बाद अपने आप अपना सामान जो है वो लोगों को बेच पाएंगे डिजिटली। ये है आपका open network for digital commerce, ये आपका open network for digital commerce कहलाया जाता है। ठीक है, पहले भी दो तीन बारी मैं आपको ये बता चुका हूँ current affairs के अंदर। ठीक है, तो इसके अंदर ये वाली लाइन देखिए, ONDC goes beyond the current platform centric digital commerce. Platform centric digital commerce से ये आगे निकल जाता है, क्योंकि अब आप चाहे कोई भी प्लेटफॉर्म यूज करें, अगर वो प्लेटफॉर्म ओएनडीसी पे रजिस्टर्ड है तो आप इसकी ऐप पे जितने भी बाकी प्लेटफॉर्म ओएनडीसी पे रजिस्टर्ड होंगे उन सभी के सर्च रिजल्ट देख सकते हो। ठीक है।
ठीक है, जो अभी हमारा करंट मॉडल होता है उसमें क्या होता है, buyer and seller must use the same platform, same platform to be digitally visible. ठीक है, लेकिन ओएनडीसी के बाद कंज्यूमर जो है वो डिस्कवर कर सकते हैं किसी भी सेलर को, किसी भी सेलर को जो भी ओएनडीसी पे रजिस्टर करके बैठा होगा। चाहे आप अमेजॉन की ऐप खोल के बैठे हैं, लेकिन आपको फ्लिपकार्ट का भी दिखेगा, बशर्ते अमेजॉन और फ्लिपकार्ट दोनों के दोनों ओएनडीसी पे अपने आप को रजिस्टर कर चुके हों। ठीक है, ओपन सोर्स मेथोडोलॉजी पर यह बेस्ड है, ओपन नेटवर्क प्रोटोकॉल यूज करता है। ठीक है, और इसके अंदर कुछ खास नहीं है। ओपन <clears throat> ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, जो आपने ओपन एपीआई देखा था, यही ओपन सोर्स की तरह ही है। जो भी सॉफ्टवेयर होता है, इसकी जो कोडिंग होती है, इसकी जो प्रोग्रामिंग होती है, ये प्रोग्रामिंग पब्लिकली अवेलेबल होती है। प्रोग्रामिंग पब्लिकली अवेलेबल होने से जनता को, पब्लिक को ये पता चल जाता है कि ये जो ऐप है, ये ऐप क्या-क्या काम कर रही है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये आपका पीछे से डेटा चोरी कर रही थी और आपको पता ही नहीं था। अगर उसकी प्रोग्रामिंग अवेलेबल है तो आपको हर एक चीज़ पता चल जाएगी कि क्या ऐप काम करती है, कौन सा डेटा यूज़ करती है। तो इसको कहा जाता है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। तो इंडिया के अंदर भी ढेर सारी टेक्नोलॉजीज जो है वो ओपन सोर्स पे काम कर रही थी। ठीक है, ओपन सोर्स ज़्यादा रिलायबल माना जाता है। ठीक है, एक बार इसको रीड कर लीजिएगा, इसके अंदर और ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एग्जाम्पल्स। हाँ, जैसे कि हमारे I R C T C, L I C, State Bank, ये सब के सब आपके ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं। आपकी आरोग्य सेतु ऐप भी ओपन सोर्स पे थी, ठीक है, ताकि ये पता चलता रहे कि लोगों के कितने कितने डेटा को यूज़ किया जा रहा है। ठीक है, ये एक बार रीड कर लेना, इसके अंदर बहुत ज़्यादा समझाने का नहीं है कि ओपन सोर्स क्या था। ये रहे गवर्नमेंट के ये सारे के सारे प्लेटफॉर्म ओपन सोर्स पे काम कर रहे थे। इसका मतलब ये है कि इनकी प्रोग्रामिंग इनकी प्रोग्रामिंग पब्लिकली अवेलेबल है, पब्लिक चेक कर सकती है कि ये जो ऐप है ये वाकई में क्या काम कर रही है। कई बार क्या होता है, जो चाइनीज़ ऐप होती थी, चाइनीज़ ऐप क्या करती हैं ज़्यादातर, वो आपको दिखा रही है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन पे टिकटॉक बनाओ, आप अपने मोबाइल फ़ोन पे टिकटॉक बनाओ, तुम्हारा एंटरटेनमेंट हो रहा है। बट रियलिटी में चाइनीज़ ऐप क्या करती थी, आपके फ़ोन के डेटा को चोरी करती रहती थी। आपके जो कॉन्टैक्ट हैं, आपके जो एसएमएस हैं, उन एसएमएस और कॉन्टैक्ट में से डेटा निकालती रहती थी और इन डेटा को अपनी पेरेंट कंपनी के पास भेज देती थी। पेरेंट कंपनी इस डेटा को यूटिलाइज करती थी, चाहे उसको कैसे भी यूटिलाइज करना हो। आपको क्या लग रहा है, आपको लग रहा है कि मैं एक एंटरटेनमेंट की ऐप यूज कर रहा हूं या कर रही हूं, बट रियलिटी में ऐप क्या कर रही है, ऐप आपके डेटा को चोरी कर रही है। ठीक है, अगर आपको इस टिकटॉक ऐप की पूरी की पूरी प्रोग्रामिंग दिखा दी जाए तो उस प्रोग्रामिंग के अंदर आपको यह भी पता चल जाएगा कि ये ऐप बैकग्राउंड में आपका डेटा चोरी करती है, लेकिन वो इस प्रोग्रामिंग को ओपनली नहीं दिखाएगी। क्यों नहीं दिखाएगी? क्योंकि उसको तो डेटा चोरी छुपे चुराना है। तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, जहां पे प्रोग्रामिंग पूरी तरह से अवेलेबल होती है। प्रोग्रामिंग को कहा जाता है सोर्स कोड, ठीक है, उसको सोर्स कोड कहा जाता है। सोर्स कोड को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है पब्लिक के अंदर कि तुम देख लो हम क्या काम कर रहे हैं। जैसे गूगल जो है, गूगल का एंड्रॉइड एक ओपन सोर्स है, लोग तभी इसके अंदर चेंजेस कर पा रहे हैं। ठीक है।
अब हम आ जाते हैं इंडिया स्टैक के ऊपर। ये आपका लास्ट टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। <clears throat> हम इंडिया के अंदर चाहते हैं कि जो भी सर्विस डिलीवरी हो रही है, ठीक है, ढेर सारी सरकारें अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, ये जो सर्विस डिलीवरी है, इस सर्विस डिलीवरी की हम क्वालिटी को इंप्रूव करना चाहते हैं। हम ऐसी सर्विस डिलीवरी करना चाहते हैं which is first point presence less, यानी कि इंसान को किसी ऑफिस में ना आना पड़े, वो अपने घर से जो भी सर्विस लेना चाहता है वो सर्विस ले ले। अगर वो ऑफिस में नहीं आ रहा तो उसकी आइडेंटिटी को एस्टेब्लिश करना होगा। तो प्रेजेंस लेस सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हम एक प्रेजेंस लेस लेयर बनाएंगे। प्रेजेंस लेस लेयर के अंदर हम ऐसी ऐप्स को, ऐसे सॉफ्टवेयर को, ऐसी टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे जो कि इंसानों की आइडेंटिटी को एस्टेब्लिश कर देगी। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे हम बायोमेट्रिक, बायोमेट्रिक डिजिटल आइडेंटिटी को यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या यूज़ किया जा सकता है, आधार यूज़ किया जा सकता है, याद है ना, आधार, ठीक है। आधार ऑथेंटिकेशन से आपकी आइडेंटिटी को स्टैब्लिश किया जा सकता है। उसके बाद आपको ऑफिस जाने की जरूरत ही नहीं है, प्रेजेंसलेस सर्विस बन गई, तो ये प्रेजेंसलेस लेयर है। जो दूसरी लेयर होगी वो होगी आपकी पेपरलेस लेयर। पेपरलेस लेयर का क्या मतलब है कि जितने भी रिकॉर्ड हैं वो सारे के सारे डिजिटल फॉर्म में सेव कर लो। जब डिजिटल फॉर्म में सारे रिकॉर्ड सेव हो गए तो आपको पेपर की ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। तो अगर किसी इंसान की आइडेंटिटी भी स्टैब्लिश करनी है तो आपने वो बायोमेट्रिक के थ्रू कर ली। अगर आपको किसी के टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट चाहिए ये जानने के लिए कि उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट आपके डिजी लॉकर में आपको, डिजी लॉकर के अंदर आपको सेव्ड मिल जाएगा। तो पेपरलेस लेयर आपकी सेकंड लेयर होती है। थर्ड लेयर होती है आपकी कैशलेस लेयर। कैशलेस लेयर, जो भी आप सर्विस लेना चाहते हो उसके लिए पेमेंट करने के लिए कैश देने की क्या ज़रूरत है, आप वॉलेट यूज़ कर सकते हो, आप यूपीआई यूज़ कर सकते हो, कैशलेस लेयर। और चौथा, सर्विस डिलीवरी को और भी अच्छा और सिक्योर बनाने के लिए एक कंसेंट लेयर है। कंसेंट लेयर क्यों? कंसेंट लेयर इसलिए क्योंकि आपके बायोमेट्रिक डेटा को यूज़ किया जा रहा है, आपके डिजिटल डॉक्यूमेंट्स को यूज़ किया जा रहा है। क्या बिना परमिशन के ये सारे के सारे काम हो सकते हैं? बिना परमिशन के ये काम नहीं हो सकते। तो इसीलिए जो चौथी लेयर रहेगी वो कंसेंट लेयर रहेगी। ये जो चार लेयर हैं, इन चार लेयरों को हम जो सर्विस डिलीवरी करना चाहते हैं वो इन चार लेयरों के स्टैक में करना चाहते हैं, जिसमें आपकी पहली लेयर प्रेजेंसलेस, दूसरी पेपरलेस, तीसरी कैशलेस और तीसरी सॉरी चौथी कंसेंटलेस लेयर होगी, ठीक है। और सॉरी कंसेंटलेस नहीं, कंसेंट लेयर, कंसेंट को खत्म नहीं कर सकते, कंसेंट लेयर होगी, ठीक है। और ये जो हम करना चाह रहे हैं इसको नाम दिया गया है इंडिया स्टैक। इंडिया स्टैक क्या है? India stack is a collection of apps, it is a collection of application program interface which would made which would make India service delivery presenceless, paperless, cashless and consent would be a integral part, ठीक है। तो ये आपका इंडिया स्टैक होता है। तो अब इंडिया स्टैक के अंदर एक जो current affairs रहा है वो क्या कि एक आई स्पिरिट नाम की, आई स्पिरिट नाम का एक pro bono part, pro bono partner है। प्रो बोनो पार्टनर का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है जो बिना पैसे के काम करे। तो आई स्पिरिट एक प्रो बोनो पार्टनर है जो कि इंडिया स्टैक को डेवलप करने में मदद करा रहा है। अब इसके अंदर जो क्वेश्चन आ सकते हैं वो हैं इन सारी ऐप्स के। तो इन सारी ऐप का कहीं ना कहीं आपने ये थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, चाहे current affairs में हो चाहे कहीं पे भी हो। तो थोड़ा थोड़ा आप इनको रीड करेंगे कि आधार के अंदर क्या हो रहा है, ई साइन के अंदर क्या हो रहा है, डिजी लॉकर के अंदर क्या हो रहा है, ठीक है, यूपीआई के अंदर आप सभी को पता है क्या होता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आप रीड करके जाएंगे, ये सारे के सारे इंडिया स्टैक का ही हिस्सा है, ठीक है। एनडीएचएम में आपको बहुत बारी current affairs के अंदर करवा चुका हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने किसी न किसी फॉर्म में की हुई हैं, इनको आप रीड करके जाएंगे। इंडिया स्टैक समझने में दिक्कत आती है तो उसका बेसिक मैंने आपको बता दिया, उसके बाद जो ऐप्स इसके अंदर इंक्लूडेड है वो आपको रीड करनी है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम यहीं तक कर रहे हैं, थैंक यू। इस सेशन को हम शुरू करेंगे बायोटेक्नोलॉजी से जुड़े हुए इश्यूज को कवर करके। तो उसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हमें देखना होता है वो होती है जेनेटिक मॉडिफिकेशन और उससे जुड़ी हुई टेक्निक। दूसरा हम देखेंगे कि जीनोम क्या होता है, जीनोम को किस तरह से एडिट किया जा सकता है। जीनोम एडिटिंग की आज की डेट में जो सबसे इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है वो है आपकी क्रिस्पार कैस नाइन टेक्नोलॉजी, जिसको हम सी सी नाइन के नाम से मैं लिखूंगा, ठीक है। फिर इसी के अंदर जहां से मैं इस साल क्वेश्चन की उम्मीद कर रहा हूं वो है आपका D M H eleven. D M H eleven वाला जो टॉपिक है वो इस साल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए इसके ऊपर हम कम से कम पंद्रह से बीस मिनट स्पेंड करेंगे ताकि चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएं और कोई भी फैक्ट इसके अंदर छूटे ना, ठीक है। तो क्रिस्पार कैस नाइन टेक्नोलॉजी, फिर देखेंगे हम किस तरह जीनोम एडिटिंग को यूज़ करके हम आज की डेट में कैंसर को फाइट करने का, कैंसर को क्योर करने का नए नए तरीके निकाल रहे हैं, जिसके अंदर हमें कार टी सेल के बारे में पढ़ना होता है। कार टी सेल्स आपको कैंसर को ट्रीट करने में आपकी मदद करेगा। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि जीनोम को किस तरह से सीक्वेंस किया जाता है, जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होती है और जीनोम सर्वेलेंस क्या होती है। फिर क्लोनिंग हमें देखना है और उसके बाद कुछ मिसलिनियस टॉपिक है जिनको हम कवर करते चलेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले सेशन के पहले टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। जीन्स, जेनेटिक मॉडिफिकेशन, इन सारी चीज़ों को समझने से पहले हमें थोड़ा सा बायोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए। इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम थोड़ा सा देखेंगे और एक बहुत ही सिंपल तरीके से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। कोई भी ऑर्गेनिज्म होता है, हर एक ऑर्गेनिज्म सेल से बना होता है। कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जहाँ पे एक सिंगल सेल होता है और यही सिंगल सेल सारे के सारे काम कर रहा होता है, चाहे वो रेस्पिरेशन हो, डाइजेशन हो, हर एक काम वो सिंगल सेल कर देता है। फॉर एग्जाम्पल आपके जो अमीबा होते हैं, अमीबा आपका यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, बैक्टीरिया आपका यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, क्लिमोडोमोनाज ये भी आपके यूनिसेलुलर होते हैं। वहीं पे आपके बाकी जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। मल्टी सेलुलर के अंदर क्या होता है, यहाँ पे अलग अलग सेल्स, डिफरेंट सेल्स जो होते हैं, different cells different different functions perform कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इनको हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के नाम से जानते हैं। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के अगर मैं एग्जांपल की बात करूँ तो चाहे आपके पेड़ पौधे हों, चाहे आपकी वेल्स हों, चाहे आपके ह्यूमन बींग्स हों, हर कोई आपका मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है। तो जो ये सेल्स होते हैं, सेल आपकी सबसे छोटी यूनिट आप मान के चलिए फिलहाल के लिए, ठीक है। जो सेल्स होते हैं यही ढेर सारे सेल्स मिलके टिश्यूज बनाते हैं, जैसे कि आपके मसल टिश्यू हो गए। ये जो टिश्यू होते हैं ढेर सारे टिश्यू मिलके आपकी बॉडी के अंदर ऑर्गन्स बनाते हैं। ऑर्गन्स जैसे कि आपके किडनी, ठीक है, किडनी आपका एक ऑर्गन है, लिवर, लिवर भी आपका एक ऑर्गन है, ठीक है। पेड़ों की अगर बात की जाए तो पेड़ों के अंदर रूट्स आप उनके एक ऑर्गन हो जाएंगे। तो जितने भी ऑर्गन होते हैं सभी के सभी ऑर्गन किसी ना किसी टिश्यू से मिलके बनते हैं, और जो टिश्यूज होते हैं टिश्यू सेल से मिलके बनते हैं। ये जो सेल्स होते हैं अलग अलग सेल अलग अलग फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए बने होते हैं, ठीक है। तो ये तो सेल का एक बहुत ही बेसिक स्ट्रक्चर हो गया। अब हमें क्या करना है, जेनेटिक मॉडिफिकेशन समझने के लिए हमें थोड़ा सा सेल्स के बारे में पता होना चाहिए। चाहे कोई भी सेल हो, हर एक सेल के अंदर तीन चीज़ें आपको देखने को ही मिलती, तीन चीज़ें देखने को मिलेंगी मिलेंगी। कौन कौन सी तीन चीज़ें? देखिए, सेल की एक आउटर कवरिंग होगी जिसको हम सेल मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं। ये जो सेल मेम्ब्रेन होती है ये सेमी परमिएबल होती है। सेमी परमिएबल का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इस सेल के सराउंडिंग में अगर कोई ऐसा मटेरियल होगा जो कि इस सेल को चाहिए होगा तो वो उस मटेरियल को इसके अंदर आने देगी, और अगर कोई मटेरियल ऐसा है जो कि सेल को नहीं चाहिए तो वो उस मटेरियल को यहीं पे रोक लेती है। सेमी परमिएबल है, यानी कि कुछ सब्सटेंसेस इस सेल के अंदर एंटर कर सकते हैं और कुछ सब्सटेंसेस नहीं कर सकते। सिमिलरली इस सेल के अंदर जो भी वेस्ट प्रोड्यूस हो रहा है, सेल अपनी इस मेम्ब्रेन के थ्रू उस वेस्ट को एक्सपेल भी कर सकता है, ठीक है। तो एक फर्स्ट कंपोनेंट आपके सेल के अंदर क्या देखने को मिलता ही मिलता है, वो है आपकी cell membrane which is semi permeable. दूसरी चीज आपको देखने को मिलती है, इस सेल के अंदर एक फ्लूइड लाइक, एक फ्लूइड लाइक आपको जेल देखने को मिलेगा, ठीक है, या फिर लिख लीजिए जेली लाइक फ्लूइड देखने को मिलता है। ये जो जेली लाइक फ्लूइड होता है इसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है, इसको साइटोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है। तो पहली चीज क्या देखने को मिलती है आपको, सेल मेम्ब्रेन। दूसरी चीज आपको साइटोप्लाज्म देखने को होता है। बेसिकली आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक गुब्बारा है और गुब्बारे के अंदर, बलून के अंदर आपका वाटर फील्ड है, ठीक है। तो उसी तरह ये सेल का ये गुब्बारा हो गया और उसके अंदर आपका ये जेली लाइक फ्लूइड फील्ड है जिसको साइटोप्लाज्म कहते हैं। और तीसरी चीज आपको क्या देखने को मिलती है, तीसरी चीज हर एक सेल के अंदर कोई ना कोई जेनेटिक मटेरियल जरूर होगा, जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। तो हर सेल के अंदर ये तीन चीजें होती होती हैं। अब मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि ऑर्गेनिज्म आपको दो तरह के देखने को मिलते हैं, unicellular organism and multicellular organism. तो ज़्यादातर जो आपके यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोटिक सेल से बने होते हैं, ठीक है, या फिर ये कह सकते हैं कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर जो सेल होते हैं वो आपके प्रोकैरियोटिक होते हैं। प्रोकैरियोटिक सेल कौन से होते हैं? प्रोकैरियोटिक सेल्स आपके प्रिमिटिव सेल्स होते हैं, या फिर इनको इनकम्प्लीट सेल भी कहा जाता है। इनकम्प्लीट सेल क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर जो भी ये सेल के मैंने आपको तीनों चीजें बोली थी, ये तीनों की तीनों चीजें बिना किसी स्ट्रक्चर के बस ऐसी ही पड़ी होती है कि आपकी एक सेल मेम्ब्रेन है। अच्छा, सेल मेम्ब्रेन को प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो जो आपके ये प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर आप देखेंगे कि सिर्फ एक सेल मेम्ब्रेन होती है, अंदर आपका फ्लूइड होता है जेली लाइक, और आपका जेनेटिक मटेरियल होता है। वो पूरा का पूरा बस ऐसे ही पड़ा हुआ है, कोई खास स्ट्रक्चर इसके अंदर देखने को नहीं मिलता। एक और चीज जहां से आपका सवाल बन सकता है वो ये कि प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर कुछ चीजें मिसिंग होती हैं, जैसे कि प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर आपका माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट नहीं होता है।
माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट नहीं होता। आप सभी ने अपनी बायोलॉजी की क्लास के अंदर कुछ और याद रखा हो या ना रखा हो, लेकिन सबने ये सेंटेंस जरूर रट रखा होता है, mitochondria is the power house of the cell. ये जो mitochondria this is not present in the prokaryotic cell, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता। दूसरा, यहाँ पे आपको क्लोरोप्लास्ट देखने को नहीं मिलता है, और यहाँ पे आपको endoplasmic reticulum, ER, endoplasmic reticulum भी देखने को नहीं मिलता, ठीक है। अच्छा, एक फैक्ट और आप याद रख सकते हैं कि जो आपके प्लांट सेल्स होते हैं, प्लांट सेल्स, इसके अंदर आपको सेल वॉल भी देखने को मिलती है, ठीक है। प्लांट सेल्स के अंदर देखने को मिलती है सेल वॉल, फंगस के अंदर देखने को मिलती है और बैक्टीरिया के अंदर भी देखने को मिलती है। ये जो सेल वॉल है, ये सेल वॉल एनिमल सेल्स के अंदर प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपसे पूछी जा सकती है। एनिमल, एनिमल सेल्स के अंदर सेल वॉल नहीं होती, सिर्फ प्लांट सेल, फंगस और बैक्टीरिया के अंदर आपको सेल वॉल देखने को मिलती है। जो आपके प्रोकैरियोटिक सेल हैं, प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर आपको माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम देखने को नहीं मिलते। ये आपके प्रोकैरियोटिक सेल्स प्रिमिटिव और इनकम्प्लीट सेल के नाम से भी जाने जाते हैं, ठीक है। दूसरी तरह के जो सेल्स होते हैं उनको कहा जाता है यूकैरियोटिक सेल्स। इन यूकैरियोटिक सेल्स को, ये जो आपके यूकैरियोटिक सेल्स हैं, यूकैरियोटिक सेल्स को हम एडवांस्ड सेल्स भी कहते हैं, इनको हम कंप्लीट सेल्स भी कहते हैं। ये जो आपके यूकैरियोटिक सेल हैं, इसके अंदर ढेर सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो एक तो आपको सेल मेम्ब्रेन तो देखने को मिलती ही मिलती है, इसके साथ साथ यहाँ पे आपको जेली लाइक फ्लूइड भी देखने को मिलेगा, और इस जेली लाइक फ्लूइड के अंदर ही आपको एक और बलून देखने को मिलेगा। बलून के अंदर बलून है, ये जो बलून है इसको हम न्यूक्लियस कह देते हैं। तो जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं, यूकैरियोटिक सेल में जेनेटिक मटेरियल आपके न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है। जेनेटिक मटेरियल कहाँ पे पाया जाएगा? आपके न्यूक्लियस के अंदर ये पाया जाता है, ठीक है। तो आपकी सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो है ही, उसके साथ साथ आपका जेली लाइक फ्लूइड भी है, और इसके अंदर आपको एक अलग से एक और बलून दिखाई दे रहा है जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं, जिसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है। प्रोकैरियोटिक के अंदर ऐसा कोई न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता, तो हम कहते हैं प्रोकैरियोटिक के अंदर true nucleus is absent, true nucleus यहाँ पे नहीं पाया जाता, ठीक है। अच्छा, यूकैरियोटिक सेल के अंदर और क्या चीजें देखने को मिलती हैं? ये जो जेली लाइक फ्लूइड है, इस जेली लाइक फ्लूइड के अंदर और भी ढेर सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं, और इन चीज़ों का अलग-अलग काम होता है, हर एक चीज़ अलग-अलग काम कर रही होती है। इन सारी चीज़ों को हम कलेक्टिवली क्या कह देते हैं कि इस सेल के अंदर ढेर सारे ऑर्गेनेल्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, ढेर सारे ऑर्गेनेल्स देखने को मिल रहे हैं। अब एक क्वेश्चन जो UPSC ऑलरेडी पूछ चुका है कि सेल के अंदर आपका जो जेनेटिक मटेरियल है वो सिर्फ और सिर्फ आपके न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है। रॉन्ग स्टेटमेंट, आपके जेनेटिक मटेरियल माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी आपको जेनेटिक मटेरियल देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है।
और क्या याद रखेंगे कि जो आपका यूकैरियोटिक सेल है, यूकैरियोटिक सेल जितने भी आपके ह्यूमन बींग्स हो गए, जानवर हो गए, पेड़ हो गए, उन सब के अंदर आपको यूकैरियोटिक सेल्स ही देखने को मिलते हैं। यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है और माइटोकॉन्ड्रिया में भी आपको कुछ जेनेटिक मटेरियल देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे ढेर सारे ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं। ऑर्गेनेल्स में आ जाएंगे आपके गोल्जी बॉडीज, ठीक है, लाइसोसोम्स। सिर्फ नाम याद रह जाए तो ठीक है, नहीं रहते कोई दिक्कत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, बस जो समझाना चाह रहा हूँ वो समझते चलिए, ठीक है। ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं जैसे कि endoplasmic reticulum, Golgi bodies, lysosomes, ये सब प्रेजेंट होंगे। माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। अगर कोई प्लांट सेल है तो यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट भी आपको देखने को मिलेगा, क्लोरोप्लास्ट भी यहाँ पे प्रेजेंट होता है, but only in plant cells. अब ये जो आपके, आपने जो ऑर्गेनेल्स देखे, हर एक ऑर्गेनेल का अपना एक यूनिक काम होता है और वो सेल के अंदर अपने उसी काम को परफॉर्म करता रहता है, ठीक है। तो ऑर्गेनेल्स का तो काम, मतलब अलग अलग ऑर्गेनेल का अलग अलग काम होगा। दूसरी चीज़ हमने क्या देखी कि सेल के अंदर आपका एक न्यूक्लियस होता है, ठीक है, बलून के अंदर एक और बलून है। ये जो न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस को कहा जाता है ये सेल का कंट्रोल सेंटर है। कंट्रोल सेंटर इसको हम क्यों कहते हैं? क्योंकि न्यूक्लियस ही डिसाइड करता है कि ये जो सेल है, इस सेल का क्या काम होगा, ठीक है, और वो उस काम को किस तरह से परफॉर्म करने वाला है, ठीक है। तो सेल की एक्टिविटी कौन डिसाइड करेगा? आपका न्यूक्लियस डिसाइड करता है। न्यूक्लियस के अंदर ही आपको जेनेटिक मटेरियल देखने को मिलता है। ये जो जेनेटिक मटेरियल होता है न्यूक्लियस के अंदर क्रोमेटिन की फॉर्म में होता है। ये जो क्रोमेटिन होता है, ये क्रोमेटिन कंडेंस हो जाता है और कंडेंस होकर बनाता है आपका क्रोमोसोम। तो मैं कह सकता हूं कि जो आपका जेनेटिक मटेरियल है वो आपके न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है, और मैं ये भी कह सकता हूं कि आपका जो जेनेटिक मटेरियल है वो क्रोमेटिन की फॉर्म में होता है, और जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो आपको क्रोमोसोम के ऊपर देखने को मिलता है। अब सवाल आता है कि आखिर ये जो क्रोमेटिन है ये कंडेंस क्यों हो रहा है? देखिए, हर एक सेल का, हर एक सेल जो होता है, हर एक सेल अपने आप को डिवाइड करता है, अपने टुकड़े टुकड़े करता जाता है और नए सेल्स बनाता जाता है, ठीक है। इसके बारे में भी अभी हम आगे देखेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए याद रखिए कि हर एक सेल जो है वो डिवाइड होता जाएगा, अपने टुकड़े टुकड़े करता जाएगा और नए सेल बनाता जाएगा। जब ये नए सेल बना रहा होता है, ये जो डिवीजन हो रही होती है सेल की, उसी टाइम पे क्रोमेटिन जो है वो कंडेंस हो जाता है। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, उम्मीद करता हूं अभी तक आप मेरे साथ ही होंगे। देखिए ये आपका सेल है, मतलब ये आपकी सेल मेम्ब्रेन है। सेल मेम्ब्रेन के बाद आपका ये साइटोप्लाज्म है, जहां पे आपको ढेर सारे ऑर्गेनेल्स देखने को मिल रहे हैं। फिर आपको एक न्यूक्लियस देखने को मिलता है, न्यूक्लियस के अंदर आपको जेनेटिक मटेरियल देखने को मिल रहा है। Genetic material in the form of chromatin and this chromatin condenses to form chromosome, ठीक। जेनेटिक मटेरियल क्रोमोसोम वाली कहानी आपने देख ली। न्यूक्लियस के अंदर एक और बलून होता है, बलून के अंदर बलून, बलून के अंदर एक और बलून। ये जो बलून है इसको कहा जाता है न्यूक्लियोलस। इसको हम न्यूक्लियोलस के नाम से जानते हैं। न्यूक्लियोलस का क्या काम होता है? इसका काम होता है कि ये राइबोसोम्स को, राइबोसोम्स बनाता है, ठीक है। न्यूक्लियोलस राइबोसोम बनाता है। राइबोसोम के लिए आपको क्या याद रखना है, राइबोसोम्स।
एक आज़ाद पंछी की तरह होते हैं जिसको आप बांध के नहीं रख सकते, ठीक है। राइबोसोम क्या करता है, वो न्यूक्लियोलस से निकल जाता है। न्यूक्लियोलस से निकलने के बाद वो आपके न्यूक्लियस से भी निकल जाता है और राइबोसोम कहाँ पे चले जाते हैं, राइबोसोम आपके साइटोप्लाज्म के अंदर चले जाते हैं, ठीक है। राइबोसोम है आपके आज़ाद पंछी पंछी, ठीक है। तो राइबोसोम्स को कैसे याद रखेंगे कि राइबोसोम्स होते हैं आपके आज़ाद पंछी। ये जो आज़ाद पंछी हैं, कुछ पंछी ऐसे होते हैं जिनको कोई लड़की पसंद आ जाती है लेकिन लड़की उनका दिल तोड़ के भाग जाती है, तो ये कहते हैं अब मैं अकेला रहूंगा, और ये अकेले साइटोप्लाज्म के अंदर ही तैरते रहते हैं। वहीं पे दूसरे राइबो राइबोसोम्स होते हैं, वो कहते हैं कि अकेला कब तक रहूंगा, मेरे को शादी कर लेनी चाहिए। तो ये जो राइबोसोम है ये जाके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर रहने लग जाते हैं, ठीक है। तो क्या कहानी चल रही है, सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन के अंदर आपका साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के अंदर आपका न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस राइबोसोम्स बनाता है, राइबोसोम न्यूक्लियोलस को छोड़ देता है, न्यूक्लियस को छोड़ देता है। कुछ राइबोसोम आपको साइटोप्लाज्म में देखने को मिलेंगे और कुछ राइबोसोम आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर देखने को मिलते हैं। और अब देखते हैं कि ये जो पूरी की पूरी हमने कहानी देखी है वो पूरी की पूरी कहानी किस लिए देखी हमने, कहानी इसलिए देखी है कि ये जो राइबोसोम है, राइबोसोम का क्या फंक्शन होता है। राइबोसोम का फंक्शन होता है प्रोटीन को बनाना। राइबोसोम का फंक्शन है प्रोटीन को बनाना, ठीक है। अब इसी कहानी का मैं अगर जिस्ट आपको बताऊं तो जिस्ट क्या हो जाएगा, जिस्ट ये हो जाएगा कि हमारे जो सेल्स होते हैं, हमारे सेल्स के अंदर प्रोटीन की सिंथेसिस हो रही है, हमारे सेल्स प्रोटीन बना रहे हैं, प्लस हमारे जो सेल हैं वो हमारा जेनेटिक मटेरियल भी कैरी करते हैं। ये दो काम हो गए हमारे सेल के। सेल जो है वो डिवाइड होता है और दूसरे सेल्स बनाता है, ठीक है, इसकी डिवीजन भी होती है। अब यहाँ पे ये राइबोसोम जो प्रोटीन बनाता है, ये फैक्ट हमें जानना क्यों ज़रूरी था, क्योंकि हमारी बॉडी का जो भी काम होता है वो काम हमारे प्रोटीन्स की वजह से ही होता है। मान लीजिए आपको कोई बीमारी लग गई, बीमारी लग गई तो आपका बॉडी जो है वो एंटीबॉडीज़ बनाता है उस बीमारी से लड़ने के लिए। एंटीबॉडीज़ क्या है, ये भी एक तरह की प्रोटीन है। तो चाहे कोई भी काम हो रहा हो आपकी बॉडी का, आपकी बॉडी के अंदर प्रोटीन की सिंथेसिस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। और प्रोटीन की सिंथेसिस कहाँ पे हो रही है, आपके सेल्स के अंदर वो सिंथेसिस हो रही होती है। जो ये प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन को आपने बहुत बारी सुना भी होगा कि प्रोटीन को हम क्या कहते हैं, protein are the building blocks, ठीक है। हर एक चीज़ जो है वो प्रोटीन की वजह से बन रही है। प्रोटीन कहाँ पे बन रहे हैं, आपके सेल्स के अंदर बन रहे हैं, ठीक है। सेल्स में भी अगर मैं कौन सा रीजन बोलूँ कहाँ पे प्रोटीन आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, राइबोसोम्स के अंदर आपको प्रोटीन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब कौन सा सेल, ये तो हमें पता चल गया कि सेल का एक काम है प्रोटीन को बनाना, ठीक है। अब कौन सा सेल कौन सा प्रोटीन बनाएगा ये कौन डिटरमाइन करता है, ये डिटरमाइन करता है जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। तो सेल के अंदर होते हैं आपके जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक मटेरियल के अंदर इंफॉर्मेशन होती है और ये इंफॉर्मेशन बताती है कि कौन सा सेल क्या प्रोटीन बनाएगा और प्रोटीन कहाँ पे बनता है, प्रोटीन बनता है आपके राइबोसोम्स की मदद से, ठीक। तो एक बार अगर मैं डायग्राम के हिसाब से इसको देखना चाहूँ तो आपका डायग्राम क्या कहता है, आपका डायग्राम कहता है कि आपका वो है सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म हो गया, फिर आपका न्यूक्लियस है, फिर आपका न्यूक्लियोलस है, ठीक है। जेनेटिक मटेरियल आपके न्यूक्लियस के अंदर पड़ा हुआ है और आपके जो राइबोसोम्स हैं, आपके राइबोसोम्स न्यूक्लियोलस से न्यूक्लियस में गए, न्यूक्लियस से वो साइटोप्लाज्म में आ चुके हैं, ठीक है। कुछ कुछ राइबोसोम्स आपके साइटोप्लाज्म में फ्रीली मूव कर रहे होंगे और कुछ राइबोसोम जो हैं वो आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर अटैच होंगे, ठीक है। अब प्रोटीन बन कहां पर रहा है? प्रोटीन बन रहा है राइबोसोम्स में। राइबोसोम्स कहां पे है? राइबोसोम्स है आउटसाइड न्यूक्लियस। और कौन सा प्रोटीन बनेगा इसकी इंफॉर्मेशन कहां पे है? इसकी इंफॉर्मेशन आपके जेनेटिक मटेरियल में, और जेनेटिक मटेरियल कहां पे है? इनसाइड न्यूक्लियस। यानी कि कैसा प्रोटीन बनेगा उसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे, लेकिन प्रोटीन की सिंथेसिस यहाँ पे और यहाँ पे हो रही है। तो हमें इस इंफॉर्मेशन को बाहर निकालना होगा और राइबोसोम्स तक वो इंफॉर्मेशन पहुंचानी होगी ताकि राइबोसोम प्रोटीन की सिंथेसिस कर सके, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो आपका जेनेटिक मटेरियल है, जेनेटिक मटेरियल की इंफॉर्मेशन बाहर आती है राइबोसोम्स तक और राइबोसोम जो है फिर उसके बाद प्रोटीन की सिंथेसिस का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर पाते हैं, ठीक है। तो ये जो पूरा का पूरा प्रोटीन सिंथेसिस का तरीका है, इस तरीके के अंदर क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल का मतलब है डीएनए। तो जो डीएनए होता है, डीएनए की पहले होती है ट्रांसक्रिप्शन, इसको पहले ट्रांसक्राइब किया जाता है, ट्रांसक्रिप्शन होती है आरएनए के अंदर, और फिर ये जो आरएनए है ये ट्रांसलेट हो जाता है, ट्रांसलेट हो जाता है प्रोटीन के अंदर, ठीक है। तो ये ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन का जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस से हमें प्रोटीन की सिंथेसिस होती हुई दिखाई देती है। कैसा प्रोटीन बनेगा वो कौन डिटरमाइन कर रहा है? डीएनए डिटरमाइन कर रहा है। और प्रोटीन को एक्चुअली में कौन बनाएगा? वो आपका राइबोसोम बनाने वाला है। अब एक लॉजिकल क्वेश्चन आप सभी के सामने क्या होगा कि मैंने आपके सामने बहुत सारी टर्म्स छोड़ दी, मैंने कहा डीएनए, ट्रांसक्रिप्शन, आरएनए, ट्रांसलेशन, सिर्फ अभी तक आपको प्रोटीन के बारे में पता चला है, लेकिन ये जो अजीब अजीब से वर्ड्स हैं, इन वर्ड्स को लेके आपके मन में काफ़ी ज़्यादा डाउट्स आ रहे होंगे, ठीक है। तो इस प्रोसेस को अभी हम थोड़ी देर के बाद दोबारा से इस प्रोसेस के ऊपर आएंगे। पहले हम समझते हैं कि आखिर ये सारी की सारी चीज़ें होती क्या हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं जो कि हमें पहले से पता होनी चाहिए। तो पहली डेफिनेशन जो हम देख रहे हैं वो है जीन की, कि आखिर ये जीन्स क्या होते हैं। जीन्स जो हैं ये डिटरमाइन करते हैं कि किसी भी इंसान के ट्रेट्स क्या होंगे। ट्रेट्स से मेरा क्या मतलब है? ट्रेट से मतलब है कि इंसान की आंखों का कलर क्या होगा। मान लीजिए किसी की आंखों का कलर ब्लू है, किसी का ग्रीन है, किसी का ब्लैक है, किसी का ब्राउन है, ये उसका ट्रेट बन गया, ये उसकी कैरेक्टरिस्टिक बन गई। किसका कैसा ब्लड ग्रुप होगा, ठीक है। जीन्स क्या है? जीन्स आपके ट्रेट्स होते हैं। ये जो ट्रेट्स होते हैं, we inherit these traits from our parents. जो हमारे पेरेंट्स होते हैं, हमारे पेरेंट्स जब वो रिप्रोड्यूस करते हैं तो हमारे पेरेंट्स के जीन्स ही हमारे अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो हम अपने ट्रेट्स को किससे इनहेरिट कर रहे हैं? अपनी प्रीवियस जनरेशन से कर रहे हैं। और जो हमारे ट्रेट्स हैं, हम इन्हीं ट्रेट्स को पास ऑन कर देंगे टू आवर नेक्स्ट जनरेशन. तो जीन्स क्या होती है? जीन्स बेसिकली आपके इंफॉर्मेशन होती है, इंफॉर्मेशन होती है जो ये डिटरमाइन करती है कि किसी भी इंसान के ट्रेट्स क्या होंगे। जीन्स क्या है?
जीन्स आपकी इंफॉर्मेशन होती है जो कि ट्रेट्स डिटरमाइन करते हैं, ठीक है। दूसरा, ये जीन्स आपके कहाँ पाए जाते हैं? जीन्स आपके पाए जाते हैं क्रोमोसोम्स के ऊपर। जीन्स आपके क्रोमोसोम्स के ऊपर पाए जाते हैं जो कि आपके सेल के अंदर होते हैं, ठीक है। सेल के बारे में हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब ये जो क्रोमोसोम्स हैं, क्रोमोसोम्स, ये जो क्रोमोसोम्स हैं ये हमेशा आपके पेयर की फॉर्म के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। पेयर की फॉर्म में हर एक सेल के अंदर आपको 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम देखने को मिलेंगे, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम। हर एक क्रोमोसोम के ऊपर कई हंड्रेड्स, कई मतलब कई सौ या फिर हजार आपको जीन्स देखने को मिल जाते हैं। 23 पेयर का क्या मतलब हो गया कि आपके हर एक सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम होते हैं और आपके आधे क्रोमोसोम आते हैं आपके मतलब एक पेरेंट से, जैसे कि फादर से आपके आधे आ रहे होंगे और आधे आपके मदर से आ रहे होंगे, ठीक है। 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम आपको देखने को मिलते हैं। हर एक क्रोमोसोम के ऊपर आपको कितने जीन्स देखने को मिलेंगे? कई hundreds, even thousands of genes आपको देखने को मिलते हैं। तो मान लीजिए एक क्रोमोसोम के ऊपर 900 जीन्स है, तो इमेजिन कर लीजिए 46 क्रोमोसोम है तो कितने सारे जीन्स आपको देखने को मिलेंगे। जीन्स क्या है? जीन्स आपकी इंफॉर्मेशन है जो ये डिटरमाइन करती है कि आपके पास किस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स आएंगे। आप लंबे होंगे, छोटे होंगे, आपका कॉम्प्लेक्शन कैसा होगा, आपकी आंखों का कलर कैसा होगा, आपका ब्लड ग्रुप क्या होगा। हर एक इंफॉर्मेशन आपके जीन्स के अंदर स्टोर्ड होती है और उसी इंफॉर्मेशन के बेसिस पर आपको ट्रेट्स मिलते हैं। और जो आपके जीन्स होते हैं और क्रोमोसोम्स होते हैं, they are made up of DNA. DNA क्या होता है? डीएनए होता है आपका deoxyribonucleic acid, deoxyribonucleic acid, ठीक है। तो फिर से एक बारी मैं आपको रिकैप करा देता हूं कि हमने क्या देखा। आपके जो जीन्स होते हैं, जीन्स आपके पाए जाते हैं क्रोमोसोम्स के ऊपर। क्रोमोसोम जो हैं हर एक सेल के अंदर आपको 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम देखने को मिलते हैं, यानी कि 46 टोटल क्रोमोसोम आपको हर सेल के अंदर देखने को मिलेंगे। ये जो क्रोमोसोम होते हैं, इन क्रोमोसोम पे ही आपको जीन्स देखने को मिलेंगे। एक एक क्रोमोसोम के ऊपर आपको कई हंड्रेड्स, कई hundreds even thousands of genes देखने को मिलते हैं। आपके जो जीन्स होते हैं, genes are made up of deoxyribonucleic acid, DNA, ठीक है। तो जो मैं कह रहा हूं ना, जीन के अंदर इंफॉर्मेशन कंटेंट होती है, वो इंफॉर्मेशन आपके डीएनए के अंदर होती है। ढेर सारे डीएनए, ढेर सारे डीएनए मिल के आपके जीन्स बनते हैं। ढेर सारे जीन्स जो हैं वो आपके क्रोमोसोम्स के ऊपर आपको देखने को मिलते हैं। तो यहां तक चीज समझ में आ गई। अब मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि आखिर ये इंफॉर्मेशन कैसे सेव्ड होती है। इंफॉर्मेशन सेव्ड होती है in form of a code. Code की फॉर्म में इंफॉर्मेशन स्टोर्ड होती है। तो मान लीजिए कि कोई डीएनए ऐसा है जहां पे आपको देखने को मिल रहा है A T A T A T C G C G A T A T, ठीक है। मैं सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है, मनगढ़ंत एग्जांपल है, रटने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए कहीं पे भी आपको ये इंस्ट्रक्शन देखने को मिलती है, ये कोड देखने को मिलता है, तो जब भी डीएनए के अंदर ये कोड देखने को मिलेगा, इसका मतलब ये है कि जो हमारा सेल है वो ऐसा प्रोटीन बनाएगा, हमारा सेल ऐसा प्रोटीन बनाएगा जो हमारी बोन्स की हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर जो हमारी बोन्स को, हमारी बोन्स बिल्ड कर रहा है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। तो जब भी हमारे डीएनए के अंदर ये वाला कोड दिखाई देगा, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमारी हड्डियों के ऊपर कुछ काम हो रहा है। तो जिस भी सेल के अंदर डीएनए ये कोड प्रेजेंट कर देगा, इसका मतलब ये है कि वो सेल आपकी हड्डियों के लिए काम कर रहा है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है? C G A T C G A T A T C G. ये वाला जो कोड है, मान लेते हैं ये कोड कहता है कि जहां जब भी ये कोड प्रेजेंट होगा तो सेल ऐसा प्रोटीन बनाएगा which will lead to make, which will make your eyes blue in colour, ठीक है। तो जिनके पास भी ये वाला डीएनए होगा उनकी आंखें कैसी हो जाएंगी? ब्लू कलर की हो जाएंगी। और ये जो कोडिंग है, ये कोडिंग किस बात पे डिपेंड कर रही है? ये कोडिंग डिपेंड कर रही है हमारे पेरेंट्स के ऊपर। क्यों? क्योंकि इंफॉर्मेशन हम अपने पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं और जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है हम उस इंफॉर्मेशन को पास ऑन कर देते हैं टू आवर चिल्ड्रन, ठीक है। तो अभी तक हम क्या समझ चुके हैं? हम ये समझ चुके हैं <clears throat> कि आपकी बॉडी के अंदर आपके जितने भी ट्रेट्स हैं, आप कैसे दिखोगे, आपकी हाइट कैसी होगी, आपकी हड्डियां कैसी होंगी, आपके दांत कैसे होंगे, ये सारे के सारे ट्रेट्स डिटरमाइन होते हैं जीन्स से, ठीक है। जीन्स बना होता है डीएनए से, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। ये जो डीएनए होता है, इस डीएनए में हमें कोडिंग देखने को मिलती है। कोडिंग किसकी फॉर्म में होती है? ए टी सी जी, इस फॉर्म के अंदर आपको कोड देखने को मिलेगा। एक एक कोड कैसा है, जैसे आपने कई बार देखा होगा ना, आपकी रेसिपीज होती हैं, रेसिपी के अंदर लिखा होता है कि अगर आप, अ, अगर आप छोलों को, अ, छोले के अंदर फलाना फलाना मसाले डाल दोगे तो आपके, अ, आपके छोले भटूरे वाले छोले बन जाएंगे, या कोई भी रेसिपी मान लीजिए, ठीक है। या फिर जैसे आपकी रेसिपी लिखी होती है, मैगी का पैकेट खरीद के लाए, उसके पीछे इंस्ट्रक्शन क्या है कि मैगी को पानी के अंदर डालो, बॉईल करो और स्पाइस डाल दो। ये एक तरह की इंस्ट्रक्शन है। जब भी आप इन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करोगे आपके सामने खाने लायक मैगी आ जाएगी, आपके सामने खाने लायक मैगी आ जाएगी। इंस्ट्रक्शन में लिखा है दो मिनट के लिए बनानी है, दो मिनट के लिए बनाओगे अलग टेस्ट। आपने इंस्ट्रक्शन को एज इट इज फॉलो नहीं किया और आपने मैगी को बना दिया पंद्रह मिनट के लिए, तो ये जो मैगी है ये कैसी हो जाती है, आप देखेंगे बड़ी सौगी सौगी सी हो जाती है। मैगी के जो नूडल्स होते हैं वो बड़े फूल जाते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपने इंस्ट्रक्शन सही से फॉलो नहीं की। तो जब इंस्ट्रक्शन सही से फॉलो नहीं होगी या फिर इंस्ट्रक्शन के अंदर कुछ गड़बड़ होगी तो आप मैगी के अंदर म्यूटेशन देखते हैं। सेम चीज आपको क्या देखने को मिलेगी आपकी बॉडी के अंदर।
आपकी बॉडी में डीएनए एक तरह की कोडिंग आपको प्रोवाइड कर रहा है, हर एक कोडिंग ये डिटरमाइन कर रही है कि किस तरह का प्रोटीन बनेगा और ये प्रोटीन डिटरमाइन करेगा कि आपकी बॉडी के अंदर क्या-क्या फंक्शंस होंगे, ठीक है। अगर इस कोडिंग के अंदर कोई भी एरर आ जाए या फिर कोई भी चेंज आ जाए तो इसको कहा जाता है म्यूटेशन। इसको कहते हैं म्यूटेशन। म्यूटेशन क्यों होती है? तो इसके लिए हम थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको क्या बताया कि जो आपके सेल्स हैं, आपके सेल्स डिवाइड होते हैं, तो कई बार ये जो सेल की डिवीजन हो रही होती है, इस डिवीजन के दौरान कुछ चेंजेस आ जाते हैं और उन्हीं चेंजेस को हम क्या कह देते हैं, म्यूटेशंस, ठीक है। आपकी जेनेटिक इंफॉर्मेशन में कोई भी चेंज आ जाएगा, बदलाव आ जाएगा, उसको हम म्यूटेशन कह देंगे, ठीक है। तो हमने क्या देखा, ट्रेट्स जो कि जीन्स से बनते हैं, जीन्स जो कि डीएनए से बना हुआ है। जीन्स आपको कहाँ पे देखने को मिलते हैं, क्रोमोसोम के ऊपर देखने को मिलते हैं, ठीक है। डीएनए क्या है, डीएनए एक तरह की कुक बुक है, एक तरह की रेसिपी है जो ये डिटरमाइन करता है कि जो ये डिटरमाइन करता है कि किस तरह का सेल जो है वो किस तरह का प्रोटीन बनाएगा, और प्रोटीन जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं इंसानों की बॉडी के अंदर, वही डिटरमाइन करते हैं कि किस तरह का आपकी बॉडी का स्ट्रक्चर होगा, आंखें होंगी, ब्लड ग्रुप होगा, बालों का कलर होगा, ये सारी की सारी चीज़ें वही डिटरमाइन कर रहा है, ठीक है। तो अब ये जो डीएनए है, डीएनए के अंदर मैंने आपको क्या बोला कि आपकी कोडिंग हो रखी है A T A T C G C G A T C G, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने तीन तीन के पेयर लेके हमने कोड कर रखा है। ये जो तीन तीन के पेयर होते हैं इन्हीं को कोडोन कहा जाता है। सिर्फ याद रह जाए तो ठीक है, वरना ये इतनी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन नहीं है। ये मैंने एक मनगढ़ंत एग्जाम्पल लिया था, लेकिन इससे मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ कि ए के साथ टी लगा होता है, सी के साथ जी लगा होता है। अब इस चीज को हम थोड़ा सा और आगे लेके जाएंगे जब हम डीएनए और आरएनए का डिफरेंस देखेंगे, ठीक है। तो चलिए उस डिफरेंस को देखते हैं अब हम पहले। तो एक डायग्राम देखिए उसी को समझने के लिए, डायग्राम के बिना समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अभी एक डिस्क्लेमर मैं आपको अभी दे रहा हूँ, ये जो सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ इसमें से हो सकता है कि कोई फैक्चुअल क्वेश्चन आपका आ जाए, लेकिन हर एक चीज़ आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। जिन जिन चीज़ों के ऊपर मैं जोर दे रहा हूँ उम्मीद करता हूँ वो चीज़ें आपके माइंड के अंदर ऑलरेडी बैठ जाएंगी। दो तीन बार वीडियो को देखिएगा, आपको चीज़ें याद हो जाएंगी और वहाँ से आप क्वेश्चंस कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर मतलब बिल्कुल टेंशन मत लेना कि हमें हर एक चीज़ याद नहीं हो पा रही है, हर एक चीज़ आपको याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। अब जो मैं आपको ये डायग्राम दिखा रहा हूँ, इस तरफ आपको डीएनए दिखाई दे रहा है, इस तरफ आरएनए दिखाई दे रहा है, ठीक है। जो आपका डीएनए होता है ये थोड़े से लंबे समय के लिए लास्ट करता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है, जबकि जो आरएनए होता है, आरएनए आपका शॉर्ट लिव्ड होता है। उसका काम क्या होता है उसको अभी हम देखेंगे। प्रोटीन सिंथेसिस में ये दोनों के दोनों काम करते हैं। ज़्यादातर जब आप डीएनए की बात करते हैं तो डीएनए आपको ज़्यादातर न्यूक्लियस के अंदर देखने को मिलता है। न्यूक्लियस जिसको मैंने आपको कंट्रोल सेंटर बताया थोड़ी देर पहले। आरएनए क्या होता है, आरएनए आपको ज़्यादातर साइटोप्लाज्म के अंदर, राइबोज के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब जब हम डीएनए को देखते हैं तो डीएनए इस तरह का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर की तरह आपको दिखाई देगा। ये जो आपके डबल हेलिक्स हैं ये आपके शुगर फॉस्फेट बैकबोन होती है, शुगर फॉस्फेट बैकबोन, ठीक है। ये जो शुगर फॉस्फेट बैकबोन है इसके अंदर आपको ये दिखाई दे रहा होगा, सी के साथ जी जुड़ा हुआ है, सी के साथ जी जुड़ा हुआ है, सी के साथ जी जुड़ा हुआ है, ए के साथ टी जुड़ा है, ए के साथ टी जुड़ा है। ये क्या हो रखी है, ये इस डीएनए के अंदर कोडिंग हो रखी है, ठीक है। ये कोडिंग किस चीज की होती है, ये बेस पेयर की कोडिंग होती है, ठीक है। तो हमेशा आप देखेंगे ए के साथ हमेशा टी देखने को मिलता है, सी के साथ हमेशा जी देखने को मिलता है, ठीक है। तो ए है आपका एडेनाइन, टी है आपका थाइमाइन, सी है आपका साइटोसाइन और जी है आपका गुएनाइन। तो डीएनए के अंदर हमेशा आप देखेंगे ए के साथ टी लगा हुआ मिलता है, सी के साथ जी लगा हुआ मिलता है। तो ए टी सी जी से आप इसको याद रख सकते हैं। ये आपका डीएनए हो गया। डीएनए जो होता है it is more prone to UV damage. Ultraviolet light की वजह से जो भी हमारे सेल्स के अंदर डैमेज होता है मोस्टली डीएनए के अंदर होता है, ठीक है। जबकि आरएनए जो होता है उसके अंदर यूवी लाइट से इतना ज्यादा डैमेज हमें देखने को नहीं मिलता, ठीक। अब हम आरएनए की बात करें, आरएनए के अंदर भी आपको ये शुगर फॉस्फेट दिखाई दे रही है, शुगर फॉस्फेट की बैकबोन है ये, ठीक। इस शुगर फॉस्फेट पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे न्यूक्लियो बेसिस देखने को मिल रहे हैं, यानी कि जी के साथ अभी कुछ लगा नहीं हुआ है, सी के साथ अभी कुछ लगा नहीं हुआ है, सी के साथ कुछ नहीं लगा, जी के साथ, मतलब यहाँ पे क्या है आपको बेस पेयर नहीं दिख रहा। जबकि आप जब डीएनए की बात करते हैं तो सी के साथ हमेशा आपको जी लगा हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, ए के साथ आपको हमेशा टी लगा हुआ दिखाई दे रहा है। तो आरएनए क्या है, आरएनए आपकी सिंगल स्ट्रैंड होती है, शुगर फॉस्फेट की सिंगल स्ट्रैंड होती है जिसपे आपको न्यूक्लियो बेस दिखाई देते हैं, इनका भी बेस पेयर नहीं दिखाई दे रहा। जब हम आरएनए की बात करते हैं तो आरएनए में जब भी आपको सी दिखाई देगा तो उसके साथ जी लगा होता है, ठीक है, या फिर आप उल्टा भी कह सकते हैं कि जब भी आपको जी दिखाई देगा तो उसके साथ सी लगता है। आरएनए में जब भी आपको ए दिखाई देगा तो ए के साथ टी नहीं लगता, ए के साथ यू लगता है। यू क्या होता है, यू होता है यूरेसिल, ठीक है। तो डीएनए और आरएनए, डीएनए और आरएनए के अंदर आपके तीन न्यूक्लियोबेस सेम होते हैं, ए, सी और जी। एडेनाइन, साइटोसाइन और गुएनाइन आपके कॉमन होते हैं, लेकिन डीएनए के अंदर आपका थाइमाइन होता है, आरएनए में ये थाइमाइन ना होके यूरेसिल होता है, यूरेसिल होता है। अगला डिफरेंस क्या याद रखेंगे, जो सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस है वो क्या, आपका जो डीएनए है, DNA contains your genetic information. DNA के अंदर आपकी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है, वहीं पे जो आपका आरएनए होता है, आरएनए के अंदर इंफॉर्मेशन होती है अबाउट प्रोटीन स्ट्रक्चर की, किस तरह का प्रोटीन स्ट्रक्चर बनना चाहिए, ठीक है। तो हमें यह पता चल गया कि जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है आपके डीएनए के अंदर <clears throat> और आपकी प्रोटीन की इंफॉर्मेशन होती है, प्रोटीन कैसा बनेगा, प्रोटीन के स्ट्रक्चर की इंफॉर्मेशन होती है आपके आरएनए के अंदर, ठीक है। तो हमने पहले भी क्या प्रोसेस देखा था, पहले हमने ये प्रोसेस में देखा था <clears throat> कि आपके न्यूक्लियस के अंदर आपका डीएनए, जिसके अंदर जेनेटिक इंफॉर्मेशन है जो ये बताता है कि किस तरह का प्रोटीन सेल को बनाना है, यही इंफॉर्मेशन न्यूक्लियस से बाहर निकल के जाती है आरएनए के पास तक, और आरएनए फिर प्रोटीन की सिंथेसिस कर देता है, ठीक है। तो आरएनए के पास ही प्रोटीन स्ट्रक्चर की इंफॉर्मेशन है तो प्रोटीन वो बना देता है, कैसा बनना है उसकी इंफॉर्मेशन डीएनए देता है आरएनए को, ठीक। आरएनए आपके तीन तरह के होते हैं, आरएनए आपके तीन तरह के होते हैं। एक होता है आपका मैसेंजर आरएनए, जिसको हम एमआरएनए कहते हैं, ठीक है। ये आपके वैक्सीन के अंदर इस्तेमाल होता है, इसलिए आपको पता होना चाहिए। डीएनए की इंफॉर्मेशन न्यूक्लियस के अंदर है, हम इस इंफॉर्मेशन को न्यूक्लियस से बाहर निकालना चाहते हैं, हम इस इंफॉर्मेशन को न्यूक्लियस से बाहर निकालना चाहते हैं, तो डीएनए की इंफॉर्मेशन न्यूक्लियस से बाहर निकालने का काम करता है एक आरएनए, जिसका नाम होता है मैसेंजर आरएनए। मैसेंजर आरएनए न्यूक्लियस से बाहर निकालता है इस इंफॉर्मेशन को, ठीक है। फिर जो आपका, और ये जो इंफॉर्मेशन है कहां तक जाती है, ये इंफॉर्मेशन जाती है राइबोसोम्स तक। राइबोसोम के पास कौन से आरएनए होते हैं? राइबोसोम के पास होते हैं आरआरएनए, राइबोज आरएनए, <clears throat> ठीक है। तो जो राइबोसोम्स होते हैं, एक बारी मैं थोड़ा सा और अलग तरीके से डायग्राम बनाता हूं। जेनेटिक इंफॉर्मेशन आपके न्यूक्लियस के अंदर है, उस जेनेटिक इंफॉर्मेशन को बाहर निकाल के राइबोसोम तक लेके जाना है। कौन लेके जाएगा? इसको लेके जाएंगे एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए लेके जाएंगे, ठीक है। राइबोसोम के पास <clears throat> होते हैं आपके आरआरएनए, ठीक है। तो किस तरह का प्रोटीन बनना है उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन राइबोसोम तक पहुंच गई। अब प्रोटीन बनाने के लिए राइबोसोम को कोई ना कोई रॉ मटेरियल चाहिए होगा, तो प्रोटीन बनाने का रॉ मटेरियल क्या होता है? प्रोटीन बनाने का रॉ मटेरियल होता है अमीनो एसिड, अमीनो एसिड। तो राइबोसोम तक अमीनो एसिड कौन पहुंचाता है? वो पहुंचाते हैं ट्रांसफर आरएनए, ट्रांसफर आरएनए, ठीक है। तो अमीनो एसिड किसने पहुंचा दिया? Transfer RNA. फिर किस तरह की, किस तरह की इंफॉर्मेशन चाहिए उसको, किस तरह का प्रोटीन बनना है, वो इंफॉर्मेशन पहुंचा दी एमआरएनए ने, और फिर उसके बाद आरआरएनए ने प्रोटीन की सिंथेसिस कर दी, प्रोटीन की सिंथेसिस कर दी। ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है, ये पूरे के पूरे प्रोसेस को ही कहा जाता है प्रोटीन किस तरह से बनाया जा रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस सेल के अंदर किस तरह से हो रही है, ठीक है। <clears throat> तो आई होप आपको ये सारी की सारी चीजें समझ में आई होंगी। ये जो आपको सीजी और ये सब दिखाई दे रहा है, ये एक तरह की कोडिंग होती है, ठीक है। तो आ, किस तरह से आपका मैसेंजर आरएनए आपके डीएनए की इंफॉर्मेशन को बाहर निकाल के ला रहा है, उसको कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन के अंदर क्या हो रहा है, आपके डीएनए के अंदर जो कोडिंग है उस कोडिंग को एक आरएनए अपने ऊपर एक तरह से एक कॉम्प्लीमेंट्री कोडिंग कर लेता है। बेसिकली आप ऐसे मान लीजिए डीएनए के पास कुछ इंफॉर्मेशन है, डीएनए के पास कुछ इंफॉर्मेशन है, एकदम सिंपलिस्टिकली बता रहा हूं तो थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। डीएनए के पास कुछ इंफॉर्मेशन है, ये इंफॉर्मेशन बताती है कि सेल को किस तरह का सेल को किस तरह का प्रोटीन बनाना है, लेकिन प्रोटीन बनाने का काम करेगा राइबोसोम। राइबोसोम तक हमें दो चीजें पहुंचानी है। पहला तो हमें ये मैसेज पहुंचाना है कि किस तरह का प्रोटीन बनना चाहिए। जब राइबोसोम को ये पता चल जाएगा कि किस तरह का प्रोटीन बनना चाहिए तो फिर वो क्या करेगा, वो उसी प्रोटीन को बनाने के लिए जो भी अमीनो एसिड चाहिए उन अमीनो एसिड को अपने पास बुलाएगा, उन अमीनो एसिड को अपने पास बुलाएगा, ठीक है। तो प्रोटीन तक ये मैसेज पहुंचाने का काम करते हैं मैसेंजर आरएनए। जब सॉरी राइबोसोम तक ये मैसेज पहुंचाने का काम करेंगे एमआरएनए। जब एमआरएनए ने राइबोसोम के पास मैसेज पहुंचा दिया तो राइबोसोम उसी मैसेज के अकॉर्डिंग जो भी अमीनो एसिड चाहिए होते हैं वो अमीनो एसिड अपने पास बुला लेता है थ्रू टीआरएनए। और फिर राइबोसोम में क्या होते हैं, राइबोसोम में होते हैं आरआरएनए, और ये क्या बना देते हैं, ये बना देते हैं प्रोटीन, ठीक है। तो ये जो मैसेज जो राइबोसोम तक लेके जा रहे हैं, ये मैसेज ले जाने का काम एमआरएनए करते हैं। तो ये कैसे करते हैं, डीएनए के अंदर इंफॉर्मेशन है, एमआरएनए इसके पास जाएगा और कहेगा भैया मैसेज बता दो, क्या मैसेज पहुंचाना है राइबोसोम तक। डीएनए कहता है कि अच्छा है एमआरएनए तू मेरे पास आ गया, क्योंकि मैं तो न्यूक्लियस से बाहर नहीं निकल सकता, मैं न्यूक्लियस से बाहर नहीं निकल सकता, लेकिन तू है कबूतर, जा जा जा, तू मेरा मैसेज मेरे साजन तक पहुंचा दे, जो कि है राइबोसोम। तो ये कबूतर क्या है, ये कबूतर डीएनए का मैसेज राइबोसोम तक पहुंचा देता है। उस मैसेज के अकॉर्डिंग राइबोसोम रॉ मटेरियल मंगाता है और रॉ मटेरियल कौन लेके आएगा, ट्रांसफर आरएनए लेके आएगा, और फिर उसके बाद वो प्रोटीन की सिंथेसिस कर देगा। प्रोटीन की सिंथेसिस वाला जो प्रोसेस है इसको ट्रांसलेशन कहते हैं, ठीक है। मैं पूरा कोडिंग का तरीका इसके अंदर आपको नहीं बता रहा हूं। और एमआरएनए जो राइबोसोम तक मैसेज लेके जा रहा है उसको ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। ये सब कुछ कोड्स के थ्रू हो रहा है। कोड्स कहाँ पे हैं, कोड्स की स्टार्टिंग आपके डीएनए से ही होती है, ठीक है। तो आपको पूरा का पूरा मैंने तरीका बता दिया। डीएनए के अंदर अगर कोई भी चेंज आएगा, जेनेटिक मटेरियल में चेंज आएगा, तो उसको म्यूटेशन कहा जाता है, ठीक है। अब इससे उम्मीद करता हूं कोई कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी आएगा तो आप कर पाएंगे। नेक्स्ट डेफिनेशन क्या जाननी है आपको, नेक्स्ट डेफिनेशन आपको जाननी है जीनोम क्या होता है। जीनोम का मतलब होता है complete set of DNA in an organism. किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर जो सारा का सारा टोटल डीएनए मटेरियल होता है, टोटल जेनेटिक मटेरियल होता है, उस जेनेटिक मटेरियल को हम जीनोम कह देते हैं। फिर से सुन लीजिए, किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर जो टोटल डीएनए या फिर जेनेटिक मटेरियल होता है उसको हम जीनोम कह देते हैं। डीएनए का क्या मतलब है? डीएनए का मतलब है जो टोटल बेस पेयर्स की कोडिंग हो रखी है, बेस पेयर की कोडिंग। बेस पेयर क्या होते हैं? ए टी सी जी, ठीक है। तो यही आपके एक तरह से वो है कोड करने का तरीका, A T C G A T C G ऐसे कर करके कोडिंग हो रखी होगी। तो सारे के सारे जो बेस पेयर की कोडिंग है उन सारी बेस पेयर की कोडिंग को कंबाइन करके जो टोटल सेट होता है उस टोटल सेट को हम जीनोम कह देते हैं, ठीक है, उसको जीनोम कहा जाता है। अगली डेफिनेशन आपको क्या देखनी है कि जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होता है। तो जीनोम अगर आपको समझ में आ गया तो जीनोम सीक्वेंसिंग क्या हो जाएगा किसी भी ऑर्गेनिज्म की, किसी भी ऑर्गेनिज्म की जो टोटल कोडिंग हो रखी है वो कोडिंग क्या है, वो कोडिंग क्या है, उस कोडिंग को रिकॉर्ड करना आपकी जीनोम सीक्वेंसिंग कहलाता है, ठीक है। जीनोम क्या हो गया? जीनोम हो गया the entire set of genetic material in an organism, ठीक है। एक ऑर्गेनिज्म के अंदर जो भी जेनेटिक मटेरियल है उसको जीनोम कह देते हैं, और इस जेनेटिक मटेरियल के अंदर जो कोडिंग है उस कोडिंग को रिकॉर्ड करने को जीनोम सीक्वेंसिंग कह देते हैं, ठीक है, जीनोम सीक्वेंसिंग। अगली term genome surveillance. Genome surveillance आखिर क्या होता है, ठीक है, ये सीक्वेंसिंग हमने देख लिया। सर्वेलेंस में क्या करेंगे, जो आपके पैथोजेंस होते हैं, पैथोजेंस का क्या मतलब होता है, ऐसा कोई भी ऑर्गेनिज्म, ऐसे कोई भी ऑर्गेनिज्म जो कि डिजीज कर सकता है, बीमारियां फैला सकता है, ठीक है। अब ये पैथोजन कुछ भी हो सकता है, वायरस हो सकता है, आपका बैक्टीरिया हो सकता है। तो जो भी आपके पैथोजन होते हैं, हर एक पैथोजन की अपनी जीनोम होती है, ठीक है, उनका अपना जेनेटिक मटेरियल होगा। और ये जो जीनोम है, इस जीनोम को कॉन्स्टेंटली मॉनिटर किया जाता है कि क्या इसके जीनोम के अंदर कोई चेंजेस आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ठीक है। किसी भी पैथोजन के जीनोम को जब हम मॉनिटर करते हैं तो इसको जीनोम सर्वेलेंस कहा जाता है। अब पैथोजन के जीनोम को मॉनिटर करने का क्या फायदा होता है, तो इसके लिए मैं कोविड का एग्जाम्पल लेता हूँ। देखिए, कोविड के टाइम पर क्या हो रहा था, आपका कोविड वायरस था, ये जो वायरस था ये अपने आप को रेप्लिकेट करे जा रहा था, वायरस जो है अपने आप को रेप्लिकेट करता जा रहा था। देखिए, लिविंग वर्ल्ड की जो सबसे बड़ी सच्चाई क्या है, लिविंग वर्ल्ड की सच्चाई यह है कि हर कोई सर्वाइव करना चाहता है, ठीक है। सर्वाइव करने के लिए वो क्या करता है, वो रिप्रोड्यूस करता है। तभी रिप्रोडक्शन कभी किसी को सिखानी नहीं पड़ती, रिप्रोडक्शन सबको ऑलरेडी आती है, ठीक है। तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सर्वाइव करना चाहते हैं, सर्वाइव करने के लिए वो रिप्रोड्यूस करते हैं। रिप्रोड्यूस जब करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, सेल्स की रेप्लिकेशन होती है, सेल्स रेप्लिकेट करते जाते हैं, सेल्स अपनी कॉपी बनाते जाते हैं। जब सेल्स अपनी कॉपी बनाते हैं तो कई बारी उस कॉपी बनाने में कोई ना कोई एरर आ जाता है। ये जो एरर होता है ये म्यूटेशन कहलाया जाता है, इस एरर को ही हम म्यूटेशन कह देते हैं। तो आपने कोविड में देखा होगा कि कोविड के टाइम पर हम एक टाइप के कोविड वायरस से निपट पाते थे, इतने में पता चलता था कि ये वायरस थोड़ा सा म्यूटेट कर गया, जिसको क्या कहा जाता था कि कोविड का नया वेरिएंट आ चुका है। कोविड के नए वेरिएंट का क्या मतलब है कि कोविड का जो एग्जिस्टिंग जेनेटिक मटेरियल था उसके अंदर कुछ चेंज आ चुका है। ये जो वेरिएंट है, इस वेरिएंट का जो जेनेटिक मटेरियल है ये हमारे लिए अब नया हो गया, इससे निपटने के लिए अब हमें एक नया तरीका ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। हमारी जो बॉडी होती है, हमारी बॉडी को जिस बीमारी के बारे में पता होता है, हमारी बॉडी को जिस बीमारी के बारे में पता होता है, हमारी बॉडी उस बीमारी से निपटने के लिए क्या कर देती है, अपने शरीर के अंदर एंटीबॉडीज बना लेती है, ठीक है। तो मान लीजिए हमें एक्स वाई जेड बीमारी के बारे में पता था, ये बीमारी जब हमारी बॉडी के अंदर एंटर करी तो ये क्या बन गई, ये हमारी बॉडी के लिए एक बाहरी सब्सटेंस है, ये एंटीजन है।
हमारी बॉडी इस एंटीजन को पहले से जानती है, ठीक है, हाय हेलो हो रखी है, तो हमारी बॉडी क्या कहेगी, अच्छा तुझसे निपटने का तरीका मुझे पता है, तुझसे निपटने के लिए मुझे ए बी सी एंटीबॉडीज बनानी है। ये जो ए बी सी एंटीबॉडीज हैं ये जाएंगी और इस एंटीजन को खत्म कर देंगी। अब मान लीजिए ये जो एंटीजन था एक्स वाई जेड, इस एक्स वाई जेड के अंदर कुछ म्यूटेशन हो गई और ये एक्स वाई जेड से बन गया P Q Z, P Q Z बन गया। ये जब हमारे बॉडी के अंदर घुसा तो हमारा बॉडी क्या कहता है, हमारी बॉडी कहती है कि पी क्यू जेड को तो मैंने कभी पहले देखा ही नहीं, मुझे पता ही नहीं कि इससे निपटने के लिए मुझे कौन सी एंटीबॉडीज़ बनानी है। तो हमारी बॉडी को थोड़े से ज़्यादा टाइम लग जाता है उसकी एंटीबॉडीज़ बनाने में, और इतने में कई बारी लोग बहुत ज़्यादा बीमार भी पड़ जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, जो हमारे पैथोजेंस होते हैं हम उन पैथोजेंस को कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करते रहते हैं कि अगर इस पैथोजन के अंदर कोई म्यूटेशन होगी तो हमें पता चल जाए कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं, क्योंकि जब हमें पता होगा कि ये चेंजेस हुए हैं तो उससे निपटने का हम कोई ना कोई तरीका निकाल ही लेंगे। हो सकता है कि कोई दवाई बना ली जाए या कुछ और बना लिया जाए। कई बार क्या होता है, पैथोजन की म्यूटेशन को पैथोजन की म्यूटेशन को पढ़ के ये पता चल जाता है कि ये जो बीमारी क्रिएट करने वाली चीज़ है ये कितनी तेज़ी से फैलेगी। अगर ये बहुत तेज़ी से फैलेगी तो हो सकता है फिर से कोई पेंडेमिक आ जाए। तो हमें कॉन्स्टेंटली सर्वेलेंस बनाए रखनी होती है पैथोजन के जीनोम के ऊपर, ताकि उनके अंदर जो भी म्यूटेशंस हो रही हैं उन म्यूटेशंस को हम ऑलरेडी समझ के, आ, समझ के उनसे निपट सकें या फिर अपने आप को तैयार कर सकें। ये जो आपका कोविड वायरस था, ये कोई नया वायरस थोड़ी था, ये आपके सार्स वायरस का ही कोई वेरिएंट था जो कि बहुत पहले से हमें पता था सार्स वायरस के बारे में। कोविड वायरस आपका पहले से एग्जिस्ट करता था, लेकिन अब जो कोविड वायरस आया है, ये कोविड वायरस ये कोविड वायरस एक नए तरीके का नया वेरिएंट था, जिस वेरिएंट की हमारे बॉडी को कोई भनक भी नहीं थी, हमारे बॉडी को कुछ पता नहीं था, तो हमारा बॉडी प्रिपेयर्ड नहीं थी उससे निपटने के लिए, ठीक है। तो समझ गए क्या क्या समझे। जीनोम क्या होता है? जीनोम का मतलब होता है कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए। हम किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर, किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर पूरे डीएनए क्या है, उसकी जेनेटिक मटेरियल क्या है, उसकी कोडिंग क्या है, उसको जीनोम कह देते हैं। और जब हम इस जीनोम को रिकॉर्ड करते हैं तो इसको जीनोम सीक्वेंसिंग कहा जाता है, जीनोम सीक्वेंसिंग, ठीक। और जब हम किसी पैथोजन के जीनोम को सर्वेलेंस पे रखते हैं, उसको मॉनिटर करते हैं, तो उसको जीनोम सर्वेलेंस के नाम से जानते हैं। जीनोम सर्वेलेंस क्यों इंपॉर्टेंट है? ताकि हमें यह पता चलता रहे कि वायरस कैसे ट्रांसमिट हो रहा है या फिर कोई भी पैथोजन कैसे ट्रांसमिट हो रहा है, कहीं कोई आउटब्रेक तो नहीं होने वाला किसी बीमारी का, ठीक है, म्यूटेशन की वजह से कहीं कोई आउटब्रेक ना हो जाए, जैसा कि आपके सार्स कोविड टू वेरिएंट के अंदर हुआ था। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमें देखने को, ये देखने के लिए हमें जीनोम सर्वेलेंस करनी पड़ती है। अब अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं। अगला कॉन्सेप्ट हमें क्या देखना है इसी टॉपिक के अंदर, वो है आपका three parent baby.
Three parent baby. Three parent baby को देखने से पहले हम कुछ कॉन्सेप्ट्स को देखते हैं। पहला कॉन्सेप्ट, जो भी ह्यूमन सेल्स के अंदर, एनिमल सेल्स के अंदर जो भी जेनेटिक मटेरियल होता है, वो जेनेटिक मटेरियल आपको सेल में दो जगह देखने को मिलेगा। एक तो आपको न्यूक्लियस के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है, दूसरा आपको जेनेटिक मटेरियल देखने को मिलता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। लेक्चर की शुरुआत में ही मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये एनिमल सेल की बात हो रही है। अगर मैं प्लांट सेल की बात कर लूं तो प्लांट सेल में आपको, प्लांट सेल में आपको क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी, क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी जेनेटिक मटेरियल देखने को मिलता है, ठीक है। तो इन शॉर्ट जेनेटिक मटेरियल तीन जगह पे देखने को मिलता है, nucleus, mitochondria and chloroplast. But animal cell के अंदर आपका क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, तो इसीलिए हम कहते हैं एनिमल सेल के अंदर आपको जेनेटिक मटेरियल न्यूक्लियस और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। अब जो एक बच्चा होता है, बच्चा अपने पेरेंट से सारे के सारे ट्रेट्स को इनहेरिट करता है, फादर से इनहेरिट करेगा, मदर से इनहेरिट करेगा। बच्चे के अंदर 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। 23 पेयर्स का मतलब है 46 क्रोमोसोम, 46 क्रोमोसोम, 46 क्रोमोसोम में 23 क्रोमोसोम आते हैं फादर की साइड से, 23 क्रोमोसोम, 23 क्रोमोसोम आते हैं मदर की साइड से, दोनों के दोनों मिलकर 23 पेयर्स बना देते हैं, ठीक है। अब बच्चा जो भी ट्रेट्स, जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स, जो भी जेनेटिक मटेरियल इनहेरिट कर रहा है वो फादर और मदर से कर रहा है, ठीक है। जितने भी जेनेटिक ट्रेट्स होते हैं, मैंने आपसे कहा जेनेटिक मटेरियल न्यूक्लियस और माइटोकॉन्ड्रिया में लाई करता है, लेकिन जो जेनेटिक ट्रेट्स ज्यादातर आते हैं वो आपके न्यूक्लियस से आते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया से ज्यादा ट्रेट्स नहीं आते, माइटोकॉन्ड्रिया से ज्यादा ट्रेट्स नहीं आते हैं, ठीक है। कुछ कुछ ट्रेट्स आते हैं लेकिन ज्यादा नहीं आते। अब फर्टिलाइजेशन क्या कैसे होती है उसका एक छोटा सा डायग्राम देखिए। मान लीजिए ये मदर है और ये फादर है, ये मदर का एग सेल और ये फादर का स्पर्म सेल है, egg cell and sperm cell. Mother के एग सेल के अंदर यहां पे आपको मदर का न्यूक्लियस देखने को मिलेगा, जिसको मैं एनएम लिख देता हूं ताकि समझ में आ जाए कि मदर का न्यूक्लियस है। ये फादर है, फादर के स्पर्म सेल के अंदर यहां पे एक न्यूक्लियस होगा जिसको मैं एनएफ लिख देता हूं, nucleus of father's sperm cell, ठीक है। ये क्या होगा, ये पूरा का पूरा साइटोप्लाज्म है, ये भी पूरा का पूरा साइटोप्लाज्म है। साइटोप्लाज्म के अंदर हमें ऑर्गेनेल्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि फादर के सेल के अंदर आपके कुछ माइटोकॉन्ड्रिया एग्जिस्ट करते होंगे जिसको मैं ब्लू से बना रहा हूं। मदर के सेल के अंदर अपने ऑर्गेनेल्स होंगे, मदर के आ, ये साइटोप्लाज्म के अंदर ऑर्गेनेल्स होंगे। इस साइटोप्लाज्म में, मदर के साइटोप्लाज्म में मैं बना देता हूं माइटोकॉन्ड्रिया, किस कलर से बनाए, इसको बनाते हैं हम हरे कलर से, ठीक है। मदर के, मदर के एग सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया मैं ऐसे ऐसे बना रहा हूं हरे कलर से, ठीक है। अब जब भी जब भी फ्यूज फ्यूजन होती है, रिप्रोडक्शन होती है, तो उस केस में क्या होता है, एक नया सेल बनता है। ये जो नया सेल बनता है, इस सेल के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलता है? इस नए सेल के अंदर आपको मदर का न्यूक्लियस देखने को मिलेगा, मदर के एग सेल का न्यूक्लियस देखने को मिलेगा, फादर के स्पर्म सेल का न्यूक्लियस देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा जो पूरा का पूरा साइटोप्लाज्म है, पूरा का पूरा जो साइटोप्लाज्म है वो किसका देखने को मिलता है, वो मदर का देखने को मिलता है। यानी कि ये जो माइटोकॉन्ड्रिया होगा, ये माइटोकॉन्ड्रिया किसका होगा, ये माइटोकॉन्ड्रिया मदर का होता है, फादर का नहीं होता। इसीलिए मैंने ग्रीन से बनाया था ना माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये ग्रीन वाला माइटोकॉन्ड्रिया आ गया। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो बच्चा माइटोकॉन्ड्रिया किससे इनहेरिट करेगा? बच्चा माइटोकॉन्ड्रिया इनहेरिट करता है अपनी मदर से। माइटोकॉन्ड्रिया हमेशा मदर की साइड से इनहेरिट किया जाता है, ठीक है। तो एक तरह से मैं ये भी कह सकता हूं कि फर्टिलाइजेशन के टाइम पर फादर की साइड से सिर्फ और सिर्फ ये जो स्पर्म सेल है, ये स्पर्म सेल फर्टिलाइज कर देता है, इस मदर के एग सेल के अंदर घुस जाता है और यहाँ पे फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। बाकी पूरा का पूरा जो है साइटोप्लाज्म, माइटोकॉन्ड्रिया, ऑर्गेनेल्स, हर एक चीज किसकी रहती है, मदर की रहती है। अब ये जो सेल बना है, ये बच्चे का सेल है ना, बेबी का, ये बेबी का सेल है फर्टिलाइज जो होने वाला है। अब ये जो बेबी का सेल है, इस बेबी के सेल के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है, मदर का न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है। तो मदर के न्यूक्लियस में जो जेनेटिक मटेरियल है वो होगा। फादर का आपको न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है स्पर्म सेल का, तो फादर का जो जेनेटिक मटेरियल है वो देखने को मिलेगा। प्लस माइटोकॉन्ड्रिया किसका देखने को मिल रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया आपके मदर की साइड का देखने को मिल रहा है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है, लेकिन वो हमारे ज्यादातर ट्रेट्स को डिफाइन नहीं करती है। बहुत ही कम ट्रेट्स हैं जो कि हम माइटोकॉन्ड्रिया से लेते हैं, ठीक है। अब सिचुएशन क्या है, या फिर एक बारी रिकैप करते हैं। पहली चीज, जेनेटिक मटेरियल या फिर जेनेटिक ट्रेट्स, ट्रेट्स हम लेते हैं फ्रॉम न्यूक्लियस। दूसरी चीज क्या याद रखेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया आता है from mother side, from mother side, but mitochondria is not responsible for most of the traits, it is not responsible. सिर्फ कुछ ही चीजें हैं जो हम माइटोकॉन्ड्रिया से इनहेरिट करते हैं। अब सिचुएशन देखिए क्या है। सिचुएशन ये है कि एक मदर है, एक मदर है, मतलब एक फीमेल है और एक फादर है। ये दोनों के दोनों बच्चे पैदा करना चाहते हैं, लेकिन पता चला कि मदर का जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये माइटोकॉन्ड्रिया डिफेक्टिव है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कोई डिफेक्ट है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मदर को डायबिटीज है, ठीक है, सिंपल सा डिफेक्ट ले रहे हैं, वैसे और भी हो सकते हैं लेकिन अभी के लिए डायबिटीज ले लेते हैं। मान लीजिए मदर के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कोई डिफेक्ट है, ठीक है, तो ये जो मैं ग्रीन से बना रहा हूं ये सारे के सारे सही हैं, लेकिन ये वाला जो माइटोकॉन्ड्रिया जो मैंने ब्लू से बना दिया ये डिफेक्टिव माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, और ये फादर है, फादर का अपना न्यूक्लियस होगा, मदर का अपना न्यूक्लियस होगा, दोनों के दोनों जब फ्यूज करेंगे तो क्या होगा, ये न्यूक्लियस इस सेल के अंदर चला जाएगा। अब नया सेल कैसा बनेगा, आपको नया सेल आपको देखने को मिलेगा, मदर का माइटोकॉन्ड्रिया मदर का माइटोकॉन्ड्रिया और मदर का न्यूक्लियस, एग सेल का न्यूक्लियस प्लस फादर के स्पर्म सेल का न्यूक्लियस, यही देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या हो गया, इस सेल के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है, इस सेल के अंदर आपको मदर का डिफेक्टिव माइटोकॉन्ड्रिया भी देखने को मिल रहा है। यानी कि जो बच्चा पैदा होगा उस बच्चे के अंदर ये जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डिफेक्ट है वो डिफेक्ट देखने को मिलेगा। हम चाहते हैं कि बच्चे के अंदर ये डिफेक्ट ना हो, तो हम जो बच्चा पैदा करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि उस बच्चे के अंदर ट्रेट्स किसके हों, ट्रेट्स हों मदर के और फादर के। दूसरी चीज, उसके अंदर क्या ना हो, उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रियल डिफेक्ट ना हो। तो माइटोकॉन्ड्रियल डिफेक्ट को हटाने के लिए कॉन्सेप्ट निकल के आता है थ्री पेरेंट बेबी का। थ्री पेरेंट बेबी के अंदर क्या किया जाएगा, थ्री पेरेंट बेबी के अंदर एक हम लेते हैं, थ्री पेरेंट बेबी के अंदर ये मदर हो गई, ये फादर हो गए, ठीक है। ये मदर का न्यूक्लियस, फादर का न्यूक्लियस, ये मदर के हेल्दी माइटोकॉन्ड्रिया और ये मदर का अनहेल्दी माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। ये दोनों के दोनों बच्चा पैदा करना चाहते हैं, लेकिन वो चाहते नहीं कि उस बच्चे के पास ये माइटोकॉन्ड्रियल डिफेक्ट है। तो वो क्या करते हैं, वो एक ऐसी फीमेल ढूंढते हैं, एक ऐसी फीमेल ढूंढते हैं जिसका एग सेल, जिसके एग सेल में माइटोकॉन्ड्रियल डिफेक्ट ना हो। तो इसके एग सेल हैं ये एक्स एक्स एक्स, ठीक है। ये सारे के सारे माइटोकॉन्ड्रिया जो हैं ये हेल्दी हैं, लेकिन इस फीमेल के एग सेल में अपना एक न्यूक्लियस होगा। तो क्या किया जाता है, इस फीमेल के एग सेल में से इस न्यूक्लियस को एक्सपेल कर दिया जाता है, इस न्यूक्लियस को निकाल के बाहर फेंक दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो ये जो फीमेल है, इस फीमेल का एग सेल अब सिर्फ और सिर्फ ऐसा दिखाई देगा जिसके अंदर न्यूक्लियस नहीं है। और फिर क्या किया जाता है, जो मदर है, मदर के न्यूक्लियस को बाहर निकाल के इस एग सेल के अंदर इंसर्ट कर दिया जाता है, इस एग सेल के अंदर इंसर्ट कर दिया गया। तो अब क्या हो चुका है, ये वाले सेल को अगर ध्यान से देखा जाए तो इस सेल के अंदर न्यूक्लियस किसका है, न्यूक्लियस है मदर का, न्यूक्लियस है इसका, ठीक है। न्यूक्लियस अगर मदर का है तो सारे के सारे ट्रेट्स किसके आएंगे, वो मदर के आएंगे, ठीक है। और इस सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया किसका है, इस सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया है इस सेकंड फीमेल का, सेकंड फीमेल का, और ये माइटोकॉन्ड्रिया हेल्दी है, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, अब फादर के स्पर्म सेल को, स्पर्म सेल को फ्यूज कराया जाता है, फर्टिलाइज कराया जाता है with this egg, with this egg cell. और यहां से जो बच्चा पैदा होगा, इस बच्चे के अंदर इस फादर का न्यूक्लियस होगा, फादर का न्यूक्लियस है, मदर का न्यूक्लियस है, मदर का न्यूक्लियस है, प्लस ये जो सेकंड फीमेल थी, इस सेकंड फीमेल के हेल्दी माइटोकॉन्ड्रिया हैं। तो अब जो हम, जो ये जो मदर थी, इस मदर का जो अनहेल्दी माइटोकॉन्ड्रिया था वो अनहेल्दी माइटोकॉन्ड्रिया बच्चे के अंदर नहीं आएगा, लेकिन बच्चे के अंदर ट्रेट्स किसके आएंगे, बच्चे के अंदर ट्रेट्स आएंगे मदर के और फादर के, क्योंकि ट्रेट्स डिपेंड करते हैं न्यूक्लियस के ऊपर, और न्यूक्लियस किसका है, न्यूक्लियस मदर का और फादर का ही है।
ठीक है, सेकंड फीमेल से हमने सिर्फ और सिर्फ उसका एग सेल यूज किया है क्योंकि उसके पास हेल्दी माइटोकॉन्ड्रिया था, और इसके एग सेल से हम इसका न्यूक्लियस निकाल देते हैं ताकि इस फीमेल का, इस फीमेल का जो, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो ट्रेट्स हैं, वो बच्चे के अंदर ना आ पाए। ठीक है, तो इस बच्चे को कहा जाता है थ्री पेरेंट बेबी। क्यों? क्योंकि तीन पेरेंट से मिलके ये बेबी बना है। अब अगला कॉन्सेप्ट कवर करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट समझने से पहले ये देखिए कि कोई भी जो बच्चा होता है, जब भी मान लीजिए मदर और फादर ने आपस में रिप्रोड्यूस किया तो इनके जो सेल्स हैं आपस में फर्टिलाइज करेंगे। फर्टिलाइज करने के बाद ये जो फर्टिलाइज्ड सेल होता है ये एक सिंगल सेल होता है, सिंगल सेल, अकेला सेल है। ये जो अकेला सेल है इसकी माइटोसिस होती है। माइटोसिस का क्या मतलब है कि एक सेल था, वो एक सेल दो में डिवाइड हो गया। ठीक है, तो एक सेल ने क्या कर लिया, दो सेल बना दिए। ये जो दो सेल बने हैं ये आगे और डिवाइड होंगे और ये चार सेल बना देंगे। ये जो चार सेल बने ये डिवाइड होंगे और ये आठ सेल बना देंगे। तो इस तरह सेल की जो है वो डिवीजन होती रहती है through the process of mitosis. ठीक है, जब एक सिंगल सेल ढेर सारे सेल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है तो कुछ टाइम के बाद ढेर सारे आपको सेल्स देखने को मिलते हैं जिसको ब्लास्टोसिस्ट कहा जाता है। ब्लास्टोसिस्ट, ये जो ब्लास्टोसिस्ट होता है, देखिए पहले क्या हो रहा है, फर्टिलाइजेशन हो रही है, या फिर मैं आपको पूरा का पूरा प्रोसेस बता देता हूँ। जो मदर का एग सेल होता है वो होता है आपके फलोपियन ट्यूब के अंदर। अब इस टाइम पर अगर मदर और फादर आपस में रिप्रोड्यूस करते हैं तो फलोपियन ट्यूब के अंदर ये जो एग सेल होता है, ये एग सेल फादर के स्पर्म सेल के साथ फर्टिलाइज हो जाता है। फर्टिलाइज होने के बाद ये अभी एक सिंगल सेल है। सिंगल सेल माइटोसिस के प्रोसेस से डिवाइड होता जाएगा और ढेर सारे सेल बन जाएंगे। जब एक, अ, अच्छा खासा नंबर ऑफ सेल्स बन जाते हैं तो इनको ब्लास्टोसिस्ट बोलने लग जाते हैं, ब्लास्टोसिस्ट बोलने लग जाते हैं। अब जब ये ब्लास्टोसिस्ट बन गए तो ये सारी की सारी चीजें कहां मूव कर जाती हैं, ये मूव कर जाती हैं in the uterus of the mother. Uterus के अंदर ये मूव कर गई। यूटरस के अंदर जब ये सारी की सारी चीजें मूव कर जाती हैं तो यूटरस में एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है, जेली लाइक सब्सटेंस होता है प्लेसेंटा, जहां पे आपका ये जो पूरा का पूरा सेल है, ये जो ब्लास्टोसिस्ट है, ये ब्लास्टोसिस्ट एग्जिस्ट करता रहता है। तो यूटरस में आपका प्लेसेंटा होता है और ये आपका ब्लास्टोसिस्ट यहाँ पे होता है। अब ये जो ब्लास्टोसिस्ट है, यानी कि ये जो सारे के सारे सेल्स हैं, ये सारे के सारे सेल्स एक सिंगल सेल से बने थे। ठीक है, एक सिंगल सेल से ये सारे के सारे सेल्स बने, ब्लास्टोसिस्ट बना। ये जो ब्लास्टोसिस्ट हैं, यही आप देखेंगे आगे जाके ये ब्लास्टोसिस्ट आपके अलग-अलग तरह के सेल बन जाते हैं। कुछ सेल आपके स्किन सेल बन जाएंगे जो कि आपकी खाल बनाएंगे। कुछ सेल हो सकता है कि आपके, अ, मसल सेल बन जाएं, मसल सेल्स बन जाए जो कि आपकी मसल्स बनाएंगे। कुछ सेल्स आपके नर्वस सेल बन जाते हैं, नर्व्स बन जाती हैं, ठीक है, नर्व सेल बन जाते हैं। जो आपकी स्किन सेल होती है, स्किन सेल का क्या काम है? आपको प्रोटेक्ट करने का, आपको बाहरी एनवायरनमेंट से प्रोटेक्शन देती है आपकी स्किन। जो मसल्स होती है, मसल्स का मेन काम होता है कॉन्ट्रैक्ट करने का। जो आपका हार्ट है वो भी कॉन्ट्रैक्ट करता है, उसी से काम करता है। नर्व्स क्या करती हैं? नर्व्स आपकी ब्रेन को सिग्नल पहुंचाती है, आपकी पूरी बॉडी के अंदर सिग्नल की ट्रांसफ्यूजन होती है, ठीक है। यही जो आपके सेल्स हैं, ये कुछ सेल्स आपके व्हाइट ब्लड सेल्स बन जाएंगे, कुछ आपके रेड ब्लड सेल्स बन जाएंगे, ठीक है। अच्छा, रेड ब्लड सेल के बारे में एक फैक्ट आप याद रखेंगे, इकलौता ह्यूमन बॉडी के अंदर इकलौता ऐसा सेल जिसके अंदर न्यूक्लियस नहीं होता, वो कौन सा है? वो होता है आपका रेड ब्लड सेल। आरबीसीज के अंदर न्यूक्लियस नहीं होता है, बाकी सब के अंदर आपके न्यूक्लियस होते हैं, ठीक है। तो क्या मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं, मैं बताना चाह रहा हूं कि एक सिंगल सेल था, ये जो सिंगल सेल था इसका अपना क्या काम है? इसका कोई और काम नहीं है, इसका सिर्फ एक काम है कि अपने आप को डिवाइड करता जा रहा है, डिवाइड करता जा रहा है, और डिवाइड करने के बाद ये जो एक सिंगल सेल है ये अलग अलग सेल्स के अंदर, अलग अलग सेल्स के अंदर कन्वर्ट हो रहा है। ये जो अलग अलग सेल्स हैं, इन अलग अलग सेल्स का अपना एक स्पेशल फंक्शन है। For example, skin cells will produce skin so that they can protect you from external environment. Muscle cells will produce muscles so that they can contract. Nerve cell क्या करेगी? वो सिग्नल सेंड करेगी। तो ये सारे के सारे जो सेल्स हैं, ये सारे के सारे आपके डिफरेंशिएटेड सेल्स कहे जाते हैं, ये आपके डिफरेंशिएटेड सेल्स कहे जाते हैं जिनका अपना एक स्पेशल फंक्शन होता है। लेकिन ये जो आपका सिंगल सेल था, ये आपका अनडिफरेंशिएटेड सेल था। अनडिफरेंशिएटेड सेल का कोई भी स्पेशल फंक्शन नहीं होता, लेकिन इसकी क्वालिटी क्या है? इसकी क्वालिटी ये है कि ये जो सेल है, this cell can convert into other differentiated cells, ठीक है। अब इमेजिन करिए एक सिनेरियो हो गई, एक सिनेरियो है, सिनेरियो क्या है? किसी की मसल सेल के अंदर कोई दिक्कत होने लगी जिसकी वजह से उसकी मसल की फॉर्मेशन नहीं हो रही, ठीक है। अगर हमारे पास ये वाला सेल होता जो कि अनडिफरेंशिएटेड सेल है, which is capable of converting into any other cell, हमारे पास ये वाला सेल है, हम इस वाले सेल को यूटिलाइज करेंगे और ये सेल अपने आप को कन्वर्ट कर लेगा मसल सेल के अंदर, और आपके अंदर ये जो डिफेक्ट हो रहा था कि मसल सेल सही से काम नहीं कर रहे थे, वो डिफेक्ट खत्म हो जाएगा और आपके मसल्स के अंदर जो भी दिक्कत आ रही है वो सारी की सारी दिक्कत सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही मान लीजिए एक बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एग्जाम्पल लेता हूं, मान लीजिए आपका हार्ट, वो भी एक तरह का मसल सेल होता है, आपका हार्ट काम करना बंद कर दिया। हमने क्या किया, हमने ये वाला सेल लिया और इस सेल को हमने कन्वर्ट करा लिया into a new heart, into new muscle cells, और उस मसल सेल्स ने आपका हार्ट बना दिया। तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं, हम सेल्स को यूज कर रहे हैं to regenerate new tissues, new और डैमेज्ड टिश्यूज। तो ये जो टेक्निक होती है, इस टेक्निक को कहा जाता है रीजनरेटिव, रीजनरेटिव टेक्निक, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको क्या पता चला कि जो आपके अनडिफरेंशिएटेड सेल्स हैं वो उनका कोई स्पेशल फंक्शन नहीं है, लेकिन वो अपने आप को कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू अदर डिफरेंशिएटेड सेल्स। अच्छा, अब ये जो डिफरेंशिएटेड सेल्स हैं, इन डिफरेंशिएटेड सेल्स की भी एक खासियत है। खासियत क्या है? आपने कई बार सुना होगा कि लोग अपनी फेस का, अपने बाजुओं का, अपने और पता नहीं कहाँ कहाँ पे स्क्रब कराते हैं। स्क्रब क्यों कराते हैं? ताकि वो अपने बॉडी के ऊपर से जो डेड स्किन सेल्स हैं उन डेड स्किन सेल्स को रिमूव कर सकें। तो जो आपके स्किन सेल्स होते हैं उनका काम क्या है? To produce skin. Skin cell सिर्फ और सिर्फ स्किन प्रोड्यूस कर सकता है, वो कभी भी आपके व्हाइट ब्लड सेल प्रोड्यूस नहीं करेगा, आपके मसल सेल प्रोड्यूस नहीं करेगा। स्किन सेल सिर्फ और सिर्फ स्किन सेल प्रोड्यूस करता है। तो आपकी जो डेड स्किन सेल है, डेड स्किन सेल्स आपकी बॉडी के ऊपर जमा हो जाते हैं, जिसको आप रिमूव कर देते हैं और इन डेड स्किन सेल की जगह ले लेते हैं new skin cells, new skin cells. ऐसी आपने देखा होगा कि आपके जो आरबीसीज होते हैं, रेड ब्लड सेल्स होते हैं, रेड ब्लड सेल्स आपके नए रेड ब्लड सेल बनाते रहते हैं, ठीक है। आपके इंटेस्टाइन में, आपके स्टमक की जो लाइनिंग होती है, आपके इंटेस्टाइन में जो लाइनिंग होती है, वो लाइनिंग हर चार दिन के बाद अपने आप को रिप्लेस कर देती है। क्यों? क्योंकि इस इंटेस्टाइन को बनाने वाले जो सेल हैं वो हमेशा काम करते रहते हैं। लेकिन फर्क क्या है, जो हमने पहले वाला सेल देखा था वो अनडिफरेंशिएटेड सेल था, जो किसी भी दूसरे सेल के अंदर कन्वर्ट हो सकता है, चाहे वो मसल सेल हो, चाहे स्किन सेल हो, चाहे आपके नर्व सेल हो या कोई भी सेल हो। लेकिन ये वाले जो सेल हैं ये जो काम करते हैं सिर्फ ये वही काम कर सकते हैं, लेकिन वो काम ये करते रहते हैं। फॉर एग्जांपल स्किन सेल जो है वो स्किन को स्किन को प्रोड्यूस करता रहेगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे काम इसमें होते रहते हैं। अब इसी चीज़ को थोड़ा सा टेक्निकली देख लीजिए, टेक्निकली आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी है इसके अंदर। देखो, फैलोपियन ट्यूब के अंदर, फैलोपियन ट्यूब के अंदर आपके आ, मदर का एग था, एग सेल था। इस एग सेल में स्पर्म सेल जो है वो फर्टिलाइज कर देता है इस एग सेल को। जब ये एग सेल फर्टिलाइज होता है then for five to six days, five to six days ये जो एग सेल है, ये एग सेल यहीं पे ही डिवाइड होता रहता है, ठीक है। पांच से छह दिन तक ये डिवाइड होता रहेगा और एक सैक बन जाता है, सैक ऑफ सेल्स बन जाता है। ये जो सैक ऑफ सेल्स होता है इसको ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं, ब्लास्टोसिस्ट। अब ये जो ब्लास्टोसिस्ट है, ये ब्लास्टोसिस्ट मूव कर जाता है इनटू द यूटरस, यूटरस, ठीक है, यूटरस ऑफ द मदर। ये मूव कर गया यूटरस के अंदर। ये यूटरस के अंदर जो सैक ऑफ सेल है यही इवेंचुअली क्या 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 बन जाता है, ये बन जाता है एम्ब्रियो, एम्ब्रियो बन जाता है, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन के पांच से छह साल तक सेल जो है वो डिवाइड होता रहता है और एक ढेर सारे सेल्स का सैक बन जाता है पांच से छह दिन तक डिवीजन के बाद। ये जो सैक ऑफ सेल है इसको ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं। This blastocyst moves into the uterus of the mother और वहां पे ये एम्ब्रियो बन जाता है।
अब एम्ब्रियो के अंदर जो सेल्स होते हैं उन सेल्स को हम स्टेम सेल्स कहते हैं, एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स कहते हैं। Embryonic stem cells. Embryonic stem cells क्या करते हैं? Embryonic stem cells undifferentiated cells होते हैं which are capable of, which are capable of converting into any other cell. ये आपके सिर्फ एम्ब्रियो के अंदर पाए जाते हैं और इसके साथ साथ मदर का जो प्लेसेंटा होता है, ठीक है, मदर का जो प्लेसेंटा होता है उसके यूट्रस के अंदर, उस प्लेसेंटा के अंदर आपके ये स्टेम सेल्स ये वाले पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपके स्टेम सेल्स। ये स्टेम सेल्स इतने इंटरेस्टिंग होते हैं कि इनका अपना कोई स्ट्रक्चर नहीं होता, इनका अपना कोई स्पेशल फंक्शन नहीं होता। तो फिर ये किस लिए स्पेशल हैं? ये स्पेशल इसलिए होते हैं, ये अच्छे क्यों होते हैं? ये अच्छे इसलिए होते हैं कि ये कोई भी स्ट्रक्चर ले सकते हैं और कोई भी फंक्शन में अपने आप को कन्वर्ट कर सकते हैं। For example a stem cell, a stem cell can convert, मतलब सेल की डिवीजन हो रही है, डिवीजन होते होते वो एक ब्रांच बना देगा कि इस ब्रांच के अंदर जो भी डिवीजन होंगी वो सारे के सारे स्किन सेल बना रहे हैं, ठीक है। तो स्टेम सेल क्या करेगा? स्टेम सेल डिवाइड होता जाएगा और आपके स्किन सेल बनाने लग जाएगा। कुछ स्टेम सेल्स डिवाइड होने लग जाएंगे और वो नर्व सेल की फॉर्मेशन करने लग जाएंगे। कुछ सेल्स डिवाइड होंगे और वो आपके लिवर सेल बन जाएंगे, लिवर की फॉर्मेशन होगी। फिर कुछ सेल्स आपके डिवाइड होते जाएंगे, वो आपके फैट सेल बन जाएंगे। कुछ सेल्स आपके डिवाइड होंगे, वो आपके ब्लड सेल बन जाएंगे। कुछ सेल्स डिवाइड होंगे और वो क्या बन जाएंगे, वो आपके स्किन सेल बन जाएंगे। तो आपके ये जो स्टेम सेल्स हैं, ये स्टेम सेल्स और डिवाइड होते जा रहे हैं, ठीक है, इनका नंबर जो है वो इंक्रीज होता जा रहा है through the process of mitosis. और जब वो नंबर इंक्रीज हो रहा है तो वो अलग अलग फॉर्म लेते जा रहे हैं। ये जो अलग अलग फॉर्म ली जा रही है, अलग अलग शेप ली जा रही है, हो सकता है ब्लड सेल ऐसा दिखता हो, स्किन सेल हो सकता है ऐसा दिखता हो, और आपका बोन सेल, आपका बोन सेल हो सकता है ऐसा दिखता हो, ठीक है, अलग अलग ये शेप लेते जा रहे हैं। तो स्टेम सेल्स की खासियत ये है कि ये किसी भी दूसरे सेल के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। और आज की डेट में डॉक्टर्स ये रिसर्च कर रहे हैं कि मान लीजिए किसी का लिवर फेल हो रहा है या फिर लिवर बहुत ज़्यादा बीमार हो चुका है, लिवर अब काम करना बंद कर चुका है, तो क्या हम स्टेम सेल्स को लेबोरेटरी के अंदर या किसी तरह स्टेम सेल्स को यूटिलाइज करके हम इस इंसान के अंदर इस स्टेम सेल को डाल दें और ये स्टेम सेल लिवर की फॉर्मेशन कर ले, तो जो लिवर खराब हो रहा था वो लिवर अब रिप्लेस हो जाएगा, रीजनरेट हो जाएगा, और इसी को रीजनरेटिव मेडिसिन भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये सारी की सारी टेक्निकल चीज़ें जो आप याद रखेंगे, उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ रहा होगा। अब ये जो स्टेम सेल्स होते हैं, स्टेम सेल्स भी आपको दो तरह के देखने को मिलते हैं, या फिर दो छोड़िए तीन तरह के स्टेम सेल्स देख लेते हैं। तीन तरह के स्टेम सेल्स कौन से हैं? पहले स्टेम सेल्स वो हैं जो कि आपके एम्ब्रियो के अंदर पाए जाते हैं, जिसको कहा जाता है embryonic stem cells. Embryonic stem cells जो हैं ये प्लूरीपोटेंट होते हैं, प्लूरीपोटेंट का क्या मतलब है? प्लूरी का मतलब होता है मैनी, मैनी, और पोटेंट का मतलब होता है पोटेंशियल, ठीक है, पोटेंशियल से पोटेंट वर्ड आया। तो जो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स होते हैं ये केपेबल होते हैं of converting into any kind of cells, any kind of cells, ठीक है। तो आपका ये एम्ब्रियो से निकला हुआ स्टेम सेल जो है इसको यूटिलाइज किया जा सकता है, लेट से मसल्स बनाने के लिए इसको यूटिलाइज किया जा सकता है, आपके ब्रेन के अंदर नर्व सेल बनाने के लिए, आपके लिवर सेल बनाने के लिए, किसी भी तरह के सेल इससे बनाए जा सकते हैं। इमेजिन करिए कि हम एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स को यूटिलाइज कर रहे हैं और हमारी साइंस ने इतनी तरक्की कर ली कि किसी इंसान का हाथ कट चुका है, उसका लिम्ब जो है वो लिम्ब कट चुका है, तो हम इस स्टेम सेल को यूज कर सकते हैं so that we can regrow this limb, उसके हाथ पैरों को भी रीग्रो किया जा सकता है, ठीक है। अभी हम उस स्टेज पे नहीं है, लेकिन ये एक पोटेंशियल है जो हमें आगे दिखाई दे रहा है। तो ये होते हैं embryonic stem cells. Embryonic, embryonic stem cells का जो पोटेंशियल है वो बहुत ही हाई होता है और इसको रीजनरेटिव मेडिसिन के अंदर बहुत ही अच्छे से यूटिलाइज किया जा सकता है। दूसरी तरह के जो स्टेम सेल्स होते हैं वो होते हैं आपके adult stem cells. Adult stem cells की मतलब है कि अब इंसान बड़ा हो चुका है, तो जब इंसान बड़ा हो जाता है तो उसके कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो कि कुछ स्पेशलाइज्ड फंक्शन करने लग जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके brain cells, brain cells can produce more brain cell, मतलब, और भी ज़्यादा सेल्स ये बना सकता है, ठीक है। स्किन सेल्स, स्किन सेल्स का तो अभी मैंने आपको डेड स्किन के थ्रू समझाया ही था। तो स्किन सेल क्या करती है, ये और सेल बनाती है और आपके लिए स्किन क्रिएट करती रहती है, ठीक है। और एक होता है आपका बोन मैरो। बोन मैरो के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, बोन मैरो के अंदर आपके रेड ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन होती रहती है। रेड ब्लड सेल आपको पता ही है कि आपका मतलब ब्लड आप डोनेट भी कर देते हैं तो आपका बोन मैरो और रेड ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस कर देगा, ठीक है। तो ये अडल्ट स्टेम सेल्स होते हैं। अडल्ट स्टेम सेल को भी हम यूटिलाइज कर सकते हैं रीजनरेटिव मेडिसिन के अंदर। फॉर एग्जांपल ल्यूकीमिया की ट्रीटमेंट के लिए। ल्यूकीमिया की ट्रीटमेंट के अंदर क्या होता है, आपका जो बोन मैरो है, बोन मैरो रिस्पॉन्सिबल होता है रेड ब्लड सेल्स बनाने के लिए, तो ये आपके रेड ब्लड सेल्स हैं। कभी कभी ब्लड कैंसर हो जाता है जिसको ल्यूकीमिया कहा जाता है। ब्लड कैंसर में क्या होता है, आपके बोन मैरो के अंदर ये कैंसर सेल्स बनने चालू हो जाते हैं और धीरे धीरे ये जो कैंसर सेल्स हैं, ये cancer cells healthy red, red blood cells को यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं और रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है। तो इस केस में क्या किया जाता है, आपके बोन मैरो के अंदर स्टेम सेल्स को इंसर्ट किया जाता है और ये जो स्टेम सेल्स हैं ये क्या करते हैं, ये रेड ब्लड की फॉर्मेशन दोबारा से चालू कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो आपके अडल्ट स्टेम सेल्स हैं इनकी भी रीजनरेटिव मेडिसिन के अंदर यूटिलिटी होती है, लेकिन इनके साथ दिक्कत क्या है, इनका पोटेंशियल कम होता है। पोटेंशियल क्यों? पोटेंशियल इसलिए कम है क्योंकि जो आपके बोन मैरो है वो सिर्फ एक ही तरह का सेल बार बार बना सकता है। बोन मैरो से आप ये नहीं कह सकते, ये नहीं कह सकते कि आप नर्व सेल बना दो। बोन मैरो से ये नहीं कहा जा सकता कि तुम मसल सेल बना दे, ठीक है। तो भले ही ये एक तरह के स्टेम सेल्स हैं लेकिन इनका पोटेंशियल जो है वो लिमिटेड होता है। तीसरी तरह के स्टेम सेल्स कौन से होते हैं, वो होते हैं आपके इंड्यूस्ड प्लूरीपोटेंट सेल।
Induced pluripotent cell. Induced pluripotent cell के अंदर क्या किया जाता है, जो आपके अडल्ट स्टेम सेल्स होते हैं, इन अडल्ट स्टेम सेल्स को लेबोरेटरी के अंदर मैनिपुलेट किया जाता है और अडल्ट स्टेम सेल को इस तरह से मैनिपुलेट कर देते हैं कि ये जो अडल्ट स्टेम सेल है ये एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल की तरह काम करने लगे। हमें अडल्ट स्टेम सेल को एम्ब्रियोनिक में बनाने की क्या जरूरत पड़ी, क्योंकि जो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स हैं, एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल इतनी आसानी से नहीं मिलते। आज की डेट में अगर कोई अपने एम्ब्रियोनिक सेल्स जो कि यूटिलाइज नहीं हुए थे उनको अगर कोई डोनेट कर दे, सिर्फ उसी केस में हमें एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल मिल पाते हैं। तो इसीलिए हमने क्या कर दिया, हमने अडल्ट के जो स्टेम सेल्स थे उन्हीं अडल्ट के स्टेम सेल को इस तरह से मैनिपुलेट कर रहे हैं कि वो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल बन जाए। ये जो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल है ये प्लूरीपोटेंट हो जाएगा और प्लूरीपोटेंट होने के बाद हम रीजनरेटिव मेडिसिन के अंदर इसको काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे। ठीक है, तो ये आपके स्टेम सेल का मतलब बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं था इस साल, वरना ये न्यूज़ में रहता था, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा बहुत मैंने इसका ओवरव्यू दे दिया है। ठीक है, अब अगली एक डेफिनेशन देख लेते हैं। अगली डेफिनेशन क्या है, सेल की एक और क्लासिफिकेशन होती है। सेल की क्या क्लासिफिकेशन है दूसरी, सेल्स, ऐसे सेल जो रिप्रोडक्शन में काम करते हैं उनको जर्म सेल्स कहा जाता है, जर्म सेल्स। तो ह्यूमंस के अंदर जर्म सेल क्या हो जाएंगे, आपके स्पर्म सेल मेल्स के अंदर और आपकी फीमेल्स के अंदर एग सेल्स, ये आपके रिप्रोडक्शन में काम करते हैं, इनको जर्म सेल कह देंगे। जर्म सेल के अलावा जितने भी अदर सेल्स होते हैं उन सभी सेल्स को सोमैटिक सेल्स कहा जाता है। Somatic cells do not take part in reproduction. ठीक है, इन दोनों की क्लासिफिकेशन मैंने इसलिए बताई है क्योंकि जो हमारा अगला टॉपिक है it is related to cloning, कि आखिर ये क्लोनिंग किस तरह से की जाती है। तो क्लोनिंग का क्या मतलब होता है, क्लोनिंग का मतलब होता है कि हम एक आइडेंटिकल कॉपी प्रोड्यूस कर रहे हैं किसी चीज़ की, आइडेंटिकल कॉपी प्रोड्यूस कर रहे हैं किसी चीज़ की विदाउट रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो डॉली शीप है, डॉली शीप को किस तरह से बनाया गया था। अब डॉली शीप को किस तरह से बनाया गया था उससे पहले जो अभी तक हमने पढ़ा है उसका एक हल्का सा आप बहुत ही सिंपल भाषा में समझिए। देखिए क्या हो रहा है, जो भी आपका एग है, एग आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, फेलोपियन ट्यूब के अंदर आपको एग देखने को मिलता है। ठीक है, एग क्या है, फीमेल का जर्म सेल। अब इस फीमेल के जर्म सेल में जब स्पर्म आके फ्यूज करता है, जब इसकी फर्टिलाइजेशन होती है, तो ये फेलोपियन ट्यूब के अंदर इसकी डिवीजन चालू हो जाती है और क्या बनने लग जाते हैं, पांच से छह दिन तक यहाँ पे आपको ब्लास्टोसाइट की फॉर्मेशन होती हुई दिखाई देती है। ये जो ब्लास्टोसाइट है, this blastocytes move into uterus, और यूटरस के अंदर क्या हो जाएगा, यूटरस के अंदर ब्लास्टोसाइट कन्वर्ट हो जाता है एम्ब्रियो के अंदर। ठीक है, एम्ब्रियो के अंदर ये कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये जो एम्ब्रियो है, यही एम्ब्रियो आगे जाके डेवलप होता है into a baby, embryo develop होता है इनटू अ बेबी। ठीक है, तो अब इसको अगर डॉक्टरों ने क्या सोचा, डॉक्टरों ने ये सोचा कि जो एग सेल था, अगर हम इस एग सेल को फर्टिलाइज ना करें पर हम किसी तरह से इस एग सेल को लेबोरेटरी के अंदर स्टिमुलेट करें, स्टिमुलेट करें कि ये एग सेल डिवाइड होने लग जाए और ब्लास्टोसिस्ट बना ले, ठीक है। और फिर ये जो ब्लास्टोसिस्ट बन चुका है, इस ब्लास्टोसिस्ट को हम किसी यूटरस में डाल देंगे, हम इसको किसी यूट्रस के अंदर डाल देंगे और यूट्रस के अंदर ये एम्ब्रियो की फॉर्म ले लेगा और ये जो एम्ब्रियो है ये एम्ब्रियो बेबी प्रोड्यूस कर देगा, ये एम्ब्रियो बेबी प्रोड्यूस कर देगा। इसके अंदर क्या हो रहा है, इसके अंदर स्पर्म, स्पर्म जो है वो फर्टिलाइज नहीं कर रहा है एग को। एग को हम लेबोरेटरी के अंदर स्टिमुलेट कर रहे हैं बाय यूजिंग अदर मेथड्स, ठीक है। अभी देखते हैं उस मेथड को। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम क्लोन बनाने के लिए, हम क्लोन बनाने के लिए क्या करते हैं, हम एक एग सेल लेते हैं। एग सेल के अंदर हमें जिस भी इंसान का क्लोन बनाना है उस इंसान का न्यूक्लियस यहाँ पे डाल देते हैं। क्यों? क्योंकि हम जिस इंसान का क्लोन बनाना चाहते हैं, देखिए अभी क्या हो रहा है, मैं थोड़ा सा और पीछे चलते हैं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होंगे। देखो अभी क्या होता है, ये है आपका एग सेल, ठीक है, एग सेल का अपना साइटोप्लाज्म है और ये न्यूक्लियस है। दूसरा है आपका ये स्पर्म सेल, स्पर्म सेल का अपना साइटोप्लाज्म है और ये रहा न्यूक्लियस। ये दोनों के दोनों जब रिप्रोड्यूस करेंगे तो स्टेम, सॉरी स्पर्म सेल जो है, स्पर्म सेल है ये, स्पर्म सेल का न्यूक्लियस यहां पे चला जाएगा, ठीक है। तो यहां पे ये हो गई आपकी मदर, ये हो गया आपका फादर। तो जो भी बेबी प्रोड्यूस होगा, बेबी के अंदर इसका भी न्यूक्लियस के ट्रेट्स आ जाएंगे, इसके भी न्यूक्लियस के ट्रेट्स आ जाएंगे। तो जो बेबी प्रोड्यूस होगा, बेबी के अंदर किसकी कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलेगी, ए की भी कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलेगी और बी की भी कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलेगी। तो ये जो बेबी है ये ए प्लस बी बनेगा। हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि अगर ए है तो ए का जो बेबी बने वो बिल्कुल ए की तरह दिखाई दे। हम इस बी के, हम इस बी के कैरेक्टर्स को ए के अंदर आने नहीं देना चाहते, ठीक है। तो अगर हमें एकदम आइडेंटिकल, आइडेंटिकल ऑफस्प्रिंग चाहिए तो उसके अंदर हमें क्या करना होगा, हमें एक ऐसा तरीका ढूंढना होगा जिसमें हम एग को आर्टिफिशियली ब्लास्टोसाइट में कन्वर्ट कर दें without the introduction of a sperm cell. क्योंकि अगर स्पर्म सेल इंट्रोड्यूस हो गया तो जो फादर का न्यूक्लियस था वो भी इस एग के अंदर चला जाएगा, और फादर का न्यूक्लियस अगर इस एग के सेल में चला गया, फादर का न्यूक्लियस इस एग के सेल में चला गया तो फादर के भी ट्रेट्स बच्चे में आ जाएंगे। हमें फादर के नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल आइडेंटिकल चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हम इसको लेबोरेटरी के अंदर बिना किसी स्पर्म सेल के, बिना किसी रिप्रोडक्शन के, हम एक अनफर्टिलाइज्ड एग, यानी कि अभी तक रिप्रोडक्शन हुई नहीं है, हम एक अनफर्टिलाइज्ड एग लेते हैं, उस एग को लेबोरेटरी के अंदर स्टिमुलेट करके ब्लास्टोसाइट में कन्वर्ट करते हैं और ये जो ब्लास्टोसाइट होता है इस ब्लास्टोसाइट को यूटरस के अंदर डाल देते हैं। तो इसके अंदर किसका न्यूक्लियस है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मदर का न्यूक्लियस है, और ये जो मदर है इसी मदर का एकदम आइडेंटिकल कॉपी इसका ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है। ये सिर्फ एक तरीका है। अब इस तरीके को हमने डॉली शीप बनाने में किस तरह से इस्तेमाल किया, डॉली शीप बनाने में। अगर रिप्रोड्यूस करा देते, दो लोग रिप्रोड्यूस करेंगे तो दो लोगों के कैरेक्टर आएंगे, लेकिन ट्विन में, सॉरी क्लोनिंग में हमें क्या चाहिए, हमें दो लोगों के कैरेक्टर नहीं, हमें एक ही इंसान का कैरेक्टर चाहिए। तो एक ही इंसान का कैरेक्टर किस तरह से लाया जाता है वो देखिए अब आप। जो सबसे पहला मैमल क्लोन किया गया था उस मैमल का नाम है डॉली द शीप, ठीक है। डॉली शीप जो है वो पहला मैमल था जिसको क्लोन प्रोड्यूस किया गया था। क्लोनिंग के अंदर क्या करते हैं, हम एक ऐसा इंडिविजुअल प्रोड्यूस करते हैं which is the identical genetic copy, which is the identical genetic copy of of some other animal, animal या प्लांट भी हो सकता है, ठीक है। तो किसी भी जानवर की अगर हम एकदम आइडेंटिकल कॉपी करना बना दें तो उसको क्लोन कहा जाता है। अब जेनेटिक कॉपी कब होगी? जेनेटिक कॉपी तब होगी जब किसी एक ऑर्गेनिज्म का जो न्यूक्लियस है वही न्यूक्लियस हम किसी तरह से आ, किसी तरह से हम उसी न्यूक्लियस को एम्ब्रियो बना दें और ये एम्ब्रियो अब आगे जाके किसी बेबी के अंदर डेवलप हो जाएगा, ठीक है। अगर हम नॉर्मल तरीके से देखें तो नॉर्मल तरीके में बेबी कैसे प्रोड्यूस होता है, उसके अंदर दो लोगों की रिक्वायरमेंट होती है। ये जो दो लोग हैं ये दोनों के दोनों अपने न्यूक्लियस कंट्रीब्यूट करते हैं, अपने जेनेटिक मटेरियल को कंट्रीब्यूट करते हैं, और फिर जो बेबी बनता है, बेबी बनता है which is a combination of A plus B. लेकिन हमें जब जेनेटिकल एकदम आइडेंटिकल जेनेटिक कॉपी चाहिए तो उस केस में हमें ये वाला एलिमेंट नहीं चाहिए होता। तो हम इसके अंदर क्या करते हैं, हम without reproduction without reproduction embryo को स्टिमुलेट करेंगे। तो जो डॉली बनाई, डॉली की तीन मदर्स हैं, ठीक है, तीन मदर्स। इसकी जो पहली मदर है उसका नाम है स्कॉटिश ब्लैक फिश, और sorry black face, stock Scottish black face. ये जो स्कॉटिश ब्लैक फेस थी, हमने इसका अनफर्टिलाइज्ड एग निकाला। अनफर्टिलाइज्ड यानी कि इसकी रिप्रोडक्शन नहीं हुई है, इसका जो एग था वो अनफर्टिलाइज्ड था, हमने इसका अनफर्टिलाइज्ड एग निकाला। इस एग का न्यूक्लियस था, हमने इस अनफर्टिलाइज्ड एग में से इसके न्यूक्लियस को निकाल के बाहर फेंक दिया, ठीक है। तो स्कॉटिश ब्लैक फेस का अनफर्टिलाइज्ड एग लिया और फिर उसके बाद इस एग में से न्यूक्लियस को हमने निकाल दिया, न्यूक्लियस जो है वो यहाँ से एक्सपेल कर दिया। फिर उसके बाद हमने ली डॉली की दूसरी माँ जिसका नाम था फिन डॉर्सेट। फिन डॉर्सेट। हम चाहते हैं कि ये जो फिन डॉर्सेट है, फिन डॉर्सेट के कैरेक्टरिस्टिक वाला हमें एक क्लोन मिल जाए, ठीक है, फिन डॉर्सेट। तो हम क्या करेंगे, फिन डॉर्सेट का जो क्लोन बनाना है तो हम फिन डॉर्सेट का एक सोमैटिक सेल लेंगे। इस सोमैटिक सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस के अंदर फिन डॉर्सेट का जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है, फिन डॉर्सेट का जेनेटिक मटेरियल कहाँ है, इसके न्यूक्लियस में। तो हम इसका न्यूक्लियस निकालेंगे, इसका न्यूक्लियस निकाल लिया हमने। अब क्या किया जाएगा, ये जो स्कॉटिश ब्लैक फेस थी इसका हमने अनफर्टिलाइज्ड एग लिया और उसका न्यूक्लियस निकाल के बाहर फेंक दिया। अब ये जो एग है ये बिना किसी न्यूक्लियस के, विदाउट एनी न्यूक्लियस, और हमने फिन डॉर्सेट का सोमैटिक सेल लिया, सोमैटिक सेल, और इस फिन डॉर्सेट की सारे जेनेटिक ट्रेट्स इसके न्यूक्लियस में थे, हमने इसके न्यूक्लियस को बाहर निकाल लिया। अब ये जो न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस को इंसर्ट कर दिया जाता है इस वाले सेल के अंदर। तो अब हमारे पास क्या सेल आ गया, हमारे पास स्कॉटिश ब्लैक फेस का सेल का एग आ गया विच वॉज अनफर्टिलाइज्ड, और इसके अंदर किसका न्यूक्लियस है, इसके अंदर फिन डॉर्सेट का न्यूक्लियस है, फिन डॉर्सेट का न्यूक्लियस है, ठीक है। अब क्या किया जाएगा, अब इसको लेबोरेटरी के अंदर स्टिमुलेट किया जाएगा, लेबोरेटरी के अंदर इसको स्टिमुलेट किया जाएगा ताकि ये कन्वर्ट हो जाए ब्लास्टोसाइट के अंदर। जब ये ब्लास्टोसाइट बन जाएगा तो इस ब्लास्टोसाइट को इंसर्ट कर दिया जाएगा एक तीसरी शीप के अंदर, एक तीसरी शीप के यूटरस के अंदर इसको इंसर्ट कर दिया जाएगा। और ये जो, ये जो इसके अंदर इंसर्ट किया गया, ये शीप एक बेबी को प्रोड्यूस कर देगा। अब जो बेबी प्रोड्यूस हुआ है, इस बेबी के पास किसका जेनेटिक मटेरियल है, इस बेबी के पास फिन डॉर्सेट का जेनेटिक मटेरियल है। This baby would be the identical copy of Finn Dorset, Finn Dorset की ये आइडेंटिकल कॉपी होगा, ठीक है। समझ गए किस तरह से ये किया जा रहा है सारा का सारा काम। अब अगर कोई सवाल आ जाए कि ये स्टिमुलेट कैसे किया गया था, तो उसके लिए आपको क्या याद रखना है कि ये जो एग था इसको स्टिमुलेट किया गया था इलेक्ट्रिक चार्ज देके, इलेक्ट्रिक चार्ज। तो क्लोनिंग का तरीका अब आप समझ गए। क्लोनिंग में क्या किया जाता है, क्लोनिंग के अंदर कोई रिप्रोडक्शन नहीं होती। क्लोनिंग जो है वो विदाउट रिप्रोडक्शन हम आइडेंटिकल बेबी प्रोड्यूस कर रहे हैं। आइडेंटिकल बेबी प्रोड्यूस करने के लिए हमें एक ऐसा न्यूक्लियस चाहिए जिसको हम रेप्लिकेट करना चाहते हैं। इस न्यूक्लियस को एक अनफर्टिलाइज्ड एग के अंदर इंसर्ट कर दिया जाता है। इस अनफर्टिलाइज्ड एग को स्टिमुलेट किया जाता है थ्रू इलेक्ट्रिक चार्ज, ताकि ये ब्लास्टो, अच्छा मैं ओके, हो सकता है मैं बार बार ही ब्लास्टोसाइट ब्लास्टोसाइट बोले जा रहा हूँ, ये ब्लास्टोसाइट नहीं ब्लास्टोसिस्ट होता है, ठीक है। ये मतलब हमेशा से मेरी आदत है ब्लास्टोसाइट निकल जाता है मुझसे, ये ब्लास्टोसिस्ट है। तो अगर मैंने जहाँ पे भी ब्लास्टोसाइट बोला है उसको ब्लास्टोसिस्ट याद रखना आप, ठीक है। ब्लास्टोसिस्ट में बन जाता है और ये ब्लास्टोसिस्ट आगे जाके एम्ब्रियो बनेगा when it is inserted into the into the uterus of another sheep, ठीक है। तो इस तरह से आपकी डॉली बनाई गई थी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ रही होंगी। कोशिश कर रहा हूँ जितना सिंप्लीफाई हो सके उतना सिंप्लीफाई कर रहा हूँ ताकि आप अपने क्वेश्चंस को आंसर कर सकें। जो हमारी मैगजीन है जिसके हम टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हैं, तो जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन चीज़ों को मैं इसके अंदर इंक्लूड करता हुआ चल रहा हूँ। इसीलिए आपको लग रहा होगा कि बहुत सारी मैगजीन के अलावा भी मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, तो उसके लिए आई वुड सजेस्ट कि छोटे छोटे से नोट्स बना के रख लीजिएगा आप। अब हम अपने अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। अगला टॉपिक है हमारा जीन एडिटिंग का, ठीक है। जीन एडिटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से भी आप क्वेश्चन की उम्मीद कर सकते हैं। जब हम जीन एडिटिंग की बात करते हैं तो जीन एडिटिंग के अंदर आपको तीन तरीके देखने को मिलते हैं। पहले तो ये देख लेते हैं जीन एडिटिंग का क्या मतलब है। जैसा नाम है वैसा काम है। जीन एडिटिंग का मतलब होता है जीन्स के अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन करना, ठीक है, मॉडिफिकेशन क्या हो सकती है कि हम किसी भी चीज़ को जीन के अंदर, जीन के अंदर हम किसी भी चीज़ को रिमूव कर रहे हैं, किसी भी चीज़ को ऑल्टर कर रहे हैं, या फिर कोई एक नई एडिशन कर रहे हैं जीन के अंदर। हर एक चीज़ जो है वो एडिटिंग की डेफिनेशन के अंदर आ जाएगी। तो हम क्या कर सकते हैं, कभी-कभी जो हमारा जीन होता है हम उस जीन के अंदर कुछ ट्रेट्स को रिमूव करना चाहते हैं या फिर अपनी पसंद के किसी ट्रेट को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम जीन एडिटिंग टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं। हमें तीन तरह की जीन एडिटिंग टेक्निक्स देखने को मिलती हैं। जो सबसे ज़्यादा फेमस है, जिसकी बायोटेक्नोलॉजी के अंदर ये माना जा रहा है आने वाले समय में सबसे बड़ा फ्यूचर है, वो है आपकी CRISPR Cas nine technique. CRISPR Cas nine technique. तो मेजरली हम इसी चीज़ को पढ़ेंगे क्योंकि बाकी जो टेक्निक्स हैं वो अब उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं रही हैं। तो वो कौन कौन सी टेक्निक्स है, एक आपकी टैलेंस और दूसरी आपकी Z F N. Z F N क्या होता है, जिंक फिंगर न्यूक्लियेसिस, ठीक है, टैलेंस जिंक फिंगर न्यूक्लियेसिस, और ये है आपकी CRISPR Cas nine technique. CRISPR Cas nine technique जो है वो टैलेंस या फिर जिंक फिंगर न्यूक्लियेसिस से ज़्यादा अच्छी क्यों है? अच्छी इसलिए क्योंकि ये हमें साइट स्पेसिफिक चेंजेस करना अलाउ कर देता है। इस टेक्निक को यूज करके हम साइट स्पेसिफिक चेंजेस कर सकते हैं। तो देखिए, मान लीजिए कोई भी एक डीएनए है, अब इस डीएनए के अंदर कोई भी ऐसा डिफेक्टिव एरिया आ गया जिसको हम रिप्लेस करना चाहते हैं, तो हमें क्या करना है, पहले तो हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि डीएनए के किस वाले एरिया के अंदर हमें चीज़ों को चेंज करना है। यानी कि हमें पहले तो लोकेशन पता होनी चाहिए। लोकेशन के बाद हमें क्या चाहिए, हम इस एरिया को चेंज करना चाहते हैं। चेंज करने के लिए हमें क्या करना है, पहले तो इसको कट करके यहाँ से हटाना पड़ेगा और फिर इसकी जगह कोई दूसरी चीज़ लगानी पड़ेगी। तो इसको कट करने के लिए हमें एक मॉलिक्यूलर सीजर की ज़रूरत होती है, मॉलिक्यूलर सीजर की ज़रूरत होती है। ये जो मॉलिक्यूलर सीजर होती है इसको कैस नाइन कहा जाता है। एस से सीजर, एस से आपका कैस नाइन, ठीक है, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। मॉलिक्यूलर सीजर चाहिए होती है और फिर उसके बाद हमें जो भी चेंजेस करने हैं वो चेंजेस हम यहाँ पे कर सकते हैं। जो भी हम यहाँ पे कोडिंग करना चाहते हैं वो, या फिर जेनेटिक ट्रेट इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं वो यहाँ पे किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपका कैस क्रिस्पर कैस नाइन टेक्निक के थ्रू हम ये तीन काम करते हैं और जीन एडिटिंग कर देते हैं। अब <clears throat> ये जो आपकी लोकेशन बताने का काम करता है, लोकेशन बताने का काम करता है आपका G R N A. G R N A का मतलब होता है गाइड आर एन ए। तो इसी से आपको पता चल जाएगा कि गाइड आरएनए मॉलिक्यूलर सीजर को यह बताता है कहां पे जाके तुम्हें कट करना है। मॉलिक्यूलर सीजर कौन है? मॉलिक्यूलर सीजर आपकी कैस नाइन। मॉलिक्यूलर सीजर क्या होता है? मॉलिक्यूलर सीजर को हम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के नाम से जानते हैं, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम।
ठीक है। और फिर उसके बाद हमारी जो तीसरी चीज़ है, हमें जो भी डीएनए लगाना है वो डीएनए हमें चाहिए होता है, ठीक है। डीएनए को यहाँ पे पेस्ट करने के लिए हमें ग्लू चाहिए होती है, तो उस ग्लू को क्या कहते हैं, उस ग्लू को कहा जाता है डीएनए लाइगेसिस। डीएनए लाइगेसिस, डीएनए लगाओ, लाइगेसिस से आप याद रख सकते हैं। तो देखिए क्रिस्पर कैस नाइन टेक्निक के अंदर हम क्या करते हैं, पहले गाइड गाइड आरएनए जो है वो हमें ये बताता है कि कहाँ पे कट लगाना है। फिर जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो कि कैस नाइन होती है वो यहाँ पे कट लगा देती है और इस चीज़ को यहाँ से रिमूव कर देती है। फिर डीएनए लाइगेसिस के थ्रू हम इसको यहाँ पे जो भी डीएनए हमें लगाना होता है, जो भी हमें जीन यहाँ पे इंसर्ट करना होता है, ट्रीट इंसर्ट करना होता है, वो हम लगा देते हैं। अब एक सवाल आता है कि आखिर ये क्रिस्प आर होता क्या है। हमें कैस नाइन पता चल गया, Cas nine is a scissor, Cas nine is a molecular scissor which is use to cut a portion of the gene, ठीक है, a portion of the DNA. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि गाइड आरएनए को यूज करके हमें जिस साइट पे कट लगाना होता है उसी साइट पे कट लग जाता है। क्रिस्प आर समझने के लिए पहले आपको एक टर्म पता होनी चाहिए जिसका नाम है पैलिंड्रोम। पैलिंड्रोम का क्या मतलब होता है? पैलिंड्रोम, आप एक शब्द देखिए, कयाक। जब मैं कयाक को यहां से लेफ्ट टू राइट पढ़ता हूं तो मेरे को के ए वाई ए के दिखता है कयाक, और अगर मैं इसको राइट टू लेफ्ट पढ़ूं तो भी मेरे को कयाक दिख रहा है। यानी कि चाहे मैं इसको आगे से पीछे जाऊं चाहे मैं पीछे से आगे जाऊं, इसका मतलब सेम रह रहा है, इसका जो भी कोड निकल के आ रहा है वो सेम निकल के आ रहा है। दूसरा वर्ड देखिए, रेस कार। जब मैं रेस कार को लेफ्ट से राइट पढ़ता हूं तो ये रेस कार पढ़ने में आ रहा है, और अगर मैं इसको राइट से लेफ्ट पढ़ूं तो भी तो ये रेस कार पढ़ने में आ रहा है। तो ऐसे कोई भी शब्द जिसको चाहे आप लेफ्ट से राइट पढ़ें या राइट से लेफ्ट पढ़ें, सेम मतलब निकल के आता है, इसको पैलिंड्रोम कहते हैं। ऐसे ही ऐसे ही 1970s के आसपास ये देखा गया कि बैक्टीरिया के अंदर भी जो ये कोडिंग हो रखी है, ये कोडिंग पैलिंड्रोम की फॉर्म में है। कोडिंग जो है वो पैलिंड्रोम की फॉर्म में है। फॉर एग्जाम्पल एक कोड ले लेते हैं, ठीक है, कोड क्या ले लेते हैं, सी जी सी जी, या फिर एक सेकंड रुकिए, हम कोड ले लेते हैं G C A T A T T A T A C G, ठीक है। जी के साथ हमेशा सी लगता है और ए के साथ हमेशा टी लगता है। तो इस तरह का एक कोड ले लिया। अगर आप इसको लेफ्ट से राइट पढ़ते हैं तो आपको क्या पढ़ने में आ रहा है, जी ए ए टी टी सी, और जब आप इसको राइट से लेफ्ट पढ़ते हैं तो आपको क्या पढ़ने में आ रहा है, जी ए ए टी टी सी, ठीक है। यानी कि चाहे आप लेफ्ट से राइट पढ़ लें या फिर राइट से लेफ्ट पढ़ लें, दोनों में आपको सेम ही कोड दिखाई दे रहा है। ये क्या बन गया, ये आपका पैलिंड्रोम बन गया। तो 1970s के अंदर, या सॉरी 1980s के अंदर क्या देखा गया कि बैक्टीरिया के अंदर इस तरह के पैलिंड्रोम बन रहे थे। तो बैक्टीरिया का जो जेनेटिक मटेरियल था वो किस तरह से दिखाई देता था कि यहाँ पे एक पैलिंड्रोम बन रहा है, मतलब जो भी कोडिंग हो रखी है वो पैलिंड्रोम की फॉर्म में हो रखी है। फिर बीच में कुछ अलग तरीके का डीएनए है, ठीक है। फिर उसके बाद दोबारा से पैलिंड्रोम बन रहा है, पैलिंड्रोम बन रहा है। फिर उसके बाद दोबारा से एक अलग तरीके का डीएनए जो कि पैलिंड्रोम नहीं है, पैलिंड्रोम है फिर नहीं है, पैलिंड्रोम है फिर नहीं है, फिर पैलिंड्रोम बन रहा है। तो इस तरह की हमें सीक्वेंस दिखाई दे रही थी। तो साइंटिस्टों ने इसको क्या नाम देना चालू कर दिया, साइंटिस्टों ने कहा कि ये जो पैलिंड्रोम है, ये पैलिंड्रोम, ये पैलिंड्रोम, अ, रेगुलरली स्पेस्ड है, रेगुलरली स्पेस्ड है, यानी कि यहाँ पे पैलिंड्रोम है, फिर कुछ स्पेस के बाद दोबारा पैलिंड्रोम, फिर कुछ स्पेस के बाद दोबारा से पैलिंड्रोम। तो ये जो, अ, अ, पैलिंड्रोम है ये रेगुलरली स्पेस्ड है, शॉर्ट है, and this palindrome is repeating itself, it is repeating itself. तो अब क्यूरियोसिटी जागी। क्यूरियोसिटी क्या थी कि यहाँ पे ये पैलिंड्रोम के बीच में ये जो एरिया है, ये जो आपको मटेरियल, अ, जेनेटिक मटेरियल देखने को मिल रहा है, ये पैलिंड्रोम नहीं है, ये पैलिंड्रोम आखिर क्यों नहीं है? तो इसके ऊपर जब रिसर्च की गई तो ये पाया गया कि जो बैक्टीरिया था, इस बैक्टीरिया पे कभी फ्यूचर में किसी वायरस ने हमला किया होगा, ठीक है। इस बैक्टीरिया पे, ये बैक्टीरिया का पहले डीएनए कैसे था, पहले डीएनए ऐसे रहा होगा पैलिंड्रोम, फिर पैलिंड्रोम, फिर पैलिंड्रोम, इस तरह से पैलिंड्रोम पैलिंड्रोम रहा होगा। फिर इस बैक्टीरिया पे किसी वायरस ने हमला किया तो बैक्टीरिया ने उस वायरस को अपनी इम्यूनिटी डेवलप करके उस वायरस को हरा दिया, ठीक है। लेकिन बैक्टीरिया चाहता है कि मैंने अभी तो इस वायरस को हरा दिया, कल को ये वायरस फिर से हमला करे तो मुझे पता होना चाहिए कि मेरे को क्या एक्शन लेना है इस वायरस को दोबारा से हराने के लिए। तो बैक्टीरिया ने क्या किया, अपने पैलिंड्रोम, दो पैलिंड्रोम के बीच में इस वायरस के जेनेटिक मटेरियल को स्टोर करके रख लिया, जेनेटिक मटेरियल को स्टोर करके रख लिया। फिर उसके बाद ये पैलिंड्रोम, ये पैलिंड्रोम, फिर इसके बाद इसको किसी दूसरे तरीके के वायरस ने हमला किया, पहले रेड वायरस ने किया था, अब ब्लू वायरस ने किया, ठीक है। तो बैक्टीरिया ने क्या किया, एक और वायरस ने इस बैक्टीरिया के ऊपर हमला किया, बैक्टीरिया ने उसे हरा दिया। अब बैक्टीरिया चाहता है कि अगर आगे कभी फ्यूचर में ये वाला वायरस मेरे ऊपर हमला करे तो मुझे पता होना चाहिए कि इसको कैसे हराना है। तो ये क्या करेगा, इस वाले वायरस का, इस वाले वायरस का कुछ जेनेटिक मटेरियल फिर से दो पैलिंड्रोम्स के बीच में स्टोर करके रख लेगा। तो फिर अब वो क्या बना देगा, अब उसका जेनेटिक मटेरियल कैसे दिखेगा, पैलिंड्रोम, फिर ये पुराने वाले वायरस का जेनेटिक मटेरियल उसके पास ऑलरेडी पड़ा है, फिर पैलिंड्रोम, और यहाँ पे वो क्या करेगा, यहाँ पे वो ब्लू वायरस का जेनेटिक मटेरियल स्टोर कर लेगा, ब्लू वाले वायरस का, और फिर से पैलिंड्रोम। तो अब क्या हो गया, एक पैलिंड्रोम, दूसरा पैलिंड्रोम, तीसरा पैलिंड्रोम, इन पैलिंड्रोम के बीच में आपको कुछ फॉरेन मटेरियल का जेनेटिक मटेरियल, कोई फॉरेन ओरिजिन का जेनेटिक मटेरियल देखने को मिल रहा है। बैक्टीरिया ये जेनेटिक मटेरियल क्यों स्टोर कर रहा है, ताकि फ्यूचर में कभी ये सेम वायरस इसके ऊपर हमला करे तो इसको पता हो कि इस वायरस से किस तरह से निपटना है। तो बेसिकली ये जो पैलिंड्रोम के बीच का एरिया है, ये बैक्टीरिया को पावर देता है इम्यूनिटी की, ये बैक्टीरिया को इम्यूनिटी देता है उन वायरस के खिलाफ जो कि इस बैक्टीरिया को पहले से अफेक्ट कर चुका है। अब जब ये क्रिस्पार पता चल गया तो इसी के ऊपर ढेर सारी रिसर्च होने लगी और जो भी साइंटिस्ट थे, साइंटिस्टों ने क्या तरीका निकाला, साइंटिस्टों ने कहा कि अब हमें अगर आ, कोई भी डीएनए के अंदर कोई भी डिफेक्ट को चेंज करना है तो हम लोकेशन कैसे निकाल सकते हैं? हम लोकेशन निकाल सकते हैं बाय आइडेंटिफाइंग दीज पैलिंड्रोम्स, ठीक है, जिसको क्रिस्पार कहा जाएगा, कि क्रिस्पार को आइडेंटिफाई करेंगे हम, ठीक है, और फिर कैस नाइन को, कैस नाइन जो कि एक मॉलिक्यूलर सीजर है, इसको यूज करके हमें जहां पे भी कट लगाना है वो कट लगा लेंगे। This Cas nine would be guided by a gRNA, और फिर उसके बाद डीएनए लाइगेसिस को यूज करके हमें जो भी जो भी हमें नया चेंज लेके आना है हम वो नया चेंज इसके अंदर लेके आ सकते हैं। तो बेसिकली ये नया चेंज क्या करेगा, जो भी हम फेवरेबल कैरेक्टरिस्टिक इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं उन फेवरेबल कैरेक्टरिस्टिक को इंट्रोड्यूस कर देगा, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेक्निकल टॉपिक हो जाता है। यहाँ पे आपसे ज़्यादातर क्या पूछा जा सकता था कि क्रिस्पार क्या होता है, तो वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। क्रिस्पार की फुल फॉर्म होती है clustered clustered regularly interspaced short palindromic palindromic repeats. तो ये पैलिंड्रोम्स हैं विच आर रिपीटिंग, ठीक है, ये क्लस्टर्ड हैं और रेगुलरली इंटरस्पेस्ड हैं, यानी कि बीच बीच में पैलिंड्रोम और फिर कोई स्पेस, फिर पैलिंड्रोम, फिर कोई स्पेस। ये स्पेस क्या है, ये कोई फॉरेन वायरस का जो इसके ऊपर हमला हुआ था उससे इम्यूनिटी प्रोवाइड करने के लिए उसने जेनेटिक मटेरियल को स्टोर कर रखा है। ये एक पैलिंड्रोम है, ये एक पैलिंड्रोम है, फिर एक पैलिंड्रोम आ जाएगा। तो ये रेगुलरली स्पेस्ड होंगे पैलिंड्रोम और ये क्लस्टर्स हैं, ठीक है। और क्रिस्पार को यूटिलाइज किया जाता है लोकेशन सही से जानने के लिए, कैस नाइन को यूटिलाइज किया जाता है एक मॉलिकुलर सीजर की तरह, गाइड आरएनए इसको मदद करेगा कहाँ पे कट लगाना है, और फिर हमें डीएनए लाइगेज को यूज करके जो भी चेंजेस लाने हैं वो चेंजेस हम लेके आ सकते हैं, ठीक है। अब एक काम करते हैं, लगभग सारे के सारे टॉपिक्स जो समझने वाले थे वो हम समझ चुके हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा मुझे लगता नहीं कि आपको और कुछ समझने की ज़रूरत है। लास्ट टॉपिक करते हैं अब हम डी एम एच इलेवन वाला, धारा मस्टर्ड हाइब्रिड वाला, और फिर उसके बाद इस लेक्चर को यहीं पे ख़त्म कर देंगे। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम जो नोट्स हैं उन नोट्स में से देखते चलेंगे कि क्या क्या चीज़ें आपको याद रखनी है। मोस्टली जो पढ़ने लायक चीज़ें थी वो सारी हम कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम नोट्स देख लेंगे, प्लस में हमारे जो आगे आईटी वाला टॉपिक है, आईटी प्लस स्पेस, उसको कवर करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, ठीक है। तो चलिए डी एम एच इलेवन को स्टार्ट करते हैं अब। देखिए, जैसे जैसे दुनिया के अंदर अर्बनाइजेशन इंक्रीज होती जा रही है वैसे वैसे फार्म लैंड का जो साइज़ है वो साइज़ छोटा होता जा रहा है। इसके साथ साथ क्लाइमेट चेंज की वजह से हमारा वेदर पैटर्न भी काफ़ी इरेटिक हो चुका है। इन रीजंस की वजह से एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की प्रोडक्टिविटी के अंदर हमें डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, और ये माना जा रहा है कि आने वाले समय के अंदर ये जो डिक्लाइन है ये डिक्लाइन और भी ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है और हमारा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो है वो और भी ज़्यादा कम हो सकता है। अगर हमारा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कम होगा, उसकी प्रोडक्टिविटी कम होगी, तो ये कहीं ना कहीं हमारी फूड सिक्योरिटी को भी आने वाले समय में थ्रेटन कर सकता है। इसीलिए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को एक पॉसिबल सॉल्यूशन की तरह देखा जाता है। क्रॉप्स के जीन्स के अंदर मॉडिफिकेशन करके हम क्रॉप्स की यील्ड को इंक्रीज कर सकते हैं, उन्हें पेस्ट रेजिस्टेंट बना सकते हैं और क्लाइमेट रेजिलिएंट बना सकते हैं। इंडिया के अंदर पहली बार जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप की कल्टीवेशन को अलाउ किया गया था 2002 के अंदर, और जो सबसे पहली जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप इंडिया के अंदर अलाउ की गई थी वो थी आपकी बीटी कॉटन।
इंडिया के अंदर जो ट्रेडिशनल कॉटन की कल्टीवेशन होती थी, उस कॉटन के साथ इशू ये था कि एक पेस्ट जिसका नाम होता है पिंक बॉलवॉर्म, पिंक बॉलवॉर्म नाम का जो पेस्ट होता है वो इंडिया की जो कॉटन थी उस कॉटन को अटैक कर देता था और कॉटन की क्रॉप को ख़राब कर देता था। तो इसीलिए हमें अपने कॉटन को पेस्ट रेजिस्टेंट बनाना था। कॉटन को पेस्ट रेजिस्टेंट बनाने के लिए हमने सॉइल के अंदर एक बैक्टीरिया पाया जाता था जिसके अंदर जीन होता था cry one A C gene. Soil के इस बैक्टीरिया के हमने इस जीन को निकाल के हमने कॉटन के अंदर इंसर्ट कर दिया। ये जो बीटी कॉटन हमें मिला था इस जीन को इंसर्ट करने के बाद, ये बीटी कॉटन एक ऐसा टॉक्सिन रिलीज करता था जो कि पिंक बॉलवॉर्म को खत्म कर देता था। तो हमारी कॉटन की जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप जो बन के आई वो क्रॉप पेस्ट अटैक को विथस्टैंड कर पाती थी। जैसे ही हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन बनाना चालू कर दिया और उसकी कल्टीवेशन को स्टार्ट कर दिया, उसके बाद इंडिया के अंदर कॉटन की प्रोडक्शन के अंदर फोर टाइम्स हमें इंक्रीज देखने को मिला और आज की डेट में इंडिया कॉटन का नंबर वन प्रोड्यूसर है। दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा जो कॉटन की एक्सपोर्ट होता है उसमें इंडिया सेकंड नंबर पे आता है। जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन की सक्सेस को रेप्लिकेट करने के लिए Maharashtra hybrid Maharashtra hybrid seeds company Mahyco ने ब्रिंजल को भी पेस्ट रेजिस्टेंट बनाने की कोशिश करी। ब्रिंजल के ऊपर भी कुछ इंसेक्ट्स अटैक करते थे और हमारी कोशिश ये थी कि ब्रिंजल भी अगर इन अटैक्स को विथस्टैंड कर पाएगा तो ब्रिंजल की भी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी, ब्रिंजल की जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज होगी। तो हमने same cry one AC gene लिया और ब्रिंजल के अंदर इंसर्ट करने की कोशिश करी और इस ब्रिंजल को, ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ब्रिंजल बना था, इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने 2009 के अंदर कमर्शियल यूज के लिए परमिशन भी दे दी थी। लेकिन BT cotton and BT brinjal, इन दोनों के अंदर एक फंडामेंटल डिफरेंस था और वो डिफरेंस ये था कि बीटी कॉटन की जो क्रॉप थी ये क्रॉप नॉन फूड क्रॉप होती है। नॉन फूड क्रॉप यानी कि इंसान इसको खाता नहीं है, इसके सिर्फ कपड़े बनाए जाते हैं और कपड़े पहने जाते हैं। लेकिन जो हमारा जेनेटिकली मॉडिफाइड ब्रिंजल था, बीटी ब्रिंजल, ये एक फूड क्रॉप है, इसको ह्यूमंस कंज्यूम करेंगे, इसको खाएंगे। तो एक कंसर्न उठने लगा कि ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ब्रिंजल है इसके ऊपर अभी तक बहुत एक्सटेंसिव टेस्ट नहीं हुए, तो हमें पता नहीं है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड क्रॉप को अगर हम खाएंगे तो इससे इंसानों की हेल्थ के ऊपर, इंसानों की फूड सेफ्टी के ऊपर क्या खतरा हो सकता है। इसके साथ साथ कुछ साइंटिस्ट ने यह भी कंसर्न रेज किया कि जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड क्रॉप जो है वो इंडिया की बायोडाइवर्सिटी को भी हार्म कर सकते हैं। इन कंसर्न्स की वजह से सरकार ने बीटी ब्रिंजल की कमर्शियल यूज़ को परमिशन नहीं दी और आज तक बीटी ब्रिंजल की कल्टीवेशन के ऊपर मोरेटोरियम लगा हुआ है, रोक लगा हुआ है। अब ये पूरा का पूरा इशू दोबारा से न्यूज़ में क्यों आया? न्यूज़ में इसलिए आया है क्योंकि अभी recently genetic engineering appraisal committee ने एक और फूड क्रॉप को एनवायरमेंटल क्लियरेंस प्रोवाइड कर दिया और ये फूड क्रॉप है आपकी धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11। ये मस्टर्ड की एक जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड क्रॉप है।
तो अब इस इशू को हम डिटेल में देखते हैं कि आखिर ये इशू है क्या। देखिए, हमें मस्टर्ड की जो यील्ड थी उस यील्ड को इंक्रीज़ करना था। जब भी आपको किसी क्रॉप की यील्ड को इंक्रीज़ करना होता है तो उसका एक पॉसिबल तरीका होता है हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन के अंदर क्या होता है, हम सेम स्पीशीज़ की, सेम स्पीशीज़ के प्लांट की दो वैरायटीज़ को लेते हैं और उन दो वैरायटीज़ को आपस में क्रॉस करा देते हैं, यानी कि उन दोनों वैरायटी को आपस में रिप्रोड्यूस करा देते हैं। इनका जो ऑफस्प्रिंग निकल के आता है, इस ऑफस्प्रिंग की यील्ड अपने पेरेंट्स की यील्ड के मुकाबले ज़्यादा होती है। तो हाइब्रिडाइजेशन एक पॉसिबल तरीका है जिससे हम मस्टर्ड की यील्ड को इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन मस्टर्ड के साथ एक इशू है। इशू क्या है? मस्टर्ड प्लांट जगत की शीला है, ये खुद से ही प्यार जता लेती है। मस्टर्ड सीड के जो फ्लावर्स होते हैं, इस फ्लावर्स के अंदर मेल पार्ट और फीमेल पार्ट दोनों पार्ट आपस में एग्जिस्ट कर रहे होते हैं और ये दोनों के दोनों ही आपस में रिप्रोड्यूस करके बच्चा पैदा कर लेते हैं। तो अगर प्लांट के फ्लावर्स आपस में ही सीड प्रोड्यूस करे जा रहे हैं तो हम इसको दूसरे प्लांट के साथ किस तरह क्रॉस कराएं, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज सामने निकल के आया। तो इसका एक तरीका निकाला गया और वो तरीके के अंदर हम तीन स्टेप्स को फॉलो करते हैं। पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या है? पहले स्टेप के अंदर हमें जिस भी प्लांट का हाइब्रिड करवाना होता है, बनाना होता है, हम उस प्लांट के मेल पार्ट को, उस प्लांट के मेल पार्ट को स्टेराइल कर देते हैं कि ये जो मेल पार्ट है ये मेल पार्ट अपना रिप्रोडक्टिव फंक्शन कर ही ना पाए। तो अगर किसी प्लांट के अंदर मेल और फीमेल दोनों पार्ट एग्जिस्ट करते हैं और इसके मेल पार्ट को हमने स्टेराइल कर दिया, तो हम कह सकते हैं कि ये जो प्लांट के फ्लावर्स हैं ये अब फीमेल की तरह एक्ट कर रहे हैं। तो पहले स्टेप के अंदर हम पॉलिनेशन को, सेल्फ पॉलिनेशन को रोकने के लिए मेल पार्ट को स्टेराइल करते हैं। दूसरे स्टेप के अंदर हमें इस प्लांट को जिस वैरायटी के साथ क्रॉस कराना होता है उस वैरायटी के साथ हम इसको क्रॉस करा देते हैं। अब तीसरा स्टेप क्या है? तीसरा स्टेप के लिए आपको सेल्फ पॉलिनेशन का एक फ़ायदा समझना होगा। फ़ायदा क्या होता है? देखिए, जब भी कोई प्लांट सेल्फ पॉलिनेट करता है, यानी कि खुद ही अपने सीड्स प्रोड्यूस कर लेता है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इस प्लांट के सीड्स की कभी भी कमी नहीं होगी, ये खुद ही जर्मिनेट कर करके सीड्स प्रोड्यूस करता जाएगा, रिप्रोड्यूस कर, करता जाएगा और हमें नए नए ऑफस्प्रिंग्स मिलते जाएंगे। ठीक है, लेकिन हमने क्या किया, हमने पहले स्टेप के अंदर, हमने पहले स्टेप के अंदर इस प्लांट के मेल पार्ट को स्टेराइल कर दिया। मेल पार्ट जब स्टेराइल हो गया तो उसके बाद इसकी सेल्फ पॉलिनेशन को हमने रोक दिया। अब जो बच्चा पैदा होगा उस बच्चे का भी मेल पार्ट जो है वो स्टेराइल होगा। जो बच्चा पैदा हुआ उसका मेल पार्ट स्टेराइल होगा, जिसकी वजह से ये जो बच्चा है ये बच्चा सेल्फ पॉलिनेट नहीं कर पाएगा। सेल्फ पॉलिनेट नहीं करेगा तो इसके जो सीड्स हैं वो ऑटोमेटिकली हमें नहीं मिलते रहेंगे। तो इसीलिए थर्ड स्टेप में हम क्या करते हैं, थर्ड स्टेप में हम जो बच्चा पैदा हुआ है उस बच्चे को, उस बच्चे का जो मेल स्टेराइल हिस्सा है उसको दोबारा से फर्टाइल बना देते हैं।
ठीक है। तो अगर मैं इसको एक शॉर्ट में बताना चाहूँ तो शॉर्ट में क्या होता है, पहले हमें जिस भी प्लांट की हाइब्रिड बनवाना होता है, हम उस उस प्लांट का सेल्फ पॉलिनेशन रोकने के लिए उस प्लांट के मेल पार्ट को स्टेराइल कर देते हैं, मेल पार्ट को स्टेराइल कर देते हैं। फिर हम उस प्लांट का हाइब्रिड बनाते हैं। हाइब्रिड बन के जो बच्चा पैदा होता है उस बच्चे के अंदर हमें मेल स्टेरिलिटी को ख़त्म करना होता है और हम उसको दोबारा से फर्टाइल बना देते हैं ताकि उसकी सेल्फ पॉलिनेशन दोबारा से स्टार्ट हो जाए और हमें सीड्स मिलते रहें। ठीक है, अब इन स्टेप्स के अंदर ये काम किया कैसे जाता है, आखिर मेल पार्ट को स्टेराइल कैसे करते हैं? तो देखिए स्टेप वन में हमें जब मेल पार्ट को स्टेराइल करना है तो स्टेराइल करने के लिए हम क्या करते हैं, हम प्लांट के अंदर एक जीन को इंट्रोड्यूस कर देते हैं जिस जीन का नाम होता है बार्नेस जीन। ये जो बार्नेस जीन है, जैसे ही हम जैसे ही हम मस्टर्ड के प्लांट वैरायटी के अंदर बार्नेस जीन को इंट्रोड्यूस करेंगे, ये जो मस्टर्ड है इस मस्टर्ड का मेल पार्ट फंक्शन करना बंद कर देगा और ये जो मस्टर्ड है ये अब एक फीमेल की तरह एक्ट करेगा, ये अब एक फीमेल की तरह एक्ट करेगा। ठीक है, अब यहाँ पे सेल्फ पॉलिनेशन हमने रोक दिया। थर्ड पार्ट के अंदर हमें इसको दोबारा से फर्टाइल करना है। फर्टाइल करने के लिए हम क्या करते हैं, हम दूसरे जीन को इंट्रोड्यूस कर देते हैं। दूसरा जीन क्या है, बार्स्टर जीन। बार्स्टर जीन का क्या काम होता है, बार्स्टर जीन मेल फर्टिलिटी को मेल फर्टिलिटी को दोबारा से रिस्टोर कर देता है। तो जैसी मेल फर्टिलिटी रिस्टोर होती है, फीमेल फर्टिलिटी तो ऑलरेडी काम कर ही रही थी, तो उसके बाद से ये जो प्लांट है ये दोबारा से सेल्फ पॉलिनेटिंग हो जाता है। ठीक है, तो ये दो जीन्स आपको अच्छे से याद करने हैं। तो इसीलिए जो पूरा का पूरा तरीका है, इस तरीके को हम क्या कहते हैं, Barnes Barster method, Barnes Barster method के नाम से भी इसको जाना जाता है। ठीक है, अब अब देखते हैं कि मस्टर्ड के अंदर ये किस तरह काम करेगा। देखिए इंडिया की जो मस्टर्ड की वैरायटी है, हमें जिसकी यील्ड को इंक्रीज करना था, उस मस्टर्ड की वैरायटी का नाम है वरुण। तो वरुण के अंदर मेल और फीमेल दोनों पार्ट एग्जिस्ट करते थे और ये सेल्फ पॉलिनेट करता रहता था, लेकिन हमें वरुण को क्रॉस कराना था हीरा वैरायटी के साथ, हीरा वैरायटी के मस्टर्ड के साथ क्रॉस कराना था। लेकिन वरुण क्या कहता था, वरुण कहता था मैं तो खुद से प्यार जताऊं, वो खुद ही सेल्फ पॉलिनेट होता रहता था। तो हमें वरुण की सेल्फ पॉलिनेशन के ऊपर रोक लगानी थी, तो हमने वरुण के अंदर जीन इंट्रोड्यूस कर दिया, Barnes gene. Barnes gene introduce करते ही इसका जो मेल पार्ट है वो फंक्शन करना बंद कर देगा, सिर्फ फीमेल पार्ट इसका फंक्शन करता रहेगा। अब ये जो वरुण है जिसके अंदर बार्नेस जीन है, इसको हम क्रॉस कराते हैं हीरा के साथ और हीरा के अंदर हम बास्टर जीन डाल देते हैं। ठीक है, अब जो बच्चा पैदा होगा इस बच्चे का नाम है धारा मस्टर्ड हाइब्रिड। ठीक है, ये जो धारा पैदा हुई है इस धारा के अंदर बार्नेस जीन भी होता है, बास्टर जीन भी होता है, और ये जो बच्चा पैदा हुआ है इस बच्चे की जो यील्ड है इसकी यील्ड भी ज्यादा होती है। ठीक है, जिस भी क्रॉप के अंदर बारनेस और बास्टर दोनों होते हैं उसके अंदर हमेशा बास्टर जीत जाता है और मेल फर्टिलिटी जो है वो रिस्टोर हो जाती है, ठीक है। बारनेस का काम था मेल फर्टिलिटी को खत्म करना और बास्टर का काम था मेल फर्टिलिटी को दोबारा से रिस्टोर करना। जब दोनों जीन्स पैदा होते हैं तो मेल फर्टिलिटी रिस्टोर हो जाती है, ठीक है। तो अब ये जो धारा, ये जो धारा पैदा हुई है, इस धारा के अंदर बारनेस बास्टर दोनों हैं, तो ये धारा एक तो यहाँ पे हमें यील्ड ज़्यादा मिलने लगी, दूसरा बारनेस और बास्टर दोनों प्रेजेंस होने की वजह से धारा की जो सेल्फ पॉलिनेशन थी वो सेल्फ पॉलिनेशन भी दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। तो जो धारा मस्टर्ड हाइब्रिड है इसकी हमें यील्ड भी ज़्यादा मिलती है और इसकी सेल्फ पॉलिनेशन भी मिलती है, यानी कि हमें सीड्स जो हैं हमें सीड्स मिलते रहेंगे, ठीक है। अब कुछ फैक्ट जो कि यहाँ से जुड़े हुए फैक्ट हैं, इस इशू से जुड़े हुए फैक्ट हैं। पहला तो ये है कि जो धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 है, ये धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 आखिर बनाया किसने है? धारा मस्टर्ड हाइब्रिड को बनाया दिल्ली यूनिवर्सिटी में under the supervision of Deepak Pental, ठीक है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर इसको बनाया गया। धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 की जो यील्ड है, इसकी यील्ड अपने पेरेंट्स के मुकाबले 28 टाइम्स ज़्यादा है और इंडिया के अंदर जो लोकल वैरायटीज़ पाई जाती हैं उन लोकल वैरायटीज़ के मुकाबले 37% ज़्यादा यील्ड हमें मिलती है धारा मस्टर्ड हाइब्रिड से। इंडिया अपनी डोमेस्टिक एडिबल ऑयल रिक्वायरमेंट का 55 टू 60% बाहर से मंगाता है, ठीक है। यानी कि इंडिया के अंदर जितना भी तेल खाया जा रहा है उसका 55 से लेकर 60% हमें बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता है, यानी कि इंडिया के अंदर इंपोर्ट बिल इंक्रीज होता है, इंडिया का इंपोर्ट बिल इंक्रीज होता है, ठीक है। तो अगर हम इंडिया के अंदर ही अपने मस्टर्ड की यील्ड को इंक्रीज कर देंगे तो हमारा जो ये इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंस है, ये डिपेंडेंस भी रिड्यूस हो जाएगी। तो इसी वजह से धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 जो है वो आज की डेट में बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जा रहा है। अगली चीज़ें जो आप मस्टर्ड के बारे में याद रख सकते हैं वो ये कि मस्टर्ड की कल्टीवेशन राबी सीजन में होती है और ज़्यादातर ये चार राज्यों के अंदर उगाया जाता है। चार राज्य कौन से हैं? अगर हम नॉर्थ वेस्ट इंडिया से चालू करें तो पंजाब, पंजाब से थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको राजस्थान मिलेगा, इधर आओगे तो आपको हरियाणा मिलेगा, ठीक है, इससे थोड़ा सा नीचे ये मध्य प्रदेश। तो ये जो आपके चार राज्य हैं, मैप के ऊपर अगर आप इसको लोकेट करेंगे तो याद करना ईजी हो जाएगा। पंजाब, राजस्थान, हरियाणा और मध्य प्रदेश, इन चार राज्यों के अंदर मस्टर्ड की ज़्यादा कल्टीवेशन देखने को मिलती है, ठीक है। अगर ग्लोबल लेवल पे बात की जाए, अगर मैं बात करूं कनाडा की, चाइना की, यूरोप की, तो वहाँ पे भी हाइब्रिड सीड्स जो हैं, हाइब्रिड सीड्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। वहाँ पे आपका hybrid mustard and rape seed, ये दोनों सीड्स काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। अब जो मैंने आपको दो नाम ऊपर इतनी देर से ले रहा हूँ, वरुण एंड हीरा, तो ये वरुण और हीरा क्या है? देखिए, वरुण इंडिया की मस्टर्ड वैरायटी है जिसकी हमें यील्ड को इंक्रीज करना था, ठीक है। तो वरुण के अंदर हमने बारनेस को, बारनेस जीन को इंट्रोड्यूस किया था इसको मेल स्टेराइल बनाने के लिए, ताकि ये सेल्फ पॉलिनेट ना करे। और हीरा टू क्या है? हीरा टू ईस्ट यूरोप की मस्टर्ड वैरायटी है जिसके अंदर हमने बास्टर जीन को इंट्रोड्यूस किया था, बास्टर जीन को इंट्रोड्यूस किया था, और इन दोनों से जो बच्चा पैदा होगा वो है धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11, धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 जिसकी यील्ड भी ज़्यादा है और जो कि सेल्फ पॉलिनेट भी कर सकता है।
एक और फैक्ट जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो फैक्ट ये है कि पूरी दुनिया के अंदर जितनी भी क्रॉप लैंड है उस क्रॉप लैंड का 10% हिस्सा जो है वो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के अंडर ही आता है, ठीक है। जो हम जीन्स की अभी तक बात करते आ रहे हैं, barnase gene and bastard gene, ये दोनों के दोनों जीन्स हम एक बैक्टीरिया से एक्सट्रैक्ट करते हैं। कौन सा बैक्टीरिया होता है? सॉइल के अंदर एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम है बेसिलस अमाइलो लिक्विफेसिन्स, अमाइलो लिक्विफेसिन्स, ठीक है। इस बैक्टीरिया से हम बार्नेस और बास्टर जीन को एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर इंट्रोड्यूस करते हैं हमारे मस्टर्ड की वैरायटीज के अंदर, ठीक है। अब ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है मस्टर्ड की, इसको लेके अपोजिशन क्या है? देखिए कुछ अपोजिशन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये एक फूड क्रॉप है। फूड क्रॉप को, फूड क्रॉप के जीन्स को अगर हम मॉडिफाई कर रहे हैं, ठीक है, आर्टिफिशियली मॉडिफाई किया जा रहा है, तो इस मॉडिफिकेशन की वजह से ह्यूमन हेल्थ के ऊपर क्या असर होगा, इसकी अभी और भी टेस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। हमारी बायोडाइवर्सिटी को भी कुछ थ्रेट हो सकता है इसकी वजह से। इसके साथ साथ जो हमारी डी एम एच इलेवन है उसके अंदर एक और अपोजिशन का कारण बन रहा है, और वो कारण क्या है, हमने बात की है दो जीन्स की, barnase gene and bastard gene. इसके अलावा एक तीसरा जीन भी होता है जो कि हम डी एम एच इलेवन के अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं, उस जीन का नाम होता है बार जीन। ये जो बार जीन होता है ये डी एम एच इलेवन को हर्बिसाइड टॉलरेंट भी बनाता है, हर्बिसाइड टॉलरेंट भी बनाता है, ठीक है। तो एक पेस्टिसाइड होता है जिसका नाम होता है ग्लूफोसिनेट अमोनियम, ग्लूफोसिनेट सिनेट अमोनियम, ठीक है। तो जो डी एम एच इलेवन है, डी एम एच इलेवन इस पेस्टिसाइड को टॉलरेट कर लेता है। तो फार्मर्स जो बात कर रहे हैं वो बात यह है कि क्योंकि हमने डी एम एच इलेवन को पेस्टिसाइड रेजिस्टेंट बना दिया है, तो फार्मर्स के पास अब एक इंसेंटिव है कि वो मैनुअली, मैनुअली पेस्ट्स को एंड वीड्स को अपने हाथों से हटाने की बजाय केमिकल्स यूज़ करने लगे। तो अगर लोग ज़्यादा केमिकल यूज़ करेंगे तो उसका भी हेल्थ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा असर पड़ सकता है। दूसरा, इंडिया के अंदर बहुत सारे ऐसे गरीब लेबर है जो कि जिनको एम्प्लॉयमेंट मिलती थी वीड्स को हाथों से रिमूव करने के लिए, तो अगर हम केमिकल्स का ज़्यादा इस्तेमाल करने लगेंगे तो उनके रोज़गार के ऊपर भी खतरा आ सकता है, ठीक है। तो एक तो ये बहुत बड़ा इशू है जिसके ऊपर अपोजिशन हमें देखने को मिल रही है। दूसरी अपोजिशन ये है कि ये एक जेनेटिकली मॉडिफाइड हाइब्रिड हमने बना दिया है, हाइब्रिड क्रॉप बना दिया है। अब इस क्रॉप का जो बीज होती हैं, जो पॉलिनेट करती हैं, इन बीज के ऊपर क्या असर होगा, इसकी भी एक एक्सटेंसिव स्टडी की डिमांड की जा रही है, ठीक है। तो ये कुछ अपोजिशन है। अच्छा, एक और सवाल जो आ सकता है, क्या जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी की अप्रूवल के बाद कमर्शियल कल्टीवेशन स्टार्ट हो जाती है? नहीं, ऐसा नहीं होता। जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी की अप्रूवल के बाद Ministry of environment forest and climate change जब इसकी अप्रूवल देता है उसी के बाद कमर्शियल कल्टीवेशन स्टार्ट होती है। जीएसी जो रिकमेंड जो परमिशन दे रहा है ये सिर्फ रिकमेंडेशन की फॉर्म में होती है, ये रिकमेंडेशन की फॉर्म में होती है, ठीक है। अब एडमिनिस्ट्रेशन की अगर बात की जाए तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको हमने एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर कॉन्स्टिट्यूट किया था। Genetic engineering appraisal committee ministry of environment forest and climate change के अंडर काम करती है। जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी का काम क्या है? इंडिया के अंदर जितने भी हैजार्डुअस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जितने भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स हैं या सेल्स हैं, इनका यूज, मैन्युफैक्चर, स्टोरेज, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, इन सभी चीज़ों को genetic engineering appraisal committee regulate करती है। इसके साथ साथ जितने भी जेनेटिकली इंजीनियर्ड प्रोडक्ट्स हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं, इनकी फील्ड ट्रायल्स होंगी या नहीं होंगी, इनके फील्ड ट्रायल्स होंगे या नहीं होंगे, ये कौन असेस करता है? ये भी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ही असेस करती है, ठीक है। तो ये सारे का सारा इशू था जेनेटिक क्रॉप से जुड़ा हुआ इंडिया के अंदर, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इस वीडियो के अंदर तो आप हमसे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।